इस दोरान सूर्य चंद्रमा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिति बन रही है। चंद्रमा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी। और चंद्रमा की पून च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा। सूर्य ग्रेन एक खगौल ये घटना है। जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूरे ग्रेहन दिखेगा ये ग्रेहन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेहन का मद्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेहन होगा सूरे ग्रेहन की अवदी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरी ग्रेहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरी ग्रेहन दिखने वाला है उन में कैनेडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरी ग्रेहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेहन के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेहन की स्तितीब बनती है सूमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेहन लगने जा रहा है कि और कुछ रासियां है जिन दार्शियों पर भी इसका असर है रिष्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नों विज पर बारा में चुट के और ग्यारा विश्क शक्ताव में तक कर समय इस समय रहेदा लेहर का लिखिए कि बाहर के देशों में देगा ऐसा कोई ठवाव नहीं। अलटके च्तक और सूर्यग्रेंट है और यात्रा करने से भी बच्छना चाहिए ग्रेंट के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूज एटीन आठ अप्रेल 2024 को दुनिया भर में कई जगों पर टोटल सोलर एकलिप्स यानी फूर्ण सूरे ग्रहन दिखाई के बाद सूरे ग्रहन एक खगोल ये घटना है इसकी वैज्यानिक और धार्मिक मानेता है नासा की वेबसाइट से मिली जानकारी के अनुसार भारती इस समय के अनुसार आठ अप्रेल को पढ़ने वाला ग्रहन नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएस और कैनदा में दिखाई देगा आपको ये जानकारी होगी कि पूर सूरे ग्रहन तब दिखाई देता है जब चंद्रमा सूरे और प्रिथवी के बीच आ जाता है इस दौरान प्रिथवी से सूरे दिखाई नहीं देता 185 किलोमीटर के इलाके में पूर रूप से अंधेर अचा जाएगा यानी तोट्रालिटी की स्थिती बन जाएगी पूरे ग्रहन का समय धाई घंटे का है लेकिन तोटालिटी का समय चार मिनदे भारत में दिखाई देगा ग्रहन भारत में सूरे ग्रहन के सिर्फ वैज्यानिक माईने ही नहीं बलकि धार्मिक माईने भी है अमारे देश में ग्रहन से पहले लगने वाले सूतक काल को भी लोग माते हैं हिंदु पंचान के अनुसार साल 2024 में लगने वाला पहला सूरे ग्रहन चैत्रमाथ की अमावस्य अपर लग रहा है। कहा जाता है कि सूरे देव प्रत्यक्ष देवता है, इसलिए जब सूरे ग्रहन लगता है तब सूतक काल 12 घंटे पहले ते शुरू हो जाता है। कहा जाता है कि सूतक काल के दौरान मांगलिक कारे नहीं करने चाहिए। केंदरी ये संस्कृत विश्विध्याले पूरी के जोतिशाचारे डॉक्टर गनेश मिष्ट के अनसार 8 अपरेल को सूरे ग्रहन रात 9 बचकर 12 मिनिट से शुरू हो रहा है और ये देज रात 1 बचकर 25 मिनिट तक रहेगा। शुकी अभारत में नहीं दिखाई देगा, इसलिए सूतकाल भी मानने नहीं होगा। ये है नासा की सला। अब जानेंगे कि सूरे ग्रहन कहां कहां दिखाई देगा। नासा की वेबसाइट के मताबिक टोटल सोलर एकलिप्स नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएर्स, कैनाड़ा और साउथ पैसिफिक ओशें में फोर्ड रूप से दिखाई देगा। ग्रहन को देखने के लिए कुछ सेफटी गाइडलाइन्स फॉलो करने होते हैं। नासा के मताबिक सूरे ग्रहन को नगन आखोस से देखने से सीवेर आई इंजरी हो सकती है। ग्रहन को देखने के लिए एकलिप्स ग्लासिस या सोलर फिल्टर्स जरूरी हैं। अगर आपके पास खास ग्लासिस नहीं है तो आप इंडरेक्ट व्यूइंग मैथेड अपना सकते हैं। यानि सूरे को सीधे तोर पर ना देखें। पिन होल प्रोजेक्टर का इस्तिमाल इसके लिए किया जा सकता है। एक्लिप्स ग्लास पहने हुए कैमरा लेंज, टेलेस्कोब, बानकुलर्स या किसी ऑप्टिकल दिवाइस का अच्टमाल ना करें। एक्सपर्ट्स मानते हैं कि ऐसा करने से आँखों को गंभील नुकसान पहुच करता है। इसके अलावा नासा स्क्रीन सेस्टी की भी सला देता है। ग्रैंड के दौरान आप संस्क्रीन लगा कर भी बाहर लिकले। हाट या कब पहने, ऐसे कपड़े पहने जिनसे आपकी स्क्रीन डिरेक्ट धूट के कॉन्टेक्ट में ना आए। ऑनलाइन कैसे देखे। इसे पर अपिस्टोरी के लिए बने रहें नीवेडिया ओरिजिनल्स के साथ। दोतिश में सुर्य ग्रहन से जुड़ी कई मानियत आये हैं, लिकिन विज्यान में इस खगूली घटना को लेकर हमेशा से उत्साह रहता है। साथुचार चौबिस का पहला सुर्य ग्रहन बहुत महत्तो पूर्णे रहने वाला है। भारतिय समय के अनुसार ये सुर्य ग्रहन आज रात में 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू होगा। और रात 2 बचकर 22 मिनट पर खात्म होगा। अमरिका के हिसाब से 2 पहर के 2 बचकर 22 मिनट पर ये ग्रहन शुरू होगा। बताया जा रहा है कि इस पूर्णे सुर्य ग्रहन की अवधी कुल 5 गंटे 10 मिनट की होगी। वैसे तो इस सुर्य ग्रहन को ग्रीन लैंड, अमेरिका, दक्षन प्रिशांत, महासागर, उत्तर अंटार्टिक, महासागर, आइसलेंड, पॉलिस नेलिया समेत कई देशों में देखा जा सकेगा। लेकिन अमेरिका के उत्तरी हिस्सी में ये पूर्णे सुर्य ग्रहन बिलकुल साफ साफ नसर आएगा। इस दोरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है। चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा। सूर्य ग्रहन एक खगौल ये घटना है। हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूर्य ग्रहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा। और इसलिए इस ग्रहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा। भारत में दिन चर्या रोस की तरह ही होगी। शासलों के मताबिक चहां सूर्य ग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है। जिसा कि आप सभी जानते है कि आठ तारीकों 54 साल बाद होने जा रहा है सूर्य ग्रहन। और सूर्य ग्रहन जब होता है तो सभी बता है कि जब राहू की स्रमपुर द्रिष्टी पर होती है तो सूर्य ग्रहन होता है। सूरे गरहने सर अमाच खोता है और सूरे गरहने जब भी होता है तो उसके 12 घंटे पहले सूर्तक प्राडम हो जाता है मैकसिको जैसे डेश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाया तयात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेंड के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रेंड की स्तिती बनती है सुमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेंड लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रेंड चेत्र नवराच से कुछ गंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेंड मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेंड लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दासियों पर भी इसका असर है दिस्तर से पहले एक समय जाल लेंगे अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंड के दारान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंड के दारान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंड के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बियो रिपॉर्ट निउस 18 तो आज रात 9 बच कर 12 मिनट से रात के 2 बच कर 22 मिनट तक रहने वाला साल के पहले सूरे ग्रेंड का बिहार में भी असर नहीं होगा जोतिशा चाहरियों के बाने तो कोई खास असर इसे लेकर पढ़ने वाला नहीं है सूरे ग्रहन को लेकर जोते शाच्वारे पंडित पुनीद आलोग से बात की पटना समवादा था विनीता मिश्राण साल का पहला सूरे ग्रहन है आज सूरे ग्रहन अमेरिका, इंग्लैंड, एउरोप में देखा जाएगा लेकिन भारत में सूरे ग्रहन का क्या प्रभाव रहेगा पंडित पुनित आलोग हमारे साथ है, में नी से जानते हैं कि आखिर भारत में सूरे ग्रहन का कितना असर होगा यहां के रहने वाले लोगों पर कितना असर होगा क्योंकि लोकसभा का चुनाओ भी है और ऐसे में अगर देखा जाए तो चुनाओ को क्या ये सूरे ग्रहन प्रभाबत करेगा हमें नहीं से जानते हैं अपनी जी साल का पहला सुर्य ग्रहन कहा जा रहा है कि आज लगने जा रहा है तो भारत में क्या ये ग्रहन दिख रहा है। द्रिष्टी गोचर होगा एवं पश्यमी रसिया में इन ही भूभागों पर इस सुर्य ग्रहन का असर होता है। इस दोरान सुर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है। चंदर्मा पूरी तरह से सुर्य का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण छाया प्रित्वी पर पड़ेगा। सूरे ग्रेंड एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूरे ग्रेंड दिखेगा ये ग्रेंड 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेंड का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेंड होगा सूरे ग्रेंड की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हालाकि सबसे बड़ी बात ये है, कि सूरी ग्रैन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा, और इसलिए इस ग्रैन का सुतक काल नहीं माना जाएगा, भारत में दिन चर्या रोस की तरह ही होगी, शासनों के मताबिक जहां सूरी ग्रैन लगता है, वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई यातायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तितीब बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेटी नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दास्यों पर भी इसका असर है देश्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नों विसकर बारा में उसके और वियारा विसकर 17 में तक कर समय इस समय रहेज़त लेहरता लिखिए बाहा के देशों में कि अधि ग्राइट के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे गरेंड के बाद गंगा जल्से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट निउस 18 कल साल का पहला सूरिग्रहन होने जा रहा है 54 साल बाद पूर सूरिग्रहन होने वाला है अलाकि भारत में इसका असर देखने को नहीं मिलेगा लेकिन जो तुशाचारियों के मताबिक राशियों पर इसका असर होगा किन किन देशों में सूरिग्रहन देखने वाला है आई इस इस रिपोर्ट के सरगे हम आपको दिखाते हैं इस सूरे ग्रेंड का मध्य समय रात 11 बच कर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेंड होगा सूरे ग्रेंड की अवदी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक चाहां सूरे ग्रेंड लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जैसा कि आप सुरी जानते कि आठ तारिकों 54 साल बाद होने आ रहा है सूरे ग्रेंड और सूरे ग्रेंड जब होता है जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनेडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई यातायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेंड के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वजह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्थिती बनती है सुमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूस 18 वाला ग्रहन नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएस और कानदा में दिखाई देता आपको ये जानकारी होगी कि कौन सूरे ग्रहन तब दिखाई देता है जब चंद्रमा सूरे और प्रिथवी के बीच आ जाता है इस दौरान प्रिथवी से सूरे दिखाई नहीं देता एक सूपिचास्ती किलोमीटर के इलाके में फूर रूप से अंधेरा चा जाएगा यानी टोटालिटी की स्थिती बन जाएगी पूरे ग्रहन का समय धाई गंटे का है लेकिन टोटालिटी का समय चार मिनट भारत में दिखाई देगा ग्रहन भारत में सूरे ग्रहन के सिर्फ वैग्यानिक मायने नहीं बलकि धार्मिक मायने भी है अमारे देश में ग्रहन से पहले लगने वाले सूतक काल को भी लोग मारते हैं हिंदु पंचान के अनुसार साल 2024 में लगने वाला पहला सूरे ग्रहन चैट्रमाथ की अमावस्य अपर लग रहा है। कहा जाता है कि सूरे देव प्रत्यक्ष देवता हैं इसलिए जब सूरे ग्रहन लगता है तब सूतक काल 12 घंटे पहले ते शुरू हो जाता है। कहा जाता है कि सूतक काल के दौरान मांगलिक कारे नहीं करने चाहिए। केंदरी ये संस्कृत विश्विध्याले पूरी के जोतिशाचारे डौक्टर गणेश मिष्ट के अनसार 8 अपरेल को सूरे ग्रहन रात 9 बचकर 12 मिनट से शुरू हो रहा है और ये देद रात 1 बचकर 25 मिनट तक रहेगा। चुकि अभारत में नहीं दिखाई देगा इसलिए सूत तक काल भी मानने नहीं होगा। ये है नासा की सला। अब जानेंगे कि सूरे ग्रहन कहां कहां दिखाई देगा। नासा की वेबसाइट के मताबिक टोटल सोलर एकलिप्स नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएस, कैनेदा और साल्थ पैसिफिक ओशें में फोर्ड रूप से दिखाई देगा। ग्रहन को देखने के लिए कुछ सेफटी गाइडलाइन्स फॉलो करने होते हैं। नासा के मताबिक सूरे ग्रहन को नगन आँखों से देखने से सीवियर आई इंजरी हो सकती है। ग्रहन को देखने के लिए एकलिप्स ग्लासिस या सोलर फिल्टर्स जरूरी हैं। अगर आपके पास खास ग्लासिस नहीं है तो आप इंडिरेक्ट व्यूइंग मैथेड अपना सकते हैं। यानि सूरे को सीधे तोर पर ना देखें। पिन होल प्रोजेक्टर का इस्तिमाल इसके लिए किया जा सकता है। एकलिप्स ग्लास पहने हुए कैमरा लेंस, टेलेस्कोब, बानकुलर्स या किसी ऑप्टिकल जवाइस का इस्तिमाल ना तरे। एक्सपर्ट्स मानते हैं कि ऐसा तरने से आखों को गंभील नुकसान पहुच करता है। इसके अलावा, नासा स्किन सेस्टी की भी सला देता है। ग्रैंड के दौरान आप संस्क्रीन लगा कर भी बाहर लिकले। हाट या कैप पहने, ऐसे कपड़े पहने जिनसे आपकी स्किन डिरेक्ट धूट के कॉन्टेक्ट में ना आए। ओनलाइन कैसे देखें। अब ओनलाइन ग्रहन को देख सकते हैं, नासा इसका ब्रॉडकास्ट करेगा। आप यूट्यूब चानल और नासा की वेबसाइट पर देख सकते। timeandake.com पर भी इसकी स्ट्रीमिंग की जाएगी। जानकारी के लिए बता देएं कि 8 अपरेल को टोटल सोलर एकलिप्स के बाद अगला सूरेग हैं 23 अगस्त को लगेगा। इस टॉपिक पर आपका क्या कहाना है हमें कमें सेक्शन में बताएं। जोतिश में सुर्य ग्रहन से जुड़ी कई मानियत आये हैं लिकिन विज्ञान में इस खगूलिय घटना को लेकर हमेशा से उत्साह रहता है। साथ 24 का पहला सुर्य ग्रहन बहुत महत्तो पूर्णे रहने वाला है। भारतिय समय के अनुसार ये सुर्य ग्रहन आज रात में 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू होगा और रात 2 बचकर 22 मिनट पर खात्म होगा। अमेरिका के हिसाब से दो पहर के दो बचकर 22 मिनट पर ये ग्रहन शुरू होगा। बताया जा रहा है कि इस पूर्णे सुर्य ग्रहन की अवधी कुल 5 घंटे 10 मिनट की होगी। वैसे तो इस सुर्य ग्रहन को ग्रीन लेंड, अमेरिका, दक्षन प्रिशांत, महासागर, उत्तर अंटार्टिक, महासागर, आइसलेंट, पॉलिस नेलिया समेत कई देशों में देखा जा सकेगा। लेकिन अमेरिका के उत्तरी हिस्से में ये पूर्णे सुर्य ग्रहन बिलकुल साफ साफ नसर आएगा। इस दोरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिति बन रही है। चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी। और चंदर्मा की पून च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा। सूर्य ग्रहन एक खगौल ये घटना है। चोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है। 54 साल बाद अदबुद सूर्य ग्रहन दिखेगा। ये ग्रहन आठ अप्रैल को राट नौ बच कर बारा मिनट पर शुरू हो जाएगा। भारत में देखने को नहीं मिलेगा। और इसी लिए इस ग्रहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा। भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक चाहा सूरिग्रहन लगता है वही पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरिग्रहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरिग्रहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रहन की स्तिती बनती है सूमबार आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रहन चेत्र नवराज से कुछ गंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया हैं जिन दास्यों पर भी इसका असर है रिष्टा से पर्ले हम समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दूसार जो ही यहां पर ग्राथ में नोब बाराई में समय तक है और ग्यारा रिष्ट सटाव में तक का समय इस रहेगा द्रहन का लिखिए बाहा के दे अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्राइन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्राइन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्राइन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बियो रिपॉर्ट न 12 मिनट से रात के दो बच कर 22 मिनट तक रहने वाला साल के पहले सूरे ग्रहन का बेहार में भी असर नहीं होगा जोतिशा चारियों के बाने तो कोई खास असर इसे लेकर पढ़ने वाला नहीं है सूरे ग्रहन को लेकर जोते शाच्वारे पंडित पुनित आलोग से बाद की पटना समवादा था विनीता मिश्राद साल का पहला सूरे ग्रहन है आज सूरे ग्रहन अमेरिका, इंग्लैंड, इउरोप में देखा जाएगा लेकिन भारत में सूरे ग्रहन का क्या प्रभाव रहेगा पंडित पुनित आलोग हमारे साथ है, मेंनी से जानते हैं कि आखिर भारत में सूरे ग्रहन का कितना असर होगा यहां के रहने वाले लोगों पर कितना असर होगा क्योंकि लोकसभा का चुनाओ भी है और ऐसे में अगर देखा जाए तो चुनाओ को क्या ये सूरे ग्रहन प्रभाबत करेगा हमें नहीं से जानते हैं अपन्डी ची साल का पहला सूरे ग्रहन कहा जा रहा है कि आज लगने जा रहा है तो भारत में क्या ये ग्रहन दिख रहा है? साल का पहला सूरे ग्रहन है और भारत भूमी पर इसकी दिख नहीं होना है नौ बज करके 22 मिनट रातरी से यह ग्रहन काल प्रारंब हो रहा है और एक बज करके 23 मिनट पर समाप्त हो रहा है यह विश्यो के पश्यमी अमेरिका पूरे योरोप और इंगलेंड के कुछ भाग ज इस सूरी ग्रहन का असर होता है कल साल का पहला सूरी ग्रहन है और 54 साल बाद यह पूर्ण सूरी ग्रहन है हलाकि भारत में सूरी ग्रहन का कोई असर नहीं होगा जो सचारे की माने तो कई रासियों पर इस सूरी ग्रहन का असर हो सकता है वही दूसरी तरफ भारत के जो दू इस दोरान सूर्य चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है। इस सूर्य ग्रेंड का मध्य समय रात 11 बच कर 47 मिनट पर होगा। ये पूर्ण सूर्य ग्रेंड होगा। लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है। जिन देशों में सूर्य ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनेडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है। अमेरिका में तो सूर्य ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है। हवाया तयात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है। अमेरिका में ग्रेंड के दोरान स्कूल बंद रहेंगे। जब पृत्वी, सूर्य और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं। इसकी वजह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है। तब पूर्ण सूरे ग्रे हैन की स्थितिप बनती है। सूमbara 8 अप्रैल को साल का पहला सूरे ग्रेहन लगेगा। 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेहन। चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेहन। मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है। अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रहन के दोरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए। आला कि भारत में इसका असर देखने को नहीं मिलेगा लेकिन जो त्शाचारियों के मुताबिक राशियों पर इसका असर होगा किन-किन देशों में सूरिक रहन दिखने वाला है आईएस रिपोर्ट के सर्गे आम आपको दिखाते हैं इस दोरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेंड एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूर्य ग्रेंड दिखेगा ये ग्रेंड 8 अप्रेल को रात 9 बच कर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बच कर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रेंड का मध्य समें रात 11 बच कर 47 मिनट पर होगा ये पून सूर्य ग्रेंड होगा सूर्य ग्रेंड की अवधी 5 गंटे 10 मिनट की होगी नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक चहां सूरिग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरिग्रहन दिखने वाला है उन में कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में दो सूरिग्रहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाईयात आयात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तिती बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया हैं जिन दार्षियों पर भी इसका असर है रिष्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर ग्राथ में नौ बज़तर बारा में से तक और ग्यारा वज़तर सटाओं में तक कर समय इस समय रहेगा द्रहें का लिखिए अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंट के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंट के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंट के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूज 18 वाला ग्रहन नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएस और क्यानदा में दिखाई देगा आपको यह जानकारी होगी कि कौन सूरे ग्रहन तब दिखाई देता है जब चंद्रमा सूरे और प्रिथवी के बीच आ जाता है इस दौरान प्रिथवी से सूरे दिखाई नहीं देता एक सूपिचास्ती किलोमीटर के इलाके में पूर रूप से अंधेर अचा जाएगा यानी टोट्रालिटी की स्थिती बन जाएगी पूरे ग्रहन का समय धाई घंटे का है लेकिन टोट्रालिटी का समय चार मिन जाएगा भारत में दिखाई देगा ग्रहन भारत में सूरे ग्रहन के सिर्फ वैज्यानिक माईने ही नहीं बलकि धार्मिक माईने भी हैं अमारे देश में ग्रहन से पहले लगने वाले सूर्टक काल को भी लोग मारते हैं हिंदु पंचान के अनुसार साल 2024 में लगने वाला पहला सूरे ग्रहन चैत्रमाज की अमावस्या पर लग रहा है कहा जाता है कि सूरे देव प्रत्यक्ष देवता है इसलिए जब सूरे ग्रहन लगता है तब सूतक काल 12 गंटे पहले ते शुरू हो जाता है कहा जाता है कि सूतक काल के दौरान मांगली कारे नहीं करने चाहिए केंदरी ये संस्कृत विश्विध्यालेपूरी के जोतिशाचारे डॉक्टर गनेश मिश्टर के अनसार 8 अपरेल को सूरे ग्रहन रात 9 बचकर 12 मिनिट से शुरू हो रहा है और ये देज रात 1 बचकर 25 मिनिट तक रहेगा चुकि अभारत में नहीं दिखाई देगा इसलिए सूतकाल भी मानने नहीं होगा अब जानेंगे कि सूरे ग्रहन कहां कहां दिखाई देगा नासा की वेबसाइट के मताबिक टोटल सोलर एकलिप्स नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएर्स, कैनेडा और साउथ पैसिफिक ओशियन में फोर्ड रूप से दिखाई देगा ग्रहन को देखने के लिए कुछ सेटी गाइडलाइन्स फॉलो करने होते हैं नासा के मताबिक सूरे ग्रहन को नगन आखोस से देखने से सीवेर आई इंजरी हो सकती है ग्रहन को देखने के लिए एकलिप्स ग्लासिस या सोलर फिल्टर्स जरूरी हैं अगर आपके पास खास ग्लासिस नहीं है तो आप इंडिरेक्ट व्यूइंग मेथेड अपना सकते हैं यानि सूरे को सीधे तोर पर ना देखें पिन होल प्रोजेक्टर का इस्तिमाल इसके लिए किया जा सकता है एकलिप्स ग्लास पहने हुए camera lens, telescope, binoculars या किसी optical device का इस्तिमाल ना करें एक्सपर्ट्स मानते हैं कि ऐसा करने से आखों को गंभील लुकसान पहुच करता है इसके अलावा NASA स्किन सेथी की भी सला देता है ग्रेंड के दौरान आप संस्क्रीन लगा कर भी बाहर निखले हाच या कैब पहने, ऐसे कप्रे पहने जिनसे आपकी स्किन डिरेक्ट धूट के कॉन्टेक्ट में ना आए अब ओनलाइन कैसे देखें अब ओनलाइन ग्रेंड को देख सकते हैं नासा इस सब ब्रॉडकास्ट करेगा आप यूट्यूब चैनल और नासा की वेबसाइट पर डेख सकते हैं सायमेंड डेख डॉट कॉम पर भी स्ट्रीमिंग की जाए दूट रानकारी के लिए बता दें कि आठ अपरेल पो टोटल सोलर एकलिप्स के बाद अगला सूरेग हैं पेट अगस्त को लगेगा इस टॉपिक पर आपका क्या कहाना है हमें कमल सेक्शन में बताए इसी पर अगस्ती स्टोरी के लिए बने रहें नीज एडिन इंडिया ओरिजिनल के साथ जोतिश में सूरेग्रहन से जुड़ी कई मानियत आये हैं लिकिन विज्ञान में इस खगूलिय घटना को लेकर हमेशा से उत्साह रहता है साल 24 का पहला सूरेग्रहन बहुत महत्तोपोने रहने वाला है भारतिय समय के अनुसार ये सूरेग्रहन आज रात में 9 बच कर 12 मिनट पर शुरू होगा और रात 2 बच कर 22 मिनट पर खात्म होगा अमेरिका के हिसाब से 2 पहर के 2 बच कर 22 मिनट पर ये ग्रहन शुरू होगा बताया जा रहा है कि इस पूर्ण सूर्य ग्रहन की अवधी कुल 5 गंटे 10 मिनट की होगी वैसे तो इस सूर्य ग्रहन को ग्रीन लैंड, अमेरिका, दक्षन प्रिशांत, महासागर, उत्तर अंटार्टिक, महासागर, आइसलेंड, पॉलिस नेलिया समेत कई देशों में देखा जा सकेगा लेकिन अमेरिका के उत्तरी हिस्से में ये पूर्ण सूर्य ग्रहन बिलकुल साफ-साफ नसर आएगा तो साल का पहला सुरिक्रहन लखनी चुआ रहा है और चौवत साल के बाद पूर्ण सुरिक्रहन होने वाला है हाला कि भारत में इसका असर देखने को नहीं मिलेगा लेकिन जोतिशा चारियों के मुठाबिक राशियों पर इसका असर जरूर होगा किन-किन देशों में सूरे ग्रहन दिखने वाला है देखे हमारी ये खास रेपोर्ट प्रभावित करने वाला माना जाता है चौवन साल बाद अद्बुद सूरे ग्रहन दिखेगा ये ग्रहन आठ अप्रैल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जायेगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रहन का मध्य समे रात 11 बच कर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेंड होगा सूरे ग्रेंड की अवधी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरे ग्रेंड लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लिकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाईया तयात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेंड के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेंड की स्तिती बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेंड लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेंड चेत्र नवराज से कुछ गंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेंड मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेंड लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दासियों पर भी इसका असर है तरह से परले आप समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दूसार जो ही यहां पर रात में नोग बाराइब में चाहिए और ग्यारा वर्श्ट सटाव में तक कर समय इस रहें रहें पर रहें का लिखिए बाहा के अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बियो रिपॉर्ट न्यूज आज रात 9 बच कर 12 मिनट से रात के 2 बच कर 12 मिनट तक रहने वाला साल के पहले शुरेगरहन का बेहार में भी असर नहीं होगा जोतिशा चारियों की बाने तो कोई खास असर इसे लेकर पढ़ने वाला नहीं है सूरे ग्रहन को लेकर जोते शाच्वारे पंडित पुनीद आलोग से बात की पटना समवादा था विनीता मिश्राण साल का पहला सूरे ग्रहन है आज सूरे ग्रहन अमेरिका, इंग्लैंड, उरोप में देखा जाएगा लेकिन भारत में सूरे ग्रहन का क्या प्रभाव रहेगा पंडित पुनत आलोग हमारे साथ है मेनी से जानते हैं कि आखिर भारत में सूरे ग्रहन का कितना असर होगा यहां के रहने वाले लोगों पर कितना असर होगा क्योंकि लोकसभा का चुनाओ भी है और ऐसे में अगर देखा जाए तो चुनाओ को क्या ये सूरे ग्रहन प्रभाबत करेगा हमें नहीं से जानते हैं अपंडी जी साल का पहला सूरे ग्रहन कहा जा रहा है कि आज लगने जा रहा है तो भारत में क्या ये ग्रहन दिख रहा है? साल का पहला सूरे ग्रहन है और भारत भूमी पर इसकी दिख नहीं होना है नौ बज करके 22 मिनट रातरी से यह ग्रहन काल प्रारंब हो रहा है और एक बज करके 23 मिनट पर समाप्त हो रहा है यह विश्यो के पश्यमी अमेरिका पूरे योरोप और इंगलेंड के कुछ भाग ज सूरे ग्रहन का असर होता है कल साल का पहला सूरे ग्रहन है और 54 साल बाद यह पूर्ण सूरे ग्रहन है भाला की भारत में सूरे ग्रहन का कोई असर नहीं होगा जो सचारे की माने तो कई रासियों पर इस सूरे ग्रहन का असर हो सकता है वहीं दूसरी तरफ भारत के जो दू इस दोरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है। इस सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है। लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है। जिन देशों में सूर्य ग्रहन दिखने वाला है उन में कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है। अमेरिका में तो सूर्य ग्रहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है। हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है। अमेरिका में ग्रहन के दोरान स्कूल बन रहेंगे। जब प्रित्वी, सूर्य और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं। इसकी वजह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है। तब पूर्ण सूर्य ग्रहन की स्तितीब बनती है। सुमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूर्य ग्रहन लगेगा। 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूर्य ग्रहन। चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूर्य ग्रहन। मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूर्य ग्रहन लगने जा रहा है। कि और कुछ रासियां है जिन दास्यों पर भी इसका असर है देश्टा से पर्लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नों बज़तर बारा में उसके और ग्यारा विश्टर सक्ताव में तक कर समय इस सब्सक्राइब कर देशों में फिलाल भारत पर कोई तबाओ नहीं है तकि कुछ दासियां है अगर सूर्य ग्रेंट है पर असका असर जाता है जिसे की प्रश्चित आसी है करक्रासी है और कुमरासी है इन ते दासियों पर इसका वेश्टियस असर रहेगा देखने को बिले अमूमन माना जाता है कि सूर्य ग्रेंट के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंट के दौरान सीधे सूर्य को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूर्य ग्रेंट के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट देखने को नहीं मिलेगा लेकिन जो त्शाचारियों के मुताबिक राशियों पर इसका असर होगा किन किन देशों में सूर्य ग्रहन दिखने वाला है आई इस रिपोर्ट के सरगे हम आपको दिखाते हैं इस दौरान सूर्य चन्दर्मा पृट्वि के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चन्दर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृट्वी पर जाने से रोकेगी सूर्य ग्रेन एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अद्बुद सूरे ग्रेहन दिखेगा ये ग्रेहन 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेहन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेहन होगा सूरे ग्रेहन की अवधी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक जहा सूरिग्रेहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरिग्रेहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरिग्रेहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेहन के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूर्य और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूर्य ग्रेहन की स्तिती बनती है सूमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूर्य ग्रेहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूर्य ग्रेहन चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूर्य ग्रेहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूर्य ग्रेहन लगने जा रहा है और कुछ राशिया है जिन दास्यों पर भी इसका असर है प्रेश्टा से पहले आप समय जाल लेंगे अमुमन माना जाता है कि सूर्य ग्रेहन के दोरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेहन के दोरान सीधे सूर्य को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूज 18 आठ अप्रेल 2024 को दुनिया भर में कई जगों पर टोटल सोलर एकलिप्स यानी पूर्ण सूरे ग्रहन दिखाई देगा सूरे ग्रहन एक खगोल ये घगना है इसकी वैज्यानिक और धार्मिक मानेता है जब चंद्रमा सूरे और प्रिथवी के बीच आ जाता है इस दौरान प्रिथवी से सूरे दिखाई नहीं देगा 180 किलोमीटर के इलाके में पूर रूप से अंधेर अचा जाएगा यानी टोट्रालिटी की स्थिती बन जाएगी पूरे ग्रहन का समय धाई घंटे का है लेकिन टोटालिटी का समय चार मिनित भारत में दिखाई देगा ग्रहन भारत में सूरे ग्रहन के सिर्फ वैज्यानिक माईने इन नहीं बलकि धार्मिक माईने भी है अमारे देश में ग्रहन से पहले लगने वाले सूतक काल को भी लोग मारते हैं. हिन्दू-पंचान के अनुसार साल 2024 में लगने वाला पहला सूरे ग्रहन चैत्रमाथ की अमावस्ते अपर लग रहा है. कहा जाता है कि सूरे देव प्रत्यक्ष देवता है इसलिए जब सूरे ग्रहन लगता है तब सूतक काल 12 गंटे पहले ते शुरू हो जाता है कहा जाता है कि सूतक काल के दौरान मांगली कारे नहीं करने चाहिए केंदरी ये संस्कृत विश्विध्याले पूरी के जोतिशाचारे डॉक्टर गनेश मिष्टर के अनसार 8 अपरेल को सूरे ग्रहन रात 9 बचकर 12 मिनिट से शुरू हो रहा है और ये देज रात 1 बचकर 25 मिनिट तक रहेगा चुकि ये भारत में नहीं दिखाई देगा इसलिए सूतकाल भी मानने नहीं होगा अब जानेंगे कि सूरे ग्रहन कहां कहां दिखाई देगा नासा की वेबसाइट के मताबिक टोटल सोलर एकलिप्स नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएर्स, कैनेडा और साउथ पैसिफिक ओशियन में कोड रूप से दिखाई देगा ग्रहन को देखने के लिए कुछ सेटी गाइडलाइन्स फॉलो करने होते हैं नासा के मताबिक सूरे ग्रहन को नगन आखोस से देखने से सीवियर आई इंजरी हो सकती है ग्रहन को देखने के लिए एकलिप्स ग्लासिस या सोलर फिल्टर्स जरूरी हैं अगर आपके पास खास ग्लासिस नहीं है तो आप इंडिरेक्ट व्यूइंग मेथेड अपना सकते हैं यानि सूरे को सीधे तोर पर ना देखें पिन होल प्रोजेक्टर का इस्तमाल इसके लिए किया जा सकता है एकलिप्स ग्लास पहने हुए कैमरा लेंस, टेलेस्कोब, बानकुलर्स या किसी ओप्टिकल जिवाइस का इस्तमाल ना करें एक्सपर्ट्स मानते हैं कि ऐसा करने से आँखों को गंभील नुकसान पहुच करता है इसके अलावा नासा स्किन सेफ्टी की भी सला देता है ग्रेंड के दौरान आप संस्क्रीन लगा कर भी बाहर निकले हैच या कब पहने, ऐसे कपड़े पहने जिनसे आपकी स्किन डिरेक्ट धूट के कॉंटेक्ट में ना आए ओनलाइन कैसे देखें, अब ओनलाइन ग्रेहन को देख सकते हैं, नासा इस सब ब्रॉटकास्ट करेगा, आप यूट्यूब चानल और नासा की वेबसाइट पर देख सकते हैं तामएंडेट.com पर भी स्ट्रीमिंग की जाई तूँ जानकारी के लिए बता देए कि 8 अपरेल को टोटल सोलर एकलिप्स के बाद अगला सूरेग हैं 23 अगस्त को लगेगा इस टॉपिक पर आपका क्या कहाना है हमें कमेंट सेक्शन में बताएं इसी परहती स्टोरीज के लिए बने रहें न्यूज एडिन इंडिया ओरिजिनल के साथ जोतिश में सुर्य ग्रहन से जुड़ी कई मानियत आये हैं लिकिन विज्ञान में इस खगूलिय घटना को लेकर हमेशा से उत्साह रहता है साथ उसार चौबिस का पहला सुर्य ग्रहन बहुत महत्तो पोने रहने वाला है भारतिय समय के अनुसार ये सुर्य ग्रहन आज रात में 9 बच कर 12 मिनट पर शुरू होगा और रात 2 बच कर 22 मिनट पर खात्म होगा अमेरिका के हिसाब से दो पहर के दो बच कर 22 मिनट पर ये ग्रहन शुरू होगा बताया जा रहा है कि इस पोने सुर्य ग्रहन की अवधी कुल 5 घंटे 10 मिनट की होगी वैसे तो इस सुर्य ग्रहन को ग्रीन लैंड, अमेरिका, दक्षन प्रिशांत, महासागर, उत्तर अंट तो साल का पहला सुर्य ग्रहन लखनी चुआ रहा है और 4 साल के बाद पूर्ण सुर्य ग्रहन होने वाला है, हाला कि भारत में इसका असर देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन जोतिशा चारियों के मताबिक राशियों पर इसका असर जरूर होगा, किन-किन देशों में सुर्य ग्रहन दिखने वाला है, देखे हमारी खास रेपोर्ट का माना जाता है, 54 साल बाद अधबुद सुर्य ग्रहन दिखेगा, ये ग्रहन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा, इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा, इस सुर्य ग्रहन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा, ये पून सुर्य ग् की अवदी पांच खंटे दस मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सू जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनेडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई यातायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेंड के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वजह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तिती बनती है सुमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराच से कुछ गंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है अब लगेगा अप्रेल को साल जाता है और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बियो रिपोर्ट निउस 18 तो आज रात 9 बचकर 12 मिनट से रात के 2 बचकर 22 मिनट तक रहने वाला साल के पहले सूरे ग्रहन का बिहार में भी असर नहीं होगा जोतिशा चाहरीओं के बादे तो कोई खास असर इसे लेकर पढ़ने वाला नहीं है सूरे ग्रहन को लेकर जोतिशा चाहरीओं पंडित पुनित आलोग से बाद की पढ़ना समवादा था विनीता मिश्राण साल का पहला सूरे ग्रहन है आज सूरे ग्रहन अमेरिका इंग्लाइंड यूरोप में देखा जाएगा लेकिन भारत में सूरे ग्रहन का क्या प्रभाव रहेगा पंडित पुनित आलोग हमारे साथ हैं मेनी से जानते हैं कि आखिर भारत में सूरे ग्रहन का कितना असर होगा यहां के रहने वाले लोगों पर कितना असर होगा क्योंकि लोगसभा का चुनाओ भी है और ऐसे में अगर देखा जाए तो चुनाओ को क्या ये सूरे ग्रहन प्रभाबत करेगा हमेनी से जानते हैं अपन्डी जी साल का पहला सूरे ग्रहन कहा जा रहा है तो भारत में क्या ये ग्रहन दिख रहा है साल का पहला सूरे ग्रहन है और भारत भूमी पर इसकी द्रिष्ट नहीं होना है 9 बज करके 22 मिनट रातरी से यह ग्रहन काल प्रारंब हो रहा है और 1 बज करके 23 मिनट पर समाप्त हो रहा है यह विश्यो के पश्यमी अमेरिका, पूरे योरोप और इंगलेंड के कुछ भाग जो आईरलेंड से जुड़े हुए हैं, वहाँ पर यह द्रिस्टी गोचर होगा, एबं पश्यमी रसिया में इन ही भूभागों पर इस सूरिग्रहन का असर होता है. पर इस सूरिग्रहन का असर होता है, वही दूसरी तरफ, भारत के जो दूसरे देश हैं, किनकिन देशों में इस सूरिग्रहन का असर होगा, जानिये इस रिपोर्ट में. इस दौरान सूर्य चंदरमा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है, चंदरमा पूरी तरह से सूरे का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी, और चंदरमा की पून च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा, सूरे ग्रेन एक खगॉल ये घटना है, जोतिश के हिस आप से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है, 54 साल बाद अधबुद सूरे ग्रेन दिखेगा, ये ग्रेन 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा, इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा, इस सूरे ग्रेन का मध्य समे रात 11 बचक 27 मिनट पर होगा, ये पूर्ण सूरे ग्रेन होगा, सूरे ग्रेन की अवदी 5 खंटे 10 मिनट की होगी, हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा, और इसी लिए इस ग्रेन का सूतक काल नहीं माना जाएगा, भारत में दिन आपाथ सारी को चौन साल बाद प्नाहें सूरिघ्रण और सूरिड्रहन्ग निगगुरी की निव की ई film उतऊआ है वइनका रखि के स्ट रहाएं तो जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लिकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तितीब बनती है सूमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेतर नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन रासियों पर भी इसका असर है रिष्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दूसार जो ही यहां पर डात्मेनों विसकर बाराग में उसके और ग्यारा विसकर सक्ताव में तक कर समय इस समय रहेगा देहर का लिए बाहा के देशों में अब यात्रा करने से बचना चाहिए ग्रैन के दोराः सीधे सुरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सुरे ग्रेंद के बाद गंगा जल्से नहाने को कहा जाता है वेरो रिपॉर्ट हमयास कल साल का पहला सूरिग्रहन होने जा रहा है 54 साल बात पूर सूरिग्रहन होने वाला है आला कि भारत में इसका असर देखने को नहीं मिलेगा लेकिन जो तुशाचारियों के मताबिक राशियों पर इसका असर होगा किन-किन देशों में सूर्य ग्रहन दिखने वाला है, आई इस रिपोर्ट के सरके हम आपको दिखाते हैं इस दौरान सूर्य चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा, सूर्य ग्रहन एक खगौल ये घटना है चोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूर्य ग्रहन दिखेगा ये ग्रहन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रहन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूर्य ग्रहन होगा सूरे ग्रेंड की अफ़धी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला की सबसे बड़ी बात यह है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेंड का सुतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोस की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक जहा सूरी ग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रहन को लिकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तिती बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दाशियों पर भी इसका असर है दिश्टा से परले समय जाल लेंगे कि भारतिय परमपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नो बश्कर बारा में उसके और ग्यारा विश्कर सक्ताव में तका समय इस समय रहेगा द्रहें का लिए बाहा के देशों अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है Bureau Report, News 18 परने वाला ग्रहन, North America, Mexico, US और Canada में दिखाई देगा आपको यह जानकारी होगी कि कौन सूरे ग्रहन तब दिखाई देता है जब चंद्रमा सूरे और प्रिथवी के बीच आ जाता है इस दौरान प्रिथवी से सूरे दिखाई नहीं देता एक सूपिचास्ती किलोमीटर के इलाके में फूर रूप से अंधेर अचा जाएगा यानी टोटालिटी की स्थिती बन जाएगी पूरे ग्रहन का समय धाई घंटे का है लेकिन टोटालिटी का समय चार मिनित है भारत में दिखाई देगा ग्रहन भारत में सूरे ग्रहन के सिर्फ वैज्यानिक माईने ही नहीं बलकि धार्मिक माईने भी हैं अमारे देश में ग्रहन से पहले लगने वाले सूतक काल को भी लोग मारते हैं हिंदु पंचान के अनुसार साल 2024 में लगने वाला पहला सूरे ग्रहन चैत्रमास की अमावस्या पर लग रहा है। कहा जाता है कि सूरे देव प्रत्यक्ष देवता है, इसलिए जब सूरे ग्रहन लगता है तब सूतक काल 12 गंटे पहले पे शुरू हो जाता है। कहा जाता है कि सूतक काल के दौरान मांगलिक कारे नहीं करने चाहिए। केंदरी ये संस्कृत विश्विध्याले पूरी के जोतिशाचारे डौक्टर गणिश मिश्ट के अनसार 8 अपरेल को सूरे ग्रहन रात 9 बचकर 12 मिनिट से शुरू हो रहा है और ये देज रात 1 बचकर 25 मिनिट तक रहेगा। चुकि ये भारत में नहीं दिखाई देगा इसलिए सूत तक काल भी मानने नहीं होगा। ये है नासा की सला। अब जानेंगे कि सूरे ग्रहन कहां कहां दिखाई देगा। नासा की वेबसाइट के मताबिक टोटल सोलर एकलिफ्स नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएर्स, कैनेडा और साथ स्पैसिफिक ओशें में फोर्ड रूप से दिखाई देगा। ग्रहन को देखने के लिए कुछ सेफटी गाइडलाइन्स फॉलो करने होते हैं। नासा के मताबिक सूरे ग्रहन को नगन आखोस से देखने से सीवियर आई इंजिरी हो सकती है। ग्रहन को देखने के लिए एकलिफ्स ग्लासिस या सोलर फिल्टर्स जरूरी हैं। अगर आपके पास खास ग्लासिस नहीं हैं तो आप इंडिरेक्ट व्यूइंग मैथेड अपना सकते हैं। यानि सूरे को सीधे तौर पर ना देखें। पिन होल प्रोजेक्टर का इस्तिमाल इसके लिए किया जा सकता है। एकलिप्स ग्लास पहने हुए कैमरा लेंस, टेलेस्कोब, बानकुलर्स या किसी ओप्टिकल दिवाइस का इस्तिमाल ना तरे। एक्सपर्ट्स मानते हैं कि ऐसा तरने से आखों को गंभील नुकसान पहुचकता है। इसके अलावा, NASA skin safety की भी सला देता है। ग्रहेंड के दौरान आप संस्क्रीन लगा कर भी बाहर मिखले। हाट या कब पहने, ऐसे कप्रे पहने जिनसे आपकी skin डिरेक्ट धूट के contact में ना आए। अब ओनलाइन कैसे देखें। नासा इसका ब्रादकास्ट करेगा आप YouTube चैनल और NASA की वेबसाइट पर डिक सचाए। timeanddick.com पर भी स्ट्रीमिंग की जाएगी। जानकारी के लिए बता दें कि 8 अपरेल को टोटल सोलर एकलिप्स के बाद अगला सूरेगों हैं 23 अगस्त को लगेगा। इस टॉपिक पर आपका क्या कहाना है हमें कमल सेक्शन में बताएं इसकी पर अपर की स्टोरीज के लिए बने रहें नीज एटीन इंडिया ओरिशनल के साथ। दोतिश में सूरेग्रहन से जुड़ी कई मानियत आये हैं लिखिन विज्यान में इस खगोली घटना को लेकर हमेशा से उत्साह रहता है। साल 24 का पहला सूरेग्रहन बहुत महत्तोपोने रहने वाला है। भारतिय समय के अनुसार ये सूरेग्रहन आज रात में 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू होगा और रात 2 बचकर 22 मिनट पर खात्म होगा। अमेरिका के हिसाब से दो पहर के 2 बचकर 22 मिनट पर ये ग्रहन शुरू होगा। बताया जा रहा है कि इस पूर्ण सूर्य ग्रहन की अवधी कुल 5 गंटे 10 मिनट की होगी. वैसे तो इस सूर्य ग्रहन को ग्रीन लैंड, अमेरिका, दक्षन प्रिशांत, महासागर, उत्तर अंटार्टिक, महासागर, आइसलेंड, पॉलिस नेलिया समेत कई देशों में देखा जा सकेगा. लेकिन अमेरिका के उत्तरी हिस्सी में ये पूर्ण सूर्य ग्रहन बिलकुल साफ साफ नसर आएगा. तो साल का पहला सूर्य ग्रहन लगनी चौँ आ रहा है और 16 साल के बाद पूर्ण सूर्य ग्रहन होने वाला है. हाला कि भारत में इसका असर देखने को नहीं मिलेगा लेकिन जोतिशा चारियों के मुथाबिक राशियों पर इसका असर जरूर होगा किन-किन देशों में सुरिक रहन दिखने वाला है देखे हमारी ये खास रेपोर्ट इस दोरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाष पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूरे ग्रेंड दिखेगा ये ग्रेंड 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेंड का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेंड होगा सूरे ग्रेंड की अवधी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरे ग्रेंड लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेंड के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेंड की स्तिती बंती है सूमबार आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेंड लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेंड चेत्र नवराज से कुछ गंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेंड मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेंड लगने जा रहा है और कुछ रासिया हैं जिन दास्यों पर भी इसका असर है तेस्ता से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दूसार जो ही यहां पर रात में नोब इसकर बारा में उसके जब के और ग्यारा में सटाल में तक कर समय इस रहेगा द्रहता लिखिए बाहा के देशों में अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बियो रिपोर्ट न्यूज 18 बियो रिपोर्ट न्यूज 18 है और भारत भूमी पर इसकी द्रिष्ट नहीं होना है नौ बज करके 22 मिनट रातरी से यह गरहन काल प्रारंब हो रहा है और एक बज करके 23 मिनट पर समाप्त हो रहा है यह विश्यु के पश्यमी अमेरिका पूरे योरोप और इंग्लैंड के कुछ भाग जो आयरलेंड से होता है कल साल का पहला सूरिग्राण है और 54 साल बाद ये पूर्ण सूरिग्राण है भाला की भारत में सूरिग्राण का कोई असर नहीं होगा जो सचारें की माने तो कई रासियों पर इस सूरिग्राण का असर हो सकता है वही दूसरी तरफ भारत के जो दूसरे देश है किन लेकिन देसों में इस सूर्य ग्रहन का असर होगा जानिये इस रिपोर्ट में रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अध्बुद सूरे ग्रहन दिखेगा ये ग्रहन आठ अपरैल को रात 9.12 मिनिट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2.22 मिनिट पर होगा इस सूरे ग्रहन का मध्य समय रात 11.47 मिनिट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेंड होगा सूरे ग्रेंड की अवधी पांच खंटे दस मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक जहा सूरिग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरिग्रहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरिग्रहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रहन की स्तिती बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रहन चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया हैं जिन दासियों पर भी इसका असर है देश्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर ग्रात में नौबज पर बाराई में सब्सक्राइब और ग्यारा विश्टा सटाओं में तक कर समय इस समय रहेगा देहर का लिख अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंट के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंट के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंट के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपॉर्ट न नहीं मिलेगा लेकिन जो त्षचारियों के मुताबिक राशियों पर इसका असर होगा किन-किन देशों में सूरिक ग्रहन दिखने वाला है आई इस रिपोर्ट के सरके हम आपको दिखाते हैं इस दौरान सूर्य चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिति बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रहन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूर्य ग्रहन दिखेगा ये ग्रहन आठ अप्रैल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रहन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूर्य ग्रहन होगा सूर्य ग्रहन की अवधी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूर्य ग्रहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक चहां सूर्य ग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूर्य ग्रहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूर्य ग्रहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूर्य और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूर्य ग्रहन की स्तिती बंती है सूमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूर्य ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूर्य ग्रहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूर्य ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूर्य ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया हैं जिन दास्यों पर भी इसका असर है रिष्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर ग्रात में नोब बाराइब में उसके और ग्यारा विश्टा सटाओं में तक का समय इस रहें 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 का लिखिए बाहा के द अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंट के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंट के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंट के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न् अब इसको दुनिया भर में कई जगों पर टोटल सोलर एकलिप्स यानी पूर्ण सूरे ग्रहन दिखाई देगा। सूरे ग्रहन एक हबोल ये घटना है, इसकी वैज्ञानिक और धार्मिक मानेता है। नासा की वेबसाइट से मिली जानकारी के अनुसार, भार की इस समय के अनुसार आठ अपरेल को पढ़ने वाला ग्रहन नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएस और कैनादा में दिखाई देगा। आपको ये जानकारी होगी कि कूर सूरे ग्रहन तब दिखाई देता है, जब चंद्रमा सूरे और प्रिथवी के बीच आ जाता है। इस दौरान प्रिथवी से सूरे दिखाई नहीं देता। एक सूपिचास्ती किलोमीटर के इलाके में पूर रूप से अंधेर अचा जाएगा, यानी टोटालिटी की स्थिती बन जाएगी। पूरे ग्रहन का समय धाई घंटे का है, लेकिन टोटालिटी का समय चार मिनित है। भारत में दिखाई देगा ग्रहन। केंद्री ये संस्कृत विश्विध्यालेपूरी के जोतिशाचारे डॉक्टर गनेश मिष्ट्र के अनसार 8 अपरेल को सूरे ग्रहन। रात 9 बचकर 12 मिनिट से शुरू हो रहा है और ये देग रात 1 बचकर 25 मिनिट तक रहेगा। चुकि ये भारत में नहीं दिखाई देगा इसलिए सूतकाल भी मानने नहीं होगा। ये है नासा की सला। अब जानेगे कि सूरे ग्रहन कहां कहां दिखाई देगा। नासा की वेबसाइट के मताबिक टोटल सोलर एकलिप्स नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएर्स, कैनाड़ा और साउथ स्पैसिफिक ओशियन में फोर्ड रूप से दिखाई देगा। ग्रहन को देखने के लिए कुछ safety guidelines follow करने होते हैं। नासा के मताबिक सूरे ग्रहन को नगन आखोस से देखने से severe eye injury हो सकती है। ग्रहन को देखने के लिए eclipse glasses या solar filters जरूरी हैं। अगर आपके पास खास glasses नहीं हैं तो आप indirect viewing method अपना सकते हैं। यानि सूरे को सीधे तोर पर ना देखें। पिन होल प्रोजेक्टर का इस्तिमाल इसके लिए किया जा सकता है। eclipse glass पहने हुए camera lens, telescope, binoculars या किसी optical device का इस्तिमाल ना करें। experts मानते हैं कि ऐसा करने से आखों को गंभील नुकसान पहुच कता है। इसके अलावा NASA skin safety की भी सला देता है। ग्रेंड के दौरान आप sunscreen लगाकर भी बाहर निखले। hat या cap पहने, ऐसे कपड़े पहने जिनसे आपकी skin डिरेक्ट धूट के contact में ना आए। ओनलाइन कैसे देखें। अब ओनलाइन ग्रहन को देख सकते हैं, NASA इस सब ब्रॉडकास्ट करेगा, आप YouTube चानल और NASA की website पर देख सकते। timeanddate.com पर भी स्ट्रीमिंग की जाएगी। जानकारी के लिए बता दें कि आठ अप्रेल पो टोटल सोलर एकलिप्स के बाद अगला सूरेग हैं तेख अगस्त को लगे था। इस टॉपिक पर आपका क्या कहाना है हमें comment section में बताए। इसी पर है की stories के लिए बने रहे नीज एडिन इंडिया ओरिजिनल्स के साथ। जोतिश में सूरेग्रहन से जुड़ी कई मानियत आये हैं लिकिन विज्ञान में इस खगूलिय घटना को लेकर हमेशा से उत्साह रहता है। साथुसार चौबिस का पहला सूरेग्रहन बहुत महत्तोपोने रहने वाला है। भारतिय समय के अनुसार ये सूरेग्रहन आज रात में 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू होगा और रात 2 बचकर 22 मिनट पर खात्म होगा। अमेरिका के हिसाब से 2 पहर के 2 बचकर 22 मिनट पर ये ग्रहन शुरू होगा। बताया जा रहा है कि इस पूर्ण सूरेग्रहन की अवधी कुल 5 घंटे 10 मिनट की होगी। वैसे तो इस सूरेग्रहन को ग्रीन लैंड, अमेरिका, दक्षन प्रिशांत, महासागर, उत्तर अंटार्टिक, महासागर, आइसलेंट, पॉलिस नेलिया समेत कई देशों में देखा जा सकेगा। लेकिन अमेरिका के उत्तरी हिस्सी में ये पूर्ण सूरेग्रहन बिलकुल साफ साफ नसर आएगा। इस दोरान सूरे चंदरमा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है। चंदरमा पूरी तरह से सूरे का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदरमा की पूर्ण च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा। सूरे ग्रहन एक खगौल ये घटना है। हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा। भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी। शासलों के मुताबिक जहां सूरे ग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है। जैसा कि आप सुरी जानेते हैं कि आख तारिक तो 54 साल बाद पुने आ रहा है सूरी ग्रहन और सूरी ग्रहन जब होताय है तो सभी अधा है। जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लिकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई यातायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रहन की स्थिती बनती है सूमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रहन चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया हैं जिन दास्यों पर भी इसका असर है देश्टा से पर्ले हम समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दूसार जो ही यहां पर ग्राथ में नोब बारा में समय तक है और ग्यारा में सटाल में तक कर समय इस रहेगा द्रहन का लिखिए बाहा के देशों में अगर कोई दासिया है तो रासियों पर असका असर जाए जिसे की ब्रश्ट आसी है इन तिर दासियों पर इसका बेशियस असर रहेगा देखें तो बिले अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिलो रिपॉर्ट न्यूज तो आज रात 9 बच कर 12 मिनट से रात के 2 बच कर 22 मिनट तक रहने वाला साल के पहले सुरिक रहन का बेहार में भी असर नहीं होगा जोतिशा चारियों के बाने तो कोई खास असर इसे लेकर पढ़ने वाला नहीं है सूरे ग्रहन को लेकर जोते शाच्वारे पंडित पुनित आलोग से बात की पटना समवादा था विनीता मिश्राद साल का पहला सूरे ग्रहन है आज सूरे ग्रहन अमेरिका, इंग्लैंड, उरोप में देखा जाएगा लेकिन भारत में सूरे ग्रहन का क्या प्रभाव रहेगा पंडित पुनित आलोग हमारे साथ है मेनी से जानते हैं कि आखिर भारत में सूरे ग्रहन का कितना असर होगा यहां के रहने वाले लोगों पर कितना असर होगा क्योंकि लोकसभा का चुनाओ भी है और ऐसे में अगर देखा जाए तो चुनाओ को क्या ये सूरे ग्रहन प्रभाबत करेगा हमें नहीं से जानते हैं अपनी जी साल का पहला सूरे ग्रहन कहा जा रहा है कि आज लगने जा रहा है तो भारत में क्या ये ग्रहन दिख रहा है? इस सूरे ग्रहन का असर होता है। इस दोरान सूरे चंदरमा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है। ये ग्रहन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा। इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा। इस सूरे ग्रहन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा। ये पूर्ण सूरे ग्रहन होगा। सूरे ग्रहन की अवधी 5 घंटे 10 मिनट की होगी। हाला की सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा। और इसलिए इस ग्रहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा। भारत में दिन चर्या रोस की तरह ही होगी। शासलों के मुताबिक जहा सूरिग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरिग्रहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरिग्रहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई यातायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रहन की स्तिती बनती है सूमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रहन चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया हैं जिन दासियों पर भी इसका असर है देश्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नोबज पर बाराइब में समय तक है और ग्यारा विश्टा सटाओं में तक कर समय इस समय रहेगा देहर का लिखिए बा अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंट के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंट के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंट के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपॉर्ट न नहीं मिलेगा लेकिन जो त्शाचारियों के मुताबिक राशियों पर इसका असर होगा किन-किन देशों में सूरिक ग्रहन दिखने वाला है आई इस रिपोर्ट के सरगे आम आपको दिखाते हैं इस दोरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेंड एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूर्य ग्रेंड दिखेगा ये ग्रेंड 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रेंड का मध्य समे रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पून सूर्य ग्रेंड होगा सूरे ग्रेंड की अवधी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेंड का सुतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुदाबिक चाहा सूरे ग्रेंड लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तिती बनती है सूमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया हैं जिन दास्यों पर भी इसका असर है देश्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर ग्रात में नों बस्तर बाराग में उसके और ग्यारा विश्टर सटाल में तक कर समय इस रहेगा देहर का लिखिए बाहा के अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंट के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंट के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंट के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न् दुनिया भर में कई जगों पर टोटल सोलर एकलिप्स यानि पूर्ण सूरे ग्रहन दिखाई देगा। सूरे ग्रहन एक हबोल ये घटना है, इसकी वैज्ञानिक और धार्मिक मानेता है। नासा की वेबसाइट से मिली जानकारी के अनुसार, भार की इस समय के अनुसार आठ अपरेल को पढ़ने वाला ग्रहन नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएस और कैनादा में दिखाई देगा। आपको ये जानकारी होगी कि कूर सूरे ग्रहन तब दिखाई देता है जब चंद्रमा सूरे और प्रिथवी के बीच आ जाता है। इस दौरान प्रिथवी से सूरे दिखाई नहीं देता। एक्सो पिचास्ती किलोमीटर के इलाके में फूर रूप से अंधेर अचा जाएगा, यानी टोटालिटी की स्थिती बन जाएगी। पूरे ग्रहन का समय धाई गंटे का है लेकिन टोटालिटी का समय चार मिनेगे। भारत में दिखाई देगा ग्रहन भारत में सूरे ग्रहन के सिर्फ वैज्यानिक मायने ही नहीं बलकि धार्मिक मायने भी है अमारे देश में ग्रहन से पहले लगने वाले सूतक काल को भी लोग मारते हैं हिंदु पंचान के अनुसार साल 2024 में लगने वाला पहला सूरे ग्रहन चैत्रमास की अमावस्य अपर लग रहा है। कहा जाता है कि सूरे देव प्रत्यक्ष देवता है, इसलिए जब सूरे ग्रहन लगता है तब सूतक काल 12 घंटे पहले ते शुरू हो जाता है। कहा जाता है कि सूतक काल के दौरान मांगली कारे नहीं करने चाहिए। केंदरी ये संस्कृत विश्विध्याले पूरी के जोतिशाचारे डॉक्टर गनेश मिष्टर के अनसार 8 अपरेल को सूरे ग्रहन रात 9 बचकर 12 मिनट से शुरू हो रहा है और ये देद रात 1 बचकर 25 मिनट तक रहेगा। चुकि ये भारत में नहीं दिखाई देगा इसलिए सूतकाल भी मानने नहीं होगा। अब जानेंगे कि सूरे ग्रहन कहां कहां दिखाई देगा। नासा की वेबसाइट के मताबिक टोटल सोलर एकलिप्स नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएर्स, कैनेडा और साउथ पैसिफिक ओशें में फोर्ड रूप से दिखाई देगा। ग्रहन को देखने के लिए कुछ सेफटी गाइडलाइन्स फॉलो करने होते हैं। नासा के मताबिक सूरे ग्रहन को नगन आखोस से देखने से सीवियर आई इंजरी हो सकती है। ग्रहन को देखने के लिए एकलिप्स ग्लासिस या सोलर फिल्टर्स जरूरी हैं। अगर आपके पास खास ग्लासिस नहीं है तो आप इंडिरेक्ट व्यूइंग मेथेड अपना सकते हैं। यानि सूरे को सीधे तोर पर ना देखें। पिंट होल प्रोजेक्टर का इस्तिमाल इसके लिए किया जा सकता है। एक्लिप्स ग्लास पहने हुए कैमरा लेंस, टेलेस्को, बानकुलर्स या किसी ऑप्टिकल जवाइस का इस्तिमाल ना करे। एक्सपर्ट्स मानते हैं कि ऐसा करने से आँखों को गंभील नुकसान पहुच करता है। इसके अलावा, नासा स्किन सेस्टी की भी सला देता है। ग्रेंड के दौरान आप संस्क्रीन लगाकर भी बाहर निखले। हैच या कैप पहने, ऐसे कपड़े पहने जिनसे आपकी स्किन डिरेक्ट धूट के कॉन्टेक्ट में ना आए। ओनलाइन कैसे देखें। अब ओनलाइन ग्रहन को देख सकते हैं, नासा इसका ब्रॉडकास्ट करेगा। आप यूट्यूब चानल और नासा की वेबसाइट पर देख सकते। timeandake.com पर भी स्ट्रीमिंग की जाए थी। जानकारी के लिए बता देए कि आठ अपरेल को टोटल सोलर एकलिप्स के बाद अगला सूरेग हैं 23 अगस्त को लगेगा। इस टॉपिक पर आपका क्या कहाना है हमें कमें सेक्शन में बताएं। जोतिश में सूरेग्रहन से जुड़ी कई मानियत आये हैं लिकिन विज्यान में इस खगूलिय घटना को लेकर हमेशा से उत्साह रहता है। साल 24 का पहला सूरेग्रहन बहुत महत्तो पूर्णे रहने वाला है। भारतिय समय के अनुसार ये सूरेग्रहन आज रात में 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू होगा और रात 2 बचकर 22 मिनट पर खात्म होगा। अमरिका के हिसाब से दो पहर के दो बचकर 22 मिनट पर ये ग्रहन शुरू होगा। बताया जा रहा है कि इस पूर्णे सूरेग्रहन की अवधी कुल 5 घंटे 10 मिनट की होगी। वैसे तो इस सूरेग्रहन को ग्रीन लैंड, अमेरिका, दक्षन प्रिशांत, महासागर, उत्तर अंटार्टिक, महासागर, आइसलेंड, पॉलिस नेलिया समेत कई देशों में देखा जा सकेगा। लेकिन अमेरिका के उत्तरी हिस्सी में ये पूर्णे सूरेग्रहन बिलकुल साफ साफ नसर आएगा। इस दोरान सूरे चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है। चंदर्मा पूरी तरह से सूरे का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी। और चंदर्मा की पून च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा। सूरे ग्रहन एक खगौल ये घटना है। जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूरे ग्रहन दिखेगा। ये ग्रहन आठ अप्रैल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा। इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा। इस सूरे ग्रहन का मद्ध समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा। ये पून सूरे ग्रहन होगा। सूरे ग्रहन की अवदी 5 गंटे 10 मिनट की होगी। भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी, शासलों के मुताबिक चाहा सूरी ग्रहन लगता है, वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है. जिन देशों में सूरे ग्रहन दिखने वाला है, उनमें कैनिडा, अमेरिका, मैक्सिको जैसे देश शामिल हैं. सीधी रेखा में होते हैं, इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है, तब पूर सूरे ग्रहन की स्तिती बनती है. सूमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा, 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन, चेतर नवराज से कुछ गंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन, मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है. अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंट के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंट के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंट के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है तो आज रात 9 बच कर 12 मिनट से रात के 2 बच कर 22 मिनट तक रहने वाला साल के पहले सूरे क्रहन का बेहार में भी असर नहीं होगा साल का पहला सूरे ग्रेहन है आज सूरे ग्रेहन अमेरिका इंग्लैंड इउरोप में देखा जाएगा लेकिन भारत में सूरे ग्रेहन का क्या प्रभाव रहेगा पंडित पुनत आलोख हमारे साथ है मेंनी से जानते हैं कि आखिर भारत में सूरी ग्रहन का कितना असर होगा यहां के रहने वाले लोगों पर कितना असर होगा क्योंकि लोकसभा का चुनाओ भी है और ऐसे में अगर देखा जाए तो चुनाओ को क्या ये सूरे ग्रहन प्रभाबत करेगा हमेनी से जानते हैं अपनीजी साल का पहला सूरे ग्रहन कहा जा रहा है कि आज लगने जा रहा है तो भारत में क्या ये ग्रहन दिख रहा है साल का पहला सुर्य ग्रहन है और भारत भूमी पर इसकी द्रिष्ट नहीं होना है 9 बज करके 22 मिनट रातरी से यह ग्रहन काल प्रारंब हो रहा है और 1 बज करके 23 मिनट पर समाप्त हो रहा है यह विश्य के पश्यमी अमेरिका पूरे योरोप और इंग्लैंड के कुछ भाग जो आयरलेंड से जुड़े हुए हैं वहां पर यह द्रिष्टी गोचर होगा एवं पश्यमी रसिया में इनहीं भूभागों पर इस सूर्य ग्रहन का असर होता है कल साल का पहला सूर्य ग्रहन है और 54 साल बाद यह पूर्ण सूर्य ग्रहन है हालां कि भारत में इस सूर्य ग्रहन का कोई असर नहीं होगा जो त्साचारयों की माने तो कई रासियों पर इस सूर्य ग्रहन का असर हो सकता है वही दूसरी तरफ भारत के जो दूसरे देश है किनकिन देशों में इस सूर्य ग्रहन का असर होगा जानिये इस रिपोर्ट में इस दौरान सूर्य चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूरे का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूरे ग्रेन एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूरे ग्रेहन दिखेगा ये ग्रेहन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेहन का मद्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेहन होगा सूरे ग्रेहन की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरे ग्रेहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है बास की आप सुऻ जानते है कि 8 तारिफ को 54 साल बाद होने आ जारा रहा है इस सूरी ग्रेहन जब होता है ता सहीक बता है कि जब रागू की सृमपूर द्रिष्टी तो Сूरी अनइत उता है सूरी कर आख द हम आशञा है और सूरी ग्रेहन जब होता है तो not just जिन देशों में सूर्य ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल हैं अमेरिका में तो सूर्य ग्रेंड को लिकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेंड के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूर्य और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूर्य ग्रेंड की स्तितीब बनती है सूमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूर्य ग्रेंड लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूर्य ग्रेंड चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूर्य ग्रेंड मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूर्य ग्रेंड लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दासियों पर भी इसका असर है रिष्टा से पहले एक समय आ लेंगे कि भारतिय परमपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नो विसकर बाराग में उसके तब के और ग्यारा विसकर 17 में तका समय इस समय रहें रहें का लिखिए बाहा के देशों मे अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंड के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंड के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंड के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपॉर्ट न अलाकि भारत में इसका असर देखने को नहीं मिलेगा लेकिन जो तुशाचारियों के मताबिक राशियों पर इसका असर होगा किन-किन देशों में सूर्य ग्रहन दिखने वाला है आईएस रिपोर्ट के सरगे हम आपको दिखाते हैं इस दोरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेंड एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूर्य ग्रेंड दिखेगा ये ग्रेंड 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेंड का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेंड होगा सूरे ग्रेंड की अवधी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरे ग्रेंड लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेंड के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेंड की स्तिती बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेंड लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेंड चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेंड मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेंड लगने जा रहा है और कुछ रासियां है जिन दास्यों पर भी इसका असर है प्रिस्टा से पर्लें पर समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नौ बज़तर बारा गुंट तक है और ग्यारा विशतर सटावल में तक कर समय इस समय रहें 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 का लिखि अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंट के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंट के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंट के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न् 24 को दुनिया भर में कई जगों पर टोटल सोलर एकलिप्स यानि पूर्ण सूरे ग्रहन दिखाई देगा सूरे ग्रहन एक हगोल ये घगना है इसकी वैज्ञानिक और धार्मिक मानेता है नासा की वेबसाइट से मिली जानकारी के अनुसार भारती इस समय के अनुसार आज अपरेल को पढ़ने वाला ग्रहन नौर्थ हमारिका, मैक्सिको, यूएस और कैनादा में दिखाई देगा आपको ये जानकारी होगी कि कूर सूरे ग्रहन तब दिखाई देता है जब चंद्रमा सूरे और प्रिथवी के बीच आ जाता है इस दौरान प्रिथवी से सूरे दिखाई नहीं देता एक 180 km के इलाके में पूर रूप से अंधेर आचा जाएगा यानी टोत्रालिटी की स्थिती बन जाएगी पुरे ग्रहन का समय धाई घंटे का है लेकिन टोत्रालिटी का समय 4 मिनट है भारत में दिखाई देगा ग्रहन भारत में सूरे ग्रहन के सिर्फ वैज्यानिक मायने ही नहीं बलकि धार्मिक मायने भी हैं अमारे देश में ग्रहन से पहले लगने वाले सूतक काल को भी लोग मारते हैं हिंदु पंचान के अनुसार साल 2024 में लगने वाला पहला सूरे ग्रहन चैत्रमाथ की अमावस्य अपर लग रहा है। कहा जाता है कि सूरे देव प्रत्यक्ष देवता है, इसलिए जब सूरे ग्रहन लगता है तब सूतक काल 12 गंटे पहले पे शुरू हो जाता है। कहा जाता है कि सूतक काल के दौरान मांगलिक कारे नहीं करने चाहिए। केंदरी ये संस्कृत विश्विध्याले पूरी के जोतिशाचारे डॉक्टर गनेश मिष्ट के अनसार 8 अपरेल को सूरे ग्रहन रात 9 बचकर 12 मिनिट से शुरू हो रहा है और ये देज रात 1 बचकर 25 मिनिट तक रहेगा। चुकि ये भारत में नहीं दिखाई देगा इसलिए सूतकाल भी मानने नहीं होगा। ये है नासा की सला। अब जानेंगे कि सूरे ग्रहन कहां कहां दिखाई देगा। नासा की वेबसाइट के मताबिक टोटल सोलर एकलिप्स नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएर्स, कैनाड़ा और साउथ पैसिफिक ओशें में कोड रूप से दिखाई देगा। ग्रहन को देखने के लिए कुछ सेफटी गाइडलाइन्स फॉलो करने होते हैं। नासा के मताबिक सूरे ग्रहन को नगन आखोस से देखने से सीवेर आई इंजरी हो सकती है। ग्रहन को देखने के लिए एकलिप्स ग्लासिस या सोलर फिल्टर्स जरूरी हैं। अगर आपके पास खास ग्लासिस नहीं हैं तो आप इंडिरेक्ट व्यूइंग मैथेड अपना सकते हैं। यानि सूरे को सीधे तोर पर ना देखें। पिन होल प्रोजेक्टर का इस्तिमाल इसके लिए किया जा सकता है। एक्लिप्स ग्लास पहने हुए कैमरा लेंज, टेलेस्को, बानकुलर्स या किसी ऑप्टिकल दिवाइस का इस्तिमाल ना करें। एक्सपर्ट्स मानते हैं कि ऐसा करने से आँखों को गंभील नुकसान पहुच करता है। इसके अलावा नासा स्क्रीन सेस्टी की भी सला देता है। ग्रैंड के दौरान आप संस्क्रीन लगा कर भी बाहर लिकले। हाच या कब पहने, ऐसे कपड़े पहने जिनसे आपकी स्क्रीन डिरेक्ट धूट के कॉन्टेक्ट में ना आए। ओनलाइन कैसे देखे। स्क्रीन सेक्शन ना बताए। इसी पर अधी स्टोरी के लिए बने रहें न्यूज एडिन इंडिया ओरिजिनल्स के साथ। जोतिश में सुर्य ग्रहन से जुड़ी कई मानियत आये हैं लिकिन विज्ञान में इस खगूलिय घटना को लेकर हमेशा से उत्साह रहता है। साथ उसार चौबिस का पहला सुर्य ग्रहन बहुत महत्तोपोने रहने वाला है। भारतिय समय के अनुसार ये सुर्य ग्रहन आज रात में नौ बचकर बारह मिनट पर शुरू होगा और रात दो बच कर बाइस मिनट पर खात्म होगा। अमेरिका के हिसाब से दो पहर के दो बचकर बाइस मिनट पर ये ग्रहन शुरू होगा बताया जा रहा है कि इस पूर्ण सुर्य ग्रहन की अवधी कुल पांच घंटे दस मिनट की होगी वैसे तो इस सुर्य ग्रहन को ग्रीन लैंड अमेरिका दक्षन प्रिशांत महासागर उ तो साल का पहला सुर्य ग्रहन लखनी चुआ रहा है और चौमद साल के बाद पूर्ण सुर्य ग्रहन होने वाला है हाला कि भारत में इसका असर देखने को नहीं मिलेगा लेकिन जोतिशा चारियों के मताबिक राशियों पर इसका असर जरूर होगा किन-किन देशों में सु इस दोरान सुर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिति बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सुर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सुर्य ग्रहन एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूर्य ग्रहन दिखेगा ये ग्रहन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रहन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 म मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूर्य ग्रहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूर्य ग्रहन लगता है वहीं पर इ जिन देशों में सूरे ग्रहन दिखने वाला है उनमें कैनेडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर छेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वजह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तिती बनती है सुमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराज से कुछ गंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बियो रिपोर्ट न्यूस 18 बियो रिपोर्ट न्यूस 18 बियो रिपोर्ट न्यूस 18 कल साल का पहला सूरिग्राण है और 54 साल बाद ये पूर्ण सूरिग्राण है बियो रिपोर्ट न्यूस 18 इस सूरिग्राण का मद्य समय रात 11 बच कर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरिग्राण होगा सूरिग्राण की अबधी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरिग्राण का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्राण का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक जहा सूरिग्राण लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरिग्राण दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरिग्राण को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाईया तयात और एइरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दोरान स्कूल बंद रहेंगे ग्रहन लगने जा रहा है अमूमन माना जाता है कि सूरिग्राण के दोरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रहन के दोरान सीधे सूरिग्राण को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरिग्राण के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूज एटीन इस दोरान सूरी चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूरे का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूरे ग्रेंड एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अद्बुद सूरे ग्रेहन दिखेगा ये ग्रेहन 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेहन का मद्य समे रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेहन होगा सूरे ग्रेहन की अवधी 5 घंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरे ग्रेहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रेहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई या तयात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेहन की स्तिती बंती है सूमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेहन लगने जा रहा है और कुछ रासियां हैं जिन दास्यों पर भी इसका असर है देश्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर ग्रात में नों बश्कर बाराग में उसके और ग्यारा विश्कर 17 मिट तक का समय इस समय रहेगा देहर का लिखिए बाहा के दे अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंट के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंट के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंट के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न् दुनिया भर में कई जगों पर टोटल सोलर एकलिप्स यानि फूर्ण सूरे ग्रहन दिखाई देगा सूरे ग्रहन एक हबोल ये घटना है इसकी वैज्ञानिक और धार्मिक मानेता है नासा की वेबसाइट से मिली जानकारी के अनुसार भारती इस समय के अनुसार आठ अप्रेल को पढ़ने वाला ग्रहन नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएस और कानदा में दिखाई देगा आपको ये जानकारी होगी कि कूर सूरे ग्रहन तब दिखाई देता है जब चंद्रमा सूरे और प्रिथवी के बीच आ जाता है इस दौरान प्रिथवी से सूरे दिखाई नहीं देता एक सूपिचास्ती किलोमीटर के इलाके में पूर रूप से अंधेर अचा जाएगा यानी टोट्रालिटी की स्थिती बन जाएगी पूरे ग्रहन का समय धाई घंटे का है लेकिन टोटालिटी का समय चार मिने में भारत में दिखाई देगा ग्रहन भारत में सूरे ग्रहन के सिर्फ वैज्यानिक माईने नहीं बलकि धार्मिक माईने भी हैं अमारे देश में ग्रहन से पहले लगने वाले सूतक काल को भी लोग मारते हैं। हिंदू पंचान के अनुसार साल 2024 में लगने वाला पहला सूरे ग्रहन चैत्रमास की अमावस्य अपर लग रहा है। कहा जाता है कि सूरे देव प्रत्यक्ष देवता हैं इसलिए जब सूरे ग्रहन लगता है तब सूतक काल 12 गंटे पहले से शुरू हो जाता है। कहा जाता है कि सूतक काल के दौरान मांगली कारेल नहीं करने चाहते हैं। केंदरी संस्कृत विश्विध्याले पूरी के जोतिशाचारे डौक्टर गनेश मिष्ट के अनसार 8 अपरेल को सूरे ग्रहन रात 9 बचकर 12 मिनट से शुरू हो रहा है और ये देद रात 1 बचकर 25 मिनट तक रहेगा। चुकि अभारत में नहीं दिखाई देगा, इसलिए सूतकाल भी मानने नहीं होगा। अब जानेंगे कि सूरे ग्रहन कहां कहां दिखाई देगा। नासा की वेबसाइट के मताबिक टोटल सोलर एकलिप्स नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएस, कैनेडा और साउथ स्पैसिफिक ओशियन में फोर्ड रूप से दिखाई देगा। ग्रहन को देखने के लिए कुछ सेफटी गाइडलाइन्स फॉलो करने होते हैं। नासा के मताबिक सूरे ग्रहन को नगन आखोस से देखने से सीवेर आई इंजरी हो सकती है। ग्रहन को देखने के लिए एकलिप्स ग्लासिस या सोलर फिल्टर्स जरूरी हैं। अगर आपके पास खास ग्लासिस नहीं हैं तो आप इंडिरेक्ट व्यूइंग मेथेड अपना सकते हैं। यानि सूरे को सीधे तोर पर ना देखें। पिंड होल प्रोजेक्टर का इस्तिमाल इसके लिए किया जा सकता है। एक्लिप्स ग्लास पहने हुए कैमरा लेंस, टेलेस्को, बानकुलर्स या किसी ऑप्टिकल जवाइस का इस्तिमाल ना करे। एक्सपर्ट्स मानते हैं कि ऐसा करने से आँखों को गंभील नुकसान पहुच करता है। इसके अलावा, नासा स्किन सेस्टी की भी सला देता है। ग्रेंड के दौरान आप संस्क्रीन लगाकर भी बाहर निखले। हैच या कैप पहने, ऐसे कपड़े पहने जिनसे आपकी स्किन डिरेक्ट धूट के कॉन्टेक्ट में ना आए। ओनलाइन कैसे देखें। अब ओनलाइन ग्रहन को देख सकते हैं, नासा इस सब ब्रॉडकास्ट करेगा। आप यूट्यूब चानल और नासा की वेबसाइट पर देख सकते। तामएंडेग.com पर भी स्ट्रीमिंग की जाएगी। जानकारी के लिए बता देएं कि 8 अपरेल को टोटल सोलर एकलिप्स के बाद अगला सूरेग हैं 13 अगस्त को लगेगा। इस टॉपिक पर आपका क्या कहाना है हमें कमें सेक्शन में बताएं। इसी पर देख स्टोरी के लिए बने रहें न्यूर वेडिन इंडिया ओडिशनल्स के साथ। भारतिय समय के अनुसार ये सूरेग रहन आज रात में 9 बच कर 12 मिनट पर शिरू होगा। और रात 2 बच कर 22 मिनट पर खात्म होगा। अमेरिका के हिसाब से 2 पहर के 2 बच कर 22 मिनट पर ये ग्रहन शुरू होगा। बताया जा रहा है कि इस पूर्ण सूरेग रहन की अवधी कुल 5 गंटे 10 मिनट की होगी। वैसे तो इस सूरेग रहन को ग्रीन लैंड, अमेरिका, दक्षन प्रिशांत, महासागर, उत्तर अंटार्टिक, महासागर, आइसलेंट, पॉलिस नेलिया समेत कई देशों में देखा जा सकेगा। लेकिन अमेरिका के उत्तरी हिस्सी में ये पूर्ण सूरेग रहन बिलकुल साफ साफ नसर आएगा। इस दोरान सूरे चंदरमा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है। चंदरमा पूरी तरह से सूरे का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदरमा की पूर्ण च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा। सूरे ग्रेन एक खगौल ये घटना है। हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेन का सूतक काल नहीं माना जाएगा। भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चाहा सूरे ग्रेन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है। जैसरा की आप सुरे जानते हैं की आट तारीफ को 54 साल बाद कुने आरा है सूरी ग्रेन और सूरी ग्रेन जब होता है तो रहू की स्रुल्ट प्रभाव द्रिश्टी पर होती है तो सूरी ग्रेन होता है। जिन देशों में सूरे ग्रेंट दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंट को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है, हवाईया तयात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेंट के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं, इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेंट की स्तिती बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेंट लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेंट चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेंट मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेंट लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दास्टियों पर भी इसका असर है दिश्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दूसार जो ही यहां पर ग्राथ में नौब इसकर बाराई में से तक कर समय है इस रहेगा द्रहन का लिखिए बाहा के देशों में नहीं है लेकि कुछ अगर सूरे ग्राइड है तो आश्टियों पर अफ़कास आ जाता है जिसे कि प्रश्टित आसी है खरक्रासी है और कुमरासी है इन तिर आसी पर इसका वेश्यस असर रहेगा देखें तो बिले अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बियो रिपोर्ट न्यूज 18 बियो रिपोर्ट न्यूज 18 है और भारत भूमी पर इसकी द्रिष्ट नहीं होना है नौ बज करके 22 मिनट रातरी से यह गरहन काल प्रारंब हो रहा है और एक बज करके 23 मिनट पर समाप्त हो रहा है यह विश्य के पश्यमी अमेरिका पूरे योरोप और इंग्लेंड के कुछ भाग जो आईरलेंड से जुड़े हुए हैं वहाँ पर यह द्रिष्टी गोचर होगा एवं पश्यमी रसिया में इनही भूभागों पर इस सूरिगरहन का असर होता है भारत के जो दूसरे देश है किनकिन देशों में इस सूरिगरहन का असर होगा जानिये इस रिपोर्ट में इस दोरान सूरिय चंदरमा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिति बन रही है चंदरमा पूरी तरह से सूरिय का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदरमा की पून च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूरिगरहन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूरिय ग्रेहन दिखेगा ये ग्रेहन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरिय ग्रेहन का मद्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरिय ग्रेहन होगा सूरिय ग्रेहन की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरिय ग्रेहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक चहां सूरिय ग्रेहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है आप सभी जानते हैं की आठ तरह को चोमवन साल बाद माद पुने या रहा है सीमा जर्व इरहन मां की स्वर्भ डर्रिष जब आता है जब रहू की सठी के रुजा इसके सोरे क्षणि सॉड़ीं जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वजह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तितीब बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दास्यों पर भी इसका असर है निस्टा से पर्ले एक समय जालेंगे कि भारतिय परंपरा के दूशार जो ही यहां पर डात्मेनों विस्केर बारागे उसे लिज़ा और वियारा विस्केर 17 में तक कर समय इस तब शुच्छ रहें रहें का लिखिए य अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंड के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंड के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंड के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट नि लेकिन जो तुशाचारेओं के मताबिक राशियों पर इसका असर होगा किनकिन देशों में सूर्य ग्रहन दिखने वाला है आई इस रिपोर्ट के सरके आम आपको दिखाते हैं इस दौरान सूर्य चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रहन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है चववन साल बाद अदबुद सूर्य ग्रहन दिखेगा ये ग्रहन आठ अप्रैल को रात नौ बचकर बारा मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात दो बचकर बाइस मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेंड का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेंड होगा सूरे ग्रेंड की अवधी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक चहां सूरे ग्रेंड लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेंड के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेंड की स्तिती बंती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेंड लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेंड चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेंड मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेंड लगने जा रहा है और कुछ रासिया हैं जिन दास्यों पर भी इसका असर है देश्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर ग्रात में नो बज़तर बाराई में से तब के और ग्यारा वज़तर सटाल में तक कर समय इस समय रहेगा देहर का लिखिए बाहा अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंट के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंट के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंट के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न् 24 को दुनिया भर में कई जगों पर टोटल सोलर एकलिप्स यानि पूर्ण सूरे ग्रहन दिखाई देगा। सूरे ग्रहन एक हगोल ये घगना है, इसकी वैज्ञानिक और धार्मिक मानेता है। नासा की वेबसाइट से मिली जानकारी के अनुसार, भार की इस समय के अनुसार आठ अप्रेल को पढ़ने वाला ग्रहन नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएस और कैनदा में दिखाई देगा। आपको ये जानकारी होगी कि कोण सूरे ग्रहन तब दिखाई देता है, जब चंद्रमा सूरे और प्रिथवी के बीच आ जाता है। इस दौरान प्रिथवी से सूरे दिखाई नहीं देता। एक्सूपिचास्ती किलोमीटर के इलाके में पूर रूप से अंधेर अचा जाएगा, यानी तोटालिटी की स्थिती बन जाएगी। पूरे ग्रहन का समय धाई घंटे का है, लेकिन तोटालिटी का समय चार मिने है। भारत में दिखाई देगा ग्रहन। केंद्री ये संस्कृत विश्विध्यालेपूरी के जोतिशाचारे डॉक्टर गणीश मिष्ट्र के अनसार 8 अपरेल को सूरे ग्रहन। रात 9 बचकर 12 मिनिट से शुरू हो रहा है और ये देर रात 1 बचकर 25 मिनिट तक रहेगा। चुकि ये भारत में नहीं दिखाई इसलिए सूतकाल भी मानने नहीं होगा। ये है नासा की सला अब जानेंगे कि सूरे ग्रहन कहां कहां दिखाई देगा। नासा की वेबसाइट के मताबिक टोटल सोलर एकलिप्स नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएर्स, कैनेडा और साउथ पैसिफिक ओशियन में फोर्ड रूप से दिखाई देगा। ग्रहन को देखने के लिए कुछ सेव्टी गाइडलाइन्स फॉलो करने होते हैं। नासा के मताबिक सूरे ग्रहन को नगन आखोस से देखने से सीवेर आई इंजरी हो सकती है। ग्रहन को देखने के लिए एकलिप्स ग्लासिस या सोलर फिल्टर्स जरूरी हैं। अगर आपके पास खास ग्लासिस नहीं है तो आप इंडिरेक्ट व्यूइंग मेथेड अपना सकते हैं। यानि सूरे को सीधे तोर पर ना देखें। पिन होल प्रोजेक्टर का इस्तिमाल इसके लिए किया जा सकता है। एक्लिप्स ग्लास पहने हुए कैमरा लेंज, टेलेस्को, बानकुलर्स या किसी ऑप्टिकल जिवाइस का इस्तिमाल ना करें। एक्सपर्ट्स मानते हैं कि ऐसा करने से आखों को गंभील नुकसान पहुच करता है। इसके अलावा नासा स्किन सेफ्टी की भी सला देता है। ग्रेंड के दौरान आप संस्क्रीन लगा कर भी बाहर निखले। हैच या कैप पहने, ऐसे कप्डे पहने जिनसे आपकी स्किन डिरेक्ट धूट के कॉन्टेक्ट में ना आए। ओनलाइन कैसे देखें। अब ओनलाइन ग्रहन को देख सकते हैं। नासा इस सब ब्रॉडकास्ट करेगा। आप यूट्यूब चानल और नासा की वेबसाइट पर देख सकते। timeandate.com पर भी स्ट्रीमिंग की जाएगी। जानकारी के लिए बता देए कि आठ अपरेल को टोटल सोलर एकलिप्स के बाद अगला सूरेग हैं तेट अगस्त को लगे था। इस टॉपिक पर आपका क्या कहाना है हमें कमें सेक्शन में बताएं। जोतिश में सुर्य ग्रहन से जुड़ी कई मानियत आये हैं लिकिन विज्ञान में इस खगोलिय घटना को लेकर हमेशा से उत्साह रहता है। साल 2024 का पहला सुर्य ग्रहन बहुत महत्तोपोने रहने वाला है। भारतिय समय के अनुसार ये सुर्य ग्रहन आज रात में 9 बच कर 12 मिनट पर शिरू होगा। और रात 2 बच कर 22 मिनट पर खात्म होगा। अमरिका के दोतिश में सुर्य ग्रहन से जुड़ी कई मानियत आये हैं लिकिन विज्ञान में इस खगोलिय घटना को लेकर हमेशा से उत्साह रहता है। अमरिका के हिसाब से दो पहर के 2 बच कर 22 मिनट पर ये ग्रहन शिरू होगा। बताया जा रहा है कि इस पूर्ण सुर्य ग्रहन की अवधी कुल 5 घंटे 10 मिनट की होगी। वैसे तो इस सुर्य ग्रहन को ग्रीन लैंड, अमेरिका, दक्षन प्रिशांत, महासागर, उत्तर अंटार्टिक, महासागर, आइसलेंट, पॉलिस नेलिया समेत कई देशों में देखा जा सकेगा। लेकिन अमेरिका के उत्तरी हिस्सी में ये पूर्णिय सुर्य ग्रहन बिलकुल साफ साफ नसर आएगा। जिसका संयोग करीब 54 साल बाद बन रहा है। भारत्य समय के अनुसार सूर्य ग्रहन रात 9 बज कर 12 मिनट से शुरू होगा और देर रात 2 बज कर 22 मिनट पर समाप्त होगा। जब ये सूर्य ग्रहन लगेगा तब भारत में रात होगी। इसलिए सूर्य ग्रहन का सूतक काल भारत में मानने नहीं होगा। लेकिन आपको खास साफधानिय बरतनी चाहिए। दूसरा प्रेगनेंड बुमन इस्पेशली जो प्रेगनेंड महलाएं होती हैं उनको ग्रहन के समय कुछ काटना नहीं चाहिए तोड़ना नहीं चाहिए शिले हुए वस्त्र को धारण नहीं करना चाहिए काटना नहीं है तोड़ना नहीं है शिले हुए वस्त्र को धारण आतियादी कहला नहीं कि 양णद्ञ से भिए सब्सक्राइद रखना इस समय पर कोशिश करना है कि कोई धार्मिक graphics का अध्यवेश्वेश आस सूर्य इसका अधियाइन प्रिद्र Günanton नौर्वे, पनामा, रूस, बहमास, पश्चिम यूरोप, पैसिफिक, अट्लांटिक और आर्क्टिक में दिखेगा। यह ग्रहन जो है अमेरिका, ग्रिनलेंड, आइसलेंड और दक्षिन प्रसांत महाशागर उत्तर अट्लांटिक महाशागर में दिखलाई देगा। यह भारत में यह ग्रहन द्रिश्चित खल साल काप, अला कि अटी बाप से आठ अप्रैल को रात नौ बचकर बारा मिनट पर शुरू हो जाएगा। इसका समापन रात दो बचकर बाइस मिनट पर होगा। जब यह सूर्य ग्रहन लगेगा तब भारत में रात होगी। इसलिए सूर्य ग्रहन का सूतक काल भारत में मानने नहीं होगा। लेकिन आपको खास साफधानिया बरतनी चाहिए। एक तो किसी भी ब्यक्ति को नंगी आक्षे ग्रहन नहीं देखना चाहिए। उस टाइम जो सूर्य की रेज आ रही होती हैं उनके अंदर इतना वेग होता है इतना प्रभाव होता है कि वह आपकी आठ की रोसनी के लिए घातक सिद्ध हो सकते हैं या शरीर पर उनका नकारात्मिक इंपैक्ट पड़ सकता है। इसलिए किसी भी व्यक्ति को नंगी आक्षे ग्रहन को नहीं देखना चाहिए। इसको देहां रखेएगा। दूसरा प्रेग्नेंड भुमन इस्पेशली जो प्रेग्नेंड महलाएं होती हैं जो गर्वती महलाएं होती हैं उनको ग्रहन के शमय कुछ काटना नहीं चाहिए, तोडना नहीं चाहिए, शिले हुए वस्त्र को धारण नहीं करना है, तेज आवाज में भोलना नहीं है, त कुछ सिल्ना इत्यादी नहीं है इसका विशेशूर्ट से ध्यान रखना है इस समय पर कोशिश करना है कि कोई धार्मिक गंत इत्यादी का अध्यान किया जाए अपने मन के अंदर एक पॉजिटिविटी रखा जाए साल का ये पहला सूर्य ग्रहन अमेरिका, कनाडा, कोलंबिया, वेनेजुएला, आयरलेंड, पुर्थगाल, नौर्वे, परामा, रूस, बहामास, पस्चिमी यूरोप, पैसिफिक, अट्लांटिक और आर्क्टिक में दिखेगा इसलिए इसका प्रभाव भारत में नकारात्मक होगा, नहीं के वराबर होगा, इसमें घबडाने की कोई आउशकता नहीं है सूतक काल का असर भारत में नहीं होगा सूतक का असर जो भी होगा, वह बिदेश सब जगा नहीं होता, जहां ग्रहन लगेगा, जिस कंट्री में, जिस देश में ग्रहन लगेगा, वहीं सूतक प्रभावी होगा इस सूर्य ग्रहन की खास बात ये है कि ये करीब 5 घंटे 10 मिनट का होगा, और करीब 7 मिनट से ज्यादा समय तक सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर नहीं पड़ेगा, यानि 7 मिनट तक सर्व ग्रास रहेगा, और धर्ती पूरी तरह से अंधकार में वैग्यारिकों की माने तो इस तरह का सूर्य ग्रहन आज से करीब 54 साल पहले लगा था। तेज आवाज में भोलना नहीं है, तेज आवाज में टीवी इत्यादी नहीं देखना है, कुछ सिलना इत्यादी नहीं है, इसका विशेश रूप से ध्यान रखना है, इस समय पर कोशिश करना है कि कोई धार्मिक गंत इत्यादी का अध्यान किया जाए, अपने मन के अंद पश्चिमी उरोप, पैसिफिक, अट्लांटिक और आर्क्टिक में दिखेगा यह ग्रहन जो है अमेरिका, ग्रिनलेंड, आइसलेंड और दक्षिन प्रसांप महाशागर उतर अट्लांटिक महाशागर में दिखलाई देगा यह भारत में आग्रहन दृष्य नहीं होगा, इसलिए इसका प्रभाव भारत में नकारातमक होगा, नहीं के वराबर होगा, इसमें घबलाने की कोई और शक्ता नहीं है। इस सूर्य ग्रहन की खास बात यह है कि ये करीब 5 घंटे 10 मिनट का होगा और करीब 7 मिनट से ज्यादा समय तक सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर नहीं पड़ेगा यानी 7 मिनट तक सर्व ग्रास रहेगा और धर्ती पूरी तरह से अंदकार में वैज्यानिकों की माने तो इस तरह का सूर्य ग्रहन आज से करीब 54 साल पहले लगा था इस पूर्ण सूर्य ग्रहन की शुरुवात दक्षिन प्रशांत महासागर से होगी इस से पहले इस तरह का सूर्य ग्रहन 1970 में दिखा था और अगली बार साल 2078 में दिखेगा इस ग्रहन का प्रभाव अगले एक महिने तक दुनिया पर पड़ेगा अलग-अलग राश्यों पर भी इसका प्रभाव दिखाई देगा ये सूर्य ग्रहन कर्क, कन्या, वर्ष्चिक, कुम्ब और मीन राशी के लिए मध्यम फलदाई रहेगा विर्षब, मिथुन, तुला और मकर राशी के लिए ये परिणाम उत्तम होंगे वही मेश, सिंग और धनु राशी वालों को विशेश सापधानी रखनी होगी अब बात कर लेते हैं कौनसी वो राशी रहेंगी जिनके लिए ये सूर्य ग्रहन जो है नकरातनक प्रभाव दे सकता है क्योंकि मीन राशी रेवती नक्षत्र में लग रहा है तो मीन राशी के जात्रकों को इस समय पर बहुत साथान रहने की जरूरत है इसके अलावा रेवती नक्षत्र में जिन जात्रकों ने जनम लिया है उन लोगों को साबधान रहने की जोड़ता है अब सबसे पहले राशी की बात कर लेते हैं जिन लोगों को साबधानी इस दोरान बरतने की जोड़ता है वो है वरिशिब राशी अप लोगों को खास तोर और से अपने स्वास्त का ध्यान रखने के विशकता है स्वास्त में गळड़ी हो सकती है इसके अलावा ब tiden से kहा सुनी भी हो सकती है तो इस समें पर ध्यान ज़रूर रखके चलिए अपनी वानी पर ध्यान रखके चलिए वही पर करक राशी के जातकों को खासतोर से ध्यान रखने के विशकता है, अपनी संतान के स्वासत का ध्यान रखने के विशकता है और इस चीज़ को भी ध्यान रखके चलिएगा कि अगर आप लव रिलेशन्शिप में हैं तो लव रिलेशन्शिप इस सब्सक्राइब पर सकता है तो मकर राशी वा लोग ले ये समेक काफी हद तक मिला जुला रहेगा ऐसा नहीं कऊंगी कि बुछ बुरा रहेगा मला जुला रहेगा मगर यहां पर आपको भास ओर से अपने धन का जो है वो बहुत भयान रखने की जूड़ता है अगर आप ट्रावलिंग कर रहे हैं तो चोड़ चपेट में आने की संभावना है इसलिए बहुत साफधानी से ट्रावलिंग करें सूरिय गरहन का प्रभाव पूरी दुनिया के लोगों पर पड़ेगा दुनिया भर में इस सूरिय गरहन से राजनीतिक रूप से भयंकर उथल पुथल मच सकती है शेयर बाजार और दुनिया भर की आर्थिक इस्तिती हिल सकती है ये परिवर्तन विश्व भर में यूद और विश्फोर्ट का संकेत दे रहा है बिरो रिपोर्ट न्यूस 18 चलें यहां रुकेंगे एक छोड़ा सुपरे के लिए खबरे लगाता आजा रहे है आठ अप्रेल दो हज़ार चॉबिस को दुनिया भर में कई जगों पर टोटल सोलर एकलिप्स यानी पूर्ण सूरिय ग्रहन दिखाई देगा सूरे ग्रहन एक खबोल ये घटना है इसकी वैज्ञानिक और धार में खमानेता है जब चंद्रमा सूरे और प्रिथ्वी के बीच आ जाता है इस दौरान प्रिथ्वी से सूरे दिखाई नहीं देगा 185 किलोमीटर के इलाके में पूर रूप से अंधेरा चाजाएगा यानी टोटलिटी की स्थिती बन जाएगी पूरे ग्रहन का समय धाई घंटे का है लेकिन टोटलिटी का समय चार मिनेत है भारत में दिखाई देगा ग्रहन भारत में सूरे ग्रहन के सिर्फ वैज्यानिक माईने ही नहीं बलकि धार्मिक माईने भी है अमारे देश में ग्रहन से पहले लगने वाले सूतक काल को भी लोग मारते हैं हिंदू पंचान के अनुसार साल 2024 में लगने वाला पहला सूरे ग्रहन चैत्रमास की अमावस्या पर लग रहा है कहा जाता है कि सूरे देव प्रत्यक्ष देवता है इसलिए जब सूरे ग्रहन लगता है तब सूतक काल 12 गंटे पहले ते शुरू हो जाता है कहा जाता है कि सूतक काल के दौरान मांगलिक कारेल नहीं करने चाहिए केंदरी ये संस्कृत विश्विध्याले पूरी के जोदिशाचारे डॉक्टर दनीश मिष्ट के अनसार 8 अपरेल को सूरे ग्रहन रात 9 बचकर 12 मिनिट से शुरू हो रहा है और ये देज रात 1 बचकर 25 मिनिट तक रहेगा चुकि ये भारत में नहीं दिखाई देगा इसलिए सूतकाल भी मानने नहीं होगा अब जानेंगे कि सूरे ग्रहन कहां कहां दिखाई देगा नासा की वेबसाइट के मताबिक टोटल सोलर एकलिप्स नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएस, कैनदा और साथ स्पैसिफिक ओशें में पोड रूप से दिखाई देगा ग्रहन को देखने के लिए कुछ सेफटी गाइडलाइन्स फॉलो करने होते हैं नासा के मताबिक सूरे ग्रहन को नगन आखोस से देखने से सीवेर आई इंजरी हो सकती है ग्रहन को देखने के लिए एकलिप्स ग्लासिस या सोलर फिल्टर्स जरूरी हैं अगर आपके पास खास ग्लासिस नहीं है तो आप इंडिरेक्ट व्यूइंग मैथेड अपना सकते हैं यानि सूरे को सीधे तोर पर ना देखें पिन होल प्रोजेक्टर का इस्तिमाल इसके लिए किया जा सकता है एकलिप्स ग्लास पहने हुए कैमरा लेंज, टेलेस्को, बानकुलर्स या किसी ओप्टिकल दिवाइस का इस्तिमाल ना करें एक्सपर्ट्स मानते हैं कि ऐसा करने से आँखों को गंभील नुकसान पहुच करता है इसके अलावा नासा स्किन सेस्टी की भी सला देता है ग्रेंड के दौरान आप संस्क्रीन लगा कर भी बाहर लिकले हाट या कब पहने, ऐसे कप्रे पहने जिनसे आपकी स्किन डिरेक्ट धूट के कॉन्टेक्स में ना आए ओनलाइन कैसे देखें, आप ओनलाइन ध्रहेंड को देख सकते हैं नासा इसका ब्रॉड कास्ट करेगा, आप यूट्यूब चानल और नासा की वेबसाइट पर देख सकते हैं timeandate.com पर भी इसकी स्ट्रीमिंग की जाए तो जानकारी के लिए बता दें कि 8 अपरेल को टोटल सोलर एकलिप्स के बाद अगला सूरेगों है पेट अगस्त को लगेखा, इस टॉपिक पर आपका क्या कहाना है हमें कमेंट सेक्शन में बताए इसी पर देख स्टोरी के लिए बने रहें News 18 India Auditionals के साथ कल साल का पहला सूरिगराण है और 54 साल बाद ये पूर्ण सूरिगराण है भाला की भारत में सूरिगराण का कोई असर नहीं होगा जो साचारेओं की माने तो कई रासियों पर इस सूरिगराण का असर हो सकता है वही दूसरी तरब भारत के जो दूसरे देश है किनकिन देशों में इस सूरिगराण का असर होगा जानिये इस रिपोर्ट में इस दौरान सूरिगराण पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदरमा पूरी तरह से सूरिगराण का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदरमा की पूर्ण च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूरिगराण एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूरिगराण दिखेगा ये गरेण 8 अप्रैल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरिगराण का मद्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरिगराण होगा सूरिगराण की अबधी 5 घंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरिगराण का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस गराण का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक जहां सूरिगराण लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिसा कि आप सुभी जानते कि आड तारीक और चववन हो जाओन अफार्भाद सूरिगरहं जो होता है तो सएलिगरहं कि जब राव की स्रामपूर दिष्टी सूरिगरहं होता है सूरिगरहं सुरिगरहं एस्वराण के शीक 12 क कहने होunda सूर्थ प्रारम होंendo प्रफुन देशां में दखने वाला है उनमें कानड़ा, अमेरिका, माकसिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में सूरि ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई या तयात और एइरेपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रहन की स्तिती बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रहन चेतर नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दास्यों पर भी इसका असर है देश्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर ग्रात में नों बज़तर बाराई में उसके और ग्यारा वज़तर सटाल में तक कर समय इस समय रहेगा देहन का लिखिए बाहा के अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंट के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंट के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंट के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न् किन किन देशों में सूरिक रहन दिखने वाला है आई इस रिपोर्ट के सरगे हम आपको दिखाते हैं इस दौरान सूरिय चंदरमा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदरमा पूरी तरह से सूरिय का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदरमा की पून च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूरे ग्रेंड एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूरे ग्रेंड दिखेगा ये ग्रेंड 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेंड का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेंड होगा सूरे ग्रेंड की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रैन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रैन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुदाबिक चाहा सूरी ग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तिती बनती है सूमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दार्षियों पर भी इसका असर है देश्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर ग्रात में नों बश्टर बाराग में उसके और ग्याराग में तक कर समय इस समय रहेगा देहर का लिखिए बाहा के देशों मे लेकि कुछ दासियां है अगर सूरे ग्राइन है तो रास्टों पर असर जाता है जिसे कि ब्रश्ट दासिये पर इसका वेश्ट असर रहेगा देखने को बिले अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्राइन के दौराण सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्राइन के दौराण सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्राइन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिलो रिपोर्ट साल दोहजार चोबीस का पहला सूर्य गरहन ये गरहन बहुत खास माना जा रहा है क्योंकि ये एक पूर्ण सूर्य गरहन होगा और करीब पांच घंटे दस मिनट का होगा जिसका संयोग करीब 54 साल बाद बन रहा है भारतिय समय के अनुसार सूर्य गरहन रात 9 बज कर 12 मिनट से शुरू होगा और देर रात 2 बज कर 22 मिनट पर समाप्थ होगा जब ये सूर्य गरहन लगेगा तब भारत में रात होगी इसलिए सूर्य गरहन का सूतक काल भारत में मानने नहीं होगा लेकिन आपको खास साफधानिय बरतनी चाहिए एक तो किसी भी व्यक्ति को नंगी आक्षे गरहन नहीं देखना चाहिए विकॉज उस टाइम जो सूर्य की रेज आ रही होती जो सूर्य की किरने आ रही होती है उनकी अंदर इतना वेग होता है इतना प्रभाव होता है कि वह आपकी आठ की रोसनी के लिए घातक सिद्ध हो सकते है या शरीर पर उनका नकारात्मिक इंपक्ट पड़ सकता है इसलिए किसी भी व्यक्ति को नंगी आक्षे ग्रहन को नहीं देखना चाहिए इसको देखना रखेगा दूसरा प्रेग्नेंड वुमन इस्पेशली जो प्रेग्नेंड महलाएं होती है जो गरवती महलाएं होती है उनको ग्रहन के समय कुछ काटना नहीं चाहिए तोडना नहीं चाहिए शिले हुए वस्त्र को धारण नहीं करना चाहिए काटना नहीं है तोड़ना नहीं है सिले हुए बस्त को धारण नहीं करना है तेज आवाज में भोलना नहीं है तेज आवाज में टीवी इत्यादी नहीं देखना है कुछ सिलना इत्यादी नहीं है इसका विशेशूर्ट से ध्यान रखना है इस समय पर कोशिश करना है कि कोई अपने मन के अंदर एक पॉजिटिविटी रखा जाए। साल का ये पहला सूर्य ग्रहन अमेरिका, कनाडा, कोलंबिया, विनेजुएला, आयर्लेंड, पुर्थगाल, नौर्वे, पनामा, रूस, बहामास, पस्चिमी यूरोप, पैसिफिक, अट्लांटिक और आर्क्टिक में दिखेगा। इसलिए इसका प्रभाव भारत में नकारात्मक होगा, नहीं के वराबर होगा, इसमें घबडाने की कोई और शक्ता नहीं है। करीब 5 घंटे 10 मिनट का होगा, और करीब 7 मिनट से ज्यादा समय तक सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर नहीं पड़ेगा, यानी 7 मिनट तक सर्व ग्रास रहेगा, और धर्ती पूरी तरह से अंदकार में। वैग्यारिकों की माने तो इस तरह का सूर्य गरहन आज से करीब 54 साल पहले लगा था। इस पूर्ण सूर्य गरहन की शुरुवात दक्षिन प्रशान्त महासागर से होगी, इस से पहले इस तरह का सूर्य गरहन 1970 में दिखा था, और अगली बार साल 2078 में दिखेगा। इस गरहन का प्रभाव अगले एक महिने तक दुनिया पर पड़ेगा, अलग-अलग राश्यों पर भी इसका प्रभाव दिखाई देगा। इसके लिए यह सूर्य गरहन जो है नकरातनक प्रभाव दे सकता है, क्योंकि मीन राशी रेवती नक्षत्र में लग रहा है, तो मीन राशी के जात्रकों को इस समय पर बहुँँ साथान रहने की जरूरत है, इसके अलावा रेवती नक्षत्र में जन जनम लिया है, उन अले राशी की बात कर लेते हैं, जन लोगों को साथानी इस दोरान बरतने के जोर्त है, वो है वरिषिब राशी, आप लोगों को खास तौरस अपने सौस्त का ध्यान रखने के विशकता है, स्वास्त में गड़बड़ी हो सती है, इसके अलावा भाई बहनों से कहान सुनी बी हो सकती है, तो इस समय पे ध्यान जरूर रखके चलिए, अपनी वाणी पे ध्यान रखके चलिए, तो आप लोगों के लिए करने है, जो है थोड़ा सा अप ध़ानी बरतने की जरूरता है, अगर आप विवाहित है या अगर आप बिस्नस बिस्नस पार्तनर के साथ कर रहे ह तो इस समय पर थोड़ी सी मुश्किले आप लोगों के ले आ सकती हैं, वही पर अगर हम बात करें मकर राशी की इसके लावा, तो मकर राशी वालों के लिए ये समय काफी हद तक मिला जुला रहेगा, ऐसा नहीं कहूंगी कि बहुत बुरा रहेगा, मिला जुला रहेगा, मग अगर अब भार भी जा रहे तो पिक पॉकेट से बचके रहेगा, और इसके लावा, अगर हम बात करें कुम्ब और मीन की, तो कुम्ब राशी के जातकों को बिलकुल ध्यान रखने के वशकता है, अगर आप ट्रावलिंग कर रहे हैं, तो चोड़ चपेट में आने की समभा इसलिए बहुत साफ़ाने से ट्रावलिंग करें। चलें, यहां रुकेंगे एक छोड़ा सुपरे के लिए, खबरे लगाता आ जारे हैं। आसा की वेबसाइट से मिली जानकारी के अनुसार, भारती इस समय के अनुसार आठ अपरेल को पढ़ने वाला ग्रहेंड नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएस और कैनदा में दिखाई देगा। आपको यह जानकारी होगी कि पूर सूरे ग्रहेंड तब दिखाई देता है जब चंद्रमा सूरे और प्रिथवी के बीच आ जाता है। इस दौरान प्रिथवी से सूरे दिखाई नहीं देगा। पहला सूरे ग्रहेंड चैतरमात की अमावस्या पर लग रहा है। चुकि यह भारत में नहीं दिखाई देगा, इसलिए सूता काल भी मानने नहीं होगा ये है नासा की सला अब जानेंगे कि सूरे ग्रहन कहां कहां दिखाई देगा नासा की वेबसाइट के मताबिक नासा के मताबिक सूरे ग्रहन को नगन आखोस से देखने से सीवेर आई इंजरी हो सकती है ग्रहन को देखने के लिए अगर आपके पास खास ग्लासिस नहीं है तो आप इंडरेक्ट व्यूइंग मैथल अपना सकते हैं यानि सूरे को सीधे तोर पर ना देखें पिन होल प्रोजेक्टर का इस्तमाल इसके लिए किया जा सकता है एकलिप्स ग्लास पहने हुए कैमरा लेंस टेलेस्को बानकुलर्स या किसी ओप्टिकल डिवाइस का इस्तमाल ना करें एक्सपर्ट्स मानते हैं कि ऐसा करने से आखों को गंभील नुखसान पहुचकता है इसके अलावा नासा स्क्रीन सेथी की भी सला देता है ग्रहन के द स्क्रीमिंग की जाएगी जानकारी के लिए बता दें कि आठ अपरेल पो टोटल सोलर एकलिप्स के बाद अगला सूरेग है 23 अगस्त को लगेखा इस टॉपिक पर आपका क्या कहाना है हमें कमल सेक्शन ना बताए इसके तरह की स्टोरीज के लिए बने रहें यूज एदी इंडिया ओडिशनल के साथ इस दोरान सूरे चंदरमा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदरमा पूरी तरह से सूरे का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदरमा की पून च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूरे ग्रेंड एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूरे ग्रेंड दिखेगा ये ग्रेंड 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेंड का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पून सूरे ग्रेंड होगा सूरे ग्रेंड की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाल暗 की सबसे बड़ी बात ये ही कि सूरिय ग्रैन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसीलिए इस ग्रैन का सुतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक चहां सूरी ग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरी ग्रहन दिखने वाला है उन में कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरी ग्रहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वजह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तितीब बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेतर नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासियां है जिन दास्यों पर भी इसका असर है देश्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नों बश्कर बाराग में उसके और ग्यारा विश्कर सटाल में तक कर समय इस समय रहेदा देहरता लिखिए बाहा के दे अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंड के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंड के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंड के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपॉर्ट न नहीं मिलेगा लेकिन जो तुषचारियों के मुताबिक राशियों पर इसका असर होगा किन किन देशों में सूर्य ग्रहन दिखने वाला है आई इस रिपोर्ट के सरगे हम आपको दिखाते हैं इस दौरान सूर्य चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रहन एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूर्य ग्रहन दिखेगा ये ग्रहन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रहन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूर्य ग्रहन होगा सूर्य ग्रहन की अवधी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूर्य ग्रहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूर्य ग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूर्य ग्रहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूर्य ग्रहन को लिकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूर्य और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूर्य ग्रहन की स्तिती बनती है सूमवर आठ अप्रेल को साल का पहला सूर्य ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूर्य ग्रहन चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूर्य ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूर्य ग्रहन लगने जा रहा है अमूमन माना जाता है कि सूर्य ग्रहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रहन के दौरान सीधे सूर्य को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूर्य ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है Bureau Report News 18 ग्रहन रात 9 Kollegin, 10 मिनेट चुरू होगा और देर रात 2 को 22 मिनेट पर संप्ट होगा जब ये सूर्यय ग्रहन लगेगा तब भारत में रातрийने उक्राइन होगी इसलिए सूर्य सी ग्रहन का सूतक्र खाल भारत हुगा मनिये होगा रात होगी इसलिए सूर्य ग्रहन का सूतक काल भारत में मानने नहीं होगा लेकिन आपको खास साफधानिया बरतनी चाहिए एक तो किसी वी द्यक्ति को नंगी आक से ग्रहन नहीं देखना चाहिए उस टाइम जो सूर्य की रेज आ रही होती है उनके अंदर इतना वेग होता है इतना प्रभाव होता है कि वह आपकी आठ की रोसनी के लिए घातक सिध्ध हो सकते है या शरीर पर उनका नकार आत्मिक इंपैक्ट पड़ सकता है इसलिए किसी भी व्यक्ति को नंगी आक्षे ग्रहन को नहीं देखना चाहिए इसको ध्यान लगएगा दूसरा प्रेगनेंड बुमन इस्पेशली जो प्रेगनेंड महलाएं होती है जो गरवती महलाएं होती है उनको ग्रहन के शमय कुछ काटना नहीं चाहिए तोडना नहीं चाहिए शिले हुए वस्त्र को धारन नहीं करना चाहिए काटना नहीं है तोडना नहीं है शिले हुए कोशिश करना है कि कोई धार्मिक गंत इत्यादी का अध्यान किया जाए अपने मन के अंदर एक पॉजिटिविटी रखा जाए साल का ये पहला सूर्य ग्रहन अमेरिका, कनाडा, कोलंबिया, विनेजुएला, आयर्लेंड, पुर्थगाल, नौर्वे, परामा, रूस, बाहमास, पस्चिमी यूरोप, पैसिफिक, अट्लांटिक और आर्क्टिक में दिखेगा इसलिए इसका प्रभाव भारत में नकारात्मक होगा, नहीं के वराबर होगा, इसमें घबलाने की कोई और शक्ता नहीं है सूतक काल का असर भारत में नहीं होगा, सूतक का असर जो भी होगा ववा विदेश सब जगाँ नहीं होता, जहां गरहन लगेगा जिस कंट्री में, जिस देश में गरहन लगेगा, वही सूतक प्रभावी दोगा इस सूर्य गरहन की खास बात ये है कि ये करीब 5 घंटे 10 मिनट का होगा और करीब 7 मिनट से ज्यादा समय तक सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर नहीं पड़ेगा यानि 7 मिनट तक सर्व गरास रहेगा और धर्ती पूरी तरह से अंदकार में वैग्यारिकों की माने तो इस तरह का सूर्य गरहन आज से करीब 54 साल पहले लगा था इस पूर्ण सूर्य गरहन की शुरुवात दक्षिन प्रशांत महासागर से होगी इस से पहले इस तरह का सूर्य गरहन 1970 में दिखा था और अगली बार साल 2078 में दिखेगा इस ग्रहन का प्रभाव अगले एक महिने तक दुनिया पर पड़ेगा अलग-अलग राश्यों पर भी इसका प्रभाव दिखाई देगा ये सूर्य ग्रहन कर्क, कन्या, व्रिष्चिक, कुम्ब और मीन राशी के लिए मध्यम फलदाई रहेगा विर्षब, मिथुन, तुला और मकर राशी के लिए ये परिणाम उत्तम होंगे वही मेश, सिंग और धनु राशी वालों को विशेश साब्धानी रखनी होगी अब बात कर लेते हैं कौनसी वो राशी रहेंगी जिनके लिए ये सूर्य ग्रहन जो है नकरातनक प्रभाव दे सकता है क्योंकि मीन राशी रेवती नक्षत्र में लग रहा है तो मीन राशी के जात्रकों को इस समय पर बहुत साथान रहने की जरूरत है इसके अलावा रेवती नक्षत्र में जिन जात्रकों को ने जनम लिया है उन लोगों को साबधान रहने की जरूरत है अब सबसे पहले राशी की बात कर लेते हैं जिन लोगों को साबधानी इस दोरान बरतने की जरूरत है वो है विरशिब राशी आप लोगों को खास तोर से अपने स्वास्त का ध्यान रखने के विशकता है स्वास्त में गड़बड़ी हो सकती है इसके लावा भाई बेहनों से एक कहा सुनी भी हो सकती है तो इस समय पर ध्यान ज़रूर रखके चलिए अपनी वाणी पर ध्यान रखके चलिए मह Meto करें राशी के जातकों को खासोर से ध्यान रखने के विशक्ता है और इस शीज को भी ध्यान रखके चलेगा कि अगर आप लव रिलेशन्शिप में हैं तो लव रिलेशन्शिप इस सबड़ी हो सकता है वही पर अगर हम बात करें अगली राशी की तो आप लोगों के लिए करन्या राशी जो है थोड़ा सा आप धानी बरतने की ज़रूरत है अगर आप विवाहत है या अगर आप बिसनस बिसनस पार्टनर के साथ कर रहे हैं तो इस समय पर थोड़ी सी मुश्किले आप लोगों क अगर आप कही भार जा रहे हैं, तो घर पे सही तरीके से ताले लगा के जाएगा, नहीं तो चोरी चकारी का डर बढ़ सकता है, अगर आप भार भी जा रहे तो पिक पॉकेट से बचके रहेगा, और इसके अलावा अगर हम बात करें कुम्ब और मीन की, तो कुम्ब राशी के जातकों को बिल्कुल ध्यान रखने के वशकता है, अगर आप ट्रावलिंग कर रहे हैं, तो चोर चपेट में आने की समभावना है, इसलिए बहुत साफधानी से ट्रावलिंग करें सूरिय गरहन का प्रफाव पूरी दुनिया के लोगों पर पड़ेगा, दुनिया भर में इस सूरिय गरहन से राजनीतिक रूप से भयंकर उथल पुथल मच सकती है, शेयर बाजार और दुनिया भर की आर्थिक इस्तिती हिल सकती है, ये परिवर्तन विश्व भर में और विस्पोर्ट का संकेत दी रहा है ब्यूरो रिपोर्ट न्यूज एटीन चलें यहां रुकेंगे एक छोड़ा सुपरे के लिए खबरे लगाता आजारे आठ अप्रेल 2024 को दुनिया भर में कई जगों पर टोटल सोलर एकलिप्स यानी पूर्ण सूरे ग्रहन दिखाई देगा सूरे ग्रहन एक खबोल ये घटना है इसकी वैज्यानिक और धार्मिक मानेता है नासा की वेबसाइट से मिली जानकारी के अनुसार भार की इस समय के अनुसार आठ अप्रेल को पढ़ने वाला ग्रहन नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएस और कैनदा में दिखाई देगा आपको ये जानकारी होगी कि पूर सूरे ग्रहन तब दिखाई देता है जब चंद्रमा सूरे और प्रिथवी के बीच आ जाता है इस दौरान प्रिथवी से सूरे दिखाई नहीं देता 185 किलोमीटर के इलाके में पूर रूप से अंधेर अचा जाएगा यानी टोटालिटी की स्थिती बन जाएगी पूरे ग्रहन का समय धाई घंटे का है लेकिन टोटालिटी का समय चार मिनटे भारत में दिखाई देगा ग्रहन भारत में सूरे ग्रहन के सिर्फ वैज्यानिक माईने इं नहीं बलकि धार्मिक माईने भी है अमारे देश में घ्रहरन से पहले लगने वाले सूतक कार को भी लोग मारते हैं हिंदु पंचान के अनुसार साल 2014 में लगने वाला पहला सूरे घ्रहन चैतरमास की अमावस्य अपर लग रहा है कहाँ जाता है कि सूरे देव परत्यक्षदेपता है, इसलिए जब सूरे ग्रहन लगता है तब सूतक काल 12 घंटे पहले शुरू हो जाता है कहाँ जाता है कि सूतक काल के दौराण मांगलिक कारेर नहीं करने चाहिए केंदरी ये संस्कृत विश्विध्याले पूरी के जोतिशाचारे डॉक्टर गनेश मिश्ट के अनसार 8 अपरेल को सूरे ग्रहन रात 9 बचकर 12 मिनिट से शुरू हो रहा है और ये देज रात 1 बचकर 25 मिनिट तक रहेगा चुकि अभारत में नहीं दिखाई देगा इसलिए सूतकाल भी मानने नहीं होगा अब जानेंगे कि सूरे ग्रहन कहां कहां दिखाई देगा नासा की वेबसाइट के मताविक टोटल सोलर एकलिप्स नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएस, कैनेडा और साउथ पैसिफिक ओशियन में कोड रूप से दिखाई देगा ग्रहन को देखने के लिए कुछ सेफटी गाइडलाइन्स फॉलो करने होते हैं नासा के मताबिक सूरे ग्रहन को नगन आखोस से देखने से सीवियर आई इंजरी हो सकती है ग्रहन को देखने के लिए एकलिप्स ग्लासिस या सोलर फिल्टर्स जरूरी हैं अगर आपके पास खास ग्लासिस नहीं है तो आप इंडिरेक्ट व्यूइंग मेथेड अपना सकते हैं यानि सूरे को सीधे तोर पर ना देखें पिन होल प्रोजेक्टर का इस्तिमाल इसके लिए किया जा सकता है एकलिप्स ग्लास पहने हुए कैमरा लेंस, टेलेस्को, बानकुलर्स या किसी ओप्टिकल जिवाइस का इस्तिमाल ना करें एक्सपर्ट्स मानते हैं कि ऐसा करने से आखों को गंभील नुकसान पहुच करता है इसके अलावा नासा स्किन सेफ्टी की भी सला देता है ग्रेंड के दौरान आप संस्क्रीन लगा कर भी बाहर निकले हैच या कब पहने, ऐसे कपड़े पहने जिनसे आपकी स्किन डिरेक्ट धूट के कॉन्टेक्ट में ना आए अब ओनलाइन कैसे देखें है नासा इस सब ब्रॉटकास्ट करेगा आप यूट्यूब चानल और नासा की वेबसाइट पर डेक्स तायम अंडेक्ट डॉट कॉम पर भी स्ट्रीमिंग की जाएगी जानकारी के लिए बता दें कि आठ अपरेल पो टोटल सोलर एकलिप्स के बाद अगला सूड़ेगों है तेट अगस्त को लगेखा इस टॉपिक पर आपका क्या कहाना है हमें कमें सेक्शन ना बताए इसी पर है कि स्टोरीज के लिए बने रहें नियूज एडिन इंडिया ओरिजिनल के साथ कल साल का पहला सूरिग्राण है और 54 साल बाद ये पूर्ण सूरिग्राण है भाला की भारत में इस सूरिग्राण का कोई असर नहीं होगा जो त्साचारेओं की माने तो कई रासियों पर इस सूरिग्राण का असर हो सकता है वही दूसरी तरब भारत के जो दूसरे देश है किन-किन देशों में इस सूर्य ग्रहन का असर होगा, जानिए इस रिपोर्ट में इस दौरान सूर्य चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंद्रमा की पून च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूरे ग्रेन एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूरे ग्रेन दिखेगा ये ग्रेन आट अप्रेल को रात नौ बचकर बारा मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात दो बचकर बाइस मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेन का मध्य समय रात ग्यारा बचकर सेंतालिस मिनट पर होगा ये पून सूरे ग्रेन होगा सूरे ग्रेंट की अवधी 5 घंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंट का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेंट का सुतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक चहां सूरी ग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रहन को लिकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर छेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तितीब बनती है सूमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और पुछ रासियां है जिन दास्यों पर भी इसका असर है रिस्ता से पर्ले एक समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दूसार जो ही यहां पर डात में नों विसकर बारागी उसके अटके और ग्यारा विसकर सक्ताव में तक कर समय इस समय रहेगा देहरता लिखिए बाहा क अंवूमन माना जाता है कि सूरे ग्राइन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंड के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंड के बाद गंगा जल से नहने को कहा जाता है Bureau Report News 18 कल साल का पहला सूरिग्रहन होने जा रहा है 54 साल बात पूर सूरिग्रहन होने वाला है अलाकि भारत में इसका असर देखने को नहीं मिलेगा लेकिन जो तुशाचार्यों के मताबिक राशियों पर इसका असर होगा किन-किन देशों में सूर्य ग्रहन दिखने वाला है आई इस रिपोर्ट के सरगे हम आपको दिखाते हैं इस दौरान सूर्य चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रहन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूर्य ग्रहन दिखेगा ये ग्रहन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रहन का मद्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूर्य ग्रहन होगा सूरे ग्रेंड की अवदी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेंड का सुतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासनों के मताबिक चाहा सूरे ग्रेंड लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनेडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तितीब बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दार्षियों पर भी इसका असर है देश्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात मेनों विस्टर बाराई में उसके और वियारा विस्टर 17 में तका समय है इस समय रहे दार्षियों का लिखी ये पाहा के अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंट के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंट के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंट के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न् साल दोहजार चोबीस का पहला सूर्य गरहन ये गरहन बहुत खास माना जा रहा है क्योंकि ये एक पूर्ण सूर्य गरहन होगा और करीब पांच घंटे दस मिनट का होगा जिसका संयोग करीब 54 साल बाद बन रहा है भारतिय समय के अनुसार सूर्य गरहन रात 9 बज कर 12 मिनट से शुरू होगा और देर रात 2 बज कर 22 मिनट पर समाप्थ होगा जब ये सूर्य गरहन लगेगा तब भारत में रात होगी इसलिए सूर्य गरहन का सूतक काल भारत में मानने नहीं होगा लेकिन आपको खास साफधानिया बरतनी चाहिए चाहिए इसको ध्याम रखेगा दूसरा प्रेगन जुइशन की वेस्टारान नहीं तोड़ना नहीं तेज आवाँज में भूलना नहीं तेज आवाज में टीवी कि नहीं देखना और सिल्ण इत्यादा इस समय पर कोशिश करना है कि कोई धार्मिक गल्थ इत्यादी का अध्यान किया जाए अपने मन के अंदर एक पॉजिटिविटी रखा जाए साल का ये पहला सूर्य ग्रहन अमेरिका, कनाडा, कोलंबिया, वेनेजुएला, आयर्लेंड, पुर्थगाल, नौर्वे, परामा, रूस, बहामास, पस्चिमी यूरोप, पैसिफिक, अट्लांटिक और आर्क्टिक में दिखेगा इसलिए इसका प्रभाव भारत में नकारात्मक होगा, नहीं के वराबर होगा, इसमें घबडाने की कोई और शक्ता नहीं है इस सूर्य गरहन की खास बात यह है कि ये करीब 5 घंटे 10 मिनट का होगा, और करीब 7 मिनट से ज्यादा समय तक सूर्य का प्रकाश प्रित्वी पर नहीं पड़ेगा, यानि 7 मिनट तक सर्व गरास रहेगा, और धरती पूरी तरह से अंदकार में, वैग्यारिकों की माने तो इस तरह का सूर्य गरहन आज से करीब 54 साल पहले लगा था, इस पूर्ण सूर्य गरहन की शुरुवात दक्षिन प्रशांत महासागर से होगी, इस से पहले इस तरह का सूर 2078 में दिखेगा, इस गरहन का प्रभाव अगले एक महिने तक दुनिया पर पड़ेगा, अलग अलग राश्यों पर भी इसका प्रभाव दिखाई देगा, ये सूर्य गरहन कर्क, कन्या, वर्ष्चिक, कुम्ब और मीन राशी के लिए मध्यम फलदाई रहेगा, विर्षब मिथुन, तुला और मकर राशी के लिए ये परिणाम उत्तम होंगे, वही मेश, सिंग और धनु राशी वालों को विशेश साब्धानी रखनी होगी अब बात कर लेते हैं, कौन सी वो राशी रहेंगी, जिनके लिए ये सूर्य ग्रहन जो है नकरातनक प्रभाव दे सकता है, क्योंकि मीन राशी रेवती नक्षत्र में लग रहा है, तो मीन राशी के जात्तकों को इस समय पर बहुँँ साथान रहने की जरूरत है, इसके अल और सकते समय अगत्त करक लगेढ़ विवाहित और बिजनस पार्टनर के साथ कर रहे हैं, तो इस समय पर थोड़ी सी मुछित आप लोगों के लिए आ सकती हैं बहीपर अगर अंगर हम बात करें मकर राशी के लावा तो मर्कार राशी वालों के लिए यह समय काफी हद तक मिला जुला रहेगा। एसा नहीं कहँंगी कि बहुत अगर आप ट्रावलिंग कर रहे हैं तो चोड़ चपेट में आने की समभावना है इसलिए बहुत साफ़ानी से ट्रावलिंग करें सूर्य गरहन का प्रभाव पूरी दुनिया के लोगों पर पड़ेगा दुनिया भर में इस सूर्य गरहन से राजनीतिक रूप से भयंकर उथल पुथल मच सकती है शेयर बाजार और दुनिया भर की आर्थिक इस्तिती हिल सकती है ये परिवर्तन विश्व भर में यूद और विसफोर्ट का संकेत दी रहा है बिरो रिपोर्ट न्यूस 18 चले यहां रुकेंगे एक छोड़ा सुपरिक के लिए खबरे लगाता आजारे आठ अप्रेल दो हजार चॉबिस को दुनिया भर में कई जगों पर टोटल सोलर एकलिप्स यानि फोर्ट सूरे ग्रहन दिखाई देगा सूरे ग्रहन एक हबोल यह घटना है इसकी वैज्ञानिक और धार में खमानेता है नासा की वेबसाइट से मिली जानकारी के अनुसार भारती इस समय के अनुसार आठ अप्रेल को पढ़ने वाला ग्रहन नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएस और कानदा में दिखाई देगा आपको यह जानकारी होगी कि पोर्ट सूरे ग्रहन तब दिखाई देता है जब चंद्रमा सूरे और प्रिथवी के बीच आ जाता है इस दौरान प्रिथवी से सूरे दिखाई नहीं देता एक सूपिच्छास्ती किलोमीटर के इलाके में फोर्ट रूप से अंधेरा चाजाएगा यानी टोटालिटी की स्थिती बन जाएगी पूरे ग्रहन का समय धाई घंटे का है लेकिन टोटालिटी का समय चार मिनट है भारत में दिखाई देगा ग्रहन भारत में सूरे ग्रहन के सिर्फ व्यज्यानिक मायने ही नहीं बलकि धार्मिक मायने भी है अमारे देश में ग्रहन से पहले लगने वाले सूतक काल को भी लोग मारते हैं हिंदु पंचान के अनुसार साल 2024 में लगने वाला पहला सूरे ग्रहन चैत्रमास की अमावस्य अपर लग रहा है। कहा जाता है कि सूरे देव प्रत्यक्ष देवता है, इसलिए जब सूरे ग्रहन लगता है तब सूतक काल 12 गंटे पहले पे शुरू हो जाता है। कहा जाता है कि सूतक काल के दौरान मांगली कारे नहीं करने चाहिए। केंदरी ये संस्कृत विश्विध्याले पूरी के जोतिशाचारे डॉक्टर दणेश मिष्ट के अनसार 8 अपरेल को सूरे ग्रहन रात 9 बचकर 12 मिनट से शुरू हो रहा है और ये देज रात 1 बचकर 25 मिनट तक रहेगा। चुकी अभारत में नहीं दिखाई देगा, इसलिए सूतकाल भी मानने नहीं होगा। ये है नासा की सला। अब जानेंगे कि सूरे ग्रहन कहां कहां दिखाई देगा। नासा की वेबसाइट के मताबिक टोटल सोलर एकलिप्स नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएस, कैनेडा और साल्थ पैसिफिक ओशें में फोर्ड रूप से दिखाई देगा। ग्रहन को देखने के लिए कुछ सेफटी गाइडलाइन्स फॉलो करने होते हैं। नासा के मताबिक सूरे ग्रहन को नगन आखों से देखने से सीवियर आई इंजरी हो सकती है। ग्रहन को देखने के लिए एकलिप्स ग्लासिस या सोलर फिल्टर्स जरूरी है। अगर आपके पास खास ग्लासिस नहीं है तो आप इंडिरेक्ट व्यूइंग मैथेड अपना सकते हैं। यानि सूरे को सीधे तोर पर ना देखे। पिन होल प्रोजेक्टर का इस्तमाल इसके लिए किया जा सकता है। एकलिप्स ग्लास पहने हुए कैमरा लेंस, टेलेस्कोब, बानकुलर्स या किसी ऑप्टिकल जवाइस का इस्तमाल ना करे। एक्सपर्ट्स मानते हैं कि ऐसा तरने से आखों को गंभील नुकसान पहुच करता है। इसके अलावा, नासा स्क्रीन सेफ्टी की भी सला देता है। ग्रैंड के दौरान आप संस्क्रीन लगा कर भी बाहर लिकले। हाट या कैप पहने, ऐसे कपड़े पहने जिनसे आपकी स्क्रीन डिरेक्ट धूट के कॉन्टेक्ट में ना आए। ओनलाइन कैसे देखें। अब ओनलाइन ग्रैंड को देख सकते हैं, नासा इसका ब्रॉडकास्ट करेगा। आप यूट्यूब चानल और नासा की वेबसाइट पर देख सकते। साइमंडेग.com पर भी स्ट्रीमिंग की जाएगी। जानकारी के लिए बता दें कि 8 अपरेल को टोटल सोलर एकलिप्स के बाद अगला सूड़ेग हैं 23 अगस्त को लगेगा। इस टॉपिक पर आपका क्या कहाना है हमें कमें सेक्शन में बताएं। पर देख स्टोरी के लिए बने रहें यूवेडी इंडिया ओडिशनल्स के साथ। कल साल का पहला सूरिग्राण है और 54 साल बाद ये पूर्ण सूरिग्राण है। हलां कि भारत में इस सूरिग्राण का कोई असर नहीं होगा। जो सचारेओं की माने तो कई रासियों पर इस सूरिग्राण का असर हो सकता है। वहीं दूसरी तरफ भारत के जो दूसरे देश हैं किनकिन देशों में इस सूरिग्राण का असर होगा जानिये इस रिपोर्ट में। इस दौरान सूरिग्राण पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है। इस सूरिग्राण का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा। और इसलिए इस ग्राण का सूतक काल नहीं माना जाएगा। भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी। शासलों के मताबिक जहां सूरिग्राण लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है। जैसा की आप सूरिग्राण हुता है कि आठ तारीको 54 साल बाद कुने आ रहा है सूरिग्रहन। जिन देशों में सूर्य ग्रहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूर्य ग्रहन को लिकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूर्य और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वजह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूर्य ग्रहन की स्तिती बनती है सूमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूर्य ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूर्य ग्रहन चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूर्य ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूर्य ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दासियों पर भी इसका असर है देश्टा से परले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दूसार जो ही यहां पर रात में नो बज़तर बारा में उसके और ग्यारा वज़तर सताओं में तक कर समय है इस समय रहेगा देश्टा लिए बाहा के देशो नहीं है लेकि कुछ दासियां है अगर सूर ग्रहन है तो रास्टों पर असका असर जाता है जिसके ब्रस्षी दासी है Hersha크ra Siya और कमरा Siya इन ते दासियों पर इसका बेश्चिस असर रहेगा देख़ने को बले अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूज 18 इस दोरान सूरे चंदरमा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदरमा पूरी तरह से सूरे का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदरमा की पून च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूरे ग्रेन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूरे ग्रेन दिखेगा ये ग्रेन 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेन का मद्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेन होगा सूरे ग्रेन की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक चहां सूरे ग्रेन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है ज़शा कि आप सुरी जाने देह कि आर्थ तारिः को चौवन साल बाद वहरे शूरी ग्रहण और शूरी ग्रहण है जब को नहीं सबुए है कि जब राहु की स्रमपूर दिष्टी पर होती है तो शूरी ग्रहण हुता है शूरी ग्रहण का सरमाँश भाता है जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है, हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेंड के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं, इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रेंड की स्तितीब बनती है सुमवर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेंड लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रेंड चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेंड मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेंड लगने जा रहा है अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंड के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंड के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंड के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है Bureau Report News 18 सूर्य गरहन रात 9 बज रा भारत में रात होगी इसी लिए सूर्य ग्रहन का सूतकाल भारत में मान्ने नहीं लेकिन आपको खास साभधानय बरतनी चाहिए ऐक तो किसी वी ध्यक्ति को नंगी आजसे ग्रहन नहीं का चाहिए विकॉस उस टाइम जो सूरी की रेज आ रही होती हैं उनके अंदर इतना वेग होता है इतना प्रभाव होता है कि वह आपकी आख की रोसनी के लिए घातक सिद्ध हो सकते हैं या शरीर पर उनका नकारात्मिक इंपैक्ट पड़ सकता है इसलिए किसी भी व्यक्ति को नंगी आ समय कुछ काटना नहीं चाहिए तोड़ना नहीं चाहिए शिले हुए वस्त्र को धारण नहीं करना चाहिए काटना नहीं है तोड़ना नहीं है शिले हुए वस्त्र को धारण नहीं करना है तेज आवाज में भोलना नहीं है तेज आवाज में टीवी इत्यादी नहीं देख साल का ये पहला सूर्य ग्रहन अमेरिका, कनाडा, कोलंबिया, विनेजुएला, आयर्लेंड, पुर्थगाल, नौर्वे, परामा, रूस, बहामास, पस्चिमी यूरोप, पैसिफिक, अट्लांटिक और आर्क्टिक में दिखेगा सूतक काल का असर भारत में नहीं होगा सूतक का असर जो भी होगा वह बिदेश सब जगा नहीं होता, जहां ग्रहन लगेगा, जिस कंट्री में, जिस देश में ग्रहन लगेगा, वहीं सूतक प्रफावी होगा इस सूर्य ग्रहन की खास बात ये है कि ये करीब 5 घंटे 10 मिनट का होगा और करीब 7 मिनट से ज्यादा समय तक सूरिय का प्रकाश पृत्वी पर नहीं पड़ेगा यानि 7 मिनट तक सर्व गरास रहेगा और धर्ती पूरी तरह से अंदकार में वैज्यानिकों की माने तो इस तरह का सूरिय गरहन आज से करीब 54 साल पहले लगा था इस पूर्ण सूरिय गरहन की शुरुवात दक्षिन प्रशांत महासागर से होगी इस से पहले इस तरह का सूरिय गरहन 1970 में दिखा था और अगली बार साल 2078 में दिखेगा इस गरहन का प्रभाव अगले एक महिने तक दुनिया पर पड़ेगा अलग-अलग राशियों पर भी इसका प्रभाव दिखाई देगा ये सूरिय गरहन कर्क, कन्या, वर्ष्चिक, कुम्ब और मीन राशी के लिए मध्यम फलदाई रहेगा वर्षब, मिथुन, तुला और मकर राशी के लिए ये परिणाम उत्तम होंगे वही मेश, सिंग और धनु राशी वालों को विशेश सापधानी रखनी होगी अब बात कर लेते हैं कौन सी वो राशीय रहेंगी जिनके लिए ये सूरिय गरहन जो है नकरातनक प्रभाव दे सकता है क्योंकि मीन राशी रेवती नक्षत्र में लग रहा है तो मीन राशी के जात्रकों को इस समय पर बहुत साथा सापधान रहने की जरूरत है इसके अलावा रेवती नक्षत्र में जिन जात्रकों को ने जनम लिया है उन लोगों को सापधान रहने की जरूरत है आप सबसे पैले राशी की बात कर लेते हैं जिन लोगों को साफधानी इस दौरान बरतने के जोड़त है वो है वरिशिब राशी आप लोगों को खास्त और से इस वास्त का ध्यान रखने के विशकता है स्वास्त में गड़बडी हो सकते है इसके लावा भाई बहनों से कहा सुनी भी हो सकते हैं, तो इस समय पर ध्यान ज़रूर रखके चलिए, अपनी वाणी पर ध्यान रखके चलिए, वही पर करक राशी के जातकों को खासतोर से ध्यान रखने के विशकता है, अपनी संतान के स्वासत का ध्यान रखने के विशकता और इस चीज़ को भी धियान रखके चलेगा कि अगर आप लव रिलेशन्शिप में है तो लव रिलेशन्शिप इस सबब पे स्कॉई हो सकता है वही पर अगर हम बात करें अगली राशी की तो आप लोगों के लिए करन्या राशी जो है थोड़ा साब धानी बरतने की ज़रूरत है अगर आप विवाहत है या अगर आप बिसनस बिसनस पार्टनर के साथ कर रहे हैं तो इस समय पर थोड़ी सी मुश्किले आप लोगों के अगर हम बात करें मकर राशी की इसके अलावा तो मकर राशी वालोग लिए ये समय काफी हद तक मिला जुला रहेगा ऐसा नहीं काउंगी कि बहुत बुरा रहेगा मिला जुला रहेगा मगर यहां पर आपको खास तोर से अपने धन का जो है वह बहुत ध्यान रखने की अगर आप ट्रावलिंग कर रहे हैं तो चोड़ चपेट में आने की समभावना है इसलिए बहुत साफधानी से ट्रावलिंग करें सूरिय गरहन का प्रफाव पूरी दुनिया के लोगों पर पड़ेगा दुनिया भर में इस सूरिय गरहन से राजनितिक रूप से भयंकर उथल पुथल मच सकती है शेयर बाजार और दुनिया भर की आर्थिक इस्तिती हिल सकती है ये परिवर्तन विश्व भर में यूद और विश्फोर्ट का संकेत दी रहा है ब्यूरो रिपोर्ट न्यूस एटीन आठ अप्रेल 2024 को दुनिया भर में कई जगों पर टोटल सोलर एकलिप्स यानी पूर्ण सूरे ग्रहन दिखाई देगा सूरे ग्रहन एक खगोल ये घटना है इसकी वैज्यानिक और धार्मिक मानेता है नासा की वेबसाइट से मिली जानकारी के अनुसार भारती इस समय के अनुसार आठ अप्रेल को पढ़ने वाला ग्रहन नौर्थ हमारिका, मैक्सिको, यूएस और कैनदा में दिखाई देगा आपको ये जानकारी होगी कि पूर सूरे ग्रहन तब दिखाई देता है जब चंद्रमा सूरे और प्रिथवी के बीच आ जाता है इस दौरान प्रिथवी से सूरे दिखाई नहीं देता एक सूपिचास्ती किलोमीटर के इलाके में फूर रूप से अंधेर अच्छा जाएगा याँनी टोटालिटी की स्थिती बन जाईगी पूरे ग्रहन का समय दाई घंटे का है लेकिन टोटालिटी का समय चार मिनिन नहीं भारत में दिखाई देगा ग्रहन भारत में सूरे ग्रहन के सिर्फ वैज्यानिक माईने ही नहीं बलकि धार्मिक माईने भी हैं अमारे देश में ग्रहन से पहले लगने वाले सूतक काल को भी लोग माते हैं हिंदु पंचान के अनुसार साल 2024 में लगने वाला पहला सूरे ग्रहन चैत्रमाथ की अमावस्य अपर लग रहा है। कहा जाता है कि सूरे देव प्रत्यक्ष देवता है, इसलिए जब सूरे ग्रहन लगता है तब सूतक काल 12 गंटे पहले ते शुरू हो जाता है। कहा जाता है कि सूतक काल के दौरान मांगलिक कारे नहीं करने चाहिए। केंदरी ये संस्कृत विश्विध्याले पूरी के जोतिशाचारे डॉक्टर गनेश मिष्ट के अनसार 8 अपरेल को सूरे ग्रहन रात 9 बचकर 12 मिनिट से शुरू हो रहा है और ये देज रात 1 बचकर 25 मिनिट तक रहेगा। चुकि ये भारत में नहीं दिखाई देगा, इसलिए सूतकाल भी मानने नहीं होगा। ये है नासा की सला। अब जानेंगे कि सूरे ग्रहन कहां कहां दिखाई देगा। नासा की वेबसाइट के मताबिक टोटल सोलर एकलिप्स नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएस, कैनड़ा और साउथ स्पैसिफिक ओशियन में कोड रूप से दिखाई देगा। ग्रहन को देखने के लिए कुछ सेफटी गाइडलाइन्स फॉलो करने होते हैं। नासा के मताबिक सूरे ग्रहन को नगन आखोस से देखने से सीवेर आई इंजरी हो सकती है। ग्रहन को देखने के लिए एकलिप्स ग्लासिस या सोलर फिल्टर्स जरूरी हैं। अगर आपके पास खास ग्लासिस नहीं है तो आप इंडिरेक्ट व्यूइंग मैथेड अपना सकते हैं। यानि सूरे को सीधे तौर पर ना देखें। पिन होल प्रोजेक्टर का इस्तिमाल इसके लिए किया जा सकता है। एकलिप्स ग्लास पहने हुए कैमरा लेंस, टेलेस्कोब, बानकुलर्स या किसी ऑप्टिकल दिवाइस का इस्तमाल ना करें। एक्सपर्ट्स मानते हैं कि ऐसा करने से आखों को गंभील नुकसान पहुत करता है। इसके अलावा, नासा स्क्रीन सेस्टी की भी सला देता है। ग्रैंड के दौरान आप संस्क्रीन लगा कर भी बाहर लिकले। हाच या कब पहने। ऐसे कपड़े पहने जिनसे आपकी स्क्रीन डिरेक्ट धूट के कॉन्टेक्ट में ना आए। ओनलाइन कैसे देखें। आप ओनलाइन ध्रहन को देख सकते हैं। नासा इसका ब्रॉड कास्ट करेगा। आप यूट्यूब चानल और नासा की वेबसाइट पर देख सकते। सामंडेख.com पर भी इसकी स्ट्रीमिंग की जाए जूए। जानकारी के लिए बता दें कि 8 अपरेल को टोटल सोलर एकलिप्स के बाद अगला सूरेग हैं 30 अगस्ट को लगेखा। इस टॉपिक पर आपका क्या क्याना है हमें कमल सेक्शन ना बताए। इसी पर दिस्टोरी के लिए बने रहें नूर देडी इंडिया ओडिशनल्स के साथ। इस दोरान सूरे चंदरमा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है। चंदरमा पूरी तरह से सूरे का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदरमा की पून च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा। सूरे ग्रेंड एक खगौल ये घटना है। जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूरे ग्रेंड दिखेगा। ये ग्रेंड 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा। इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा। इस सूरे ग्रेंड का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा। ये पून सूरे ग्रेंड होगा। सूरे ग्रेंट की अवदी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंट का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेंट का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोस की तरह ही होगी शासलों के मताबिक जहां सूरी ग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रहन को लिकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर छेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रेहन की स्तिती बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रेहन चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दासियों पर भी इसका असर है देश्टा से परले समय जाल लेंगे कि भारतिय परमपरा के दूसार जो ही यहां पर रात में लोग बाराग में सब्के और ग्यारा विश्क शक्ताव में तका समय इस समय रहेगा द्रहें का लिए बाहा के देशों में अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूज 18 इस दोरान सूर्य चंदर्मा प्रिथवी के बीच ऐसी स्थिति बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश प्रिथवी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया प्रिथवी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेन एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अद्बुद सूरे ग्रेहन दिखेगा ये ग्रेहन 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेहन का मध्य समे रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेहन होगा सूरे ग्रेहन की अवदी 5 घंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक चहां सूरी ग्रेहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरी ग्रेहन दिखने वाला है उन में कैनेडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरी ग्रेहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेहन के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेहन की स्तितीब बनती है सूमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेहन लगने जा रहा है और कुछ रासियां है जिन दार्शियों पर भी इसका असर है रिष्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात्मेनों बज़तर बाराग्यों से लगते और ज्यारा वज़तर सक्ताव में तक कर समय इस समय रहेगा लिखिए बाहा के अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंट के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंट के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंट के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट नि साल दोहजार चोबीस का पहला सूरिय गरहन ये गरहन बहुत खास माना जा रहा है क्योंकि ये एक पूर्ण सूरिय गरहन होगा और करीब पांच घंटे दस मिनट का होगा जिसका संयोग करीब 54 साल बाद बन रहा है भारतिय समय के अनुसार सूरिय गरहन रात 9.12 मिनट से शुरू होगा और देर रात 2.22 मिनट पर समाप्त होगा जब ये सूरिय गरहन लगेगा तब भारत में रात होगी इसलिए सूरिय गरहन का सूतक काल भारत में मानने नहीं होगा लेकिन आपको खास साबधानिया बरतनी चाहिए एक तो किसी भी ब्यक्ति को नंगी आक्षे ग्रहन नहीं देखना चाहिए विकॉस उस टाइम जो सूरी की रेज आ रही होती है जो सूरी की किरने आ रही होती है उनके अंदर इतना वेग होता है इतना प्रभाव होता है कि वह आपकी आख की रोसनी के लिए घातक सिद्ध हो सकते है या शरीर पर उनका नकारात्मिक इंपैक्ट पड़ सकता है इसलिए किसी भी ब्यक्ति को नंगी आक्षे ग्रहन को नहीं देखना चाहिए दूसरा प्रेगनेंट वुमन इस्पेशली जो प्रेगनेंट महलाएं होती है जो गर्वती महलाएं होती है उनको ग्रहन के शमय कुछ काटना नहीं चाहिए तोड़ना नहीं चाहिए शिले हुए वस्त्र को धारण नहीं करना चाहिए, काटना नहीं है, तोड़ना नहीं है, शिले हुए वस्त्र को धारण नहीं करना है, तेज आवाज में भोलना नहीं है, तेज आवाज में टीवी इत्यादी नहीं देखना है, कुछ सिलना इत्यादी नहीं है, इसका अमेरिका, कनाडा, कोलंबिया, विनेजुएला, आयर्लेंड, पुर्थगाल, नौर्वे, परामा, रूस, बाहमास, पस्चिमी युरोप, पैसिफिक, अट्लांटिक और आर्क्टिक में दिखेगा। इस सूर्य गरहन की खास बात ये है, कि ये करीब पांच घंटे दस मिनट का होगा, और करीब साथ मिनट से ज्यादा समय तक सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर नहीं पड़ेगा, यानि साथ मिनट तक सर्व गरास रहेगा, और धर्ती पूरी तरह से अंधकार में। वैग्यारिकों की माने तो इस तरह का सूर्य गरहन आज से करीब 54 साल पहले लगा था। इस पूर्ण सूर्य गरहन की शुरुवात दक्षिन प्रशांत महासागर से होगी, इस से पहले इस तरह का सूर्य गरहन 1970 में दिखा था, और अगली बार साल 2078 में दिखेगा। इस गरहन का प्रभाव अगले एक महिने तक दुनिया पर पड़ेगा। अलग-अलग राश्यों पर भी इसका प्रभाव दिखाई देगा। ये सूर्य गरहन कर्क, कन्या, वर्ष्चिक, कुम्ब और मीन राशी के लिए मध्यम फलदाई रहेगा। वर्षब, मिथुन, तुला और मकर राशी के लिए ये प्रईणाम उत्तम होंगे। वही मेश, सिंग और धनु राशी वालों को विशेश साब्धानी रखनी कौन सी वह राशी रहेंगी, जिनके लिए ये सूर्य ग्रहन जो है नकरातनक प्रभाव दे सकता है, क्योंकि मीन राशी रेवती नक्षत्र में लग रहा है, तो मीन राशी के जात्रकों को इस समय पे बहुत साथ साथान रहने की जरूरत है, इसके अलावा रेवती नक्षत सकते हैं, तो इस समय पे ध्यान ज़रूर रखके चलिए, अपनी वानी पे ध्यान रखके चलिए, वही पर करक राशी के जातकों को खासतोर से ध्यान रखने के विशकता है, अपनी संतान के स्वास्त का ध्यान रखने के विशकता है, और इस चीज को भी ध्यान रखके चलि तो इस समय पर थोड़ी सी मुश्किले आप लोगों के लिए आ सकती है वही पर अगर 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 हम बात करें मकर राशी की इसके लावा तो मकर राशी वा लोग लिए ये समय काफी हद तक मिला जुला रहेगा ऐसा नहीं कहोंगी कि बहुत बुरा रहेगा मिला जुला तो पिक पॉकेट से बचके रहिएगा और इसके अलावा अगर हम बात करें कुम्ब और मीन की तो कुम्ब राशी के जातकों को बिल्कुल ध्यान रखने के वशकता है अगर आप ट्रावलिंग कर रहे हैं तो चोट चपेट में आने की संभावना है इसलिए बहुत साफ़ानी से ट्रावलिंग करें सूर्य गरहन का प्रभाव पूरी दुनिया के लोगों पर पड़ेगा दुनिया भर में इस सूर्य गरहन से राजनीतिक रूप से भयंकर उथल-पुथल मच सकती है शेयर बाजार और दुनिया भर की आर्थिक स्थिती हिल सकती है ये परिवर्तन दूद और विसपोर्ट का संकेत दी रहा है विरो रिपोर्ट न्यूज 18 चले यहां रुकेंगे एक छोड़ा सुपरे के लिए खबरे लगाता आ जा रहे हैं आठ अप्रेल 2024 को दुनिया भर में कई जगों पर टोटल सोलर एकलिप्स यानी पूर्ण सूरे ग्रहन दिखाई देगा सूरे ग्रहन एक खबोलिये घटना है इसकी वैज्यानिक और धार्मिक मानेता है नासा की वेबसाइट से मिली जानकारी के अनुसार भारती इस समय के अनुसार आठ अप्रेल को पढ़ने वाला ग्रहन नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएस और कैनदा में दिखाई देगा आपको यूजानकारी होगी कि पूर सूरे ग्रहन तब दिखाई देता है जब चंद्रमा सूरे और प्रिथवी के बीच आ जाता है इस दौरान प्रिथवी से सूरे दिखाई नहीं देता एक सूपिचास्ती किलोमीटर के इलाके में फूर रूप से अंधेर अचा जाएगा यानि टोटालिटी की स्थिती बन जाएगी पूरे ग्रहन का समय धाई घंटे का है लेकिन टोटालिटी का समय चार मिनिट है भारत में दिखाई देगा ग्रहन भारत में सूरे ग्रहन के सिर्फ वैज्यानिक माइने ही नहीं, बलकी धार्मिक माइनी भी है अमारे देश में ग्रह escaping से पहले लगने वाले सूर्थक काल को भी लोग मानते हैं कहा जाता है कि सूतक काल के दौरान मांगलिक कारेल नहीं करने चाहिए केंदरी ये संस्कृत विश्विध्याले पूरी के जोतिशाचारे डॉक्टर गणीश मिश्ट के अनसार 8 अपरेल को सूरे ग्रहन रात 9 बचकर 12 मिनिट से शुरू हो रहा है और ये देज रात 1 बचकर 25 मिनिट तक रहेगा चुकि ये भारत में नहीं दिखाई देगा इसलिए सूतक काल भी मानने नहीं होगा ये है नासा की सलाः अब जानेंगे कि सूरे ग्रहन कहां कहां दिखाई देगा नासा की वेबसाइट के मताबिक टोटल सोलर एकलिप्स नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएस, कैनाड़ा और साउथ पैसिफिक ओशियन में कोड रूप से दिखाई देगा ग्रहन को देखने के लिए कुछ सेफटी गाइडलाइन्स फॉलो करने होते हैं नासा के मताबिक सूरे ग्रहन को नगन आखोस से देखने से सीवेर आई इंजरी हो सकती है ग्रहन को देखने के लिए एकलिप्स ग्लासिस या सोलर फिल्टर्स जरूरी हैं अगर आपके पास खास ग्लासिस नहीं है तो आप इंडिरेक्ट व्यूइंग मैथेड अपना सकते हैं यानि सूरे को स्तीधे तोर पर ना देखें पिन होल प्रोजेक्टर का इस्तिमाल इसके लिए किया जा सकता है एकलिप्स ग्लास पहने हुए कैमरा लेंज, टेलेस्को, बानकुलर्स या किसी ओप्टिकल दिवाइस का इस्तिमाल ना करें एक्सपर्ट्स मानते हैं कि ऐसा करने से आँखों को गंभील नुकसान पहुच करता है इसके अलावा नासा स्किन सेस्टी की भी सला देता है ग्रेंड के दौरान आप संस्क्रीन लगा कर भी बाहर लिकले हाच या कब पहने, ऐसे कपड़े पहने जिनसे आपकी स्किन डिरेक्ट धूट के कॉन्टेक्ट में ना आए ओनलाइन कैसे देखें, आप ओनलाइन ध्रहन को देख सकते हैं नासा इसका ब्रॉड कास्ट करेगा, आप यूट्यूब चानल और नासा की वेबसाइट पर देख सकते हैं टामएंडेक्ट.com पर भी इसकी स्ट्रीमिंग की जाए जो जानकारी के लिए बता दें कि आठ अपरेल को टोटल सोलर एकलिप्स के बाद अगला सूरे को हैं पेज अगस्त को लगेगा, इस टॉपिक पर आपका क्या कहाना है हमें कमेंट सेक्शन में बताएं इसकी पर इसी स्टोरी के लिए बने रहें नीवेडिन इंडिया ओडिशनल के साथ कल साल का पहला सूरिग्रहन है और चोवन साल बाद ये पूर्ण सूरिग्रहन है हला कि भारत में इस सूरिग्रहन का कोई असर नहीं होगा, जो तसाचारेओं की माने तो कई रासियों पर इस सूरिग्रहन का असर हो सकता है वही दूसरी तरफ, भारत के जो दूसरे देश है किनकिन देशों में इस सूरिग्रहन का असर होगा, जानिये इस रिपोर्ट में इस दौरान सूरिय चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूरे का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूरे ग्रेन एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है चववन साल बाद अदबुद सूरे ग्रेन दिखेगा ये ग्रेन आठ अप्रेल को रात नौ बचकर बारा मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात दो बचकर बाइस मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेंड का मध्य समय रात 11 बच कर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेंड होगा सूरे ग्रेंड की अवधी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरे ग्रेंड लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाईया तयात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेंड के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेंड की स्तिती बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेंड लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेंड चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेंड मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेंड लगने जा रहा है कि और पुछ रासिया है जिन दास्यों पर भी इसका असर है देश्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नौ बज़ बाराइब में से दब के और ग्यारा वर्श्ट साथावल में तक समय इस समय रहेगा देहरता लिखिए ब अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंट के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंट के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंट के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपॉर्ट न नहीं मिलेगा लेकिन जो तुशाचारियों के मुताबिक राशियों पर इसका असर होगा, किनकिन देशों में सूर्य ग्रहन दिखने वाला है, आई इस रिपोर्ट के सरगे हम आपको दिखाते हैं। सूर्य ग्रहन एक खगौल ये घटना है, जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है, 54 साल बाद अधबुद सूर्य ग्रहन दिखेगा। हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूर्य ग्रहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा। भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी, शासलों के मताबिक चहाँ सूर्य ग्रहन लगता है, वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है। जिसा कि आप सुरी जानते हैं कि आठ तारीकों 54 साल बाद होने जा रहा है सूरी ग्रहन और सूरी ग्रहन जब होता है तो सभी ग्रहन जब होता है। जिन देशों में सूरी ग्रहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है। अमेरिका में तो सूरी ग्रहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है। हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है। अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे। जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं, इसकी वजह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है। तब पूर सूरे ग्रहन की स्तितीब बनती है। सुमवर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा। 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन। चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन। मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है Bureau Report News 18 जब ये सूर्य ग्रहन लगेगा तब भारत में रात होगी इसलिए सूर्य ग्रहन का सूतक्काल भारत में मानने नहीं होगा लेकिन आपको खास साफधान्य बरतनी चाहिए एक तो किसी भी व्यक्ति को नंगी आक्षे ग्रहन नहीं देखना चाहिए विकॉस उस टाइम जो सूरी की रेज आ रही होती है, जो सूरी की किरने आ रही होती है उनकी अंदर इतना वेग होता है, इतना प्रभाव होता है कि वह आपकी आख की रोसनी के लिए घातक सिद्ध हो सकते है या शरीर पर उनका नकार आत्मिक इंपैक्ट पड़ सकता है इसलिए किसी भी व्यक्ति को नंगी आक्षे ग्रहन को नहीं देखना चाहिए इसको ध्यान लखेगा दूसरा प्रेगनेंड बुमन इस्पेशली जो प्रेगनेंड महलाएं होते हैं जो गर्वती महलाएं होते हैं उनको ग्रहन के शमय कुछ काटना नहीं चाहिए तोडना नहीं चाहिए शिले हुए वस्त्र को धारण नहीं करना चाहिए काटना नहीं है, तोड़ना नहीं है, सिले हुए वस्त को धारण नहीं करना है, तेज आवाज में भोलना नहीं है, तेज आवाज में टीवी इत्यादी नहीं देखना है, कुछ सिलना इत्यादी नहीं है, इसका विशेशूर्ट से ध्यान रखना है, इस समय पर कोशिश करना ह कि कोई धार में गंत इत्यादी का अध्यान किया जाए अपने मन के अंदर एक पॉजिटिविटी रखा जाए साल का ये पहला सूर्य ग्रहन अमेरिका, कनाडा, कोलंबिया, विनेजुएला, आयर्लेंड, पुर्थगाल, नौर्वे, परामा, रूस, बाहमास, पस्चिमी यूरोप, पैसिफिक, अट्लांटिक और आर्क्टिक में दिखेगा इसलिए इसका प्रभाव भारत में नकारात्मक होगा, नहीं के वराबर होगा, इसमें घबलाने की कोई और शक्ता नहीं है सूतक काल का असर भारत में नहीं होगा, सूतक का असर जो भी होगा वह विदेश सब जगा नहीं होता, जहां गरहन लगेगा, जिस कंट्री में, जिस देश में गरहन लगेगा, वही सूतक प्रभावी दोगा इस सूर्य गरहन की खास बात ये है कि ये करीब 5 घंटे 10 मिनट का होगा और करीब 7 मिनट से ज्यादा समय तक सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर नहीं पड़ेगा यानि 7 मिनट तक सर्व गरास रहेगा और धर्ती पूरी तरह से अंदकार में वैग्यारिकों की माने तो इस तरह का सूर्य गरहन आज से करीब 54 साल पहले लगा था इस पूर्ण सूर्य गरहन की शुरुवात दक्षिन प्रशांत महासागर से होगी इस से पहले इस तरह का सूर्य गरहन 1970 में दिखा था और अगली बार साल 2078 में दिखेगा इस ग्रहन का प्रभाव अगले एक महिने तक दुनिया पर पड़ेगा अलग-अलग राश्यों पर भी इसका प्रभाव दिखाई देगा ये सूर्य ग्रहन कर्क, कन्या, व्रिष्चिक, कुम्ब और मीन राशी के लिए मध्यम फलदाई रहेगा विर्षब, मिथुन, तुला और मकर राशी के लिए ये परिणाम उत्तम होंगे वही मेश, सिंग और धनु राशी वालों को विशेश साब्धानी रखनी होगी अब बात कर लेते हैं कौनसी वो राशी रहेंगी जिनके लिए ये सूर्य ग्रहन जो है नकरातनक प्रभाव दे सकता है क्योंकि मीन राशी रेवती नक्षत्र में लग रहा है तो मीन राशी के जात्रकों को इस समय पे बहुत साथादान रहने की जरूरत है इसके अलावा रेवती नक्षत्र में जिन जात्रकों को ने जनम लिया है उन लोगों को साबधान रहने की जरूरत है अब सबसे पहले राशी की बात कर लेते हैं जिन लोगों को साबधानी इस दोरान बरतने की जरूरत है वो है विरशिब राशी आप लोगों को खास्त और से अपने स्वास्त का ध्यान रखने के विशकता है स्वास्त में गड़बड़ी हो सकती है इसके लावा भाई बहनों से एक कहा सुनी भी हो सकती है तो इस समय पर ध्यान ज़रूर रखके चलिए अपनी वाणी पर ध्यान रखके चलिए वही पर करक राशी के जातकों को खासतोर से ध्यान रखने के विशकता है अपनी संतान के स्वासत का ध्यान रखने के विशकता है और इस चीज को भी ध्यान रखने के चलेगा कि अगर आप लव रिलेशन्शिप में हैं तो लव रिलेशन्शिप इस सब्सक्राइब हो सकता है वहीपर अगर हम बात करें अगली राशी की तो आप लोगों के लिए कन्या राशी जो है थोड़ा साब धानी बरतने की ज़रूरत है अगर आप विवाहत है या अगर आप बिसनस बिसनस पार्टनर के साथ कर रहे हैं तो इस समय पर थोड़ी सी मुश्किल है आप लोगों के तो मकर राशी वालोग लिए ये समेक काफी हद तक मिला जुला रहेगा मगर यहां पर आपको खासतर से अपने धन का जो है वो बहुत ध्यान रखने की जर्थ है अगर आप नहीं भार जा रहे थे तो घर पर साही अगर आप ट्रावलिंग कर रहे हैं तो चोड़ चपेट में आने की संभावना है इसलिए बहुत साफधानी से ट्रावलिंग करें। सूर्य गरहन का प्रभाव पूरी दुनिया के लोगों पर पड़ेगा। दुनिया भर में इस सूर्य गरहन से राजनीतिक रूप से भयंकर उथल-पुथल मच सकती है। शेयर बाजार और दुनिया भर की आर्थिक इस्तिती हिल सकती है। ये परिवर्तन विश्व भर में यूद और विसफोर्ट का संकेत दे रहा है। चले यहां रुकेंगे एक छोड़ा सुपरिक के लिए खबरे लगाता आजारे है। आठ अप्रेल दो हज़ार चॉबिस को दुनिया भर में कई जगों पर टोटल सोलर एकलिप्स यानि फूर्ड सूरे गरहन दिखाई देगा। सूरे गरहन एक खबोल यह घगना है। इसकी वैज्यानिक और धार में खमानेता है। नासा की वेबसाइट से मिली जानकारी के अनुसार, भारती इस समय के अनुसार आठ अप्रेल को पढ़ने वाला गरहन नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएस और कैनदा में दिखाई देगा। आपको यह जानकारी होगी कि पूर सूरे ग्रहन तब दिखाई देता है जब चंद्रमा सूरे और प्रिथवी के बीच आ जाता है। इस दौरान प्रिथवी से सूरे दिखाई नहीं देता। एक सूपिचास्ती किलोमीटर के इलाके में पूर रूप से अंधेर अचा जाएगा। यानी टोटालिटी की स्थिती बन जाएगी। पूरे ग्रहन का समय धाई घंटे का है लेकिन टोटालिटी का समय चार मिन देता है। भारत में दिखाई देगा ग्रहन। केंद्रिय संस्कृत विश्विध्यालेपूरी के जोतिशाचारे डॉक्टर गनेश मिष्ट के अनसार 8 अपरेल को सूरे ग्रहन। रात 9 बचकर 12 मिनिट से शुरू हो रहा है और यह देज रात 1 बचकर 25 मिनिट तक रहेगा। चुकि अभारत में नहीं दिखाई देगा इस और पैसिफिक ओशिय में पोड रूप से दिखाई देगा। ग्रहन को देखने के लिए कुछ सेफटी गाइडलाइन्स फॉलो करने होते हैं। नासा के मताबिक सूरे ग्रहन को नगन आखोस से देखने से सीवेर आई इंजरी हो सकती है। ग्रहन को देखने के लिए एकलिक इस ग्लास पहने हुए camera lens, telescope, binoculars या किसी optical device का इस्तमाल ना करें। एक्सपर्ट्स मानते हैं कि ऐसा करने से आखों को गंभील नुकसान पहुच करता है। इसके अलावा NASA skin safety की भी सलाह देता है। ग्रहन के दौरान आप sunscreen लगा कर भी बाहर लिकले। हाट या cap पहने। ऐसे एक अपने पहने जिनसे आपकी skin direct group के contact में ना आए। ओनलाइन कैसे देखें। आप ओनलाइन ध्रहन को देख सकते हैं, NASA इसका ब्रॉड कास्ट करेगा। आप YouTube चानल और NASA की website पर देख सकते हैं। timeandate.com पर भी स्ट्रीमिंग की जाएगी। जानकारी के लिए बता दें कि 8 अपरेल को टोटल सोलर एकलिप्स के बाद अगला सूरेग हैं टेज अगस्त को लगेता। इस टॉपिक पर आपका क्या कहना है हमें कमल सेक्शन में बताए। इसी पर इसी स्टोरीज के लिए बने रहें। न्यूज एडिन इंडिया ओरिशनल के साथ। पर इसी पर इसी पर इस सूरीग्रहन का असर होगा जानिये इस रिपोर्ट में। इस दोरान सूरे चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूरे का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूरे ग्रेंड एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूरे ग्रहन दिखेगा ये ग्रहन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रहन का मद्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रहन होगा सूरे ग्रहन की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरी ग्रेहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरी ग्रेहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरी ग्रेहन को लिकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेहन की स्तिती बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेहन चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेहन लगने जा रहा है और कुछ राशिया है जिन दास्यों पर भी इसका असर है प्रेशता से पहले आप समय जाल लेंगे कि भारतिये परमपरा के दुशार अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूज 18 कल साल का पहला सूरे ग्रेहन होने जा रहा है 54 साल बाद पूर सूरे ग्रेहन होने वाला है आला कि भारत में इसका असर देखने को नहीं मिलेगा लेकिन जो तुशाचारियों के मुताबिक राशियों पर इसका असर होगा किन किन देशों में सूरिक ग्रहन दिखने वाला है आईएस रिपोर्ट के सरगे हम आपको दिखाते हैं इस दोरान सूरे चंदरमा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिति बन रही है चंदरमा पूरी तरह से सूरे का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदरमा की पून च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूरे ग्रेंड एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूरे ग्रेंड दिखेगा ये ग्रेंड 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेंड का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेंड होगा सूरे ग्रेंड की अवधी 5 घंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोस की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक चाहा सूरी ग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रहन को लिकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तितीब बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दासियों पर भी इसका असर है रिष्टा से पर्ले एक समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नों विसकर बाराग में उसके तके और ग्यारा विसकर 17 में तका समय इस समय रहेगा देहर का लिखिए बाहा के देश अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंट के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंट के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंट के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपॉर्ट न साल 2024 का पहला सूर्य गरहन ये गरहन बहत खास माना जा रहा है क्योंकि ये एक पूर्ण सूर्य गरहन होगा और करीब 5 घंटे 10 मिनट का होगा जिसका संयोग करीब 54 साल बाद बन रहा है भारतिय समय के अनुसार सूर्य गरहन रात 9 बज कर 12 मिनट से शुरू होगा और देर रात 2 बज कर 22 मिनट पर समाप्त होगा जब ये सूर्य गरहन लगेगा तब भारत में रात होगी इसलिए सूर्य गरहन का सूतक काल भारत में मानने नहीं होगा लेकिन आपको खास साफधानिया बरतनी चाहिए दूसरा प्रेग्नन्ट महलाएं होती है उनको ग्रहन के समय कुछ काटना नहीं चाहिए तोड़ना नहीं चाहिए शिले हुए वस्त्र को धारण नहीं करना चाहिए काटना नहीं है तोड़ना नहीं है सिले हुए वस्त को धारण नहीं करना है, तेज आवाज में भोलना नहीं है, तेज आवाज में टीवी इत्यादी नहीं देखना है, कुछ सिलना इत्यादी नहीं है, इसका विशेशूर्ट से ध्यान रखना है, इस समय पर कोशिश करना है कि कोई धार्मिक गंत इत्यादी का अध्यान किया जाए अपने मन के अंदर एक पॉजिटिविटी रखा जाए इसलिए इसका प्रभाव भारत में नकारात्मक होगा नहीं के वराबर होगा इसमें घबडाने की कोई और शक्ता नहीं है सूतक काल का असर भारत में नहीं होगा सूतक का असर जो भी होगा वह विदेश सब जगा नहीं होता जहां ग्रहन लगेगा जिस कंट्री में जिस देश में ग्रहन लगेगा वही सूतक प्रभावी दो इस सूर्य ग्रहन की खास बात ये है कि ये करीब 5 घंटे 10 मिनट का होगा और करीब 7 मिनट से ज्यादा समय तक सूर्य का प्रकाश प्रत्वी पर नहीं पड़ेगा यानि 7 मिनट तक सर्व ग्रास रहेगा और धरती पूरी तरह से अंधकार में वैज्यारिकों की माने तो इस तरह का सूर्य ग्रहन आज से करीब 54 साल पहले लगा था इस पूर्ण सूर्य ग्रहन की शुरुआत दक्षिन परशांत महासागर से होगी इससे पहले इस तरह का सूर्य ग्रहन 1970 में दिखा था और अगली बार साल 2078 में दिखेगा इस ग्रहन का प्रभाव अगले एक महिने तक दुनिया पर पड़ेगा अलग-अलग राश्यों पर भी इसका प्रभाव दिखाई देगा ये सूर्य ग्रहन कर्क, कन्या, व्रश्चिक, कुम्ब और मीन राशी के लिए मध्यम फलदाई रहेगा विर्शब, मिथुन, तुला और मकर राशी के लिए ये परिणाम उत्तम होंगे मही मेश, सिंग और धनु राशी वालों को विशेश साब्धानी रखनी होगी अब बात कर लेते हैं कौनसी वो राशी रहेंगी जिनके लिए ये सूर्य ग्रहन जो है नकरातनक प्रभाव दे सकता है क्योंकि मीन राशी रेवती नक्षत्र में लग रहा है तो मीन राशी के जात्तकों को इस समय पर बहुँँ साथा साब्धान रहने की जरूरत है इसके अलावा रेवती नक्षत्र में जिन जात्तकों ने जनम लिया है उन लोगों को साब्धान रहने की जरूरत है अब सबसे पहले राशी की बात कर लेते हैं जिन लोगों को साब्धानी इस दोरान बरतने की जरूरत है वो है विरशिब राशी आप लोगों को खास तोर से अपने स्वास्त का ध्यान रखने के विशकता है स्वास्त में गड़बड़ी हो सकती है इसके अलावा भाई बेहनों से एक कहा सुनी भी हो सकती है तो इस समय पर ध्यान जरूर रखके चलिए अपनी वाणी पर ध्यान रखके चलिए महिपर करक राशी के ज़ाद को फास्तौर से ध्यान रखने के पिशकता है, अपनी संतान के स्वास्त के ध्यान रखने के पिशकता है, और ऐस चीज को भी ध्यान, रखने के चलिएगा, कि अगर आप लव डिशनशिप में हैं तो लव डिलेशनशिप इस убcor από कुछल सकता है वही पर अगर हम बात करें अगली राशी की तो आप लोगों के लिए करन्या राशी जो है थोड़ा साफ धानी बरतने की ज़रूरत है अगर आप विवाहत है या अगर आप बिसनस बिसनस पार्टनर के साथ कर रहे हैं तो इस समय पर थोड़ी सी मुश्किले आप लोगों के आसकती है वहीपर अगर हम बात करें मकर राशी की इसके लावा तो मकर राशी वालों लोग लिए ये समय काफी हद तक मिलजुला रहेगा ऐसा नहीं कहूंगी कि बहुत बुरा रहेगा मिलजुला रहेगा मगर यहां पर आपको कहास तोर से अपने धन का जो है वो बहुत ध्यान रखने के वशक्ता है अगर आप ट्रावलिंग कर रहे हैं तो चोड़ चपेट में आने की समभावना है इसलिए बहुत साफ़धाने से ट्रावलिंग करें सूरिय गरहन का प्रभाव पूरी दुनिया के लोगों पर पड़ेगा दुनिया भर में इस सूरिय गरहन से राजनीतिक रूप से भयंकर उथल पुथल मच सकती है शेयर बाजार और दुनिया भर की आर्थिक इस्तिती हिल सकती है ये परिवर्तन विश्व भर में यूद और विश्फोर्ट का संकेत दे रहा है बिरो रिपोर्ट न्यूज एटीन चलें यहां रुखेंगे एक छोड़ा सुपरेक के लिए खबरे लगाता आजारे है आठ अप्रेल दो हज़ार चॉबिस को दुनिया भर में कई जगों पर टोटल सोलर एकलिप्स यानि फूर्ण सूरे ग्रहन दिखाई देगा सूरे ग्रहन एक हबोल ये घटना है इसकी वैज्यानिक और धार्मिक मानेता है नासा की वेबसाइट से मिली जानकारी के अनुसार भारती इस समय के अनुसार आठ अप्रेल को पढ़ने वाला ग्रहन नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएस और कैनदा में दिखाई देगा आपको ये जानकारी होगी कि कोड सूरे ग्रहन तब दिखाई देता है जब चंद्रमा सूरे और प्रिथवी के बीच आ जाता है इस दौरान प्रिथवी से सूरे दिखाई नहीं देगा एक सूपिचास्ती किलोमीटर के इलाके में पूर रूप से अंधेर अचा जाएगा यानी टोटालिटी की स्थिती बन जाएगी पूरे ग्रहन का समय धाई घंटे का है लेकिन टोटालिटी का समय चार मिनगे भारत में दिखाई देगा ग्रहन भारत में सूरे ग्रहन के सिर्फ वैज्यानिक माईने नहीं बलकि धार्मिक माईने भी है अमारे देश में ग्रहन से पहले लगने वाले सूर्प काल को भी लोग मारते हैं हिंदु पंचान के अनुसार साल 2024 में लगने वाला पहला सूरे ग्रहन चैट्रमाथ की अमावश्य अपर लग रहा है कहा जाता है कि सूरे देव प्रत्यक्ष देपता हैं इसलिए जब सूरे ग्रहन लगता है तब सूतक काल 12 गंटे पहले से शुरू हो जाता है तहाँ जाता है कि सूतक काल के दौरान मांगली कारेल नहीं करने चाहिए केंदरी ये संस्कृत विश्विध्याले पूरी के जोतिशाचारे डौक्टर गनेश मिश्टर के अनसार 8 अपरेल को सूरे ग्रहन रात 9 बचकर 12 मिनट से शुरू हो रहा है और ये देज रात 1 बचकर 25 मिनट तक रहेगा चुकि ये भारत में नहीं दिखाई देगा इसलिए सूतकाल भी मानने नहीं होगा अब जानेंगे कि सूरे ग्रहन कहां कहां दिखाई देगा नासा की वेबसाइट के मताबिक टोटल सोलर एकलिप्स नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएस, कैनेडा और साल्थ पैसिफिक ओशें में फोर्ड रूप से दिखाई देगा ग्रहन को देखने के लिए कुछ सेफटी गाइडलाइन्स फॉलो करने होते हैं नासा के मताबिक सूरे ग्रहन को नगन आखोस से देखने से सीवियर आई इंजिरी हो सकती है ग्रहन को देखने के लिए एकलिप्स ग्लासिस या सोलर फिल्टर जरूरी हैं अगर आपके पास खास ग्लासिस नहीं है तो आप इंडिरेक्ट व्यूइंग मैथेड अपना सकते हैं यानि सूरे को सीधे तोर पर ना देखें पिन होल प्रोजेक्टर का इस्तमाल इसके लिए किया जा सकता है एकलिप्स ग्लास पहने हुए कैमरा लेंज, टेलेस्को, बानकुलर्स या किसी ऑप्टिकल जिवाइस का इस्तमाल ना करें एक्सपर्ट्स मानते हैं कि ऐसा करने से आँखों को गंभील नुकसान पहुत करता है इसके अलावा नासा स्किन सेस्टी की भी सला देता है ग्रैंड के दौरान आप संस्क्रीन लगा कर भी बाहर निकले हैच या कब पहने, ऐसे कपड़े पहने जिनसे आपकी स्किन डिरेक्ट धूट के कॉन्टेक्ट में ना आए ओनलाइन कैसे देखें, अब ओनलाइन घ्रहेंड को देख सकते हैं, नासा इसका ब्रॉडकास्ट करेगा, आप यूट्यूब चानल और नासा की वेबसाइट पर देख सकते हैं तामएंडेक्ट.com पर भी स्ट्रीमिंग की जाएगी है जानकारी के लिए बता दें कि 8 अपरेल को टोटल सोलर एकलिप्स के बाद अगला सूड़े को हैं, 23 अगस्त को लगेगा इस टॉपिक पर आपका क्या कहाना है हमें कमें सेक्शन में बताएं, इसी तरह की स्टोरीज के लिए बने रहें, न्यूज एडिन इंडिया ओरिशनल के साथ कल साल का पहला सूरिग्राण है और 54 साल बाद ये पूर्ण सूरिग्राण है, भाला की भारत में इस सूरिग्राण का कोई असर नहीं होगा, जो सचारेों की माने, तो कई रासियों पर इस सूरिग्राण का असर हो सकता है वही दूसरी तरफ भारत के जो दूसरे देस है किनकिन देसों में इस सूरी ग्रहन का असर होगा जानिये इस रिपोर्ट में इस दोरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेन एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूर्य ग्रेन दिखेगा ये ग्रेन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रेन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूर्य ग्रेन होगा सूर्य ग्रेन की अवधी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूर्य ग्रेन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूर्य ग्रेन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जैसा कि आप सुभी जानते कि शूर्य ग्रेन जब भी होता है तो इसके शीक 12 ग्रेंट है पहले सूर्य ग्रेन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूर्य ग्रेन को लिकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाया तयात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेन के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूर्य और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूर्य ग्रेन की स्तिती बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूर्य ग्रेन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूर्य ग्रेन चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूर्य ग्रेन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूर्य ग्रेन लगने जा रहा है और कुछ रासिया हैं जिन दासियों पर भी इसका असर है देश्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर ग्रात में नौबज पर बारा में से तब के और ग्यारा विश्टा सटाल में तक कर समय इस समय रहेगा द्रहें का लिखिए बाह अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंट के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंट के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंट के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपॉर्ट न नहीं मिलेगा लेकिन जो तुशाचारियों के मुताबिक राशियों पर इसका असर होगा किन किन देशों में सूरिक ग्रहन दिखने वाला है आई इस रिपोर्ट के सरगे हम आपको दिखाते हैं इस दौरान सूर्य चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिति बन रही है सूर्य ग्रहन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूर्य ग्रहन दिखेगा ये ग्रहन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रहन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूर्य ग्रहन होगा सूरे ग्रेंड की अवधी पांच खंटे दस मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेंड का सुतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक चहां सूरी ग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर छेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तितीब बनती है सूमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासियां है जिन रासियों पर भी इसका असर है रिष्टा से पर्ले एक समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात्मेनों विश्टर बाराग में उसके और ग्यारा विश्टर सक्ताव में तक कर समय इस समय रहेगा लिखिए बाहा के दे अमूमन माना जाता है कि सूर्य ग्रेंड के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंड के दौरान सीधे सूर्य को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूर्य ग्रेंड के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूस एटीन बारहे मिनट से शुरू होगा और देराद दो बज कर बाईस मिनट पर समाप्त होगा जब ये सूर्य ग्रहन लगेगा तब भारत में रात होगी इसलिए सूर्य ग्रहन का सूतक काल भारत में मानने नहीं होगा लेकिन आपको खास साथधानिया बरतनी चाहिए एक तो किसी भी ब्यक्ति को नंगी आख्षे ग्रहन नहीं देखना चाहिए विकास उस टाइम जो सूर्य की रेज आ रही होती जो सूर्य की किरने आ रही होती है उनकी अंदर इतना वेग होता है इतना प्रभाव होता है कि वह आपकी आख की रोसनी के लिए घातक सिद्ध हो सकते है या शरीर पर उनका नकारात्मिक इंपैक्ट पड़ सकता है इसलिए किसी भी ब्यक्ति को नंगी आख्षे ग्रहन को नहीं देखना चाहिए इसको ध्यान रखिएगा दूसरा प्रेगनेंड बुमन इस्पेशली जो प्रेगनेंड महलाएं होती है जो गरवती महलाएं होती है उनको ग्रहन के शमय कुछ काटना नहीं चाहिए तोडना नहीं चाहिए शिले हुए वस्त्र को धारण नहीं करना चाहिए काटना नहीं है, तोड़ना नहीं है, सिले हुए वस्त को धारण नहीं करना है, तेज आवाज में भोलना नहीं है, तेज आवाज में टीवी इत्यादी नहीं देखना है, कुछ सिलना इत्यादी नहीं है, इसका विशेश रूप से ध्यान रखना है, इस समय पर कोशिश करना ह कि कोई धार में गंत इत्यादी का अध्यान किया जाए अपने मन के अंदर एक पॉजिटिविटी रखा जाए साल का ये पहला सूर्य ग्रहन अमेरिका, कनाडा, कोलंबिया, विनेजुएला, आयरलेंड, पुर्थगाल, नौर्वे, परामा, रूस, बाहमास, पश्चिमी युरोप, पैसिफिक, अट्लांटिक और आर्क्टिक में दिखेगा इसलिए इसका प्रभाव भारत में नकारात्मक होगा, नहीं के वराबर होगा, इसमें घबलाने की कोई और शक्ता नहीं है सूतक काल का असर भारत में नहीं होगा, सूतक का असर जो भी होगा, वह बिदेश सब जगा नहीं होता, जहां गरहन लगेगा, जिस कंट्री में, जिस देश में गरहन लगेगा, वहीं शूतक प्रभावी दोगा इस सूर्य गरहन की खास बात ये है कि ये करीब 5 घंटे 10 मिनट का होगा और करीब 7 मिनट से ज्यादा समय तक सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर नहीं पड़ेगा यानि 7 मिनट तक सर्व गरास रहेगा और धर्ती पूरी तरह से अंदकार में वैग्यारिकों की माने तो इस तरह का सूर्य गरहन आज से करीब 54 साल पहले लगा था इस पूर्ण सूर्य गरहन की शुरुवात दक्षिन परशांत महासागर से होगी इस से पहले इस तरह का सूर्य गरहन 1970 में दिखा था और अगली बार साल 2078 में दिखेगा इस ग्रहन का प्रभाव अगले एक महिने तक दुनिया पर पड़ेगा अलग-अलग राश्यों पर भी इसका प्रभाव दिखाई देगा ये सूर्य ग्रहन कर्क, कन्या, व्रिष्चिक, कुम्ब और मीन राशी के लिए मध्यम फलदाई रहेगा विर्षब, मिथुन, तुला और मकर राशी के लिए ये परिणाम उत्तम होंगे वही मेश, सिंग और धनु राशी वालों को विशेश साब्धानी रखनी होगी अब बात कर लेते हैं कौनसी वो राशी रहेंगी जिनके लिए ये सूर्य ग्रहन जो है नकरातनक प्रभाव दे सकता है क्योंकि मीन राशी रेवती नक्षत्र में लग रहा है तो मीन राशी के जात्रकों को इस समय पर बहुत साथान रहने की जरूरत है इसके अलावा रेवती नक्षत्र में जिन जात्रकों को ने जनम लिया है उन लोगों को साबधान रहने की जोड़ता है अब सबसे पहले राशी की बात कर लेते हैं जिन लोगों को साबधानी इस दोरान बरतने की जोड़ता है वो है विरशिब राशी आप लोगों को खास तोर से अपने स्वास्त का ध्यान रखने के विशकता है स्वास्त में गड़बड़ी हो सकती है इसके लावा भाई बहनों से एक कहा सुनी भी हो सकती है तो इस समय पर ध्यान ज़रूर रखके चलिए अपनी वाणी पर ध्यान रखके चलिए वही पर करक राशी के जातकों को खास तोर से ध्यान रखने के विशकता है, अपनी संतान के स्वासत का ध्यान रखने के विशकता है, और इस चीज़ को भी ध्यान रखने के चलिएगा कि अगर आप love relationship में हैं तो love relationship इस सबस्कार पर spoil हो सकता है. वही पर अगर हम बात करें अगली राशी की तो आप लोगों के लिए करने राशी जो है थोड़ा सा आप धानी बरतने की ज़रूरत है अगर आप विवाहत है या अगर आप बिसनस बिसनस पार्टनर के साथ कर रहे हैं तो इस समय पर थोड़ी सी मुश्किले आप लोगों के आ सकती है वही पर अगर हम बात करें मकर राशी की तो मकर राशी वा लोग लिए यह समीक काफी हद तक मिला जुला रहेगा ऐसा नहीं कहूंगी के बहुत बुरा रहे हैं मिला जुला रहेंका मगर यहाँ पर आपको खास तोर से अपने धन का जो है वह भूत ध्यान रखने के वशक्ता है अगर आप ट्रावलिंग कर रहे हैं तो चोड़ चपेट में आने की संभावना है इसलिए बहुत साफधाने से ट्रावलिंग करें सूरिय गरहन का प्रभाव पूरी दुनिया के लोगों पर पड़ेगा दुनिया भर में इस सूरिय गरहन से राजनीतिक रूप से भयंकर उथल पुथल मच सकती है शेयर बाजार और दुनिया भर की आर्थिक इस्तिती हिल सकती है ये परिवर्तन विश्व भर में यूद और विश्फोर्ट का संकेत दे रहा है बिरो रिपोर्ट न्यूज एटीन आठ अप्रेल 2024 को दुनिया भर में कई जगों पर टोटल सोलर एकलिप्स यानी पूर्ण सूरे ग्रहन दिखाई देगा सूरे ग्रहन एक खगोल ये घगना है इसकी वैज्यानिक और धार्मिक मानेता है नासा की वेबसाइट से मिली जानकारी के अनुसार भारती इस समय के अनुसार आठ अप्रेल को पढ़ने वाला ग्रहन नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएस और कैनदा में दिखाई देगा आपको ये जानकारी होगी कि पूर सूरे ग्रहन तब दिखाई देता है जब चंद्रमा सूरे और प्रिथवी के बीच आ जाता है इस दौरान प्रिथवी से सूरे दिखाई नहीं देता 180 किलोमीटर के इलाके में फूर रूप से अंधेरा छाँ जाएगा यानी तोट्रालिटी की स्थिती बन जाएगी पूरे ग्रहन का समय धाई धंटे का है लेकिन तोटालिटी का समय चार मिनटी भारत में दिखाई देगा ग्रहन भारत में सूरे ग्रहन के सिर्फ वैज्यानिक माईने ही नहीं बलकि धार्मिक माईने भी हैं अमारे देश में ग्रहन से पहले लगने वाले सूतक काल को भी लोग मारते हैं हिंदु पंचान के अनुसार साल 2024 में लगने वाला पहला सूरे ग्रहन चैत्रमास की अमावस्तिया पर लग रहा है। कहा जाता है कि सूरे देव प्रत्यक्ष देवता हैं, इसलिए जब सूरे ग्रहन लगता है तब सूतक काल 12 गंटे पहले ते शुरू हो जाता है। कहा जाता है कि सूतक काल के दौरान मांगली कारे नहीं करने चाहिए। केंदरी ये संस्कृत विश्विध्याले पूरी के जोतिशाचारे डौक्टर गणीश मिष्टर के अनुसार 8 अपरेल को सूरे ग्रहन रात 9 बचकर 12 मिनट से शुरू हो रहा है और ये देज रात 1 बचकर 25 मिनट तक रहेगा। चुकि ये भारत में नहीं दिखाई देगा इसलिए सूतकाल भी मानने नहीं होगा। ये है नासा की सला। अब जानेंगे कि सूरे ग्रहन कहां कहां दिखाई देगा। नासा की वेबसाइट के मताबिक टोटल सोलर एकलिप्स नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएर्स, कैनेडा और साथ पैसिफिक ओशियन में कोड रूप से दिखाई देगा। ग्रहन को देखने के लिए कुछ सेफटी ग्राइडलाइन्स फॉलो करने होते हैं। नासा के मताबिक सूरे ग्रहन को नगन आखोस से देखने से सीवेर आई इंजरी हो सकती है। ग्रहन को देखने के लिए एकलिप्स ग्लासिस या सोलर फिल्टर्स जरूरी हैं। अगर आपके पास खास ग्लासिस नहीं हैं तो आप इंडिरेक्ट व्यूइंग मेथेड अपना सकते हैं। यानि सूरे को सीधे तोर पर ना देखें। पेंट होल प्रोजेक्टर का इस्तिमाल इसके लिए किया जा सकता है। एक्लिप्स ग्लास पहने हुए कामरा लेंस, टेलेस्को, बानकुलर्स या किसी ऑप्टिकल जिवाइस का इस्तिमाल ना करें। एक्सपर्ट्स मानते हैं कि ऐसा करने से आखों को गंभील नुकसान पहुच करता है। इसके अलावा, नासा स्किन सेफ्टी की भी सला देता है। ग्रहेंड के दौरान आप संस्क्रीन लगा कर भी बाहर लिखले। हाच या कब पहने, ऐसे कप्रे पहने जिनसे आपकी स्किन डिरेक्ट धूट के कॉंटेक्ट में ना आए। ऑनलाइन कैसे देखें। अब ऑनलाइन ध्रहेंड को देख सकते हैं, नासा इस सब ब्रॉटकास्ट करेगा, आप यूट्यूब चानल और नासा की वेबसाइट पर देख सकते। सामएंडेक्ट.com पर भी इसकी स्ट्रीमिंग की जाएगी। जानकारी के लिए बता दें कि 8 अपरेल पो टोटल सोलर एकलिप्स के बाद अगला सूरेगों हैं 23 अगस्त को लगेगा। इस टॉपिक पर आपका क्या कहाना हैं हमें कमल सेक्शन ना बताएं। इस टॉपिक परती स्टोरी के लिए बने रहें नूर वेडी इंडिया ओडिशनल्स के साथ। कल साल का पहला सूरिग्राण है और 54 साल बाद ये पूर्ण सूरिग्राण है भाला की भारत में इस सूरिग्राण का कोई असर नहीं होगा। जो सचारेओं की माने तो कई रासियों पर इस सूरिग्राण का असर हो सकता है। वही दूसरी तरफ भारत के जो दूसरे देश है किनकिन देशों में इस सूरिग्राण का असर होगा जानिये इस रिपोर्ट में। इस दौरान सूरिग्राण प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है। इस सूरिग्राण का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा। और इसलिए इस ग्राण का सूतक काल नहीं माना जाएगा। भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी। शासलों के मुताबिक जहां सूरिग्राण लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है। जैसा कि आप सूरिग्राण जब होता है कि जब राहू की स्रमपूर द्रिष्टी सूरिपर होती है तो सूरिग्राण होता है। जिन देशों में सूरिग्राण दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है। अमेरिका में तो सूरिग्राण को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है। हवाई यातायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है। अमेरिका में ग्राण के दौरान स्कूल बंद रहेंगे। जब प्रित्वी, सूर्य और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं। इसकी वजह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है। तब पूर्ण सूर्य ग्रहन की स्तिती बनती है। सुमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूर्य ग्रहन लगेगा। 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूर्य ग्रहन। चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूर्य ग्रहन। मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूर्य ग्रहन लगने जा रहा है। और कुछ रासिया हैं जिन दास्यों पर भी इसका असर है तो पर प्रवाव नहीं है लेकि कुछ रासियां है तो राश्यों पर इसका असर रहेगा देखने तो अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूज प्रिट्वी पर पड़ेगा। प्रिट्वी पर पड़ेगा। हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेट का असर भारत में डेखने को नहीं मिलेगा। और इसलिए इस ग्रेहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा। भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी। शासलों के मुताबिक चहा सूरी ग्रेहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है। जिन देशों में सूरी ग्रेहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है। अमेरिका में तो सूरी ग्रेहन को लिकर अलर्ट भी जारी किया गया है। हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है। अमेरिका में ग्रेहन के दोरान स्कूल बंद रहेंगे। अधने जा रहा है। अमूमन माना जाता है कि सूरी ग्रेहन के दोरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए। ग्रेहन के दोरान सीधे सूरी को देखने से बचना चाहिए। शास्त्रों में सूरी ग्रेहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है। Bureau Report News 18 साल 2024 का पहला सूरी ग्रेहन ये ग्रेहन बहत खास माना जा रहा है क्योंकि ये एक पूर्ण सूरी ग्रेहन होगा और करीब 5 घंटे 10 मिनट का होगा जिसका संयोग करीब 54 साल बाद बन रहा है। भारतिय समय के अनुसार सूरी ग्रेहन रात 9 बज कर 12 मिनट से शुरू होगा और देर रात 2 बज कर 22 मिनट पर समाप्थ होगा। जब ये सूर्य ग्रहन लगेगा तब भारत में रात होगी, इसलिए सूर्य ग्रहन का सूतक काल भारत में मानने नहीं होगा, लेकिन आपको खास साफधानिया बरतनी चाहिए. पर उनका नकार आत्मिक पड़ सकता है, इसलिए किसी भी व्यप्ति को नंगी आक्षे ग्रहन को नहीं देखना चाहिए, इसको ध्याम लगेगा, दूसरा प्रेग्नेंड वुमन इस्पेशली जो प्रेग्नेंड महलाएं होती हैं, जो गर्वती महलाएं होती हैं, उनको ग्रह में भोलना नहीं है, तेज आओघ में टीवी इत्यादी नहीं देखना है, कुछ सिलना इत्यादी नहीं है, इसका विसेशूप्त से ध्यान रखना है, इस समय पर कोशिस करना है कि कोई धार्मिक गंत इत्यादी का अध्यान किया जाई, अपने मन के अंदर एक positiveटी रखा ज अमेरिका, कनाडा, कोलंबिया, वेनेजुएला, आयर्लेंड, पुर्थगाल, नॉर्वे, पनामा, रूस, बाहमास, पस्चिम यूरोप, पैसिफिक, अट्लांटिक और आर्क्टिक में दिखेगा इसलिए इसका प्रभाव भारत में नकारात्मक होगा, नहीं के वराबर होगा, इसमें घबलाने की कोई आउशकता नहीं है इस सूर्य ग्रहन की खास बात यह है कि ये करीब 5 घंटे 10 मिनट का होगा, और करीब 7 मिनट से ज्यादा समय तक सूर्य का प्रकाश प्रत्वी पर नहीं पड़ेगा, यानि 7 मिनट तक सर्व ग्रास रहेगा, और धर्ती पूरी तरह से अंदकार में, वैज्यारिकों की माने तो इस तरह का सूर्य ग्रहन आज से करीब 54 साल पहले लगा था, इस पूर्ण सूर्य ग्रहन की शुरुवात दक्षिन प्रशांत महासागर से होगी, इस से पहले इस तरह का सूर्य ग्रहन 1970 में दिखा था, और अगली बार साल 2078 में दिखेगा, इस ग्रहन का प्रभाव अगले एक महिने तक दुनिया पर पड़ेगा, अलग-अलग राश्यों पर भी इसका प्रभाव दिखाई देगा, ये सूर्य ग्रहन कर्क, कन्या, वर्ष्चिक, कुम्ब और मी पर राशी के लिए ये परिणाम उत्तम होंगे, वही मेश, सिंग और धनु राशी वालों को विशेश सापधानी रखनी होगी अब बात कर लेते हैं, कौनसी वो राशी रहेंगी, जिनके लिए ये सूर्य ग्रहन जो है नकरातनक प्रभाव दे सकता है, क्योंकि मीन राशी रेवती नक्षत्र में लग रहा है, तो मीन राशी के जात्तकों को इस समय पर बहुत साथान रहने की जरूरत है, इसके अलाव भाई बहनों से कहा सुनी भी हो सकते है, तो इस समय पर ध्यान ज़रूर रख के चलिए, अपनी वाणी पर ध्यान रख के चलिए, वही पर करक राशी के जात्तकों को खासतोर से ध्यान रखने के विशकता है, और इस चीज को भी ध्यान रख के चलिएगा, कि अगर आप मुड़ी सी मुश्किले आप लोगों के आ सकती है, वही पर अगर हम बात करें मकर राशी के लावा, तो मकर राशी वालों के लिए ये समय काफी हद तक मिला जुला रहेगा, ऐसा नहीं कहूंगी कि बहुत बुरा रहेगा, मिला जुला रहेगा, मगर यहां पर आपको खास धियान रखने के वशकता है, अगर आप ट्रावलिंग कर रहे हैं, तो चोड़ चपेट में आने की समभावना है, इसलिए बहुत साफ़ाने से ट्रावलिंग करें बुरो रिपोर्ट, न्यूस 18 चलें, यहां रुकेंगे एक छोड़ा सुपरेक के लिए, खबरे लगाता आजा रहे हैं आठ अप्रेल दो हज़ाट चॉबिस को दुनिया भर में कई जगों पर टोटल सोलर एकलिप्स यानी पूर्ण सूरे ग्रहन दिखाई देगा सूरे ग्रहन एक खगोल ये घगना है, इसकी वैज्यानिक और धार्मिक मानेता है जब चंद्रमा सूरे और प्रिथ्वी के बीच आ जाता है इस दोरान प्रिथ्वी से सूरे दिखाई नहीं देगा एक सुपिच्चास्ती किलोमीटर के इलाके में पूर रूप से अंधेरा चाजाएगा यानी टोटलिटी की स्थिती बन जाएगी पूरे ग्रहन का समय धाई घंटे का है लेकिन टोटलिटी का समय चार मिनेत भारत में दिखाई देगा ग्रहन भारत में सूरे ग्रहन के सिर्फ वैज्यानिक माईने ही नहीं बलकि धार्मिक माईने भी हैं अमारे देश में ग्रहन से पहले लगने वाले सूतक काल को भी लोग मारते हैं हिंदू पंचान के अनुसार साल 2024 में लगने वाला पहला सूरे ग्रहन चैत्रमाथ की अमावस्तिया पर लग रहा है कहा जाता है कि सूरे देव प्रत्यक्ष देवता है इसलिए जब सूरे ग्रहन लगता है तब सूतक काल 12 गंटे पहले ते शुरू हो जाता है कहा जाता है कि सूतक काल के दोरान मांगले कारेल नहीं करने चाहिए केंदरी ये संस्कृत विश्विध्याले पूरी के जोतिशाचारे डॉक्टर गणीश मिश्टर के अनसार 8 अपरेल को सूरे ग्रहन रात 9 बचकर 12 मिनिट से शुरू हो रहा है और ये देज रात 1 बचकर 25 मिनिट तक रहेगा चुकि अभारत में नहीं दिखाई देगा इसलिए सूतकाल भी मानने नहीं होगा अब जानेंगे कि सूरे ग्रहन कहां कहां दिखाई देगा नासा की वेबसाइट के मताबिक टोटल सोलर एकलिप्स नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएर्स, कैनेडा और साउथ पैसिफिक ओशियन में कोड रूप से दिखाई देगा ग्रहन को देखने के लिए कुछ सेफटी गाइडलाइन्स फॉलो करने होते हैं नासा के मताबिक सूरे ग्रहन को नगन आखोस से देखने से सीवेर आई इंजुरी हो सकती है ग्रहन को देखने के लिए एकलिप्स ग्लासिस या सोलर फिल्टर्स जरूरी हैं अगर आपके पास खास ग्लासिस नहीं है तो आप इंडिरेक्ट व्यूइंग मैथेड अपना सकते हैं यानि सूरे को सीधे तोर पर ना देखें पिन होल प्रोजेक्टर का इस्तिमाल इसके लिए किया जा सकता है एकलिप्स ग्लास पहने हुए कैमरा लेंस, टेलेस्कोब, बानकुलर्स या किसी ओप्टिकल डिवाइस का इस्तिमाल ना करें एक्सपर्ट्स मानते हैं कि ऐसा करने से आँखों को गंभील नुकसान पहुत करता है इसके अलावा, नासा स्किन सेश्टी की भी सला देता है ग्रैंड के दौरान आप संस्क्रीन लगा कर भी बाहर लिखे हैच या कब पहने, ऐसे कप्रे पहने जिनसे आपकी स्किन डिरेक्ट धूट के कॉंटेक्ट में ना आए ओनलाइन कैसे देखें, आप ओनलाइन ध्रहेंड को देख सकते हैं, नासा इस सब ब्रादकास्ट करेगा, आप यूट्यूब चानल और नासा की वेबसाइट पर देख सकते तामएंडेक्ट.com पर भी स्की स्ट्रीमिंग की जाएगी तो जानकारी के लिए बता दें कि आठ अपरेल को टोटल सोलर एकलिप्स के बाद अगला सूड़ेग है, 23 अगस्त को लगे था, इस टॉपिक पर आपका क्या कहाना है, हमें कमल सेक्शन में बताएं, इसकी परहें की स्टोरीज के लिए बने रहें, नियूवेदी इंडिया ओर जानिये इस रिपोर्ट में इस दौरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है, चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी, और चंदर्मा की पून ज्छाया पृत्वी पर पड़ेगा, सूर्य ग्रेन एक खगॉल ये घटना है, जोतिश के ह हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूरे ग्रेहन दिखेगा ये ग्रेहन 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेहन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेहन होगा सूरे ग्रेहन की अबदी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुदाबिक चहां सूरी ग्रेहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरी ग्रेहन दिखने वाला है उनमें कैनेडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरी ग्रेहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेहन के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेहन की स्तितीब बनती है सूमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेहन मीन राशी रेटी नक्षत्र में सूरे ग्रेहन लगने जा रहा है अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है Bureau Report News 18 इस दोरान सूर्य चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अद्बुद सूरे ग्रेहन दिखेगा ये ग्रेहन 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेहन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेहन होगा सूरे ग्रेहन की अवधी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरे ग्रेहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रेहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेहन को लिकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेहन के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेहन की स्तिती बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेहन चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेहन लगने जा रहा है और कुछ राशिया है जिन दास्यों पर भी इसका असर है प्रेश्टा से पहले अब समय जाल लेंगे कि भारतिये परमपरा के दुशार जो ही यहाँ पर रात में 9 विस्तर 12 में से जब्कि ग्रेहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूज 18 साल 2024 का पहला सूरे ग्रेहन ये ग्रेहन बहत खास माना जा रहा है क्योंकि ये एक पूर्ण सूरे ग्रेहन होगा और करीब 5 घंटे 10 मिनट का होगा जिसका सैयोग करीब 54 साल बाद बन रहा है भारत्य समय के अनुसार सूरे ग्रेहन रात 9 बज कर 12 मिनट से शुरू होगा और देर रात 2 बज कर 22 मिनट पर समाप्त होगा जब ये सूरे ग्रेहन लगेगा तब भारत में रात होगी इसलिए सूरे ग्रेहन का सूतक काल भारत में मानने नहीं होगा लेकिन आपको खास साफधानिया बरतनी चाहिए एक तो किसी भी ब्यक्ति को नंगी आक्से ग्रहन नहीं देखना चाहिए विकॉस उस टाइम जो सूर की रेज आ रही होती जो सूर की किरने आ रही होती है उनकी अंदर इतना वेग होता है इतना प्रभाव होता है कि वह आपकी आठ की रोसनी के लिए घातक सिद्ध हो सकते है या शरीर पर उनका नकार आत्मिक इंपैक्ट पड़ सकता है इसलिए किसी भी ब्यक्ति को नंगी आक्षे ग्रहन को नहीं देखना चाहिए इसको देखना रखेगा दूसरा प्रेगनेंड भुमन इस्पेशली जो प्रेगनेंड महलाएं होती है जो गर्वती महलाएं होती है उनको ग्रहन के शमय कुछ काटना नहीं चाहिए तोडना नहीं चाहिए शिले हुए वस्त्र को धारण नहीं करना चाहिए काटना नहीं है, तोड़ना नहीं है, सिले हुए वस्त को धारण नहीं करना है, तेज आवाज में भोलना नहीं है, तेज आवाज में टीवी इत्यादी नहीं देखना है, कुछ सिलना इत्यादी नहीं है, इसका विशेशूर्ट से ध्याम रखना है, इस समय पर कोशिश करना ह कि कोई धार्मिक गंत इत्यादी का अध्यान किया जाए अपने मन के अंदर एक पॉस्टिविटी रखा जाए साल का ये पहला सूर्य ग्रहन अमेरिका, कनाडा, कोलंबिया, वेनिजुएला, आयर्लेंड, पुर्थगाल, नौर्वे, परामा, रूस, बाहमास, पस्चिमी यूरोप, पैसिफिक, अट्लांटिक और आर्क्टिक में दिखेगा इसलिए इसका प्रभाव भारत में नकारात्मक होगा, नहीं के बराबर होगा, इसमें घबलाने की कोई आउशकता नहीं है सूतक काल का असर भारत में नहीं होगा, इस सूर्य ग्रहन की खास बात ये है कि ये करीब 5 घंटे 10 मिनट का होगा और करीब 7 मिनट से ज्यादा समय तक सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर नहीं पड़ेगा यानी 7 मिनट तक सर्व ग्रास रहेगा और धर्ती पूरी तरह से अंदकार में वैज्यानिकों की माने तो इस तरह का सूर्य गरहन आज से करीब 54 साल पहले लगा था इस पूर्ण सूर्य गरहन की शुरुवात दक्षिन प्रशान्त महासागर से होगी इससे पहले इस तरह का सूर्य गरहन 1970 में दिखा था और अगली बार साल 2078 में दिखेगा इस गरहन का प्रभाव अगले एक महिने तक दुनिया पर पड़ेगा अलग-अलग राश्यों पर भी इसका प्रभाव दिखाई देगा ये सूर्य गरहन कर्क, कन्या, वर्ष्चिक, कुम्ब और मीन राशी के लिए मध्यम फलदाई रहेगा विर्षब, मिथुन, तुला और मकर राशी के लिए ये परिणाम उत्तम होंगे वही मेश, सिंग और धनु राशी वालों को विशेश साब्धानी रखनी होगी अब बात कर लेते हैं कौनसी वो राशी रहेंगी जिनके लिए ये सूर्य गरहन जो है नकरातनक प्रभाव दे सकता है क्योंकि मीन राशी रेवती नक्षत्र में लग रहा है तो मीन राशी के जात्रकों को इस समय पर बहुत साथान रहने की जरूरत है इसके अलावा रेवती नक्षत्र में जिन जात्रकों ने जनम लिया है उन लोगों को साबधान रहने की जोड़ता है अब सब से पहले राशी की बात कर लेते हैं जिन लोगों को साबधानी इस दोरान बरतने की जोड़ता है वो है विरशिब राशी आप लोगों को खास तौर से अपने स्वास्त का ध्यान रखने के विशकता है स्वास्त में गड़बड़ी हो सकती है इसके अलावा भाई बेहनों से कहा सुनी भी हो सकती है तो इस समय पर ध्यान जरूर रखके चलिए अपनी वानी पर ध्यान रखके चलिए वही पर करक राशी के जातकों को खासतोर से ध्यान रखने के विशकता है अपनी संतान के स्वासत का ध्यान रखने के विशकता है और इस चीज को भी ध्यान रखने के चलिएगा कि अगर आप लव रिलेशनशिप में हैं तो लव रिलेशनशिप इस सब्सक्राइब हो सकता है महीपर अगर हम बात करें अगली राशी की तो आप लोगों के लिए करन्या राशी जो है थोड़ा साफ धानी बरतने की जरूरत है अगर आप विवाहित है या अगर आप बिसनस बिसनस पार्टनर के साथ कर रहे हैं तो इस समय पर थोड़ी सी मुश्किल आप लोगों के तो मकर राशी वालों के लिए ये समय काफी हद तक मिला जुला रहेगा, ऐसा नहीं कहूंगी कि बहुत बुरा रहेगा, मिला जुला रहेगा, मगर यहां पर आपको खास तोर से अपने धन का जो है, वो बहुत ध्यान रखने की जूरत है, अगर आप कही भार जा रहे हैं, त घर पे सही तरीके से ताले लगा के जाएगा, नहीं तो चोरी चकारी का डर बढ़ सकता है, अगर आप भार भी जा रहे तो पिक पॉकेट से बचके रहेगा, और इसके लावा अगर हम बात करें कुम्ब और मीन की, तो कुम्ब राशी के जातकों को बिलकुल ध्यान रखने के वशकता है, अगर आप ट्रावलिंग कर रहे हैं, तो चोर्च पेट में आने की संभावना है, इसलिए बहुत साब भाने से ट्रावलिंग करें। चले, यहां रुकेंगे एक छोड़ा सुपरे के लिए, खबरे लगाता आजारे हैं। ग्रहन एक हगोल यह घगना है, इसकी वैज्ञानिक और धार्मिक मानेता हैं। पूरे ग्रहन का समय धाई घंटे का हैं, लेकिन टोटालिटी का समय चार मिनेता हैं। भारत में दिखाई देगा ग्रहन। भारत में सूरे ग्रहन के सिर्फ वैज्ञानिक माईने ही नहीं, बलकि धार्मिक माईने भी हैं। अमारे देश में ग्रहन से पहले लगने वाले सूर्तक काल को भी लोग मारते हैं। हिंदू पंचान के अनुसार साल 2024 में लगने वाला पहला सूरे ग्रहन चैत्रमात की अमावस्या पर लग रहा है। कहा जाता है कि सूरे देव प्रत्यक्ष देवता है, इसलिए जब सूरे ग्रहन लगता है तब सूतक काल 12 गंटे पहले ते शुरू हो जाता है। कहा जाता है कि सूतक काल के दौरान मांगली कारे नहीं करने चाहिए। केंदरी ये संस्कृत विश्विध्याले पूरी के जोतिशाचारे डौक्टर गनेश मिष्टर के अनसार 8 अपरेल को सूरे ग्रहन रात 9 बचकर 12 मिनट से शुरू हो रहा है और ये देज रात 1 बचकर 25 मिनट तक रहेगा। चुकि ये भारत में नहीं दिखाई देगा इसलिए सूतकाल भी मानने नहीं होगा। ये है नासा की सला। अब जानेंगे कि सूरे ग्रहन कहां कहां दिखाई देगा। नासा की वेबसाइट के मताबिक टोटल सोलर एकलिप्स नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएर्स, कानड़ा और साउथ पैसिफिक ओशियन में कोड रूप से दिखाई देगा। ग्रहन को देखने के लिए कुछ सेफटी ग्राइडलाइन्स फॉलो करने होते हैं। नासा के मताबिक सूरे ग्रहन को नगन आखोस से देखने से सीवेर आई इंजरी हो सकती है। ग्रहन को देखने के लिए एकलिप्स ग्लासिस या सोलर फिल्टर्स जरूरी हैं। अगर आपके पास खास ग्लासिस नहीं हैं तो आप इंडिरेक्ट व्यूइंग मेथेड अपना सकते हैं यानि सूरे को सीधे तोर पर ना देखें। पिन होल प्रोजेक्टर का इस्तिमाल इसके लिए किया जा सकता है। एक्लिप्स ग्लास पहने हुए camera lens, telescope, binoculars या किसी optical device का इस्तिमाल ना करें। एक्सपर्ट्स मानते हैं कि ऐसा करने से आँखों को गंभील नुकसान पहुच कता है। इसके अलावा NASA skin safety की भी सला देता है। ग्रेंड के दौरान आप sunscreen लगा कर भी बाहर निखले। hat या cap पहने, ऐसे कप्रे पहने जिनसे आपकी skin direct धूट के contact में ना आए। Online कैसे देखें। अब online grand को देख सकते हैं, NASA इस सब broadcast करेगा। आप YouTube channel और NASA की website पर डेख सकते। timeandake.com पर भी स्ट्रीमिंग की जाएगी। जानकारी के लिए बता दें कि 8 अपरेल को टोटल सोलर एकलिप्स के बाद अगला सूड़ेगों है 23 अगस्त को लगे था। इस टॉपिक पर आपका क्या कहाना है हमें comment section में बताएं। इसी पर है की stories के लिए बने रहें न्यूज एडिन इंडिया ओरिशनल के साथ। सकता है वही दूसरी तरफ भारत के जो दूसरे देश है किनकिन देशों में इस सूर्य ग्रहन का असर होगा जानिये इस रिपोर्ट में। इस दौरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिति बन रही है। चंदर्मा पूरी तरह से सूरे का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा। सूरे ग्रहन एक खगॉल ये घटना है। जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूरे ग्रहन दिखेगा। ये ग्रहन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा। इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा। इस सूरे ग्रहन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा। ये पून सूरे ग्रहन होगा। सूरे ग्रेंड की अवधी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेंड का सुतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक जहां सूरे ग्रेंड लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जैसा कि आप भी जानते कि 8 तारिकों 54 साल बाद पुने आ रहा है सूरे ग्रेंड और सूरे ग्रेंड जब होता है जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनेडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लिकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई या तयात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेंड के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वजह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्थिती बनती है सुमवर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेतर नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दासियों पर भी इसका असर है अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रहन के दारान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रहन के दारान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूज 18 कल साल का पहला सूरे ग्रहन होने जा रहा है किन-किन देशों में सूर्य ग्रहन दिखने वाला है, आईएस रिपोर्ट के सरगे हम आपको दिखाते हैं। इस दौरान सूर्य चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है। चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा। सूर्य ग्रहन एक खगौल ये घटना है। जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूर्य ग्रहन दिखेगा। ये ग्रहन आठ अप्रैल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा। इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा। इस सूर्य ग्रहन का मध्य समें रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा। ये पूर्ण सूर्य ग्रहन होगा। सूर्य ग्रहन की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी। हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूर्य ग्रहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा। और इसलिए इस ग्रहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा। भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी। शासलों के मताबिक चहां सूर्य ग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है। जैसाके आप सुभी जानते की आर्ट तारी को चवंवण साल बाद, को नहींदा सूर्य ग्रहन critically और सूर्य ग्रहंट में मताएगे स्थिक मान शञता हुरा थे नहीं में परद्वा स्थिक शुर। शूर्य ग्रहन ख़रा यो सूरी ग्रहन ग्रहन होता है। जिन देशों में सूरे ग्रहंड दिखने वाला है उनमें कैनेडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है। सूरे ग्रहन की स्तिती बनती है। सूरे ग्रहन की स्तिती बनती है। गंगा जल से नहाने को कहा जाता है। बिरो रिपोर्ट न्यूस एटीन। साल दोहजार चोबीस का पहला सूरे ग्रहन। ये ग्रहन बहत खास माना जा रहा है। क्योंकि ये एक पूर्ण सूरे ग्रहन होगा और करीब 5 घंटे 10 मिनट का होगा। जिसका संयोग करीब 54 साल बाद बन रहा है। भारतिय समय के अनुसार सूरे ग्रहन रात 9 बज कर 12 मिनट से शुरू होगा और देर रात 2 बज कर 22 मिनट पर समाप्त होगा। जब ये सूरे ग्रहन लगेगा तब भारत में रात होगी। इसलिए सूरे ग्रहन का सूतक काल भारत में मानने नहीं होगा। लेकिन आपको खास साफधानिया बरतनी चाहिए हम रखेंगा दूसरा प्रेतन Even especially जो गर carts में वोती हैं उनको ग्रहन के शमय कुछ काटना नहीν चाहिए तोडना नहीं शिले हुए वस्त्र को धारण नहीं करना तेज में भूलना नहीं है तेज आवाद में टीवी इत्यादिन हिदेखनाहे कुछ सिलना चाहिए काटना नहीं है तोडना नहीं है तोलना नहीं है तेज आवाज में बोलना नहीं किया जाए अपने मन के अंदर एक पॉजिटिविटी रखा जाए साल का ये पहला सूर्य ग्रहन अमेरिका कनाडा कोलंबिया वेनेजुएला आयर्लेंड पुर्थगाल नौर्वे परामा रूस पहमास पस्चिम यूरोप पैसिफिक अट्लांटिक और आर्क्टिक में ही देगा यह भारत में ग्रहन द्रिश्य नहीं होगा इसलिए इसका प्रभाव भारत में नकारात्मक होगा नहीं के वराबर होगा इसमें घबलाने की कोई और शक्ता नहीं है जै विश्वा सूतक काल का असर भारत में नहीं होगा सूतक का का असर जो भी होगा वह इस सूर्य ग्रहन की खास बात ये है कि ये करीब 5 घंटे 10 मिनट का होगा और करीब 7 मिनट से ज्यादा समय तक सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर नहीं पड़ेगा यानि 7 मिनट तक सर्व ग्रास रहेगा और धर्ती पूरी तरह से अंदकार में वैग्यारिकों की माने तो इस तरह का सूर्य ग्रहन आज से करीब 54 साल पहले लगा था इस पूर्ण सूर्य ग्रहन की शुरुवात दक्षिन प्रशांत महासागर से होगी इस से पहले इस तरह का सूर्य ग्रहन 1970 में दिखा था और अगली बार साल 2078 में दिखेगा इस ग्रहन का प्रभाव अगले एक महिने तक दुनिया पर पड़ेगा अलग-अलग राश्यों पर भी इसका प्रभाव दिखाई देगा ये सूर्य ग्रहन कर्क, कन्या, व्रश्चिक, कुम्ब और मीन राशी के लिए मध्यम फलदाई रहेगा विर्शब, मिथुन, तुला और मकर राशी के लिए ये परिणाम उत्तम होंगे मही मेश, सिंग और धनु राशी वालों को विशेश साब्धानी रखनी होगी अब बात कर लेते हैं कौनसी वो राशी रहेंगी जिनके लिए ये सूर्य ग्रहन जो है नकरातनक प्रभाव दे सकता है क्योंकि मीन राशी रेवती नक्षत्र में लग रहा है तो मीन राशी के जात्तकों को इस समय पर बहुँँ साथा साब्धान रहने की जरूरत है इसके अलावा रेवती नक्षत्र में जिन जात्तकों ने जनम लिया है उन लोगों को साब्धान रहने की जरूरत है अब सबसे पहले राशी की बात कर लेते हैं जिन लोगों को साब्धानी इस दोरान बरतने की जरूरत है वो है विरशिब राशी आप लोगों को खास तोर से अपने स्वास्त का ध्यान रखने के विशकता है स्वास्त में गड़बड़ी हो सकती है इसके अलावा भाई बेहनों से एक कहा सुनी भी हो सकती है तो इस समय पर ध्यान जरूर रखके चलिए अपनी वाणी पर ध्यान रखके चलिए वही पर करक राशी के ज़ातखों को खासतृ और से ध्यान रखने के विशकता है, और इस चीज को भी ध्यान तो इस समय पे थोड़ी सी मुश्किलें आप लोगों के लिए आसकती हैं। अगर अगर हम बात करें मकर राशी की इसके लावा तो मकर राशी वालों के लिए ये समय काफी हद तक मिला जुला रहेगा ऐसा नहीं काउँगी कि बहुत बुरा रहेगा। आपको फिखासतोर से अपने धन का और यह बहुत ध्यान रखना की जूड़ता है अगर आप कही बहार जाए है तो घर पर चोरी चकारी दर पड़ सकता है, अगर यह बहार भी जा रहे तो पिक पोकेट से रहेगा और इसके लावाभ हम बात करें कुंभ और मीन की तो कुंभ सूर्य गरहन का प्रभाव पूरी दुनिया के लोगों पर पड़ेगा। दुनिया भर में इस सूर्य गरहन से राजनीतिक रूप से भयंकर उथल-पुथल मच सकती है। शेयर बाजार और दुनिया भर की आर्थिक स्थिति हिल सकती है। ये परिवर्तन विश्व भर में यूद और विश्पोर्ट का संकेत दी रहा है। ब्यूरो रिपोर्ट न्यूस 18 इसकी वैज्यानिक और धार्मिक मानेता है। नासा की वेबसाइट से मिली जानकारी के अनुसार, भार की इस समय के अनुसार आज अपरेल को पढ़ने वाला ग्रहन नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएस और कैनदा में दिखाई देता। आपको यूजानकारी होगी कि पूर्ट सूरे ग्रहन तब दिखाई देता है जब चंद्रमा सूरे और प्रिथवी के बीच आ जाता है। इस दौरान प्रिथवी से सूरे दिखाई नहीं देता। एक सूपिचास्ती किलोमीटर के इलाके में फूर्ड रूप से अंधेरा चाजाएगा। यानी टोट्रालिटी की स्थिती बन जाएगी। पूरे ग्रहन का समय धाई घंटे का है लेकिन टोटालिटी का समय चार मिनेट है। भारत में दिखाई देगा ग्रहन। भारत में सूरे ग्रहन के सिर्फ वेढ ज्यानिक माईने जी नहीं बल्कि धार्मिक माईने भी हैं। हिंदू पंचान के अनुसार साल 2024 में लगने वाला पहला सूरे ग्रहन चैठ कर्माथ के अमावस्य अपर लग रहा है। तहाँ जाता है कि सूरे देव प्रत्यक्ष देवता है, इसलिए जब सूरे ग्रहन लगता है, तब सूतक काल 12 गंटे पहले ते शुरू हो जाता है। कहाँ जाता है कि सूतक काल के दौरान मांगलिक कारे नहीं करने चाहिए। केंदरी ये संस्कृत विश्विध्याले पूरी के जोतिशाचारे डॉक्टर दनीश मिष्ट के अनसार 8 अपरेल को सूरे ग्रहन रात 9 बचकर 12 मिनिट से शुरू हो रहा है और ये देज रात 1 बचकर 25 मिनिट तक रहेगा। चुकि ये भारत में नहीं दिखाई देगा इसलिए सूत तकाल भी मानने नहीं होगा। ये है नासा की सला। अब जानेंगे कि सूरे ग्रहन कहां कहां दिखाई देगा। नासा की वेबसाइट के मताबिक टोटल सोलर एकलिप्स नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएर्स, कैनेदा और साल्थ पैसिफिक ओशें में फोर्ड रूप से दिखाई देगा। ग्रहन को देखने के लिए कुछ सेफटी गाइडलाइन्स फॉलो करने होते हैं। नासा के मताबिक सूरे ग्रहन को नगन आखोस से देखने से सीवेर आइइ इंजरी हो सकती है। ग्रहन को देखने के लिए एकलिप्स ग्लासिस या सोलर फिल्टर्स जरूरी हैं। अगर आपके पास खास ग्लासिस नहीं हैं तो आप इंडिरेक्ट व्यूइंग मैथेड अपना सकते हैं। यानि सूरे को सीधे तौर पर ना देखें। पिन होल प्रोजेक्टर का इस्तिमाल इसके लिए किया जा सकता है। एकलिप्स ग्लास पहने हुए कैमरा लेंज, टेलेस्कोब, बानकुलर्स या किसी ओप्टिकल दिवाइस का अक्स्तिमाल ना करें। एक्सपर्ट्स मानते हैं कि ऐसा करने से आँखों को गंभील नुकसान पहुचकता है। इसके अलावा, नासा स्क्रीन सेथी की भी सला देता है। ग्रैंड के दौरान आप संस्क्रीन लगा कर भी बाहर लिख लें। हाच या कब पहने, ऐसे कप्रे पहने जिनसे आपकी स्क्रीन डिरेक्ट धूट के कॉंटेक्स में ना आए। ओनलाइन कैसे देखें। अब ओनलाइन ध्रहेंड को देख सकते हैं, नासा इसका ब्रादकास्ट करेगा आप यूट्यूब चानल और नासा की वेबसाइट पर देख सकते हैं। सामंदेख.com पर भी इसकी स्ट्रीमिंग की जाए थी। कल साल का पहला सूरीग्राण है और चोवन साल बाद ये पूण सूरीग्राण है, हलांकि भारत में सूरीग्राण का कोई असर नहीं होगा, जो त्सचारेओं की माने, तो कई रासियों पर इस सूरीग्राण का असर हो सकता है। वही दूसरी तरफ भारत के जो दूसरे देश है किनकिन देशों में इस सूर्य ग्रहन का असर होगा जानिये इस रिपोर्ट में इस दौरान सूर्य चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिति बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूरे का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूरे ग्रेन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूरे ग्रेन दिखेगा ये ग्रेन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेन का मद्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेन होगा सूरे ग्रेन की अबधी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक चहां सूरे ग्रेन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जैसा कि आप सुभी जानते कि सूरी ग्रेन वामज़ी अरणी आठ नीड़ाद को 58 साल बाद शूरी ग्रेन जाया है और शूरी ग्रेन जब होता है तो चाहिक मता है कि जब रांव की स्रंपुर द्रिष्ऩी स्वराव मकम सLES पर अर्भा अर्स पर शुरी ग्रेन होता है तो मार्श निए प्रवाइब देश करेंगे करेंगे, अबर्वाइब प्रवाइब भी जारी किया गया है, हवाईया तयात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है, अमेरिका में ग्रहन के दोरान स्कूल बंद रहेंगे, जब प्रित्वी, सूर्य और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं, इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है, तब पूर्ण सूर्य ग्रहन की स्तितीब बनती है, सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूर्य ग्रहन लगेगा, 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूर्य ग्रहन, चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूर्य ग्रहन, मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूर्य ग्रहन लगने जा रहा है, और कुछ रासियां है जिन दास्यों पर भी इसका असर है देश्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नों बश्क पर बाराग में उसके और ग्यारा वर्श्क सटाल में तक कर समय इस समय रहें देहरता लिखिए बाहा के दे अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंड के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंड के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंड के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपॉर्ट न नहीं मिलेगा लेकिन जो तुशाचारियों के मुताबिक राशियों पर इसका असर होगा किन किन देशों में सूरिक ग्रहन दिखने वाला है आई इस रिपोर्ट के सरगे हम आपको दिखाते हैं इस दौरान सूर्य चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है सूर्य ग्रहन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूर्य ग्रहन दिखेगा ये ग्रहन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रहन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूर्य ग्रहन होगा सूरे ग्रेंड की अवधी 5 गंटे 10 मिनिट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेंड का सुतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक जहां सूरी ग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है शासलों के मताबिक जिन देशों में सूरी ग्रहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माकसीको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरी ग्रहन को लिकर अलर्ड भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रेहन की स्तिती बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रेहन चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दासियों पर भी इसका असर है तरह से परले समय जाल लेंगे कि भारतिय परमपरा के दूसार जो ही यहां पर रात में नो विसकर बारा में उसके और ग्यारा विसकर 17 में तका समय इस समय रहेगा द्रहका लिखिए बाहा के देशों में देगा फिलाल अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है Bureau Report News 18 जब यह सूरिय ग्रहन रात 9 बजकर 12 मिनट से शुरू होगा और देरात 2 बजकर 22 मिनट पर समाप्थ होगा जब ये सूर्य ग्रहन लगेगा तब भारत में रात होगी इसलिए सूरिय ग्रहन का सूतक काल भारत में मानने नहीं होगा लेकिन आपको खास साब्धानिया बरतनी चाहिए एक तो किसी भी व्यक्ति को नंगी आक्षे ग्रहन नहीं देखना चाहिए उस टाइम जो सूरी की रेज आ रही होती हैं उनके अंदर इतना वेग होता है इतना प्रभाव होता है कि वह आपकी आठ की रोसनी के लिए घातक सिद्ध हो सकते हैं या शरीर पर उनका नकारात्मिक इंपैक्ट पड़ सकता है इसलिए किसी भी व्यक्ति को नंगी आक्षे ग दूसरा प्रेगनेंड इस्पेशली जो प्रेगनेंड महलाएं होती हैं उनको ग्रहन के शमय कुछ काटना नहीं चाहिए तोड़ना नहीं चाहिए शिले हुए वस्त्र को धारण नहीं करना चाहिए काटना नहीं है तोड़ना नहीं है शिले हुए वस्त्र को धारण नहीं क इस समय पर कोशिश करना है कि कोई धार में गंत इत्यादी का अध्यान किया जाए अपने मन के अंदर एक पॉजिटिविटी रखा जाए साल का ये पहला सूर्य ग्रहन अमेरिका, कनाडा, कोलंबिया, वेनिजुएला, आयरलेंड, पुर्थगाल, नौर्वे, परामा, रूस, बाहमास, पस्चिमी यूरोप, पैसिफिक, अट्लांटिक और आर्क्टिक में दिखेगा इसलिए इसका प्रभाव भारत में नकारात्मक होगा, नहीं के वराबर होगा, इसमें घबलाने की कोई और शक्ता नहीं है इस सूर्य गरहन की खास बात ये है कि ये करीब 5 घंटे 10 मिनट का होगा, और करीब 7 मिनट से ज्यादा समय तक सूर्य का प्रकाश प्रिथवी पर नहीं पड़ेगा यानि 7 मिनट तक सर्व गरास रहेगा और धर्ती पूरी तरह से अंदकार में वैज्यानिकों की माने तो इस तरह का सूर्य गरहन आज से करीब 54 साल पहले लगा था इस पूर्ण सूर्य गरहन की शुरुवात दक्षिन प्रशांत महासागर से होगी इस से पहले इस तरह का सूर्य गरहन 1970 में दिखा था और अगली बार साल 2078 में दिखेगा इस गरहन का प्रभाव अगले एक महिने तक दुनिया पर पड़ेगा अलग-अलग राश्यों पर भी इसका प्रभाव दिखाई देगा ये सूर्य गरहन कर्क, कन्या, वर्ष्चिक, कुम्ब और मीन राशी के लिए मध्यम फलदाई रहेगा विर्षब, मिथुन, तुला और मकर राशी के लिए ये परिणाम उत्तम होंगे वही मेश, सिंग और धनु राशी वालों को विशेश साब्धानी रखनी होगी अब बात कर लेते हैं कौनसी वो राशी रहेंगी जिनके लिए ये सूर्य ग्रहन जो है नकरातनक प्रभाव दे सकता है क्योंकि मीन राशी रेवती नक्षत्र में लग रहा है तो मीन राशी के जात्रकों को इस समय पर बहुत साथान रहने की जरूरत है इसके अलावा रेवती नक्षत्र में जिन जात्रकों ने जनम लिया है उन लोगों को साबधान रहने की जोड़ता है अब सबसे पहले राशी की बात कर लेते हैं जिन लोगों को साबधानी इस दोरान बरतने की जोड़ता है वो है विरशिब राशी आप लोगों को खास तोर से अपने स्वास्त का ध्यान रखने के विशकता है स्वास्त में गड़बड़ी हो सकती है इसके अलावा भाई बेहनों से कहा सुनी भी हो सकती है तो इस समय पर ध्यान जरूर रखके चलिए अपनी वाणी पर ध्यान रखके चलिए वहीपर करक राशी के जहतकों को । खास्तर से ध्यान रखने के विशकता है, अपनी संतान के स्वासत को । भी ध्यान रखने के विशकता है। और इस चीज़ को विध्यान रखने के चलिएगा कि अगर आप love relationship में हैं तो love relationship इस लुपर spoil हो सकता है। वही पर अगर हम बात करें अगली राशी की तो आप लोगों के लिए करन्या राशी जो है थोड़ा साब धानी बरतने की ज़रूरता है अगर आप विवाहत है या अगर आप बिजनस बिजनस पार्टनर के साथ कर रहे हैं तो इस समय पर थोड़ी सी मुश्किलें आप लोगो अगर आप कहीं भाषी जा रहे हैं तो घर पर सही तरीके से ताले लगाके जाएगा नैं तो चोरी चखारी का डर बढ़ सकता है अगर आप भाषी जारे तो पिक-पॉकेट से हैं और इसके अलावा अगर हम बात करें कुम्ब और मीन की, तो कुम्ब राशी के जातकों को बिल्कुल ध्यान रखने के वशकता है, अगर आप ट्रावलिंग कर रहे हैं, तो चोड़ चपेट में आने की संभावना है, इसलिए बहुत साफ़ भाने से ट्रावलिंग करें सूरिय गरहन का प्रभाव पूरी दुनिया के लोगों पर पड़ेगा, दुनिया भर में इस सूरिय गरहन से राजनितिक रूप से भयंकर उथल पुथल मच सकती है, शेयर बाजार और दुनिया भर की आर्थिक स्थिति हिल सकती है, ये परिवर्तन विश्व भर में यूद औ और भी स्फोर्ट का संकेत दी रहा है। Bureau Report News 18 चले यहां रुकेंगे एक छोड़ा सुपरे के लिए खबरे लगाता आजा रहे हैं। आठ अप्रेल 2024 को दुनिया भर में कई जगों पर टोटल सोलर एकलिप्स यानी पूर्ण सूरे ग्रहन दिखाई देगा। सूरे ग्रहन एक खबोल ये घटना हैं। इसकी वैज्यानिक और धार्मिक मानेता हैं। नासा की वेबसाइट से मिली जानकारी के अनुसार, भार की इस समय के अनुसार आठ अप्रेल को पढ़ने वाला ग्रहन नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएस और कैनदा में दिखाई देगा। आपको ये जानकारी होगी कि पूर सूरे ग्रहन तब दिखाई देता है जब चंद्रमा सूरे और प्रिथवी के बीच आ जाता है। इस दौरान प्रिथवी से सूरे दिखाई नहीं देता। एक सूपिचास्टी किलोमीटर के इलाखे में पूर रूप से अंधेर अछाजाएगा यानी टोटालिटी की स्थिती बन जाएगा। पूरे ग्रहन का समय धाई घंटे का है लेकिन टोटालिटी का समय 4 मिनिटे। भारत में दिखाई देगा ग्रहन भारत में सूरे ग्रहन के सिर्फ वैज्यानिक माईने ही नहीं बलकि धार्मिक माईने भी है अमारे देश में ग्रहन से पहले लगने वाले सूतक काल को भी लोग माते हैं हिंदु पंचान के अनुसार साल 2024 में लगने वाला पहला सूरे ग्रहन चैत्रमास की अमावस्या पर लग रहा है। कहा जाता है कि सूरे देव प्रत्यक्ष देवता हैं, इसलिए जब सूरे ग्रहन लगता है तब सूतक काल 12 गंटे पहले इते शुरू हो जाता है। कहा जाता है कि सूतक काल के दौरान मांगलिक कारे नहीं करने चाहिए। केंदरी ये संस्कृत विश्विध्याले पूरी के जोतिशाचारे डॉक्टर दणीश मिष्ट के अनसार 8 अपरेल को सूरे ग्रहन रात 9 बचकर 12 मिनिट से शुरू हो रहा है और ये देज रात 1 बचकर 25 मिनिट तक रहेगा। चुकि ये भारत में नहीं दिखाई देगा इसलिए सूतकाल भी मानने नहीं होगा। ये है नासा की सला। अब जानेंगे कि सूरे ग्रहन कहां कहां दिखाई देगा। नासा की वेबसाइट के मताबिक टोटल सोलर एकलिप्स नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएस, कैनेदा और साल्थ स्पैसिफिक ओशें में फोर्ड रूप से दिखाई देगा। ग्रहन को देखने के लिए कुछ सेफटी गाइडलाइन्स फॉलो करने होते हैं। नासा के मताबिक सूरे ग्रहन को लगन आँखों से देखने से सीवेर आई इंजरी हो सकती है। ग्रहन को देखने के लिए एकलिप्स ग्लासिस या सोलर फिल्टर्स जरूरी हैं। अगर आपके पास खास ग्लासिस नहीं हैं तो आप इंडिरेक्ट व्यूइंग मैथेड अपना सकते हैं यानी सूरे को सीधे तोर पर ना देखें। पिन होल प्रोजेक्टर का इस्तिमाल इसके लिए किया जा सकता है। एकलिप्स ग्लास पहने हुए कैमरा लेंज, टेलेस्कोब, बानकुलर्स या किसी ओप्टिकल दिवाइस का इस्तिमाल ना करें। एक्सपर्ट्स मानते हैं कि ऐसा करने से आँखों को गंभील नुखसान पहुच करता है। इसके अलावा NASA skin safety की भी सला देता है। ग्रेंड के दौरान आप संस्क्रीन लगा कर भी बाहर निकले। हाट या कब पहने, ऐसे कप्रे पहने जिनसे आपकी skin डिरेक्ट धूट के contact में ना आए। अब ओनलाइन कैसे देखें। नासा इसका ब्राद कास्ट करेगा आप YouTube चानल और नासा की वेबसाइट पर डिक सब्सक्रीन की जाए तो जानकारी के लिए बता दें कि 8 अपरेल को टोटल सोलर एकलिप्स के बाद अगला सूरे को है 23 अगस्त को लगेगा। उस टॉपिक पर आपका क्या कहाना है हमें कमन सेक्शन में बताएं। इसी पर अपी तोड़ी खिले बने रहें न्यूज एटीन इंडिया ओरिशनल के साथ। कल साल का पहला सूरिग्राण है और 54 साल बाद ये पूर्ण सूरिग्राण है भाला की भारत में इस सूरिग्राण का कोई असर नहीं होगा जो तसाचारेों की माने तो कई रासियों पर इस सूरिग्राण का असर हो सकता है वही दूसरी तरफ भारत के जो दूसरे देश है कि उनकिन देशों में इस सूर्य ग्रहन का असर होगा जानिये इस रिपोर्ट में। प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अद्वुद सूर्य ग्रहन दिखेगा। ये ग्रहन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा। इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा। इस सूर्य ग्रहन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा। ये पूर्ण सूर्य ग्रहन होगा। सूर्य ग्रहन की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी। हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूर्य ग्रहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा। और इसलिए इस ग्रहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा। भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी। शासनों के मुताबिक चाहा सूरी ग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तितीब बनती है शोमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पood सूरे ग्रहन चेतर नव्राज से कुछ गंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी, रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है एक भारती परंपरा के दुशार अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंट के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंट के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंट के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूस 18 कल साल का पहला सूरे ग्रेंट होने जा रहा है 54 साल बाद पूर सूरे ग्रेंट होने वाला है आला कि भारत में इसका असर देखने को नहीं मिलेगा लेकिन जो तुशाचारियों के मताबिक राशियों पर इसका असर होगा किन-किन देशों में सूर्य ग्रहन दिखने वाला है, आई इस रिपोर्ट के सरके हम आपको दिखाते हैं इस दोरान सूर्य चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा, सूर्य ग्रहन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूर्य ग्रहन दिखेगा ये ग्रहन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रहन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूर्य ग्रहन होगा सूरे ग्रेंड की अवदी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेंड का सुतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक जहां सूरे ग्रेंड लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जैसा कि आप सुभी जानते कि आठ तारी को 54 साल बाद होने जा रहा है सूरे ग्रेंड और सूरे ग्रेंड जब होता है जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनेडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेंड के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वजह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तिती बनती है सुमवर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है Bureau Report News 18 सूरय ग्रहन रात 9 बज़ कर 12 मिनट से شुरु होगा और देर रात 2 बज़ कर 22 मिनट पर समाप्थ होगा। जब यह सूर्य ग्रहन लगेगा तब भारत में रात होगी। भारत में मानने नहीं होगा। लेकिन आपको खास साफधानय बरत्पनी चाहिए। एक तो किसी भी ब्यक्ति को नंगी आक्षे ग्रहन नहीं देखना चाहिए विकॉस उस टाइम जो सूरी की रेज आ रही होती है, जो सूरी की किरने आ रही होती है उनके अंदर इतना वेग होता है, इतना प्रभाव होता है कि वह आपकी आख की रोसनी के लिए घातक सिद्ध हो सकते है या शरीर पर उनका नकारात्मिक इंपैक्ट पड़ सकता है इसलिए किसी भी ब्यक्ति को नंगी आक्षे ग्रहन को नहीं देखना चाहिए इसको देखना लखेगा दूसरा प्रेगनेंड गुमन इस्पेशली जो प्रेगनेंड महलाएं होते हैं जो गर्वती महलाएं होते हैं उनको ग्रहन के शमय कुछ काटना नहीं चाहिए तोडना नहीं चाहिए शिले हुए वस्त्र को धारण नहीं करना चाहिए काटना नहीं है, तोड़ना नहीं है, सिले हुए वस्त को धारण नहीं करना है, तेज आवाज में भोलना नहीं है, तेज आवाज में टीवी इत्यादी नहीं देखना है, कुछ सिलना इत्यादी नहीं है, इसका विशेशूर्ट से ध्यान रखना है, इस समय पर कोशिश करना ह कि कोई धार में गंत इत्यादी का अध्यान किया जाए अपने मन के अंदर एक पॉस्टिविटी रखा जाए साल का ये पहला सूर्य ग्रहन अमेरिका, कनाडा, कोलंबिया, वेनिजुएला, आयरलेंड, पुर्थगाल, नौर्वे, परामा, रूस, बाहमास, पस्चिमी युरोप, पैसिफिक, अट्लांटिक और आर्क्टिक में दिखेगा इसलिए इसका प्रभाव भारत में नकारात्मक होगा, नहीं के वराबर होगा, इसमें घबलाने की कोई और शक्ता नहीं है इस सूर्य गरहन की खास बात ये है कि ये करीब 5 घंटे 10 मिनट का होगा, और करीब 7 मिनट से ज्यादा समय तक सूर्य का प्रकाश प्रित्वी पर नहीं पड़ेगा यानि 7 मिनट तक सर्व ग्रास रहेगा और धर्ती पूरी तरह से अंदकार में वैज्यारिकों की माने तो इस तरह का सूर्य ग्रहन आज से करीब 54 साल पहले लगा था इस पूर्ण सूर्य ग्रहन की शुरुवात दक्षिन प्रशांत महासागर से होगी इस से पहले इस तरह का सूर्य ग्रहन 1970 में दिखा था और अगली बार साल 2078 में दिखेगा इस ग्रहन का प्रभाव अगले एक महिने तक दुनिया पर पड़ेगा अलग-अलग राश्यों पर भी इसका प्रभाव दिखाई देगा अब बात कर लेते हैं कौनसी वो राशिय रहेंगी जिनके लिए ये सूर्य ग्रहन जो है नकरात्मक प्रभाव दे सकता है क्योंकि मीन राशी रेवती नक्षत्र में लग रहा है तो मीन राशी के जात्रकों को इस समय पर बहुत साथा साथान रहने की जरूरत है इसके अलावा रेवती नक्षत्र में जिन जात्रकों ने जनम लिया है उन लोगों को साथान रहने की जूरत है अब सबसे पहले राशी की बात कर लेते हैं जिन लोगों को साफधानी इस दुरान बरतने की जूत है वो है व्रशिप राशी आप लोगों को खास तोर से अपने स्वास्त का ध्यान रखने के विशकता है स्वास्त में गड़बड़ी हो सकती है इसके अलावा भाई बहनों से कहा सुनी भी हो सकती है तो इस समय पर ध्यान ज़रूर रखके चलिए अपनी वाणी पर ध्यान रखके चलिए महीपर करक राशी के जातकों को खासतोर से ध्यान रखने के विशकता है अगली राशी की तो आप लोगों के लिए करने राशी जो है थोड़ा साब धानी बरतने की ज़रूरता है अगर आप विवाहित है या अगर आप बिजनस बिजनस पार्टनर के साथ कर रहे हैं तो इस समय पर थोड़ी सी मुश्किले आप लोगों के आ सकती है अगर अगर हम बात करें मकर राशी की इसके अलावा तो मकर राशी वालोक लें ये समय काफी हद तक मिला जूला रहेगा अगर यहां पर अपने धन का जो है वो बहुत ध्यान रखने की जूड़ता है अगर आप कहीं भार जा रहे हैं तो घर पर सही तरीके सटाले लगा जाएगा नहीं तो चोरी चकारी का डर बढ़ सकता है अगर आप भार भी जा रहे तो पिक पॉकेट से बचके रहिएगा और इसके अलावा अगर हम बात करें कुम्ब और मीन की तो कुम्ब राशी के जातकों को बिल्कुल ध्यान रखने के वशकता है अगर आप सूर्य गरहन का प्रभाव पूरी दुनिया के लोगों पर पड़ेगा दुनिया भर में इस सूर्य गरहन से राजनीतिक रूप से भयंकर उथल पुथल मच सकती है शेयर बाजार और दुनिया भर की आर्थिक स्थिति हिल सकती है ये परिवर्तन विश्व भर में यूद और और विस फोर्ट का संकेत दी रहा है बूरो रिपोर्ट न्यूज एटीन चले यहां रुकेंगे एक छोड़ा सुपरे के लिए खबरे लगाता आजा रहे हैं आठ अप्रेल 2024 को दुनिया भर में कई जगों पर टोटल सोलर एकलिप्स यानी फोर्ट सूरे ग्रहन दिखाई देगा सूरे ग्रहन एक खबोल यह घटना है इसकी वैज्ञानिक और धार्मिक मानेता है नासा की वेबसाइट से मिली जानकारी के अनुसार भारती इस समय के अनुसार आठ अप्रेल को पढ़ने वाला ग्रहन नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएस और कानदा में दिखाई देगा आपको यह जानकारी होगी कि कूर सूरे ग्रहन तब दिखाई देता है जब चंद्रमा सूरे और प्रिथवी के बीच आ जाता है इस दौरान प्रिथवी से सूरे दिखाई नहीं देता एक सूपिच्शास्ती किलोमीटर के इलाके में फूर रूप से अंधेर अचा जाएगा यानि तोटालिटी की स्थिती बन जाएगी पूरे ग्रहन का समय धाई घंटे का है लेकिन तोटालिटी का समय चार मिनट है भारत में दिखाई देगा ग्रहन भारत में सूरे ग्रहन के सिर्फ वैज्यानिक मायने ही नहीं बलकि धार्मिक मायने भी हैं अमारे देश में ग्रहन से पहले लगने वाले सूतक काल को भी लोग मानते हैं हिंदु पंचान के अनुसार साल 2024 में लगने वाला पहला सूरे ग्रहन चैत्रमाज की अमावस्य अपर लग रहा है। कहा जाता है कि सूरे देव प्रत्यक्ष देवता हैं, इसलिए जब सूरे ग्रहन लगता है तब सूतक काल 12 गंटे पहले ते शुरू हो जाता है। कहा जाता है कि सूतक काल के दौरान मांगली कारे नहीं करने चाहिए। केंदरी ये संस्कृत विश्विध्याले पूरी के जोतिशाचारे डौक्टर गणेश मिष्ट के अनसार 8 अपरेल को सूरे ग्रहन रात 9 बचकर 12 मिनट से शुरू हो रहा है और ये देज रात 1 बचकर 25 मिनट तक रहेगा। चुकी अभारत में नहीं दिखाई देगा इसलिए सूतकाल भी मानने नहीं होगा। ये है नासा की सला अब जानेंगे कि सूरे ग्रहन कहां कहां दिखाई देगा। नासा की वेबसाइट के मताबिक टोटल सोलर एकलिप्स नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएस, कैनेडा और साल्थ पैसिफिक ओशें में फोर्ड रूप से दिखाई देगा। ग्रहन को देखने के लिए कुछ सेफटी गाइडलाइन्स फॉलो करने होते हैं। नासा के मताबिक सूरे ग्रहन को नगन आखों से देखने से सीवेर आई इंजरी हो सकती है। ग्रहन को देखने के लिए एकलिप्स ग्लासिस या सोलर फिल्टर्स जरूरी हैं। अगर आपके पास खास ग्लासिस नहीं है तो आप इंडिरेक्ट व्यूइंग मैथेड अपना सकते हैं। यानि सूरे को सीधे तोर पर ना देखें। पिन होल प्रोजेक्टर का इस्तमाल इसके लिए किया जा सकता है। एक्लिप्स ग्लास पहने हुए कैमरा लेंस, टेलेस्कोब, बानकुलर्स या किसी ऑप्टिकल जवाइस का इस्तमाल ना करे। एक्सपर्ट्स मानते हैं कि ऐसा करने से आखों को गंभील नुकसान पहुच करता है। इसके अलावा, नासा स्क्रीन सेस्टी की भी सला देता है। ग्रैंड के दौरान आप संस्क्रीन लगा कर भी बाहर लिकले। हाट या कैप पहने, ऐसे कपड़े पहने जिनसे आपकी स्क्रीन डिरेक्ट धूट के कॉन्टेक्ट में ना आए। ओनलाइन कैसे देखें। अब ओनलाइन घ्रहन को देख सकते हैं, नासा इसका ब्रॉडकास्ट करेगा। आप यूट्यूब चैनल और नासा की वेबसाइट पर देख सकते। तामएंडेक.com पर भी स्ट्रीमिंग की जाएगी। जानकारी के लिए बता दें कि 8 अपरेल को टोटल सोलर एकलिप्स के बाद अगला सूरेगों हैं 23 अगस्त को लगेगा। इस टॉपिक पर आपका क्या कहाना है हमें कमें सेक्शन में बताएं। पर देख स्टोरी के लिए बने रहें नीवेडी इंडिया ओडिशनल्स के साथ। कल साल का पहला सूरिग्राण है और 54 साल बाद ये पूर्ण सूरिग्राण है। हलां कि भारत में इस सूरिग्राण का कोई असर नहीं होगा। जो सचारेओं की माने तो कई रासियों पर इस सूरिग्राण का असर हो सकता है। वहीं दूसरी तरफ भारत के जो दूसरे देश है किनकिन देशों में इस सूरिग्राण का असर होगा जानिये इस रिपोर्ट में। इस दौरान सूरिग्राण प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है। इस सूरिग्राण का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा। और इसलिए इस ग्राण का सूतक काल नहीं माना जाएगा। भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी। शासलों के मताबिक जहां सूरिग्राण लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है। जैसा कि आप सुभी जानते कि आठ तारीकों 54 साल बाद पुने आ रहा है सूरिग्राण और सूरिग्राण जब होता है तो सभी बता है कि जब रागू की स्रमपुर द्रिष्टी सूरिपर होती है तो सूरिग्राण होता है। जिन देशों में सूरिग्राण दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है। अमेरिका में तो सूरिग्राण को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है। हवाई या तयात और एइरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है। अमेरिका में ग्राण के दोरान स्कूल बंद रहेंगे। जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं, इसकी वजह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है। तब पूर सूरे ग्रहन की स्तितीब बनती है। सुमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा, 54 साल बाद लग रहा है पूर शूरे ग्रहन, चेतर नवराब से कुछ गंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन, मीन राशी रेची नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है। और कुछ रासिया है जिन दास्यों पर भी इसका असर है देश्टा से परले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नों बज़तर बारा में उसके और ग्यारा वरिश्टर सटाओं में तक कर समय इस सब्सक्राइब कर देशों में नहीं है ल अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यू लेकिन जो तुशाचारियों के मताबिक राशियों पर इसका असर होगा किन-किन देशों में सूरिक ग्रहन दिखने वाला है आईएस रिपोर्ट के सरके हम आपको दिखाते हैं इस दौरान सूर्य चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रहन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूर्य ग्रहन दिखेगा ये ग्रहन आठ अप्रैल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रहन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूर्य ग्रहन होगा सूर्य ग्रहन की अवधी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूर्य ग्रहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूर्य ग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूर्य ग्रहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूर्य ग्रहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाईया तयात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूर्य और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूर्य ग्रहन की स्तिती बंती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूर्य ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूर्य ग्रहन चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूर्य ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूर्य ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया हैं जिन दास्यों पर भी इसका असर है दिस्ता से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दूसार जो ही यहां पर ग्राथ में नौ बज़तर बारा में सुन तब के और ग्यारा बज़तर सताओं में तक कर समय इस समय रहेगा देहर का लिखिए बाहा अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंट के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंट के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंट के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है Bureau Report News 18 ग्रहन रात 9 बज कर 12 मिनट से शुरू होगा और देर रात 2 बज कर 22 मिनट पर समाप्त होगा जब ये सूर्य ग्रहन लगेगा तब भारत में रात होगी इसलिए सूर्य ग्रहन का सूतक काल भारत में माननने नहीं होगा लेकिन आपको खास साफधानिया बरतनी चाहिए नहीं देखना चाहिए इसको ध्याम रखेगा दूसरा प्रेग्नेंड वुमन इस्पेशली जो प्रेग्नेंड महलाएं होती है उनको ग्रहन के शमय कुछ काटना नहीं चाहिए तोड़ना नहीं चाहिए शिले हुए वस्त्र को धारन नहीं करना चाहिए काटना नहीं है तोड रखना है इस समय पर कोशिश करना है कि कोई धार्मिक गंत इत्यारी का अध्यान किया जाए अपने मन के अंदर एक पॉजिटिविटी रखा जाए साल का ये पहला सूर्य ग्रहन अमेरिका, कनाडा, कोलंबिया, वेनेजुएला, आयर्लेंड, पुर्थगाल, नौर्वे, पनामा, रूस, बहामास, पश्चिमी यूरोप, पैसिफिक, अट्लांटिक और आर्क्टिक में दिखेगा इसलिए इसका प्रभाव भारत में नकारात्मक होगा, नहीं के वराबर होगा, इसमें घबलाने की कोई आउशकता नहीं है इस सूर्य गरहन की खास बात ये है कि ये करीब 5 घंटे 10 मिनट का होगा, और करीब 7 मिनट से ज्यादा समय तक सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर नहीं पड़ेगा यानी 7 मिनट तक सर्व ग्रास रहेगा और धर्ती पूरी तरह से अंदकार में वैग्यारिकों की माने तो इस तरह का सूर्य गरहन आज से करीब 54 साल पहले लगा था इस पूर्ण सूर्य गरहन की शुरुवात दक्षिन प्रशांत महासागर से होगी इस से पहले इस तरह का सूर्य गरहन 1970 में दिखा था और अगली बार साल 2078 में दिखेगा इस गरहन का प्रभाव अगले एक महिने तक दुनिया पर पड़ेगा अलग-अलग राश्यों पर भी इसका प्रभाव दिखाई देगा अब बात कर लेते हैं कौनसी वो राशिय रहेंगी जिनके लिए ये सूर्य गरहन जो है नकरातनक प्रभाव दे सकता है क्योंकि मीन राशी रेवती नक्षतर में लग रहा है तो मीन राशी के जातकों को इस समय पर बहुत साथा साथान रहने की जरूरत है इसके अलावा रेविती नक्षत्र में जिन जातों को ने जनम लिया है उन लोगों को सापधान रहने की जोड़ता है अब सबसे पहले राशी की बात कर लेते हैं जिन लोगों को सापधानी इस दोरान बरतने की जोड़ता है वो है विरशिब राशी आप लोगों को खास तोर से अपने स्वास्त का ध्यान रखने के विशकता है स्वास्त में गड़बड़ी हो सकती है इसके अलावा भाई बेहनों से एक कहा सुनी भी हो सकती है तो इस समय पर ध्यान ज़रूर रखके चलिए अपनी वानी पर ध्यान रखके चलिए वही पर करक राशी के जातकों को खासतोर से ध्यान रखने के विशकता है, अपनी संतान के स्वासत का ध्यान रखने के विशकता है, और इस चीज को भी ध्यान रखने के चलिएगा, कि अगर आप लव रिलेशन्शिप में हैं, तो लव रिलेशन्शिप इस सबबे स्पॉय हो सकता है वहीं पर अगर हम बात करें अगली राशी की तो आप लोगों के लिए करन्या राशी जो है थोड़ा साप धानी बरतने की जरूरत है अगर आप विवाहत है या अगर आप बिसनस बिसनस पार्टनर के साथ कर रहे हैं तो इस समय पर थोड़ी सी मुश्किल आप लोगो की जूरते हैं, अगर आप कहीं भार जा रहे हैं, तो घर पे सही तरीके से ताले लगा के जाएगा, नहीं तो चोरी चकारी का डर बढ़ सकता है, अगर आप भार भी जा रहे तो पिक पॉकिट से बचके रहेगा, और इसके लावा गर हम बात करें कुम्ब और मीन की, तो कुम ग्रहन से राजनीतिक रूप से भयंकर उथल-पुथल मच सकती है शेयर बाजार और दुनिया भर की आर्थिक इस्तिती हिल सकती है ये परिवर्तन विश्व भर में यूद और विश्फोर्ट का संकेत दी रहा है बुरो रिपोर्ट न्यूज एटीन चले यहां रुकेंगे एक छोड़ा सुपरे के लिए खबरे लगाता आजा रहे है आठ अप्रेल दो हज़ार चॉबिस को दुनिया भर में कई जगों पर टोटल सोलर एकलिप्स यानि फोन सूरे ग्रहन दिखाई देगा सूरे ग्रहन एक खबोल ये घटना है इसकी वैज्यानिक और धार्मिक मानेता है जब चंद्रमा सूरे और प्रिथ्वी के बीच आ जाता है इस दौरान प्रिथ्वी से सूरे दिखाई नहीं देगा एक सूपिचास्ती किलोमीटर के इलाके में फोन रूप से अंधेर अचा जाएगा यानि तोटालिटी की स्थिती बन जाएगी पूरे ग्रहन का समय धाई घंटे का है लेकिन तोटालिटी का समय चार मिनट है भारत में दिखाई देगा ग्रहन भारत में सूरे ग्रहन के सिर्फ वैज्यानिक माईने ही नहीं बलकि धार्मिक माईने भी है अमारे देश में ग्रहन से पहले लगने वाले सूतक काल को भी लोग मानते हैं हिंदु पंचान के अनुसार साल 2024 में लगने वाला पहला सूरे ग्रहन चैत्रमास की अमावस्य अपर लग रहा है। कहा जाता है कि सूरे देव प्रत्यक्ष देवता हैं, इसलिए जब सूरे ग्रहन लगता है तब सूतक काल 12 घंटे पहले ते शुरू हो जाता है। कहा जाता है कि सूतक काल के दौरान मांगली कारे नहीं करने चाहिए। केंदरी ये संस्कृत विश्विध्याले पूरी के जोतिशाचारे डॉक्टर गनेश मिष्टर के अनसार 8 अपरेल को सूरे ग्रहन रात 9 बचकर 12 मिनट से शुरू हो रहा है और ये देद रात 1 बचकर 25 मिनट तक रहेगा। चुकि ये भारत में नहीं दिखाई देगा इसलिए सूतकाल भी मानने नहीं होगा। ये है नासा की सला। अब जानेंगे कि सूरे ग्रहन कहां कहां दिखाई देगा। नासा की वेबसाइट के मताबिक टोटल सोलर एकलिप्स नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएस, कैनेडा और साथ पैसिफिक ओशें में कोड रूप से दिखाई देगा। ग्रहन को देखने के लिए कुछ सेफटी गाइडलाइन्स फॉलो करने होते हैं। नासा के मताबिक सूरे ग्रहन को नगन आखों से देखने से सीवेर आई इंजरी हो सकती है। ग्रहन को देखने के लिए एकलिप्स ग्लासिस या सोलर फिल्टर्स जरूरी हैं। अगर आपके पास खास ग्लासिस नहीं है तो आप इंडिरेक्ट व्यूइंग मेथेड अपना सकते हैं। यानि सूरे को सीधे तोर पर ना देखें। पेंड होल प्रोजेक्टर का इस्तिमाल इसके लिए किया जा सकता है। एक्लिप्स ग्लास पहने हुए कैमरा लेंस, टेलेस्को, बानकुलर्स या किसी ऑप्टिकल जवाइस का इस्तिमाल ना करें। एक्सपर्ट्स मानते हैं कि ऐसा करने से आखों को गंभील नुकसान पहुच करता है। इसके अलावा, नासा स्किन सेथी की भी सला देता है। ग्रेंड के दौरान आप संस्क्रीन लगा कर भी बाहर निखले। हैच या कब पहने, ऐसे कपड़े पहने जिनसे आपकी स्किन डिरेक्ट धूट के कॉन्टेक्ट में ना आए। ओनलाइन कैसे देखें। अब ओनलाइन घ्रहेंड को देख सकते हैं, नासा इसका ब्रॉडकास्ट करेगा। आप यूट्यूब चानल और नासा की वेबसाइट पर देख सकते। तामएंडेग.com पर भी स्की स्ट्रीमिंग की जाएगी। जानकारी के लिए बता दें कि 8 अप्रेल को टोटल सोलर एकलिप्स के बाद अगला सूरेग हैं 23 अगस्त को लगेगा। इस टॉपिक पर आपका क्या कहाना है हमें कमें सेक्षिन में बताएं इसे पर की स्टोरीज के लिए बने रहें न्यूज्टी इंडिया ओडिशनल के साथ। कल साल का पहला सूरिग्राण है और चोवन साल बाद ये पूर्ण सूरिग्राण है हलां कि भारत में इस सूरिग्राण का कोई असर नहीं होगा जो सचारेओं की माने तो कई रासियों पर इस सूरिग्राण का असर हो सकता है वही दूसरी तरफ, भारत के जो दूसरे देस हैं किनकिन देसों में इस सूर्य ग्रहन का असर होगा जानिये इस रिपोर्ट में इस दौरान सूर्य चंदरमा प्रित्वी के बीच ऐशी स्थिति बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूरे का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूरे ग्रेन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूरे ग्रेन दिखेगा ये ग्रेन 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पून सूरे ग्रेन होगा सूरे ग्रेंड की अवधी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेंड का सुतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरे ग्रेंड लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई या तयात और एरपोर्ट पर छेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वजह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तितीब बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेतर नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासियां है जिन दास्यों पर भी इसका असर है देशता से परले समय जाल लेंगी कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नों विसकर बारा में उसके और वियारा विसकर 17 में तक कर समय इस समय रहेदा रहता लिखिए बाहा के देशों में नेगा किनाल भारत पर पुई सूर्टत का ऐसा कोई प्रभाव नहीं है तकि कुछ रासियां है अगर सूरे ग्रेहन है पर रासियों पर इसका असर रहेगा देखने को बिले अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यू इस दोरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेंड एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूर्य ग्रेंड दिखेगा ये ग्रेंड 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रेंड का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेंड होगा सूरे ग्रेंड की अवधी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक चहां सूरी ग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरी ग्रहन दिखने वाला है उन में कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरी ग्रहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तितीब बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेतर नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दार्षियों पर भी इसका असर है देश्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नों बश्टर बाराग में उसके और ग्यारा विश्टर सटाल में तक कर समय इस रहें रहें का लिखिए बाहा के अमूमन माना जाता है कि सूर्य ग्रेंट के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंट के दौरान सीधे सूर्य को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूर्य ग्रेंट के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट पहला सूर्य ग्रहन ये ग्रहन बहुत खास माना जा रहा है क्योंकि ये एक पूर्ण सूर्य ग्रहन होगा और करीब 5 घंटे 10 मिनट का होगा जिसका संयोग करीब 54 साल बाद बन रहा है भारत्य समय के अनुसार सूर्य ग्रहन रात 9 बज कर 12 मिनट से शुरू होगा और देर रात 2 बज कर 22 मिनट पर समाप्त होगा जब ये सूर्य ग्रहन लगेगा तब भारत में रात होगी इसलिए सूर्य ग्रहन का सूतक काल भारत में मानने नहीं होगा लेकिन आपको खास साफधानिया बरतनी चाहिए दूसरा प्रेग्नेट इस्पेशली जो गर्याइन होती हैं उनको ग्रहन के समय कुछ काटना नहीं चाहिए तोड़ना नहीं चाहिए शिले हुए वस्त्र को धारण नहीं करना चाहिए काटना नहीं है तोड़ना नहीं है, सिले हुए वस्त को धारण नहीं करना है, तेज आवाज में भोलना नहीं है, तेज आवाज में टीवी इत्यादी नहीं देखना है, कुछ सिलना इत्यादी नहीं है, इसका विशेशूप्त से ध्यान रखना है, इस समय पर कोशिश करना है कि कोई धार्मि साल का ये पहला सूर्य ग्रहन अमेरिका, कनाड़ा, कोलंबिया, विनेजुएला, आयरलेंड, पुर्थगाल, नौर्वे, परामा, रूस, बहामास, पस्चिम यूरोप, पैसिफिक, अट्लांटिक और आर्क्टिक में दिखेगा इसलिए इसका प्रभाव भारत में नकारात्मक होगा, नहीं के वराबर होगा, इसमें घबलाने की कोई और शक्ता नहीं है इस सूर्य गरहन की खास बात ये है कि ये करीब 5 घंटे 10 मिनट का होगा, और करीब 7 मिनट से ज्यादा समय तक सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर नहीं पड़ेगा, यानि साथ मिनट तक सर्व ग्रास रहेगा और धर्ती पूरी तरह से अंदकार में वैग्यारिकों की माने तो इस तरह का सूर्य ग्रहन आज से करीब 54 साल पहले लगा था इस पूर्ण सूर्य ग्रहन की शुरुवात दक्षिन प्रशांत महासागर से होगी इस से पहले इस तरह का सूर्य ग्रहन 1970 में दिखा था और अगली बार साल 2078 में दिखेगा इस ग्रहन का प्रभाव अगले एक महिने तक दुनिया पर पड़ेगा अलग-अलग राश्यों पर भी इसका प्रभाव दिखाई देगा अब बात कर लेते हैं कौनसी वो राशिय रहेंगी जिनके लिए ये सूर्य ग्रहन जो है नकरातनक प्रभाव दे सकता है क्योंकि मीन राशी रेवती नक्षत्र में लग रहा है तो मीन राशी के जातकों को इस समय पर बहुत साथा साथान रहने की जरूरत है इसके अलावा रेवती नक्षत्र में जिन जातकों ने जनम लिया है उन लोगों को साथान रहने की जूरत है अब सबसे पहले राशी की बात कर लेते हैं जिन लोगों को साफधानी इस दौरान बरतने के जोड़ता है वो है वरिशिब राशी आप लोगों को खास तोर से अपने स्वास्त का ध्यान रखने के विशकता है स्वास्त में गड़बड़ी हो सकते है इसके अलावा भाई बेहनों से कहा सुनी भी हो सकते है तो इस समय पर ध्यान जरूर रखके चलिए अपनी वाणी पर ध्यान रखके चलिए महीपर करक राशी के जातकों को खास तोर से ध्यान रखने के विशकता है अगली राशी की, तो आप लोगों के लिए करने राशी जो हे, थोड़ा साब धानी बरतने की ज़रूरता हैं, अगर आप विवाहत है या अगर आप बिजनस पार्टनर के साथ कर रहे हैं, तो इस समय पर फोड़ी सी मुश्किल आप लोगों के लिए आसकती है, वही पर अग प्राषी की इसके लावा तो मकर राशी वालोंक लिए ये सम्हें काफी हद तक मिला जुला रहेगा ऐसा नहीं कहूंगी कि बहुत बुरा रहेगा मिला जुला रहेगा मगर यहां पर आपको खास तोर से अपने धन का जो है वह बहुत ध्यान रखने की जूरते है अगर आप जा रहे हैं, तो घर पे सही तरीके से ताले लगा के जाएगा, नहीं तो चोरी चकारी का डर बढ़ सकता है, अगर आप भार भी जा रहे तो पिक पॉकेट से बचके रहेगा, और इसके लावा अगर हम बात करें कुम्ब और मीन की, तो कुम्ब राशी के जातकों को बिल्कु दुनिया के लोगों पर पड़ेगा, दुनिया भर में इस सूर्य ग्रहन से राजनीतिक रूप से भयंकर उथल-पुथल मच सकती है, शेयर बाजार और दुनिया भर की आर्थिक इस्तिती हिल सकती है, ये परिवर्तन विश्व भर में यूद और विश्फोर्ट का संकेत द रहा है, ब्यूरो रिपोर्ट न्यूज एटीन चले यहां रुकेंगे एक छोड़ा सुपरेक के लिए खबरे लगाता आजारे है आज अप्रेल 2024 को दुनिया भर में कई जगों पर टोटल सोलर एकलिप्स यानी फूर्ड सूरे ग्रहन दिखाई देगा सूरे ग्रहन एक खगोल ये घगना है, इसकी वैज्ञानिक और धार्मिक मानेता है नासा की वेबसाइट से मिली जानकारी के अनुसार, भार की इस समय के अनुसार आज अप्रेल को पढ़ने वाला ग्रहन नौर्थ हमारिका, मैक्सिको, यूएस और कैनदा में दिखाई देगा आपको ये जानकारी होगी कि पूर सूरे ग्रहन तब दिखाई देता है जब चंद्रमा सूरे और प्रिथवी के बीच आ जाता है इस दौरान प्रिथवी से सूरे दिखाई नहीं देगा एक सूपिच्चास्ती किलोमीटर के इलाके में पूर रूप से अंधेर अचा जाएगा यानी टोट्रालिटी की स्थिती बन जाएगी पूरे ग्रहन का समय धाई घंटे का है लेकिन टोटालिटी का समय चार मिनित भारत में दिखाई देगा ग्रहन भारत में सूरे ग्रहन के सिर्फ वैज्यानिक माईने नहीं बलकि धार्मिक माईने भी है अमारे देश में घ्रहेन से पहले लगने वाले सूर्टक काल को भी लोग माते हैं हिंदू पञ्चानद के अनुसार साल 2024 में लगने वाला पहला सूरे घ्रहन चैत्रमास की हमावस्त्यापर लग रहा है केंद्रिय संस्कृत विश्विध्याले पूरी के जोतिशाचारेável डॉक्टर गणीश मिष्ठ के अनसार 8 अपरेल को सूरिग्रहन रात 9 बचकर 12 मिनिट से शूरू हो रहा है, और ये देज रात 1.25 तक रहेगा चुकि यह भारत में नहीं दिखाई देगा इसलिए सूतकाल भी मानने नहीं होगा अब जानेंगे कि सूरे ग्रहन कहां कहां दिखाई देगा नासा की वेबसाइट के मताबिक टोटल सोलर एकलिफ्स नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएर्स, कानड़ा और साउथ पैसिफिक ओशियन में कोड रूप से दिखाई देगा ग्रहन को देखने के लिए कुछ सेफटी ग्राइडलाइन्स फॉलो करने होते हैं नासा के मताबिक सूरे ग्रहन को नगन आखोस से देखने से सीवेर आई इंजरी हो सकती है ग्रहन को देखने के लिए एकलिफ्स ग्लासेस या सोलर फिल्टर्स जरूरी हैं अगर आपके पास खास ग्लासेस नहीं है तो आप इंडरेक्ट व्यूइंग मैथेड अपना सकते हैं यानि सूरे को सीधे तोर पर ना देखें पेंट होल प्रोजेक्टर का इस्तिमाल इसके लिए किया जा सकता है एकलिफ्स ग्लास पहने हुए कैमरा लेंस, टेलेस्को, बानकुलर्स या किसी ओप्टिकल डिवाइस का इस्तिमाल ना करें एक्सपर्ट्स मानते हैं कि ऐसा करने से आखों को गंभील नुकसान पहुच करता है इसके अलावा नासा स्क्रीन सेफ्टी की भी सला देता है ग्रेंड के दौरान आप संस्क्रीन लगा कर भी बाहर निकले हैच या कैप पहने, ऐसे कप्रे पहने जिनसे आपकी स्क्रीन डिरेक्ट धूट के कॉंटेक्ट में ना आए ओनलाइन कैसे देखें, आप ओनलाइन ध्रहेंड को देख सकते हैं, नासा इस सब ब्रादकास्ट करेगा, आप यूट्यूब चानल और नासा की वेबसाइट पर देख सकते हैं तामएंडेक्ट.com पर भी स्ट्रीमिंग की जाएगी दूट अंकारी के लिए बता दें कि 8 अपरेल को टोटल सोलर एकलिप्स के बाद अगला सूड़ेग है 23 अगस्त को लगेगा इस टॉपिक पर आपका क्या कहाना है हमें कमल सेक्शन में बताए इसी तरह की स्टोरीज के लिए बने रहें नीव बेदी इंडिया ओडिशनल्स के साथ कल साल का पहला सूरिग्राण है और 54 साल बाद ये पूर्ण सूरिग्राण है हाला कि भारत में इस सूरिग्राण का कोई असर नहीं होगा जो साचारेओं की माने तो कई रासियों पर इस सूरिग्राण का असर हो सकता है वही दूसरी तरफ भारत के जो दूसरे देश है किनकिन देशों में इस सूर्य ग्रहन का असर होगा जानिये इस रिपोर्ट में इस दौरान सूर्य चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिति बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूरे का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूरे ग्रेन एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूरे ग्रेन दिखेगा ये ग्रेन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेन का मद्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेन होगा सूरे ग्रेन की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरे ग्रेन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है कि है कि आप सबीकि जानते हैं कि आर्ट सारी को चवंवन साल बाद रहा है सूरि ग्रेन और सूरि ग्रेन जब होता death to अधाय कि जब राहू की संबडूर ऑड्रिष्टी सूरे पर होती है तो तो सूरि ग्रेन के असफología को अब ऑस स्वाता है उस प्रवाइब जब भी होता है तो इसके चीक 12 गंट है पहले सूर्थक प्रादम हो जाता है। सूर्थक कमात यह होता कि सूर्थक में कोई ऐसा काम ना करें जो कि कहीं ज़ी से सात्री परंपरास यह रगू और सास्ते दूसरी को इसका विशेश धान रखें। जिन देशों में सूर्थक ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है। सुमबर आट अपरेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा, 54 साल बाद लग रहा है पूण सूरे ग्रहन, चेत्र नवरात से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन, मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है। और कुछ रासिया हैं जिन दास्यों पर भी इसका असर है देश्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दूसार जो ही यहां पर रात में नौबज पर बारा में समय तक है और ग्यारा विश्टा सटाल में तक कर समय इस समय रहेगा द्रहें का लिखिए बाहा के अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूज 18 कल साल का पहला सूरिग्रहन होने जा रहा है 54 साल बाद पूर सूरिग्रहन होने वाला है आला कि भारत में इसका असर देखने को नहीं मिलेगा लेकिन जो तुशाचारियों के मताबिक राशियों पर इसका असर होगा किनकिन देशों में सूर्य ग्रहन दिखने वाला है आईए इस रिपोर्ट के सरके हम आपको दिखाते हैं इस दौरान सूर्य चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रहन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूर्य ग्रहन दिखेगा ये ग्रहन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रहन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूर्य ग्रहन होगा सूरे ग्रेंड की अवधी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेंड का सुतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चाहा सूरे ग्रेंड लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तिती बनती है सूमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया हैं जिन दास्यों पर भी इसका असर है देश्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर ग्रात में नों बज्टर बाराइब में उसके और ग्यारा विश्टर सटाल में तक कर समय इस समय रहेगा देहर का लिखिए बाह अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंट के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंट के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंट के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूस 18 सूर्य ग्रहन रात 9 बज कर 12 मिनट से शुरू होगा और देर रात 2 बज कर 22 मिनट पर समाप्त होगा जब ये सूर्य ग्रहन लगेगा तब भारत में रात होगी इसलिए सूर्य ग्रहन का सूतक काल भारत में मानने नहीं होगा लेकिन आपको खास साफधानिया बरतनी चाहिए दूसरा प्रेगनेंट महलाएं होती है उनको ग्रहन के शमय कुछ काटना नहीं चाहिए तोड़ना नहीं चाहिए शिले हुए वस्त्र को धारण नहीं करना चाहिए काटना नहीं है तोड़ना नहीं है शिले हुए वस्त्र को धारण नहीं करना है तेज आवाज में भोलना नह कुछ सिलना इत्यादी नहीं है इसका विशेशूर्ट से ध्यान रखना है इस समय पर कोशिश करना है कि कोई धार्मिक गल्थ इत्यादी का अध्यान किया जाए अपने मन के अंदर एक पॉजिटिविटी रखा जाए साल का ये पहला सूर्य ग्रहन अमेरिका, कनाडा, कोलंबिया, वेनेजुएला, आयर्लेंड, पुर्थगाल, नौर्वे, परामा, रूस, बहामास, पस्चिमी यूरोप, पैसिफिक, अट्लांटिक और आर्क्टिक में दिखेगा इसलिए इसका प्रभाव भारत में नकारात्मक होगा, नहीं के वराबर होगा, इसमें घबलाने की कोई और शक्ता नहीं है इस सूर्य ग्रहन की खास बात ये है कि ये करीब 5 घंटे 10 मिनट का होगा, और करीब 7 मिनट से ज्यादा समय तक सूर्य का प्रकाश प्रत्वी पर नहीं पड़ेगा यानी 7 मिनट तक सर्व ग्रास रहेगा और धर्ती पूरी तरह से अंदकार में वैग्यारिकों की माने तो इस तरह का सूर्य ग्रहन आज से करीब 54 साल पहले लगा था इस पूर्ण सूर्य ग्रहन की शुरुवात दक्षिन प्रशांत महासागर से होगी इस से पहले इस तरह का सूर्य ग्रहन 1970 में दिखा था और अगली बार साल 2078 में दिखेगा इस ग्रहन का प्रभाव अगले एक महिने तक दुनिया पर पड़ेगा अलग-अलग राश्यों पर भी इसका प्रभाव दिखाई देगा ये सूर्य ग्रहन कर्क, कन्या, व्रश्चिक, कुम्ब और मीन राशी के लिए मध्यम फलदाई रहेगा विर्शब, मिथुन, तुला और मकर राशी के लिए ये परिणाम उत्तम होंगे मही मेश, सिंग और धनु राशी वालों को विशेश साब्धानी रखनी होगी अब बात कर लेते हैं कौनसी वो राशी रहेंगी जिनके लिए ये सूर्य ग्रहन जो है नकरातनक प्रभाव दे सकता है क्योंकि मीन राशी रेवती नक्षत्र में लग रहा है तो मीन राशी के जात्तकों को इस समय पर बहुँँ साथा साब्धान रहने की जरूरत है इसके अलावा रेवती नक्षत्र में जिन जात्तकों ने जनम लिया है उन लोगों को साब्धान रहने की जरूरत है अब सबसे पहले राशी की बात कर लेते हैं जिन लोगों को साब्धानी इस दोरान बरतने की जरूरत है वो है विरशिब राशी आप लोगों को खास तोर से अपने स्वास्त का ध्यान रखने के विशकता है स्वास्त में गड़बड़ी हो सकती है इसके अलावा भाई बेहनों से एक कहा सुनी भी हो सकती है तो इस समय पर ध्यान जरूर रखके चलिए अपनी वाणी पर ध्यान रखके चलिए वही पर करक राशी के जातकों को खासतोर से ध्यान रखने के विशकता है, अपनी संतान के स्वासत का ध्यान रखने के विशकता है, और इस चीज़ को भी ध्यान रखने के चलिएगा, कि अगर आप लव रिलेशनशिप में हैं, तो लव रिलेशनशिप इस सबबे स्वाइल ह सकता है वही पर अगर हम बात करें अगली राशी दो आप लोगों के लिए करणिया राशी जो है थोड़ा साब धानी बरतने की जरुरत अगर आप विवाहतः या विजनस बिसनस पार्टेमर के साथ कर रहे हैं तो इस जा रहे हैं तो घर पर सही तरीके सा ताले लगा कर जा येगा नहीं तो चोरी चकारी का डर बढ़ सकता है अगर आप भार भी जा रहे तो पिक पॉकेट से बचके रहिएगा और इसके लावा अगर हम बात करें कुंब और मीन की तो कुंब राशी के जातकों को बिलकुल ध्य किस्तितिक रूप से भयंकर उथल-पुथल मच सकती है। शेयर बाजार और दुनिया भर की आर्थिक इस्तिती हिल सकती है। ये परिवर्तन विश्व भर में यूद और विस्फोर्ट का संकेत दी रहा है। बिरो रिपोर्ट न्यूज एटीन। आठ अप्रेल 2024 को दुनिया भर में कई जगों पर टोटल सोलर एकलिप्स यानी पूर्ण सूरे ग्रहन दिखाई देगा। सूरे ग्रहन एक खबोल ये घटना है। इसकी वैज्ञानिक और धार्मिक मानेता है। नासा की वेबसाइट से मिली जानकारी के अनुसार, भारती इस समय के अनुसार, आठ अप्रेल को पढ़ने वाला ग्रहन नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएस और क्यानदा में दिखाई देगा। आपको ये जानकारी होगी कि कूर सूरे ग्रहन तब दिखाई देता है, जब चंद्रमा सूरे और पृत्वी के बीच आ जाता है। इस दिखाई देगा ग्रहन। पृत्रिय संस्कृत विश्विध्याले पूरी के जोतिशाचारे डॉक्टर दणेश मिष्टर के अनसार आठ अपरेल को सूरे ग्रहन। रात 9 बचकर 12 मिनिट से शुरू हो रहा है और ये देज रात 1 बचकर 25 मिनिट तक रहेगा। चूकि ये भारत में नहीं दिखाई दे पॉर्ड रूप से दिखाईते हैं। ग्रहन को देखने के लिए कुछ safety guidelines follow करने होते हैं। नासा के मताबिक सूरे ग्रहन को नग्न आपको से देखने से severe eye injury हो सकती है। ग्रहन को देखने के लिए Eclipse Glasses या Solar Filters ज़रूरी हैं अगर आपके पास खास glasses नहीं है तो आप Indirect Viewing Method अपना सकते हैं यानि सूरे को स्थीधे तोर पर ना देखें Pinhole Projector का इस्तेमाल इसके लिए किया जा सकता है Eclipse Glass पहने हुए Camera Lens, Telescope, Binoculars या किसी Optical Device का इस्तेमाल ना करें Experts मानते हैं कि ऐसा करने से आखों को गंभील नुखसान पहुच करता है इसके अलावा NASA Skin Safety की भी सला देता है Grand के दौरान आप Sunscreen लगा कर भी बाहर लिकले Hat या Cap पहने ऐसे कपड़े पहने जिन से आपकी skin direct group के contact में ना आए Online कैसे देखें अब online grand को देख सकते हैं NASA इसका broadcast करेगा आप YouTube चानल और NASA की website पर देख सकते timeandate.com पर भी इसकी streaming की जाएगी जानकारी के लिए बता दें कि 8 अपरेल को टोटल सोलर एकलिक्स के बाद अगला सूरेगों है पेज़ अगस्त को लगेगा इस टॉपिक पर आपका क्या कहाना है हमें comment section में बताए इसे पर एकी story चिले बने रहें News 18 इंडिया ओडिशनल के साथ कल साल का पहला सूरिग्राण है और 54 साल बाद ये पूर्ण सूरिग्राण है भाला की भारत में इस सूरिग्राण का कोई असर नहीं होगा जो सचारेओं की माने तो कई रासियों पर इस सूरिग्राण का असर हो सकता है वही दूसरी तरब भारत के जो दूसरे देश है किनकिन देशों में इस सूर्य ग्रहन का असर होगा जानिये इस रिपोर्ट में इस दौरान सूर्य चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूरे का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूरे ग्रेन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूरे ग्रेन दिखेगा ये ग्रेन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेन का मद्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेन होगा सूरे ग्रेन की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरे ग्रेन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जैसा कि आप सुभी जानते कि साथ ताडिख को चओवन साल बाद पुनई आ रहा है ब कर रस सूरे बढ़न होता है जी सुम्पूरत द्रिष्टी कोई बढ़न होता थार अँटा तप है जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई यातायात और एरपोर्ट पर छेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेंड के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेंड की स्तितीब बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेंड लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेंड चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेंड मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेंड लगने जा रहा है और कुछ रासियां है जिन दास्यों पर भी इसका असर है देश्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नों विसकर बाराइब में उसके और यारा विसकर सटाओं में तक कर समय इस सब्सक्राइब रहें कि यह पाहा के देशो अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंट के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंट के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंट के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट नि इस दोरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेंड एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूर्य ग्रेंड दिखेगा ये ग्रेंड 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रेंड का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूर्य ग्रेंड होगा सूर्य ग्रेंड की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासनों के मुताबिक चाहा सूरी ग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वजह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तितीब बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासियां है जिन दार्षियों पर भी इसका असर है दिस्ता से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नों बश्कर बारागी उसके और ग्यारा विश्कर 17 में तक कर समय इस समय रहेज़त रहका लिखी ये पाहा के देशों अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंट के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंट के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंट के बाद गंगा जलसे नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूस 18 ग्रहन रात 9 बज कर 12 मिनट से शुरू होगा और देर रात 2 बज कर 22 मिनट पर समाप्थ होगा जब ये सूर्य ग्रहन लगेगा तब भारत में रात होगी इसलिए सूर्य ग्रहन का सूतक काल भारत में मानने नहीं होगा लेकिन आपको खास साफधानिया बरतनी चाहिए लेकिन देखना चाहिए इसको ध्यां लगतेगा दूसरा प्रेग्नेंड ब्रेजली जो गरवटी महलाय होती है उनको ग्रहन के समय कुछ काटना नहीं चाहिए दोड़ना नहीं चाहिए। इस समय पर कोशिश करना है कि कोई धार्मिक गंत इत्यादी का अध्यान किया जाए, अपने मन के अंदर एक पॉजिटिविटी रखा जाए साल का ये पहला सूर्य ग्रहन अमेरिका, कनाडा, कोलंबिया, वेनेजुएला, आयर्लेंड, पुर्थगाल, नौर्वे, परामा, रूस, बहामास, पस्चिमी यूरोप, पैसिफिक, अट्लांटिक और आर्क्टिक में दिखेगा इसलिए इसका प्रभाव भारत में नकारात्मक होगा, नहीं के वराबर होगा, इसमें घबलाने की कोई आउशक्ता नहीं है इस सूर्य गरहन की खास बात यह है कि ये करीब 5 घंटे 10 मिनट का होगा, और करीब 7 मिनट से ज्यादा समय तक सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर नहीं पड़ेगा, यानि 7 मिनट तक सर्व गरास रहेगा, और धर्ती पूरी तरह से अंदकार में, वैग्यारिकों की माने तो इस तरह का सूर्य गरहन आज से करीब 54 साल पहले लगा था, इस पूर्ण सूर्य गरहन की शुरुवात दक्षिन प्रशांत महासागर से होगी, इस से पहले इस तरह का सू 2078 में दिखेगा, इस गरहन का प्रभाव अगले एक महिने तक दुनिया पर पड़ेगा, अलग-अलग राश्यों पर भी इसका प्रभाव दिखाई देगा, ये सूर्य गरहन कर्क, कन्या, वर्ष्चिक, कुम्ब और मीन राशी के लिए मध्यम फलदाई रहेगा, साब्धानी रखनी होगी. इसके अलावा भाई बहनों से कहा सुनी भी हो सकते है, तो इस समय पर ध्यान जरूर रखके चलेए, अपनी वाणी पर ध्यान रखके चलेए, वही पर करक राशी के जातकों को खासतार से ध्यान रखनी के विशकता है, और इस चीज को भी ध्यान रखके चलेगा, कि अगर अगली राशी की, तो आप लोगों के लिए करन्या राशी जो है, थोड़ा सा अब धानी बरतने की जरूरता है, अगर आप विवाहत है, या अगर आप बिसनस बिसनस पार्टनर के साथ कर रहे हैं, तो इस समय पर थोड़ी सी मुश्किले आप लोगों के आ सकती है, वही प अगर यहां पर आपको खास तोर से अपने धन का जो है, वह बहुत ध्यान रखने की जूरता है, अगर आप कही भार जा रहे हैं, तो घर पे सही तरीके सा ताले लगा के जाएगा, नहीं तो चोरी चकारी का डर बढ़ सकता है, अगर आप भार भी जारे तो पिक पॉकिट स बचके रहेगा, और इसके अलावा अगर हम बात करें कुम्ब और मीन की, तो कुम्ब राशी के जातकों को बिल्कुल ध्यान रखने की वशकता है, अगर आप ट्रावलिंग कर रहे हैं, तो चोर चपेट में आने की समभाबना है, इसलिए बहुत सा अपधानी से ट्रावलि सकती है, शेयर बाजार और दुनिया भर की आर्थिक इस्तिती हिल सकती है, ये परिवर्तन विश्व भर में यूद और विश्फोर्ट का संकेत दी रहा है, बिरो रिपोर्ट न्यूज एटीन चले यहां रुखेंगे एक छोड़ा सुपरे के लिए खबरे लगाता आजारे है, आठ अप्रेल दो हज़ार चॉबिस को दुनिया भर में कई जगों पर टोटल सोलर एकलिप्स यानि पूर्ण सूरे ग्रहन दिखाई देगा, सूरे ग्रहन एक खबोल ये घटना है, इसकी वैज्यानिक और धार्मिक मानेता है, नासा की वेबसाइट से मिली जानकारी के अनुसार, भारती इस समय के अनुसार आठ अप्रेल को पढ़ने वाला ग्रहन नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएस और क्यानदा में दिखाई देगा, आपको ये जानकारी होगी कि कोण स्थिती बन जाएगी, पूरे ग्रहन का समय धाई घंटे का है, लेकिन टोटालिटी का समय चार मिनेता है, भारत में दिखाई देगा ग्रहन, भारत में सूरे ग्रहन के सिर्फ वैज्यानिक मायने ही नहीं, बलकि धार्मिक मायने भी है, अमारे देश में ग्रहन से पहले लगता है तब सूतक काल 12 घंटे पहले से शुरू हो जाता है कि सूतक काल के दौरान मांगली कारेल नहीं करने चाहिए केंदरी ये संस्कृत विश्विध्याले पूरी के जोतिशाचारे डौक्टर गनेश मिश्टर के अनसार 8 अपरेल को सूरे ग्रहन रात 9 बचकर 12 मिनट से शुरू हो रहा है और ये देज रात 1 बचकर 25 मिनट तक रहेगा चुकि अभारत में नहीं दिखाई देगा इसलिए सूतकाल भी मानने नहीं होगा अब जानेंगे कि सूरे ग्रहन कहां कहां दिखाई देगा नासा की वेबसाइट के मताबिक टोटल सोलर एकलिप्स नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएर्स, कैनेडा और साउथ पैसिफिक ओशें में फोर्ड रूप से दिखाई देगा ग्रहन को देखने के लिए कुछ सेफटी गाइडलाइन्स फॉलो करने होते हैं नासा के मताबिक सूरे ग्रहन को नगन आखोस से देखने से सीवियर आई इंजरी हो सकती है ग्रहन को देखने के लिए एकलिप्स ग्लासिस या सोलर फिल्टर जरूरी हैं अगर आपके पास खास ग्लासिस नहीं है तो आप इंडिरेक्ट व्यूइंग मेथेड अपना सकते हैं यानि सूरे को सीधे तोर पर ना देखें पिन होल प्रोजेक्टर का इस्तमाल इसके लिए किया जा सकता है एकलिप्स ग्लास पहने हुए कैमरा लेंज, टेलेस्को, बानकुलर्स या किसी ऑप्टिकल जवाइस का इस्तमाल ना करें एक्सपर्ट्स मानते हैं कि ऐसा करने से आँखों को गंभील लुकसान पहुच करता है इसके अलावा नासा स्क्रीन सेथी की भी सला देता है ग्रेंड के दौरान आप संस्क्रीन लगा कर भी बाहर निखले हाच या कैब पहने, ऐसे कपड़े पहने जिन से आपकी स्के डिरेक्ट धूट के कॉंटेक्ट में ना आए ऑनलाइन कैसे देखें अब ऑनलाइन द्रहेंड को देख सकते हैं नासा इस सब ब्रॉडकास्ट करेगा आप यूट्यूब चानल और नासा की वेबसाइट पर देख सकते साइमेंडेट डॉट कॉम पर भी स्ट्रीमिंग की जाई दूग जानकारी के लिए बता दें कि आठ अपरेल को टोटल सोलर एकलिप्स के बाद अगला सूड़ेगों है तेट अगस्त को लगेगा इस टॉपिक पर आपका क्या कहाना है हमें कमें सेक्शन में बताए इसकी पर है की स्टोरीज के लिए बने रहें न्यूज एडिन इंडिया ओडिशनल के साथ कल साल का पहला सूरिग्राण है और चोवन साल बाद ये पूर्ण सूरिग्राण है भाला की भारत में इस सूरिग्राण का कोई असर नहीं होगा जो सचारेओं की माने तो कई रासियों पर इस सूरिग्राण का असर हो सकता है वही दूसरी तरफ भारत के जो दूसरे देश है किनकिन देशों में इस सूर्य गरहन का असर होगा जानिए इस रिपोर्ट में इस दोरान सूरे चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूरे का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूरे ग्रेन एक खगोल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अद्बुद सूरे ग्रहन दिखेगा ये ग्रहन आठ अप्रैल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रहन का मद्ध समे रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रहन होगा सूरे ग्रहन की अवधी 5 घंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक जहां सूरे ग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाईया तयात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रहन की स्थिती बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रहन चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया हैं जिन दासियों पर भी इसका असर है देश्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिये परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नोबस्तर बाराई में से जब के और ग्यारा विश्टर 17 में तक कर समय है इस समय रहेगा देहर का लिए बाहा के देश अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंट के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंट के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंट के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपॉर्ट न अलाकि भारत में इसका असर देखने को नहीं मिलेगा लेकिन जो तुशाचारियों के मताबिक राशियों पर इसका असर होगा किन किन देशों में सूरिक ग्रहन दिखने वाला है आई इस रिपोर्ट के सर्गे हम आपको दिखाते हैं इस दोरान सूर्य चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूरे ग्रेंड एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूरे ग्रेंड दिखेगा ये ग्रेंड 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेंड का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेंड होगा सूरे ग्रेंड की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासनों के मुताबिक चाहा सूरी ग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है शासनों के मुताबिक चाहा सूरी ग्रहन लगता है शासनों के मुताबिक चाहा सूरी ग्रहन लगता है शासनों के मुताबिक चाहा सूरी ग्रहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रहन के दौरान सीधे सूरी को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरी ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूज एटीन साल दोहजार चोबीस का पहला सूरी ग्रहन ये ग्रहन बहुत खास माना जा रहा है क्योंकि ये एक पूर्ण सूरी ग्रहन होगा और करीब पांच घंटे दस मिनट का होगा जिसका संयोग करीब 54 साल बाद बन रहा है भारत्य समय के अनुसार सूरी ग्रहन रात 9 बज कर 12 मिनट से शुरू होगा और देर रात 2 बज कर 22 मिनट पर समाप्त होगा जब ये सूरी ग्रहन लगेगा तब भारत में रात होगी इसलिए सूरी ग्रहन का सूतक काल भारत में मानने नहीं होगा लेकिन आपको खास साफधानिया बरतनी चाहिए एक तो किसी भी ब्यक्ति को नंगी आख्षे ग्रहन नहीं देखना चाहिए विकॉस उस टाइम जो सूरी की रेज आ रही होती है जो सूरी की किरने आ रही होती है उनकी अंदर इतना वेग होता है इतना प्रभाव होता है कि वो आपकी आख की रोसनी के लिए घातक सिद्ध हो सकते है या शरीर पर उनका नकारात्मिक इंपैक्ट पड़ सकता है इसलिए किसी भी ब्यक्ति को नंगी आख्षे ग्रहन को नहीं देखना चाहिए इसको देखना लखिएगा दूसरा प्रेगनेंड भुमन इस्पेशली जो प्रेगनेंड महलाएं होती है जो गर्वती महलाएं होती है उनको ग्रहन के शमय कुछ काटना नहीं चाहिए तोडना नहीं चाहिए शिले हुए वस्त्र को धारण नहीं करना चाहिए काटना नहीं है, तोड़ना नहीं है, सिले हुए वस्त को धारण नहीं करना है, तेज आवाज में भोलना नहीं है, तेज आवाज में टीवी इत्यादी नहीं देखना है, कुछ सिलना इत्यादी नहीं है, इसका विशेशूर्ट से ध्याम रखना है, इस समय पर कोशिश करना ह कि कोई धार्मिक गंत इत्यादी का अध्यान किया जाए अपने मन के अंदर एक पॉस्टिविटी रखा जाए साल का ये पहला सूर्य ग्रहन अमेरिका, कनाडा, कोलंबिया, वेनिजुएला, आयर्लेंड, पुर्थगाल, नौर्वे, परामा, रूस, बाहमास, पस्चिमी यूरोप, पैसिफिक, अट्लांटिक और आर्क्टिक में दिखेगा इसलिए इसका प्रभाव भारत में नकारात्मक होगा, नहीं के बराबर होगा, इसमें घबलाने की कोई आउशकता नहीं है इस सूर्य गरहन की खास बात ये है कि ये करीब 5 घंटे 10 मिनट का होगा और करीब 7 मिनट से ज्यादा समय तक सूर्य का प्रकाश प्रत्वी पर नहीं पड़ेगा यानी 7 मिनट तक सर्व ग्रास रहेगा और धर्ती पूरी तरह से अंदकार में वैज्यारिकों की माने तो इस तरह का सूर्य गरहन आज से करीब 54 साल पहले लगा था इस पूर्ण सूर्य गरहन की शुरुवात दक्षिन प्रशांत महासागर से होगी इस से पहले इस तरह का सूर्य गरहन 1970 में दिखा था और अगली बार साल 2078 में दिखेगा इस गरहन का प्रभाव अगले एक महिने तक दुनिया पर पड़ेगा अलग-अलग राश्यों पर भी इसका प्रभाव दिखाई देगा ये सूर्य गरहन कर्क, कन्या, वर्ष्चिक, कुम्ब और मीन राशी के लिए मध्यम फलदाई रहेगा वर्षब, मिथुन, तुला और मकर राशी के लिए ये परिणाम उत्तम होंगे वही मेश, सिंग और धनु राशी वालों को विशेश साब्धानी रखनी होगी अब बात कर लेते हैं कौनसी वो राशी रहेंगी जिनके लिए ये सूर्य गरहन जो है नकरातनक प्रभाव दे सकता है क्योंकि मीन राशी रेवती नक्षत्र में लग रहा है तो मीन राशी के जात्रकों को इस समय पर बहुत साथान रहने की जरूरत है इसके अलावा रेवती नक्षत्र में जिन जात्रकों ने जनम लिया है उन लोगों को साबधान रहने की जोड़ता है अब सबसे पहले राशी की बात कर लेते हैं जिन लोगों को साबधानी इस दोरान बरतने की जोड़ता है वो है विरशिब राशी आप लोगों को खास तोर से अपने स्वास्त का ध्यान रखने के विशकता है स्वास्त में गड़बड़ी हो सकती है इसके अलावा भाई बहनों से कहा सुनी भी हो सकती है तो इस समय पर ध्यान ज़रूर रखके चलिए अपनी वानी पर ध्यान रखके चलिए वही पर करक राशी के जातकों को खासतोर से ध्यान रखने के विशकता है अपनी संतान के स्वासत का ध्यान रखने के विशकता है और इस चीज को भी ध्यान रखने के चलिएगा कि अगर आप लव रिलेशन्शिप में है तो लव रिलेशन्शिप इस सब पर स्कॉय हो सकता है वही पर अगर हम बात करें अगली राशी की तो आप लोगों के लिए करने राशी जो है थोड़ा साफ धानी बरतने की ज़रूरत अगर आप विवाहत है या अगर आप बिसनस बिसनस पार्टनर के साथ कर रहे हैं तो इस समय पर थोड़ी सी मुश्किलें आप लोगों के ले पर अगर अगर हम बात करें मकर राशी की इसके लावा तो मकर राशी वालोंके लिए ये समें काफी हद तक मिला जुला रहेगा अगर यहां पर आपको खास तोर से अपने धन का जो है वो बहुत ध्यान रखने की जूरत है अगर आप कहीं भार जा रहे हैं तो घर पे सही तर को बिल्कुल ध्यान रखने के वशकता है अगर आप ट्रावलिंग कर रहे हैं तो चोड़ चपेट में आने की संभावना है इसलिए बहुत साफ़धाने से ट्रावलिंग करें सूरिय गरहन का प्रफाव पूरी दुनिया के लोगों पर पड़ेगा दुनिया भर में इस सूरिय गरहन से राजनितिक रूप से भयंकर उथल पुथल मच सकती है शेयर बाजार और दुनिया भर की आर्थिक स्थिति हिल सकती है ये परिवर्तन विश्व भर में यूद और व चले यहां रुकेंगे एक छोड़ा सुपरे के लिए खबरे लगाता आजा रहे हैं आठ अप्रेल दोहजार चॉबिस को दुनिया भर में कई जगहों पर टोटल सोलर एकलिप्स यानी फूर्ण सूरे ग्रहन दिखाई देगा सूरे ग्रहन एक खगोल ये घगना है इसकी वैज्ञानिक और धार्मिक मानेता है नासा की वेबसाइट से मिली जानकारी के अनुसार भारती इस समय के अनुसार आज अप्रेल को पढ़ने वाला ग्रहन नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएस और कैनदा में दिखाई देगा आपको ये जानकारी होगी कि पूर सूरे ग्रहन तब दिखाई देता है जब चंद्रमा सूरे और प्रिथवी के बीच आ जाता है इस दौरान प्रिथवी से सूरे दिखाई नहीं देगा एक सूपिचास्ती किलोमीटर के इलाके में फूर रूप से अंधेर अचा जाएगा यानी टोट्रालिटी की स्थिती बन जाएगी पूरे ग्रहन का समय धाई घंटे का है लेकिन टोटालिटी का समय चार मिनित है भारत में दिखाई देगा ग्रहन भारत में सूरे ग्रहन के सिर्फ वैज्यानिक माईने ही नहीं बलकि धार्मिक माईने भी है अमारे देश में ग्रहन से पहले लगने वाले सूतक काल को भी लोग मारते हैं हिंदू पंचान के अनुसार साल 2024 में लगने वाला पहला सूरे ग्रहन चैत्रमास की अमावस्तिया पर लग रहा है तहाज आता है कि तूरे देव प्रत्यक्ष देवता है इसलिए जब सूरे ग्रहन लगता है तब सूतक काल 12 गंटे पहले ते शुरू हो जाता है कहा जाता है कि सूतक काल के दोरान मांगलिक कारे नहीं करने चाहते है केंदरी ये संस्कृत विश्विध्याले पूरी के जोतिशाचारे डॉक्टर गणिश मिश्टर के अनुसार 8 अपरेल को सूरे ग्रहन रात 9 बचकर 12 मिनिट से शुरू हो रहा है और ये देज रात 1 बचकर 25 मिनिट तक रहेगा चुकि ये भारत में नहीं दिखाई देगा इसलिए सूतकाल भी मानने नहीं होगा अब जानेंगे कि सूरे ग्रहन कहां कहां दिखाई देगा नासा की वेबसाइट के मताबिक टोटल सोलर एकलिफ्स नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएर्स, कैनेदा और साउथ स्पैसिफिक ओशियन में फोर्ड रूप से दिखाई देगा ग्रहन को देखने के लिए कुछ सेफटी ग्राइडलाइन्स फॉलो करने होते हैं नासा के मताबिक सूरे ग्रहन को नगन आखोस से देखने से सीवियर आई इंजरी हो सकती है ग्रहन को देखने के लिए एकलिफ्स ग्लासिस या सोलर फिल्टर्स जरूरी हैं अगर आपके पास खास ग्लासिस नहीं है तो आप इंडिरेक्ट व्यूइंग मैथेड अपना सकते हैं यानि सूरे को सीधे तोर पर ना देखें पिन होल प्रोजेक्टर का इस्तिमाल इसके लिए किया जा सकता है एकलिफ्स ग्लास पहने हुए camera lens, telescope, binoculars या किसी optical device का इस्तिमाल ना करें एक्सपर्ट्स मानते हैं कि ऐसा करने से आँखों को गंभील नुकसान पहुच करता है इसके अलावा NASA skin safety की भी सला देता है ग्रहेंड के दौरान आप संस्क्रीन लगा कर भी बाहर लिकले हाट या कैप पहने, ऐसे कप्रे पहने जिन से आपकी skin direct धूट के contact में ना आए ओनलाइन कैसे देखें अब ओनलाइन ग्रहेंड को देख सकते हैं, NASA इस सब ब्रॉटकास्ट करेगा, आप YouTube चानल और NASA की वेबसाइट पर देख सकते कल साल का पहला सूरिग्राण है और 54 साल बाद ये पूर्ण सूरिग्राण है, हाला की भारत में इस सूरिग्राण का कोई असर नहीं होगा, जो सचारेों की माने, तो कई रासियों पर इस सूरिग्राण का असर हो सकता है वही दूसरी तरफ भारत के जो दूसरे देश है किनकिन देशों में इस सूर्य ग्रहन का असर होगा जानिये इस रिपोर्ट में इस दौरान सूर्य चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिति बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूरे का प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूरे ग्रहन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूरे ग्रहन दिखेगा ये ग्रहन आठ अप्रैल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रहन का मद्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रहन होगा सूरे ग्रहन की अबधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक जहां सूरे ग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जैसा कि आप सुभी जानते कि यहाँ ईतरी ही आठश तारिको 54 साल बाद कोने आ रहा है सूरी खराण और सूरी खरने knocked झब होता है तो स्रहिक होता है कि जब राभू की स्रम्पृ द्रिष्टी सूरी पर मन जब होता है सूरी क्रहन असठर आमाँश Sig गांन है जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनिड़ा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई या तयात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तिती बनती है सूमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया हैं जिन दास्यों पर भी इसका असर है देश्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर ग्रात में नोब इसकर बाराग में उसके तक कर समय है इस समय रहेगा देहर का लिखिए बाहा के देशों में नहीं है लेकिन कु अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्राइन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्राइन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट उत्षचारियों के मुताबिक राशियों पर इसका असर होगा किन किन देशों में सूर्य ग्रहन दिखने वाला है आई इस रिपोर्ट के सरगे हम आपको दिखाते हैं इस दोरान सूर्य चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रहन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूर्य ग्रहन दिखेगा ये ग्रहन आठ अप्रैल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रहन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेंड होगा सूरे ग्रेंड की अवधी पांच खंटे दस मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक जहा सूरी ग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरी ग्रहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरी ग्रहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रहन की स्तिती बनती है सूमवर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रहन चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दाशियों पर भी इसका असर है लिश्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दूसार जो ही यहां पर ग्राथ में नौ बज़ पर बारा में तरके और ग्यारा विश्टर सटावल में तक कर समय इस समय रहें रहें का लिए बाहा के दे अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंट के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंट के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंट के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपॉर्ट न ये गरहन बेहत खास माना जा रहा है, क्योंकि ये एक पूर्ण सूरिय गरहन होगा और करीब 5 घंटे 10 मिनट का होगा, जिसका संयों करीब 54 साल बाद बन रहा है. भारत्य समय के अनुसार सूर्य ग्रहन रात 9 बज कर 12 मिनट से शुरू होगा और देर रात 2 बज कर 22 मिनट पर समाप्त होगा जब ये सूर्य ग्रहन लगेगा तब भारत में रात होगी इसलिए सूर्य ग्रहन का सूतक काल भारत में मानने नहीं होगा लेकिन आपको खास साफधानिया बरतनी चाहिए दूसरा प्रेग्नेंड बुमन इस्पेशली जो गर्वती महलाएं होती है उनको ग्रहन के शमय कुछ काटना नहीं चाहिए तोड़ना नहीं चाहिए शिले हुए वस्त्र को धारण नहीं करना चाहिए, काटना नहीं है, तोड़ना नहीं है, शिले हुए वस्त्र को धारण नहीं करना है, तेज आवाज में भोलना नहीं है, तेज आवाज में टीवी इत्यादी नहीं देखना है, कुछ सिलना इत्यादी नहीं है, इसका सूर्य ग्रहन अमेरिका, कनाडा, कोलंबिया, विनेजुएला, आयर्लेंड, पुर्थगाल, नौर्वे, परामा, रूस, बहामास, पर्चिमी यूरोप, पैसिफिक, अट्लांटिक और आर्क्टिक में दिखेगा। सूर्य ग्रहन की खास बात ये है, कि ये करीब 5 घंटे 10 मिनट का होगा, और करीब 7 मिनट से ज्यादा समय तक सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर नहीं पड़ेगा, यानि 7 मिनट तक सर्व ग्रास रहेगा, और धर्ती पूरी तरह से अंदकार में। वैग्यारिकों की माने तो इस तरह का सूर्य ग्रहन आज से करीब 54 साल पहले लगा था। इस पूर्ण सूर्य ग्रहन की शुरुवात दक्षिन प्रशांत महासागर से होगी, इस से पहले इस तरह का सूर्य ग्रहन 1970 में दिखा था, और अगली बार साल 2078 में दिखेगा। इस ग्रहन का प्रभाव अगले एक महिने तक दुनिया पर पड़ेगा, अलग-अलग राश्यों पर भी इसका प्रभाव दिखाई देगा। अब बात कर लेते हैं कौनसी वो राशिय रहेंगी जिनके लिए ये सूर्य ग्रहन जो है नकरापनर प्रभाव दे सकता है क्योंकि मीन राशी रेवती नक्षत्र में लग रहा है तो मीन राशी के जात्रकों को इस समय पर बहुत साथा साथान रहने की जरूरत है इसके अलावा रेवती नक्षत्र में जिन जात्रकों ने जनम लिया है उन लोगों को साथान रहने की जरूरत है अब सबसे पहले राशी की बात कर लेते हैं जन लोगों को साफधानी इस दोरान बरतने के जूरत है वो है विरशिब राशी आप लोगों को खास तौर से अपने स्वास्त का ध्यान रखने के विशकता है स्वास्त में गड़बडी हो सकती है इसके लावा भाई बेहनों से कहा सुनी भी हो सकती है तो इस समय पर ध्यान जरूर रखके चलिए अपनी वानी पर ध्यान रखके चलिए महीपर करक राशी के जातकों को खासतोर से ध्यान रखने के विशकता है एपनी संतान के स्वास्त का ध्यान रखने के वेशकता है और इस चीज को भी ध्यान रखके चलेगा कि अगर आप लव रेलेशनशिप में हैं तो लव रेलेशनशिप इस सब पे स्कॉईल हो सकता है वही पर अगर हम बात करें अगली राशी की तो मकर राशी वालों के लिए ये समय काफी हद तक मिला जुला रहेगा, ऐसा नहीं कहूंगी कि बहुत बुरा रहेगा, मिला जुला रहेगा, मगर यहां पर आपको खास तोर से अपने धन का जो है, वो बहुत ध्यान रखने की जूरता है, अगर आप कही भार जा रहे हैं, तो घर पे सही तरीके से ताले लगा के जाएगा, नहीं तो चोरी चकारी का डर बढ़ सकता है, अगर आप भार भी जा रहे तो पिक पॉकेट से बचके रहेगा, और इसके अलावा अगर हम बात करें कुम्ब और मीन की, तो कुम्ब राशी के जातकों को बिलकुल ध्यान र पड़ेगा, दुनिया भर में इस सूर्य ग्रहन से राजनीतिक रूप से भयंकर उथल पुथल मच सकती है, शेयर बाजार और दुनिया भर की आर्थिक इस्तिती हिल सकती है, ये परिवर्तन विश्व भर में यूद और विसफोर्ट का संकेत दी रहा है, बिरो रिपोर्ट चले, यहां रुखेंगे एक छोड़ा सुपरे के लिए खबरे लगाता आजारे है आठ अप्रेल 2024 को दुनिया भर में कई जगों पर टोटल सोलर एकलिप्स यानी पूर्ड सूरे ग्रहन दिखाई देगा सूरे ग्रहन एक खबोल ये घटना है, इसकी वैज्ञानिक और धार में खमानेता है नासा की वेबसाइट से मिली जानकारी के अनुसार, भारती इस समय के अनुसार आठ अप्रेल को पढ़ने वाला ग्रहन नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएस और कैनदा में दिखाई देगा आपको ये जानकारी होगी कि पूर सूरे ग्रहन तब दिखाई देता है, जब चंद्रमा सूरे और प्रिथवी के बीच आ जाता है इस दौरान प्रिथवी से सूरे दिखाई नहीं देगा, एक सूपिचास्ती किलोमीटर के इलाके में पूर रूप से अंधेर अचा जाएगा, यानी टोट्रालिटी की स्थिती बन जाएगी पूरे ग्रहन का समय धाई घंटे का है, लेकिन टोटालिटी का समय चार मिनित है भारत में दिखाई देगा ग्रहन भारत में सूरे ग्रहन के सिर्फ विज्यानिक माईने ही नहीं, बलकि धार्मिक माईने भी हैं अमारे देश में ग्रहन से पहले लगने वाले सूतक काल को भी लोग मारते हैं हिंदू पंचान के अनुसार साल 2024 में लगने वाला पहला सूरे ग्रहन चैत्रमात की अमावस्या पर लग रहा है कहा जाता है कि सूरे देव प्रत्यक्ष देवता है इसलिए जब सूरे ग्रहन लगता है तब सूतक काल 12 गंटे पहले ते शुरू हो जाता है कहा जाता है कि सूतक काल के दौरान मांगली कारे नहीं करने चाहिए केंदरी ये संस्कृत विश्विध्याले पूरी के जोतिशाचारे डॉक्टर गणेश मिष्ट के अनसार 8 अपरेल को सूरे ग्रहन रात 9 बचकर 12 मिनिट से शुरू हो रहा है और ये देज रात 1 बचकर 25 मिनिट तक रहेगा चुकि अभारत में नहीं दिखाई देगा इसलिए सूतकाल भी मानने नहीं होगा अब जानेंगे कि सूरे ग्रहन कहां कहां दिखाई देगा नासा की वेबसाइट के मताबिक टोटल सोलर एकलिप्स नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएस, कैनेडा और साथ स्पैसिफिक ओशें में फोर्ड रूप से दिखाई देगा ग्रहन को देखने के लिए कुछ सेफटी गाइडलाइन्स फॉलो करने होते हैं नासा के मताबिक सूरे ग्रहन को नगन आखोस से देखने से सीवियर आई इंज्यूरी हो सकती है ग्रहन को देखने के लिए एकलिप्स ग्लासिस या सोलर फिल्टर्स जरूरी हैं अगर आपके पास खास ग्लासिस नहीं है तो आप इंडिरेक्ट व्यूइंग मैथेड अपना सकते हैं यानि सूरे को सीधे तोर पर ना देखें पिन होल प्रोजेक्टर का इस्तिमाल इसके लिए किया जा सकता है एकलिप्स ग्लास पहने हुए कैमरा लेंज, टेलेस्कोब, बानकुलर्स या किसी ओप्टिकल जवाइस का इस्तिमाल ना करें एक्सपर्ट्स मानते हैं कि ऐसा करने से आँखों को गंभील नुकसान पहुच करता है इसके अलावा नासा स्क्रीन सेस्टी की भी सला देता है ग्रैंड के दौरान आप संस्क्रीन लगा कर भी बाहर लिकले हाट या कब पहने, ऐसे कपड़े पहने जिनसे आपकी स्क्रीन डिरेक्ट धूट के कॉन्टेक्ट्स में ना आए ओनलाइन कैसे देखें, आप ओनलाइन ध्रहन को देख सकते हैं, नासा इसका ब्रॉडकास्ट करेगा, आप यूट्यूब चानल और नासा की वेबसाइट पर देख सकते हैं कल साल का पहला सूरिग्राण है और 54 साल बाद ये पूर्ण सूरिग्राण है, हालांकि भारत में इस सूरिग्राण का कोई असर नहीं होगा, जो सचारेओ की माने, तो कई रासियों पर इस सूरिग्राण का असर हो सकता है, वही दूसरी तरफ, भारत के जो दूसरे देश है किन-किन देशों में इस सूर्य ग्रहन का असर होगा, जानिए इस रिपोर्ट में इस दौरान सूर्य चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंद्रमा की पून च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूरे ग्रेन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूरे ग्रेहन दिखेगा ये ग्रेहन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेहन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पून सूरे ग्रेहन होगा सूरे ग्रेंड की अवदी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेंड का सुतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक जहां सूरे ग्रेंड लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जैसा कि आप सुभी जानते हैं कि 8 तारिकों 54 साल बाद होने आ रहा है सूरे ग्रेंड और सूरे ग्रेंड जब होता है तो सभी बता है जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनेडा,ups, अमेरिका, माकसिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाईया तयात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वजह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तिती बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है तो और कुछ रासिया हैं जिन दाजियों पर भी इसका असर है दिंसास परले एक समय आ लेंगी कि भारतिया पराइक साथ जो ही यहाँ पर रात में वेज़कर बाराइक फतर जो कि और गयारा सटाव्य कि अजय कर समय इस समय रहेदार को यह वह कि यह एग्या पर पर क्रृत का अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंट के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंट के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंट के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है Bureau Report News 18 कल साल का पहला सूरिग्रहन होने जा रहा है 54 साल बाद पून सूरिग्रहन होने वाला है आला कि भारत में इसका असर देखने को नहीं मिलेगा लेकिन जो तुशाचारियों के मताबिक राशियों पर इसका असर होगा किन-किन देशों में सूर्य ग्रहन दिखने वाला है आई इस रिपोर्ट के सरके हम आपको दिखाते हैं इस दोरान सूर्य चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रहन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूर्य ग्रहन दिखेगा ये ग्रहन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रहन का मद्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूर्य ग्रहन होगा सूरे ग्रेंड की अवदी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेंड का सुतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरे ग्रेंड लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तितीब बनती है सूमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासियां है जिन दार्शियों पर भी इसका असर है रिष्टा से पर्ले एक समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर डात्मेनों विश्टर बाराग में उसके और ग्यारा विश्टर सक्ताव में तक कर समय इस समय रहेगा का लिखिए बाहा अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंट के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंट के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंट के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट नि ये गरहन बहत खास माना जा रहा है क्योंकि ये एक पूर्ण सूरिय गरहन होगा और करीब पांच घंटे दस मिनट का होगा जिसका संयोग करीब 54 साल बाद बन रहा है भारतिय समय के अनुसार सूर्य ग्रहन रात 9 बज कर 12 मिनट से शुरू होगा और देर रात 2 बज कर 22 मिनट पर समाप्त होगा जब ये सूर्य ग्रहन लगेगा तब भारत में रात होगी इसलिए सूर्य ग्रहन का सूतक काल भारत में मानने नहीं होगा लेकिन आपको खास साफधानिया बरतनी चाहिए नहीं देखना चाहिए इसको ध्यान रखेगा दूसरा प्रेग्नेंड वुमन इस्पेशली जो प्रेग्नेंड महलाएं होती है उनको ग्रहन के शमय कुछ काटना नहीं चाहिए तोड़ना नहीं चाहिए शिले हुए वस्त्र को धारण नहीं करना चाहिए काटना नहीं है इस समय पर कोशिश करना है कि कोई धार्मिक गंत इत्यादी का अध्यान किया जाए, अपने मन के अंदर एक पॉजिटिविटी रखा जाए साल का ये पहला सूर्य ग्रहन अमेरिका, कनाडा, कोलंबिया, वेनेजुएला, आयर्लेंड, पुर्थगाल, नौर्वे, परामा, रूस, बहामास, पस्चिमी यूरोप, पैसिफिक, अट्लांटिक और आर्क्टिक में दिखेगा इसलिए इसका प्रभाव भारत में नकारात्मक होगा, नहीं के वराबर होगा, इसमें घबलाने की कोई और शक्ता नहीं है इस सूर्य गरहन की खास बात यह है कि ये करीब 5 घंटे 10 मिनट का होगा, और करीब 7 मिनट से ज्यादा समय तक सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर नहीं पड़ेगा यानी 7 मिनट तक सर्व गरास रहेगा और धर्ती पूरी तरह से अंदकार में वैग्यारिकों की माने तो इस तरह का सूर्य गरहन आज से करीब 54 साल पहले लगा था इस पूर्ण सूर्य गरहन की शुरुवात दक्षिन प्रशांत महासागर से होगी इस से पहले इस तरह का सूर्य गरहन 1970 में दिखा था और अगली बार साल 2078 में दिखेगा इस गरहन का प्रभाव अगले एक महिने तक दुनिया पर पड़ेगा अलग-अलग राश्यों पर भी इसका प्रभाव दिखाई देगा ये सूर्य गरहन कर्क, कन्या, व्रश्चिक, कुम्ब और मीन राशी के लिए मध्यम फलदाई रहेगा विर्शब, मिथुन, तुला और मकर राशी के लिए ये परिणाम उत्तम होंगे मही मेश, सिंग और धनु राशी वालों को विशेश साब्धानी रखनी होगी अब बात कर लेते हैं कौनसी वो राशी रहेंगी जिनके लिए ये सूर्य गरहन जो है नकरातनक प्रभाव दे सकता है क्योंकि मीन राशी रेवती नक्षत्र में लग रहा है तो मीन राशी के जात्तकों को इस समय पर बहुँँ साथान रहने की जरूरत है इसके अलावा रेवती नक्षत्र में जिन जात्तकों ने जनम लिया है उन लोगों को साबधान रहने की जोड़ता है अब सबसे पहले राशी की बात कर लेते हैं जिन लोगों को साबधानी इस दोरान बरतने की जोड़ता है वो है विरशिब राशी आप लोगों को खास तोर से अपने स्वास्त का ध्यान रखने के विशकता है स्वास्त में गड़बड़ी हो सकती है इसके अलावा भाई बेहनों से एक कहा सुनी भी हो सकती है तो इस समय पर ध्यान जरूर रखके चलिए अपनी वाणी पर ध्यान रखके चलिए वही पर करक राशी के जातकों को खासतोर से ध्यान रखने के विशकता है, अपनी संतान के स्वासत का ध्यान रखने के विशकता है, और इस चीज़ को भी ध्यान रखने के चलिएगा, कि अगर आप लव रिलेशन्शिप में हैं, तो लव रिलेशन्शिप इस सबबे स्पोई सुझाट वह. माई पर अगली राशी के लिए तो आप लोको के लिए कन्य राशी जुने तो घोडा साफ दहानी बरटने Κी की ज़रूरता है अगर आप विवाहत हैं यह यहां है फोलेसी मुश्किलेई आप लोगोगों के लिए आ अगर हम बात करें मकर राशी की इसके लावा तो मकर राशी वाड़ों के लेगे ये समय काफी हद तक मिला जूला रहेगा, ऐसा नहीं कहुंगी के बहुत बुरा रहेगा, मगर यहां पे आपको खास तर से अपने धन का जो है, अगर आप नहीं भाद जारहे हैं, तो घर पे स तो चोट चपेट में आने की समभावना है इसलिए बहुत साफ़ाने से ट्रावलिंग करें सूरिय गरहन का प्रभाव पूरी दुनिया के लोगों पर पड़ेगा दुनिया भर में इस सूरिय गरहन से राजनीतिक रूप से भयंकर उथल-पुथल मच सकती है शेयर बाजार और दुनिया भर की आर्थिक इस्तिती हिल सकती है ये परिवर्तन विश्व भर में यूद और विश्फोर्ट का संकेत दी रहा है बिरो रिपोर्ट न्यूज एटीन चलें यहां रुखेंगे एक छोड़ा सुपरेक के लिए खबरे लगाता आजारे है आठ अप्रेल दोहजार चॉबिस को दुनिया भर में कई जगों पर टोटल सोलर एकलिप्स यानी फोन सूरे ग्रहन दिखाई देगा सूरे ग्रहन एक खबोल ये घटना है इसकी वैज्यानिक और धार्मिक मानेता है नासा की वेबसाइट से मिली जानकारी के अनुसार भारती इस समय के अनुसार आठ अप्रेल को पढ़ने वाला ग्रहन नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएस और कैनादा में दिखाई देगा आपको ये जानकारी होगी कि कोन सूरे ग्रहन तब दिखाई देता है जब चंद्रमा सूरे और प्रिथवी के बीच आ जाता है इस दौरान प्रिथवी से सूरे दिखाई नहीं देगा एक सूपिचास्ती किलोमीटर के इलाके में पूर रूप से अंधेर अचा जाएगा यानी टोट्रालिटी की स्थिती बन जाएगी पूरे ग्रहन का समय धाई घंटे का है लेकिन टोटालिटी का समय चार मिनेट है भारत में दिखाई देगा ग्रहन भारत में सूरे ग्रहन के सिर्फ वैज्यानिक माईने नहीं बलकि धार्मिक माईने भी है अमारे देश में ग्रहण से पहले लगने वाले सूर्टक काल को भी लोग मा अते हैं हिंदू पंचान के अनुसार साल 2024 में लगने वाला पहला सूर्य ग्रहण चैट्रमास की अमावस्य अपर लग रहा है कहा जाता है कि सूरेदेव प्रत्यक्ष देवता है, इसलिए जब सूरेग्रहन लगता है तब सूतक काल 12 घंटे पहले ते शुरू हो जाता है कहा जाता है कि सूतक काल के दौरान मांग लिकारेल नहीं करने चाहे केंदरी ये संस्कृत विश्विध्याले पूरी के जोतिशाचारे डॉक्टर गनेश मिश्टर के अनसार 8 अपरेल को सूरे ग्रहन रात 9 बचकर 12 मिनिट से शुरू हो रहा है और ये देज रात 1 बचकर 25 मिनिट तक रहेगा चुकि ये भारत में नहीं दिखाई देगा इसलिए सूतकाल भी मानने नहीं होगा अब जानेंगे कि सूरे ग्रहन कहां कहां दिखाई देगा नासा की वेबसाइट के मताबिक टोटल सोलर एकलिप्स नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएर्स, कैनेडा और साउथ पैसिफिक ओशियन में फोर्ड रूप से दिखाई देगा ग्रहन को देखने के लिए कुछ सेटी गाइडलाइन्स फॉलो करने होते हैं नासा के मताबिक सूरे ग्रहन को नगन आखोस से देखने से सीवेर आई इंजरी हो सकती है ग्रहन को देखने के लिए एकलिप्स ग्लासिस या सोलर फिल्टर्स जरूरी हैं अगर आपके पास खास ग्लासिस नहीं है तो आप इंडिरेक्ट व्यूइंग मेथेड अपना सकते हैं यानि सूरे को सीधे तोर पर ना देखें पिन होल प्रोजेक्टर का इस्तमाल इसके लिए किया जा सकता है एकलिप्स ग्लास पहने हुए कैमरा लेंज, टेलेस्को, बानकुलर्स या किसी ओप्टिकल जिवाइस का इस्तमाल ना करें एक्सपर्ट्स मानते हैं कि ऐसा करने से आँखों को गंभील नुकसान पहुच करता है इसके अलावा नासा स्किन सेथी की भी सला देता है ग्रेंड के दौरान आप संस्क्रीन लगा कर भी बाहर निखले हाच या कैब पहने, ऐसे कपड़े पहने जिन से आपकी स्के डिरेक्ट धूट के कॉन्टेक्ट में ना आए ऑनलाइन कैसे देखें अब ऑनलाइन द्रहेंड को देख सकते हैं नासा इस सब ब्रॉडकास्ट करेगा आप यूट्यूब चानल और नासा की वेबसाइट पर देख सकते साइमएंडेक्ट डॉट कॉम पर भी स्ट्रीमिंग की जाए थी रानकारी के लिए बता दें कि आठ अप्रेल पो टोटल सोलर एकलिप्स के बाद अगला सूरे बेहें 23 अगस्त को लगेखा इस टॉपिक पर आपका क्या कहाना है हमें कमें सेक्शन में बताए इसी परहें की स्टोरीज के लिए बने रहें न्यूज एडिन इंडिया ओरिशनल के साथ कल साल का पहला सूरिग्राण है और चोवन साल बाद ये पूर्ण सूरिग्राण है भाला की भारत में इस सूरिग्राण का कोई असर नहीं होगा जो सचारे की माने तो कई रासियों पर इस सूरिग्राण का असर हो सकता है वही दूसरी तरब भारत के जो दूसरे देस है किनकिन देसों में इस सूर्य गरण का असर होगा जानिये इस रिपोर्ट में इस दोरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेंड एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूर्य ग्रेंड दिखेगा ये ग्रेंड 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेंड का मद्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेंड होगा सूरे ग्रेंड की अफ़धी 5 घंटे 10 मिनट की होगी हलाकि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरी ग्रेहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरी ग्रेहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरी ग्रेहन को लिकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेहन के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेहन की स्तितीब बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेहन लगने जा रहा है अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है Bureau Report News 18 इस दोरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है। इस सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है। लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है। जिन देशों में सूर्य ग्रहन दिखने वाला है। उनमें कैनेडा, अमेरिका, माकसिको जैसे देश शामिल है। अमेरिका में तो सूर्य ग्रहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है। हवाई यातायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है। जब प्रित्वी, सूर्य और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं, इसकी वजह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है। तब पूर्ण सूर्य ग्रहन की स्तिती बनती है। सुमवर 8 अप्रेल को साल का पहला सूर्य ग्रहन लगेगा। जिन दास्यों पर भी इसका असर है। देशता से पहले समय जान लेंगी कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नों बश्कर बाराग में उसके और ग्यारा ग्रहन का लिए बाहा के देशों में लेगा। अरका ग्रहन के दौराण से बचना चाहिए। साल दोहजार चोबीस का पहला सूरिय गरहन ये गरहन बहुत खास माना जा रहा है क्योंकि ये एक पूर्ण सूरिय गरहन होगा और करीब 5 घंटे 10 मिनट का होगा जिसका संयोग करीब 54 साल बाद बन रहा है भारतिय समय के अनुसार सूर्य ग्रहन रात 9 बज कर 12 मिनट से शुरू होगा और देर रात 2 बज कर 22 मिनट पर समाप्थ होगा जब यह सूर्य ग्रहन लगेगा तब भारत में रात होगी इसलिए सूर्य ग्रहन का सुतक काल भारत में मानने नहीं होगा लेकिन आपको खास साफधानिया बरतनी चाहिए लेकिन चाहिए। इसको ख्यां रखेगा। दूसरा प्रेगनेंड ऊते हैं उनको ग्रहन की समय कुछ काटना नहीं चाहिए तोढ़ना नहीं करना चाहिए। तेज आवाज में भूलना नहीं नहीं देखना है। कुछ सिलना इत्यादी नहीं है, इसका विशेश रूप से ध्यान रखना है, इस समय पर कोशिश करना है कि कोई धार में गन्त इत्यादी का अध्यान किया जाए, अपने मन के अंदर एक पॉजिटिविटी रखा जाए. साल का ये पहला सूर्य ग्रहन, अमेरिका, कनाडा, कोलंबिया, विनेजुएला, आयरलेंड, पुर्थगाल, नौर्वे, परामा, रूस, बाहमास, पश्चिमी युरोप, पैसिफिक, अट्लांटिक और आर्क्टिक में दिखेगा. इसलिए इसका प्रभाव भारत में नकारात्मक होगा, नहीं के वराबर होगा, इसमें घबलाने की कोई और शक्ता नहीं है. इस सूर्य गरहन की खास बात ये है, कि ये करीब 5 घंटे 10 मिनट का होगा, और करीब 7 मिनट से ज्यादा समय तक सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर नहीं पड़ेगा. यानि 7 मिनट तक सर्व गरास रहेगा, और धर्ती पूरी तरह से अंदकार में. वैग्यारिकों की माने तो इस तरह का सूर्य गरहन आज से करीब 54 साल पहले लगा था. इस पूर्ण सूर्य गरहन की शुरुवात दक्षिन प्रशांत महासागर से होगी. इस से पहले इस तरह का सूर्य गरहन 1970 में दिखा था, और अगली बार साल 2078 में दिखेगा. इस गरहन का प्रभाव अगले एक महिने तक दुनिया पर पड़ेगा. अलग-अलग राश्यों पर भी इसका प्रभाव दिखाई देगा. ये सूर्य गरहन कर्क, कन्या, वरिष्चिक, कुम्ब और मीन राशी के लिए मध्यम फलदाई रहेगा. विर्षब, मिथुन, तुला और मकर राशी के लिए ये परिणाम उत्तम होंगे. वही मेश, सिंग और धनु राशी वालों को विशेश साब्धानी रखनी होगी. अब बात कर लेते हैं कौनसी वो राशी रहेंगी जिनके लिए ये सूर्य ग्रहन जो है नकरातनक प्रभाव दे सकता है. क्योंकि मीन राशी रेवती नक्षत्र में लग रहा है, तो मीन राशी के जात्रकों को इस समय पर बहुत साथ साब्धान रहने की जरूरत है. इसके इसके अलावा भाई बहनों से कहा सुनी भी हो सकते है, तो इस समय पर ध्यान ज़रूर रखके चलिए, अपनी वानी पर ध्यान रखके चलिए, वही पर करक राशी के जातकों को खासतोर से ध्यान रखने के विशकता है, अपनी संतान के स्वासत के ध्यान रखने के विशकत या अगर आप बिजनस बिजनस पार्टनर के साथ कर रहे हैं तो इस समय पर थोड़ी सी मुश्किल है आप लोगों के लिए आ सकती है वही पर अगर हम बात करें मकर राशी की इसके लावा तो मकर राशी वा लोग लिए ये समय काफी हद तक अगर यहां पर आपको खास तो इसके अपने अपने धन का जो है वह बहुत थयान की ज़ूरत है अगर आप अब रहे हैं तो घर पर सही तरीके से ताले लगा के जाएगा नहीं तो चोरी चकारी का डर पढ़ सकता है अगर आप बहार भी जा रहे तो पिक पॉकेट से बचके और इसके अलावा अगर हम बात करें कुम्ब और मीन की तो कुम्ब राशी के जातकों को बिल्कुल ध्यान रखने के वशकता है। ये परिवर्तन विश्व भर में यूद और विश्फोर्ट का संकेत दे रहा है। ब्यूरो रिपोर्ट न्यूज एटीन चलें यहां रुकेंगे एक छोड़ा सुपरे के लिए खबरे लगाता आजारे हैं। आठ अप्रेल 2024 को दुनिया भर में कई जगों पर टोटल सोलर एकलिप्स यानी फूर्ण सूरे ग्रहन दिखाई देगा। सूरे ग्रहन एक खबोल ये घटना हैं। इसकी वैज्ञानिक और धार में कमानेता हैं। नासा की वेबसाइट से मिली जानकारी के अनुसार, भारती इस समय के अनुसार आठ अप्रेल को पढ़ने वाला ग्रहन नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएस और कैनदा में दिखाई देगा। आपको ये जानकारी होगी कि कौन सूरे ग्रहन तब दिखाई देता है जब चंद्रमा सूरे और प्रिथवी के बीच आ जाता है। इस दौरान प्रिथवी से सूरे दिखाई नहीं देता। एक सूपिचास्ती किलोमीटर के इलाके में फूर रूप से अंधेरा चाजाएगा। यानी टोटालिटी की स्थिती बन जाएगी। पूरे ग्रहन का समय धाई घंटे का है लेकिन टोटालिटी का समय चार मिनेट है। भारत में दिखाई देगा ग्रहन। केंद्रिय संस्कृत विश्विध्याले पूरी के जोटिशाचारे डॉक्टर गनेश मिष्ट के अनसार 8 अपरेल को सूरे ग्रहन रात 9 बचकर 12 मिनिट से शुरू हो रहा है और यह देज रात 1 बचकर 25 मिनिट तक रहेगा। चुकि यह भारत में नहीं दिखाई देगा इस स्पैसिफिक ओशें में फोर्ड रूप से दिखाई देगा। ग्रहन को देखने के लिए कुछ सेफटी गाइडलाइन्स फॉलो करने होते हैं। नासा के मताबिक सूरे ग्रहन को नगन आखोस से देखने से सीवेर आई इंजरी हो सकती है। ग्रहन को देखने के लिए एकलिप्स ग्लासिस या सोलर फिल्टर्स जरूरी है। अगर आपके पास खास ग्लासिस नहीं है तो आप इंडिरेक्ट व्यूइंग मैथेड अपना सकते हैं यानि सूरे को सीधे तोर पर ना देखें। पिन होल प्रोजेक्टर का इस्तिमाल इसके लिए किया जा सकता है। एकलिप्स ग्लास पहने हुए कामरा लेंस, टेलेस्को, बानकुलर्स या किसी ओप्टिकल दिवाइस का इस्तिमाल ना करें। एक्सपर्ट्स मानते हैं कि ऐसा करने से आँखों को गंभील नुक्सान पहुच करता है। इसके अलावा नासा स्क्रीन सेथी की भी सला देता है। ग्रेंड के दौरान आप संस्क्रीन लगाकर भी बाहर लिकले। हाट या कब पहने। ऐसे कप्रे पहने जिन से आपकी स्क्रीन डिरेक्ट धूट के कांटक्ट में ना आए। ओनलाइन कैसे देखें। आप ओनलाइन ध्रहेंड को देख सकते हैं। नासा इसका ब्रॉडकास्ट करेगा। आप यूट्यूब चानल और नासा की वेबसाइट पर देख सकते। कल साल का पहला सूरिग्राण है और चोवन साल बाद ये पूर्ण सूरिग्राण है, हलांकि भारत में इस सूरिग्राण का कोई असर नहीं होगा, जो सचारेओं की माने तो कई रासियों पर इस सूरिग्राण का असर हो सकता है। वही दूसरी तरब, भारत के जो दूसरे द चंदर्मा पूरी तरह से सूरे का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूरे ग्रेन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है चोवन साल बाद अद्वुद सूरे ग्रेन दिखेगा ये ग्रेन आठ अप्रेल को रात नौ बचकर बारा मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात दो बचकर बाइस मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेंड का मध्य समय रात 11 बच कर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेंड होगा सूरे ग्रेंड की अवधी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरे ग्रेंड लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उन में कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई या तयात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेंड के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेंड की स्तितीब बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेंड लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेंड चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेंड मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेंड लगने जा रहा है और कुछ रासियां हैं जिन दास्यों पर भी इसका असर है देश्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नों विसकर बाराग में उसके और ग्यारा विसकर 17 मिट तक कर समय इस समय रहेज़त रहता लिखिए बाहा के देशों म देश्ट से पहा हुख आए और कि कुछ रासियां है सूर्य घ्रहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी मजचना चाहिए ग्रेहं के दौरान सी-दे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूर घ्रेन collect के बाद गंगा जलसे नहाने को कहा जात बिरो रिपोर्ट न्यूज एटीन इस दोरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूर्य ग्रेन दिखेगा ये ग्रेन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रेन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूर्य ग्रेन होगा सूर्य ग्रेन की अवधी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूर्य ग्रेन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूर्य ग्रेन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूर्य ग्रेन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूर्य ग्रेन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाईया तयात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूर्य और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूर्य ग्रेन की स्तिती बंती है सूमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूर्य ग्रेन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूर्य ग्रेन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूर्य ग्रेन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूर्य ग्रेन लगने जा रहा है और कुछ रासियां हैं जिन दास्यों पर भी इसका असर है देश्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर ग्रात में नोब बाराइब में उसके और ग्यारा विश्टा सटाओं में तक का समय इस समय रहेगा देहर का लिखिए बाहा के अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंट के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंट के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंट के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न् साल दोहजार चोबीस का पहला सूर्य गरहन ये गरहन बहुत खास माना जा रहा है क्योंकि ये एक पूर्ण सूर्य गरहन होगा और करीब पांच घंटे दस मिनट का होगा जिसका संयोग करीब 54 साल बाद बन रहा है भारतिय समय के अनुसार सूर्य गरहन रात 9 बज कर 12 मिनट से शुरू होगा और देर रात 2 बज कर 22 मिनट पर समाप्थ होगा जब ये सूर्य गरहन लगेगा तब भारत में रात होगी इसलिए सूर्य गरहन का सूतक काल भारत में मानने नहीं होगा लेकिन आपको खास साफधानिय बरतनी चाहिए एक तो किसी भी ब्यक्ति को नंगी आक्षे गरहन नहीं देखना चाहिए विकॉज उस टाइम जो सूर्य की रेज आ रही होती जो सूर्य की किरने आ रही होती है उनकी अंदर इतना वेग होता है इतना प्रभाव होता है कि वह आपकी आठ की रोसनी के लिए घातक सिद्ध हो सकते हैं या शरीर पर उनका नकारात्मिक इंपक्त पड़ सकता है इसलिए किसी भी ब्यक्ति को नंगी आक्षे ग्रहन को नहीं देखना चाहिए इसको देहां रखेगा दूसरा प्रेग्नेंड वुमन इस्पेशली जो प्रेग्नेंड महलाएं होती हैं जो गरवती महलाएं होती हैं उनको ग्रहन के शमय कुछ काटना नहीं चाहिए तोड़ना नहीं चाहिए शिले हुए वस्त्र को धारण नहीं करना चाहिए काटना नहीं है तोड़ना नहीं ह सिले हुए वस्त को धारण नहीं करना है, तेज आवाज में भोलना नहीं है, तेज आवाज में टीवी इत्यादी नहीं देखना है, कुछ सिलना इत्यादी नहीं है, इसका विशेशूप्त से ध्यान रखना है, इस समय पर कोशिश करना है कि कोई धार्मिक गंत इत्यादी का साल का ये पहला सूर्य ग्रहन अमेरिका, कनाड़ा, कोलंबिया, विनेजुएला, आयर्लेंड, पुर्थगाल, नौर्वे, परामा, रूस, बाहमास, पस्चिम यूरोप, पैसिफिक, अट्लांटिक और आर्क्टिक में दिखेगा इसलिए इसका प्रभाव भारत में नकारात्मक होगा, नहीं के वराबर होगा, इसमें घबलाने की कोई और शक्ता नहीं है इस सूर्य गरहन की खास बात यह है, कि ये करीब 5 घंटे 10 मिनट का होगा, और करीब 7 मिनट से ज्यादा समय तक सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर नहीं पड़ेगा, यानि 7 मिनट तक सर्व गरास रहेगा, और धर्ती पूरी तरह से अंधकार में, वैज्यारिकों की माने तो इस तरह का सूर्य गरहन आज से करीब 54 साल पहले लगा था, इस पूर्ण सूर्य गरहन की शुरुवात दक्षिन प्रशांत महासागर से होगी, इस से पहले इस तरह का सू 1978 में दिखेगा, इस गरहन का प्रभाव अगले एक महिने तक दुनिया पर पड़ेगा, अलग-अलग राश्यों पर भी इसका प्रभाव दिखाई देगा, ये सूर्य गरहन कर्क, कन्या, व्रश्चिक, कुम्ब और मीन राशी के लिए मध्यम फलदाई रहेगा, व्रशब, मिथुन, तुला और मकर राशी के लिए ये परिणाम उत्तम होंगे, वही मेश, सिंग और धनु राशी वालों को विशेश सापधानी रखनी होगी, अब बात कर लेते हैं कौनसी वो राशी रहेंगी जिनके लिए ये सूर्य ग्रहन जो है नकरातनक प्रभाव दे सकता है, क्योंकि मीन राशी रेवती नक्षतर में लग रहा है, तो मीन राशी के जातकों को इस समय पे बहुत साथा सापधान रहने की जरूरत है, इसके अलावा रेवती नक्षतर में जिन जातकों ने जनम लिया है, उन लोगों को सापधान रहने की जरूरत है, अब सब से पहले पर ध्यान ज़रूर रख के चलिकर कर्क राशी को शहांता हो में अगर आप लोगों के लिस बातने की ज़रूरत है अगर विश्नशनस पाट्निर गीश हो सकते हैं वही पर अगर हम बात करें मकर राशी की इसके लावा तो मकर राशी वालों के लिए ये समें काफी हद तक मिला जुला रहेगा, ऐसा नहीं कहूंगी कि बहुत बुरा रहेगा, मगर यहां पर आपको खास तोर से अपने धन का जो है, वह बहुत ध्यान रखने की जूरता है, अगर आप कही भार जा रहे हैं, तो घर पे सही तरीके से ताले लगा के जाएगा, नहीं तो चोरी चकारी का डर बढ़ सकता है, अगर आप भार भी जा रहे तो पिक पॉकेट से बचके रहेगा, और इसके लावा अगर हम बात करें कुम्ब और मीन की, तो कुम्ब राशी के जातकों को बिल्कुल ध्यान रखने के वशकता है, अगर आप ट्रावलिंग कर रहे हैं, तो चोर चपेट में आने की समभावना है, इसलिए बहुत साफ़धाने से ट्रावलिंग करें सूरिय गरहन का प्रभाव पूरी दुनिया के लोगों पर पड़ेगा, दुनिया भर में इस सूरिय गरहन से राजनीतिक रूप से भयंकर उथल पुथल मच सकती है, शेयर बाजार और दुनिया भर की आर्थिक स्थिति हिल सकती है, ये परिवर्तन विश्व भर में यूद और विस्पोर्ट का संकेत दी रहा है बूरो रिपोर्ट न्यूस 18 चले यहां रुखेंगे एक छोड़ा सुप्रेक लिए खबरे लगाता आ जा रहे हैं आठ अप्रेल 2024 को दुनिया भर में कई जगों पर टोटल सोलर एकलिप्स यानी फूर्ण सूरे ग्रहन दिखाई देगा सूरे ग्रहन एक खगोलिये घगना है इसकी वैज्ञानिक और धार्मिक मानेता है नासा की वेबसाइट से मिली जानकारी के अनुसार भार की इस समय के अनुसार आठ अप्रेल को पढ़ने वाला ग्रहन नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएस और कैनदा में दिखाई देगा आपको यूए जानकारी होगी कि पूर सूरे ग्रहन तब दिखाई देता है जब चंद्रमा सूरे और प्रिथवी के बीच आ जाता है इस दौरान प्रिथवी से सूरे दिखाई नहीं देता 185 किलोमीटर के इलाके में फूर रूप से अंधेर अचा जाएगा यानी टोटालिटी की स्थिती बन जाएगी पूरे ग्रहन का समय धाई घंटे का है लेकिन टोटालिटी का समय चार मिनित है भारत में दिखाई देगा ग्रहन भारत में सूरे ग्रहन के सिर्फ वैज्यानिक माईने ही नहीं बलकि धार्मिक माईने भी हैं अमारे देश में ग्रहन से पहले लगने वाले सूतक काल को भी लोग मारते हैं हिंदु पंचान के अनुसार साल 2024 में लगने वाला पहला सूरे ग्रहन चैत्रमात की अमावस्या पर लग रहा है। कहा जाता है कि सूरे देव प्रत्यक्ष देवता हैं इसलिए जब सूरे ग्रहन लगता है तब सूतक काल 12 गंटे पहले ते शुरू हो जाता है। कहा जाता है कि सूतक काल के दौरान मांगलिक कारे नहीं करने चाहिए केंदरी ये संस्कृत विश्विध्याले पूरी के जोतिशाचारे डॉक्टर गणीश मिश्टर के अनसार 8 अपरेल को सूरे ग्रहन रात 9 बचकर 12 मिनिट से शुरू हो रहा है और ये देज रात 1 बचकर 25 मिनिट तक रहेगा चुकि ये भारत में नहीं दिखाई देगा इसलिए सूतक काल भी मानने नहीं होगा ये है नासा की सलाः अब जानेंगे कि सूरे ग्रहन कहां कहां दिखाई देगा नासा की वेबसाइट के मताबिक टोटल सोलर एकलिफ्स नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएर्स, कैनेडा और साथ स्पैसिफिक ओशियन में फोर्ड रूप से दिखाई देगा ग्रहन को देखने के लिए कुछ सेफटी ग्राइडलाइन्स फॉलो करने होते हैं नासा के मताबिक सूरे ग्रहन को नगन आखोस से देखने से सीवियर आई इंजिरी हो सकती है ग्रहन को देखने के लिए एकलिफ्स ग्लासेस या सोलर फिल्टर्स जरूरी हैं अगर आपके पास खास ग्लासेस नहीं है तो आप इंडिरेक्ट व्यूइंग मैथेड अपना सकते हैं यानि सूरे को सीधे तोर पर ना देखे पिन होल प्रोजेक्टर का इस्तिमाल इसके लिए किया जा सकता है एकलिफ्स ग्लास पहने हुए कैमरा लेंस, टेलेस्कोब, बानकुलर्स या किसी ओप्टिकल डिवाइस का इस्तिमाल ना करें एक्सपर्ट्स मानते हैं कि ऐसा करने से आँखों को गंभील नुखसान पहुच करता है इसके अलावा नासा स्किन सेफ्टी की भी सला देता है ग्रेंड के दौरान आप संस्क्रीन लगा कर भी बाहर लिकले हैच या कैप पहने, ऐसे कप्रे पहने जिनसे आपकी स्किन डिरेक्ट धूट के कॉंटेक्स में ना आए ओनलाइन कैसे देखें, अब ओनलाइन ध्रहेंड को देख सकते हैं, नासा इससा ब्रॉटकास्ट करेगा, आप यूट्यूब चानल और नासा की वेबसाइट पर देख सकते हैं सामएंडेग.com पर भी स्की स्ट्रीमिंग की जाएगी तो कानकारी के लिए बता दें कि आठ अपरेल पो टोटल सोलर एकलिप्स के बाद अगला सूरेग हैं 23 अगस्त को लगेखा, इस टॉपिक पर आपका क्या कहाना है, हमें कमल सेक्शन ना बताएं, इसके पर अभी स्टोरीज के लिए बढ़े रहें, नियूज एदिन इंडिया औरिशनल के साथ. इस दोरान सूरे चंदरमा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है, चंदरमा पूरी तरह से सूरे का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी, और चंदरमा की पून च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा, सूरे ग्रेन एक खगॉल ये घटना है, जोतिश के आप से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है, 54 साल बाद अधबुद सूरे ग्रेहन दिखेगा, ये ग्रेहन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा, इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा, इस सूरे ग्रेहन का मध्य समे रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा, ये पूर्ण सूरे ग्रेहन होगा, सूरे ग्रेहन की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी, हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा, और इसलिए इस ग्रेहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा, भा इसलिए परanda की सूरेश को 50-64 साल बाद में आ रहा है सूरी ग्रेहन को शूरे ग्रेहन का-ट होता जब राहु की सउपूर द्रिष्टी पर होती है तो सूरि ग्रेहन होता है, सूरे ग्रेहन असर हमाय रचुता था माँशवाता आए, सूरвой जिन देशों में सूर्य ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूर्य ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाया तयात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रेहन की स्तिती बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रेहन चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेहन लगने जा रहा है तो और पुछ रासिया ने दाशियों पर भी इसका असर है तेसर से पर्ले एक समझ जालेंगे कि भारतिय परमपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नो वुसके बारा में सब्सक्र और ग्यारा विश्क श्काल में तका समय अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है ये इस रिपोर्ट के सर्गे आम आपको दिखाते है इस दोरान सूर्य चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेंड एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अद्बुद सूरे ग्रेहन दिखेगा ये ग्रेहन 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेहन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेहन होगा सूरे ग्रेहन की अवदी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक चहां सूरी ग्रेहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरी ग्रेहन दिखने वाला है उन में कैनेडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरी ग्रेहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेहन के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेहन की स्तितीब बनती है सूमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दार्शियों पर भी इसका असर है निस्ता से पर्ले एक समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नों बज़तर बारा में चुटके और ग्यारा बज़तर सक्ताव में तक कर समय इस समय रहेगा लिखिए बाहा के दे अमूमन माना जाता है कि सूर्य ग्रेंड के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंड के दौरान सीधे सूर्य को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूर्य ग्रेंड के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट पहला सूर्य ग्रहन, ये ग्रहन बहत खास माना जा रहा है, क्योंकि ये एक पूर्ण सूर्य ग्रहन होगा और करीब 5 घंटे 10 मिनट का होगा, जिसका सैयोग करीब 54 साल बाद बन रहा है। भारत्य समय के अनुसार सूर्य गहन रात 9 बज कर 12 मिनट से शुरू होगा और देरात 2 बज कर 22 मिनट पर समाप्त होगा जब सूर्य ग्रहन लगेगा तब भारत में रात होगी इसी लिए सूपर कम सूतक प्ला प्लाहरत में मानने नहीं होगा लेकिन आपको खास साफधानिया बरतनी चाहिए इसको धहार कोच variety दूसरा प्रेगनेंट महें होते हैं अको ग्रहन के समय कुछ काटना नहीं चाहिए कोटना नहीं करना चाहिए काटना नहीं है रहावाज एकोर नहीं करना है तेच आवाज में झाप नहीं देखना है, कुछ सिलना इत्यादी नहीं है, इसका विशेश रूप से ध्यान रखना है, इस समय पर कोशिश करना है कि कोई धार में गन्त इत्यादी का अध्यान किया जाए, अपने मन के अंदर एक पॉजिटिविटी रखा जाए. साल का ये पहला सूर्य ग्रहन, अमेरिका, कनाडा, कोलंबिया, विनेजुएला, आयरलेंड, पुर्थगाल, नौर्वे, परामा, रूस, बाहमास, पस्चिमी युरोप, पैसिफिक, अट्लांटिक और आर्क्टिक में दिखेगा. इसलिए इसका प्रभाव भारत में नकारात्मक होगा, नहीं के वराबर होगा, इसमें घबलाने की कोई और शक्ता नहीं है. इस सूर्य गरहन की खास बात ये है, कि ये करीब 5 घंटे 10 मिनट का होगा, और करीब 7 मिनट से ज्यादा समय तक सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर नहीं पड़ेगा. यानि 7 मिनट तक सर्व गरास रहेगा, और धर्ती पूरी तरह से अंदकार में. वैग्यारिकों की माने तो इस तरह का सूर्य गरहन आज से करीब 54 साल पहले लगा था. इस पूर्ण सूर्य गरहन की शुरुवात दक्षिन परशांत महासागर से होगी. इस से पहले इस तरह का सूर्य गरहन 1970 में दिखा था और अगली बार साल 2078 में दिखेगा. इस गरहन का प्रभाव अगले एक महिने तक दुनिया पर पड़ेगा. अलग-अलग राश्यों पर भी इसका प्रभाव दिखाई देगा. ये सूर्य गरहन कर्क, कन्या, व्रिष्चिक, कुम्ब और मीन राशी के लिए मध्यम फलदाई रहेगा. विर्षब, मिथुन, तुला और मकर राशी के लिए ये परिणाम उत्तम होंगे. वही मेश, सिंग और धनु राशी वालों को विशेश साब्धानी रखनी होगी. अब बात कर लेते हैं, कौन सी वो राशी रहेंगी, जिनके लिए ये सूर्य ग्रहन जो है, नकरातनक प्रभाव दे सकता है. क्योंकि मीन राशी रेवती नक्षत्र में लग रहा है, तो मीन राशी के जात्रकों को इस समय पर बहुत साथ साब्धान रहने की जरूरत है. बाई बहनों से कहा सुनी भी हो सकता है, तो इस समय पर ध्याण ज़रूर रख के चलएं. पर कर्क राशी के जातकों को थार ने के वुषकता है, अपनी संतान के स्वास्त का द्यान के यह ज़रूरतनी के वुषकता है. या अगर आप बिजनस बिजनस पार्टनर के साथ कर रहे हैं तो इस समय पर थोड़ी सी मुश्किलें आप लोगों के लिए आ सकती हैं और इसके अलावा अगर हम बात करें कुम्ब और मीन की तो कुम्ब राशी के जातकों को बिल्कुल ध्यान रखने के वशकता है अगर आप ट्रावलिंग कर रहे हैं तो चोड़ चपेट में आने की समभावना है इसलिए बहुत साफधाने से ट्रावलिंग करें सूरिय गरहन का प्रभाव पूरी दुनिया के लोगों पर पड़ेगा दुनिया भर में इस सूरिय गरहन से राजनीतिक रूप से भयंकर उथल पुथल मच सकती है शेयर बाजार और दुनिया भर की आर्थिक स्थिति हिल सकती है ये परिवर्तन विश्व भर में यूद और विश्फोर्ट का संकेत दे रहा है ब्यूरो रिपोर्ट न्यूज एटीन चलें यहां रुकेंगे एक छोड़ा सुपरे के लिए खबरे लगाता आजा रहे हैं आठ अप्रेल 2024 को दुनिया भर में कई जगों पर टोटल सोलर एकलिप्स यानी पूर्ण सूरे ग्रहन दिखाई देगा सूरे ग्रहन एक खबोलिये घटना है इसकी वैज्ञानिक और धार्मिक मानेता है नासा की वेबसाइट से मिली जानकारी के अनुसार भार की इस समय के अनुसार आठ अप्रेल को पढ़ने वाला ग्रहन नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएस और कैनदा में दिखाई देगा आपको यूजानकारी होगी कि पूर सूरे ग्रहन तब दिखाई देता है जब चंद्रमा सूरे और प्रिथवी के बीच आ जाता है इस दौरान प्रिथवी से सूरे दिखाई नहीं देता 185 किलोमीटर के इलाके में पूर रूप से अंधेरा चाजाएगा यानी टोटालिटी की स्थिती बन जाएगी पूरे ग्रहन का समय धाई घंटे का है लेकिन टोटालिटी का समय चार मिनेट है भारत में दिखाई देगा ग्रहन भारत में सूरे ग्रहन के सिर्फ वैग्यानिक माईने नहीं बलकि धार्मिक माईने भी है अमारे देश में ग्रहन से पहले लगने वाले सूतक काल को भी लोग मारते हैं हिंदू पंचान के अनुसार साल 2024 में लगने वाला पहला सूरे ग्रहन चैत्रमास की अमावस्या पर लग रहा है तहाँ जाता है कि सूरेधे प्रत्यक्ष देवता है। इसलिए जब सूरे ग्रहन लगता है तब सूतक काल 12 गंटे पहले शुरू हो जाता है। सूतक काल के दौराण मांगलिक कारेिल नहीं करने चाहते है। केंदरी ये संस्कृत विश्विध्याले पूरी के जोतिशाचारे डॉक्टर गनेश मिश्ट के अनसार 8 अपरेल को सूरे ग्रहन रात 9 बचकर 12 मिनिट से शुरू हो रहा है और ये देज रात 1 बचकर 25 मिनिट तक रहेगा चुकि ये भारत में नहीं दिखाई देगा इसलिए सूतकाल भी मानने नहीं होगा अब जानेंगे कि सूरे ग्रहन कहां कहां दिखाई देगा नासा की वेबसाइट के मताबिक टोटल सोलर एकलिप्स नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएस, कैनेडा और साउथ पैसिफिक ओशियन में कोड रूप से दिखाई देगा ग्रहन को देखने के लिए कुछ सेफटी गाइडलाइन्स फॉलो करने होते हैं नासा के मताबिक सूरे ग्रहन को नगन आखोस से देखने से सीवेर आई इंजरी हो सकती है ग्रहन को देखने के लिए एकलिप्स ग्लासिस या सोलर फिल्टर्स जरूरी हैं अगर आपके पास खास ग्लासिस नहीं है तो आप इंडिरेक्ट व्यूइंग मैथेड अपना सकते हैं यानि सूरे को सीधे तौर पर ना देखें पिन होल प्रोजेक्टर का इस्तिमाल इसके लिए किया जा सकता है एकलिप्स ग्लास पहने हुए कैमरा लेंज, टेलेस्को, बानकुलर्स या किसी ओप्टिकल दिवाइस का इस्तिमाल ना करें एक्सपर्ट्स मानते हैं कि ऐसा करने से आँखों को गंभील नुकसान पहुच करता है इसके अलावा नासा स्किन सेस्टी की भी सला देता है ग्रेंड के दौरान आप संस्क्रीन लगा कर भी बाहर लिकले हाट या कब पहने, ऐसे कपड़े पहने जिनसे आपकी स्किन डिरेक्ट धूट के कॉन्टेक्ट में ना आए ओनलाइन कैसे देखें, आप ओनलाइन ध्रहेंड को देख सकते हैं नासा इसका ब्राद कास्ट करेगा, आप यूट्यूब चानल और नासा की वेबसाइट पर देख सकते हैं सामन्देख.com पर भी इसकी स्ट्रीमिंग की जाए तो जानकारी के लिए बता दें कि 8 अपरेल को टोटल सोलर एकलिप्स के बाद अगला सूरेग है, पेज़ अगस्त को लगेखा इस टॉपिक पर आपका क्या कहाना है हमें कमेंट सेक्शन में बताएं इसकी पर देख स्टोरी के लिए बने रहें नूज एडिन इंडिया ओडिशनल्स के साथ कल साल का पहला सूरीगहाण है और 54 साल बाद ये पूर्ण सूरीगहाण है भाला की भारत में सूरीगहाण का कोई असर नहीं होगा जो साचारेओं की माने तो कई रासियों पर इस सूरीगहाण का असर हो सकता है वही दूसरी तरफ भारत के जो दूसरे देश है किनकिन देशों में इस सूरीगहाण का असर होगा जानिये इस रिपोर्ट में इस दौरान सूरीगहाण परत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदरमा पूरी तरह से सूरी का प्रकाश परत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदरमा की पून च्छाया परत्वी पर पड़ेगा सूरीग्रेन एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूरीग्रेन दिखेगा ये ग्रेन 8 अपरेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरीग्रेन का मद्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरीग्रेन होगा सूरीग्रेन की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरीग्रेन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरीग्रेन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है। जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है। पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है। तब पूर सूरे ग्रेंड की स्तितीब बनती है। सुमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेंड लगेगा। 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रेंड। चेतर नवरात से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेंड। मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेंड लगने जा रहा है। और कुछ रासियां हैं जिन रासियों पर भी इसका असर है। रिष्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नों बज़ बाराव में शुक्त के और ग्यारा बज़कर सक्ताव में तक कर समय अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंड के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए। ग्रेंड के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए। शास्त्रों में सूरे ग्रेंड के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है। बिरो रिपोर्ट न्यूस एटीन इस दौरान सूरे चन्दरमा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है। चन्दरमा पूरी तरह से सूरे का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी। और चन्दरमा की पून च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा। सूरे ग्रेंड एक खगौल ये घटना है, जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है, 54 साल बाद अधबुद सूरे ग्रेंड दिखेगा ये ग्रेंड आठ अप्रेल को रात 9 बच कर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा, इसका समापन रात 2 बच कर 22 मिनट पर होगा, इस सूरे ग्रेंड का मध्य समय रात 11 बच कर 47 मिनट पर होगा, ये पूर्ण सूरे ग्रेंड होगा, सूरे ग्रेंड की अवधी 5 गंटे 10 मिनट की होग हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रैन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रैन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक चाहा सूरी ग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वजह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रहन की स्तिती बनती है सूमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रहन चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासियां हैं जिन दास्यों पर भी इसका असर है दिश्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर ग्राथ में नो बज़तर बारा में से तक और ग्यारा बज़तर सताओं में तक कर समय इस समय रहेगा देहर का लिखिए बाहा के अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंट के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंट के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंट के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपॉर्ट न ये गरहन बहत खास माना जा रहा है क्योंकि ये एक पूर्ण सूरिय गरहन होगा और करीब 5 घंटे 10 मिनट का होगा जिसका संयों करीब 54 साल बाद बन रहा है भारतिय समय के अनुसार सूरिय गरहन रात 9 बज कर 12 मिनट से शुरू होगा और देर रात 2 बज कर 22 मिनट पर समाप्थ होगा जब ये सूरिय गरहन लगेगा तब भारत में रात होगी इसलिए सूरिय गरहन का सूतक काल भारत में मानने नहीं होगा लेकिन आपको खास साफधा या बरतनी चाहिए एक तो किसी वी द्यक्ति को नंगी आक्षे ग्रहन नहीं देखना चाहिए विकॉज उस टाइम जो सूरी की रेज आ रही होती हैं उनके अंदर इतना वेग होता है इतना प्रभाव होता है कि वह आपकी आख की रोसनी के लिए घातक सिद्ध हो सकते हैं या शरीर पर उनका नकारात्मिक इंपैक्ट पड़ सकता है इसलिए किसी भी व्यक्ति को नंगी आक्षे ग्रहन को नहीं देखना चाहिए इसको ध्यां रखेगा दूसरा pregnant woman इसकली जो pregnant महलाएं होती हैं जो गरवती महलाएं होती हैं उनको ग्रहन के समय कुछ काटना नहीं चाहिए तोडना नहीं चाहिए शिले हुए वस्त्र को धार नहीं देखना है कुछ सिल्ना इत्यादी नहीं है इसका विशेशूर्ट से ध्यान रखना है इस समय पर कोशिश करना है कि कोई धार्मिक गंत इत्यादी का अध्यान किया जाए अपने मन के अंदर एक पॉजिटिविटी रखा जाए साल का ये पहला सूर्य ग्रहन अमेरिका, कनाडा, कोलंबिया, वेनेजुएला, आयर्लेंड, पुर्थगाल, नौर्वे, परामा, रूस, बहामास, पश्चिमी यूरोप, पैसिफिक, अट्लांटिक और आर्क्टिक में दिखेगा इसलिए इसका प्रभाव भारत में नकारात्मक होगा, नहीं के वराबर होगा, इसमें घबलाने की कोई आउशकता नहीं है इस सूर्य गरहन की खास बात यह है कि ये करीब 5 घणते 10 मिनट का होगा और करीब 7 मिनट से ज्यादा समय तक सूर्य का प्रकाश पिर्थ्वीपर नहीं पड़ेगा यानी 7 मिनट तक सर्व ग्रास रहेगा और धर्ती पूरी तरह से अंदकार में वैज्यारिकों की माने तो इस तरह का सूर्य गरहन आज से करीब 54 साल पहले लगा था इस पूर्ण सूर्य गरहन की शुरुवात दक्षिन प्रशांत महासागर से होगी इस से पहले इस तरह का सूर्य गरहन 1970 में दिखा था और अगली बार साल 2078 में दिखेगा इस गरहन का प्रभाव अगले एक महिने तक दुनिया पर पड़ेगा अलग-अलग राश्यों पर भी इसका प्रभाव दिखाई देगा अब बात कर लेते हैं कौनसी वो राशिय रहेंगी जिनके लिए ये सूर्य गरहन जो है नकरातनक प्रभाव दे सकता है क्योंकि मीन राशी रेवती नक्षतर में लग रहा है तो मीन राशी के जातकों को इस समय पर बहुत साथा साथान रहने की जरूरत है इसके अलावा रेविती नक्षत्र में जिन जातों को ने जनम लिया है उन लोगों को साफधान रहने की जोड़ता है अब सबसे पहले राशी की बात कर लेते हैं जिन लोगों को साफधानी इस दोरान बरतने की जोड़ता है वो है विरशिब राशी आप लोगों को खास तोर से अपने स्वास्त का ध्यान रखने के विशकता है स्वास्त में गड़बड़ी हो सकती है इसके अलावा भाई बेहनों से एक कहा सुनी भी हो सकती है तो इस समय पर ध्यान ज़रूर रखके चलिए अपनी वानी पर ध्यान रखके चलिए वही पर करक राशी के जातकों को खासतोर से ध्यान रखने के विशकता है, अपनी संतान के स्वासत का ध्यान रखने के विशकता है, और इस चीज को भी ध्यान रखने के चलिएगा, कि अगर आप लव रिलेशनशिप में हैं, तो लव रिलेशनशिप इस सब्सक्राइब हो सक वही पर अगर हम बात करें मकर राशी की इसके लावा तो मकर राशी वालों लिए यह समय काफी हद तक मिला जुला रहेगा, ऐसा नहीं कहूंगी कि बहुत बुरा रहेगा, मगर यहां पर आपको खास तोर से अपने धन का जो है वह बहुत ध्यान रखने की जूरते है, अगर आप ट्रावलिंग कर रहे हैं तो चोड़ चपेट में आने की समभावना है, इसलिए बहुत साफ़ धाने से ट्रावलिंग करें सूरिय गरहन का प्रभाव पूरी दुनिया के लोगों पर पड़ेगा, दुनिया भर में इस सूरिय गरहन से राजनीतिक रूप से भयंकर उथल पुथल मच सकती है शेयर बाजार और दुनिया भर की आर्थिक स्थिति हिल सकती है ये परिवर्तन विश्व भर में यूद और विस्पोर्ट का संकेत दी रहा है बिरो रिपोर्ट न्यूज एटीन चले यहां रुकेंगे एक छोड़ा सुपरे के लिए खबरे लगाता आ जा रहे हैं आठ अप्रेल 2024 को दुनिया भर में कई जगों पर टोटल सोलर एकलिप्स यानी फूर्ण सूरे ग्रहन दिखाई देगा सूरे ग्रहन एक खबोल ये घटना है इसकी वैज्ञानिक और धार में खमानेता है नासा की वेबसाइट से मिली जानकारी के अनुसार भारती इस समय के अनुसार आठ अप्रेल को पढ़ने वाला ग्रहन नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएस और कैनदा में दिखाई देगा आपको ये जानकारी होगी कि पूर सूरे ग्रहन तब दिखाई देता है जब चंद्रमा सूरे और प्रिथवी के बीच आ जाता है इस दौरान प्रिथवी से सूरे दिखाई नहीं देता 185 किलोमीटर के इलाके में पूर रूप से अंधेर अचा जाएगा यानी टोट्रालिटी की स्थिती बन जाएगी पूरे ग्रहन का समय धाई घंटे का है लेकिन टोटालिटी का समय चार मिनटे भारत में दिखाई देगा ग्रहन भारत में सूरे ग्रहन के सिर्फ वैज्यानिक माईने ही नहीं बलकि धार्मिक माईने भी है अमारे देश में ग्रहन से पहले लगने वाले सूतक काल को भी लोग माते हैं हिंदू पंचान के अनुसार साल 2024 में लगने वाला पहला सूरे ग्रहन चैर त्रमात की अमावस्य अपर लग रहा है। कहा जाता है कि सूरे देव प्रत्यक्ष देवता है, इसलिए जब सूरे ग्रहन लगता है तब सूतक काल 12 घंटे पहले ते शुरू हो जाता है। कहा जाता है कि सूतक काल के दौरान मांगलिक कारे नहीं करने चाहिए। केंदरी ये संस्कृत विश्विध्याले पूरी के जोतिशाचारे डॉक्टर गणेश मिष्ट के अनसार 8 अपरेल को सूरे ग्रहन रात 9 बचकर 12 मिनिट से शुरू हो रहा है और ये देज रात 1 बचकर 25 मिनिट तक रहेगा। चुकि अभारत में नहीं दिखाई देगा इसलिए सूत तकाल भी मानने नहीं होगा। ये है नासा की सला। अब जानेंगे कि सूरे ग्रहन कहां कहां दिखाई देगा। नासा की वेबसाइट के मताबिक टोटल सोलर एकलिप्स नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएस, कैनेडा और साउथ पैसिफिक ओशें में फोर्ड रूप से दिखाई देगा। ग्रहन को देखने के लिए कुछ सेफटी गाइडलाइन्स फॉलो करने होते हैं। नासा के मताबिक सूरे ग्रहन को नगन आखोस से देखने से सीवेर आई इंजरी हो सकती है। ग्रहन को देखने के लिए एकलिप्स ग्लासिस या सोलर फिल्टर्स जरूरी हैं। अगर आपके पास खास ग्लासिस नहीं है तो आप इंडिरेक्ट व्यूइंग मैथेड अपना सकते हैं। यानि सूरे को सीधे तोर पर ना देखें। पिंट होल प्रोजेक्टर का इस्तिमाल इसके लिए किया जा सकता है। एकलिप्स ग्लास पहने हुए कैमरा लेंज, टेलेस्कोब, बानकुलर्स या किसी ऑप्टिकल दिवाइस का अक्स्तमाल ना करें। एक्सपर्ट्स मानते हैं कि ऐसा करने से आखों को गंभील नुकसान पहुच करता है। इसके अलावा नासा स्किन सेफ्टी की भी सला देता है। ग्रैंड के दौरान आप संस्क्रीन लगा कर भी बाहर लिकले। हाट या कब पहने, ऐसे कप्डे पहने जिनसे आपकी स्किन डिरेक्ट धूट के कॉन्टेक्ट्स में ना आए। ओनलाइन कैसे देखें। अब ओनलाइन ध्रहन को देख सकते हैं। नासा इस सब ब्रादकास्ट करेगा। आप यूट्यूब चानल और नासा की वेबसाइट पर देख सकते। तामएंडेग.com पर भी स्की स्ट्रीमिंग की जाएगी। जानकारी के लिए बता दें कि 8 अपरेल पो टोटल सोलर एकलिप्स के बाद अगला सूरेगों हैं 23 अगस्त को लगेता। उस टॉपिक पर आपका क्या गयाना हैं हमें कमल सेक्शन में बताएं इसी पर अभी स्टोडी से लिए बने रहें न्यूज एदी इंडिया ओडिशनल के साथ। कल साल का पहला सूरिग्राण है और 54 साल बाद ये पूर्ण सूरिग्राण है भाला की भारत में इस सूरिग्राण का कोई असर नहीं होगा जो सचारेओं की माने तो कई रासियों पर इस सूरिग्राण का असर हो सकता है वही दूसरी तरब भारत के जो दूसरे देश है किनक इस दौरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रैन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूर्य ग्रैन दिखेगा ये ग्रैन आठ अप्रैल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रैन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूर्य ग्रैन होगा सूर्य ग्रैन की अवधी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूर्य ग्रैन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रैन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक चहां सूर्य ग्रैन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जैसा कि आप सुभी जानते कि आठ तारिकों 54 साल बाद होने आ रहा है सूरी ग्रैन और सूरी ग्रैन जब होता है तो सखीक मता है कि जब रावू की स्रमपुर द्रिष्टी सूरी पर होती है तो सूरी ग्रैन होता है सूरी ग्रैन अस्तर अमावश कुआता है जिन देशों में सूर्य ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूर्य ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई या तयात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तिती बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया हैं जिन दास्यों पर भी इसका असर है देश्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर ग्रात में नोब इसकर बाराग में उसके और ग्यारा विश्टा सटाल में तक कर समय इस समय रहेगा देहर का लिखिए बाहा के अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंट के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंट के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंट के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न् किन किन देशों में सूरिक रहन दिखने वाला है आई इस रिपोर्ट के सरगे हम आपको दिखाते हैं इस दोरान सूर्य चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूरे ग्रेंड एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूरे ग्रेंड दिखेगा ये ग्रेंड 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेंड का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेंड होगा सूरे ग्रेंड की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोस की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक चाहा सूरी ग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है शासलों के मुताबिक चाहा सूरी ग्रहन लगता है शासलों के मुताबिक चाहा सूरी ग्रहन लगता है शासलों के मुताबिक चाहा सूरी ग्रहन लगता है बचना चाहिए ग्रहन के दौरान सीधे सूरी को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरी ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूज 18 साल दोहजार चोबीस का पहला सूरी ग्रहन ये ग्रहन बेहत खास माना जा रहा है क्योंकि ये एक पूर्ण सूरी ग्रहन होगा और करीब 5 घंटे 10 मिनट का होगा जिसका संयोग करीब 54 साल बाद बन रहा है भारत्य समय के अनुसार सूरी ग्रहन रात 9 बज कर 12 मिनट से शुरू होगा और देर रात 2 बज कर 22 मिनट पर समाप्थ होगा जब ये सूरी ग्रहन लगेगा तब भारत में रात होगी इसलिए सूरी ग्रहन का सूतक काल भारत में मानने नहीं होगा लेकिन आपको खास साफधानिय बरतनी चाहिए एक तो किसी भी द्यक्ति को नंगी आक से ग्रहन नहीं देखना चाहिए विकाज उस टाइम जो सूरी की रेज आ रही होती हैं उनके अंदर इतना वेग होता है इतना प्रभाव होता है कि वह आपकी आठ की रोसनी के लिए घातक सिद्ध हो सकते हैं या शरीर पर उनका नकारात्मिक इंपैक्ट पड़ सकता है इसलिए किसी भी व्यक्ति को नंगी आठ्षे ग्रहन को नहीं देखना चाहिए दूसरा pregnant woman especially जो pregnant लाइन होती हैं जो गरवती महलाइन होती हैं उनको ग्रहंड के समये कुछ काटना नहीं चाहिए काटना नहीं करना चाहिए काटना नहीं है तोड़ना नहीं है लहीए बश्थ को धारन नहीं करना है तेच आवाज में भोलना नहीं है तेज आवाज में टीवी इत्यादी नहीं देखना है, कुछ सिलना इत्यादी नहीं है, इसका विशेश रूप से ध्यान रखना है, इस समय पर कोशिश करना है कि कोई धार्मिक गंत इत्यादी का अध्यान किया जाए, अपने मन के अंदर एक पॉजिटिविटी रखा जाए और आर्क्टिक में दिखेगा, इस लिए इसका प्रभाव भारत में नकारात्मक होगा, नहीं के वराबर होगा, इसमें घबलाने की कोई और शक्ता नहीं है, जै विश्वादा सूतक काल का असर भारत में नहीं होगा, सूतक का असर जो भी होगा वह बिदेश सब जगा नहीं होता, जहां ग्रहन लगेगा, जिस कंट्री में, जिस देश में ग्रहन लगेगा, वहीं सूतक प्रभावी होगा इस सूर्य गरहन की खास बात ये है कि ये करीब 5 घंटे 10 मिनट का होगा और करीब 7 मिनट से ज्यादा समय तक सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर नहीं पड़ेगा यानि 7 मिनट तक सर्व गरास रहेगा और धर्ती पूरी तरह से अंदकार में वैज्यारिकों की माने तो इस तरह का सूर्य गरहन आज से करीब 54 साल पहले लगा था इस पूर्ण सूर्य गरहन की शुरुवात दक्षिन प्रशांत महासागर से होगी इस से पहले इस तरह का सूर्य गरहन 1970 में दिखा था और अगली बार साल 2078 में दिखेगा इस ग्रहन का प्रभाव अगले एक महिने तक दुनिया पर पड़ेगा अलग-अलग राश्यों पर भी इसका प्रभाव दिखाई देगा ये सूर्य ग्रहन कर्क, कन्या, वर्ष्चिक, कुम्ब और मीन राशी के लिए मध्यम फलदाई रहेगा विर्षब, मिथुन, तुला और मकर राशी के लिए ये परिणाम उत्तम होंगे वही मेश, सिंग और धनु राशी वालों को विशेश सापधानी रखनी होगी अब बात कर लेते हैं कौनसी वो राशी रहेंगी जिनके लिए ये सूर्य ग्रहन जो है नकरात्नक प्रभाव दे सकता है क्योंकि मीन राशी रेवती नक्षत्र में लग रहा है तो मीन राशी के जात्रकों को इस समय पर बहुत साथान रहने की जरूरत है इसके अलावा रेवती नक्षत्र में जिन जात्रकों ने जनम लिया है उन लोगों को साबधान रहने की जोड़ता है अब सब से पहले राशी की बात कर लेते हैं जिन लोगों को साबधानी इस दोरान बरतने की जोड़ता है वो है वरिशिब राशी आप लोगों को खास तोर से अपने स्वास्त का ध्यान रखने के विशकता है स्वास्त में गड़बड़ी हो सकती है इसके अलावा भाई बेहनों से कहा सुनी भी हो सकती है तो इस समय पे ध्यान जरूर रखके चलिए अपनी वाणी पे ध्यान रखके चलिए वही पर करक राशी के जातकों को खासतोर से ध्यान रखने के विशकता है अपनी संतान के स्वासत का ध्यान रखने के विशकता है और इस चीज को भी ध्यान रखने के चलिएगा कि अगर आप लव रिलेशनशिप में हैं तो लव रिलेशनशिप इस सब्सक्राइब हो सकता है वही पर अगर हम बात करें अगली राशी की तो आप लोगों के लिए करने राशी जो है थोड़ा सा आप धानी बरतने की ज़रूरत है अगर आप विवाहत है या अगर आप बिसनस बिसनस पार्टनर के साथ कर रहे हैं तो इस समय पर थोड़ी सी मुश्किले आप लोगों के आ सकती है वही पर अगर हम बात करें मकर राशी की इसके लावा तो मकर राशी वालोग लिए ये समय काफी हद तक मिला जुला रहेगा ऐसा नहीं कहूंगी कि बहुत बुरा रहेगा मिला जुला रहेगा मगर यहां पर आपको खास तोर से अपने धन का जो है वो बहुत ध् प्रफाव पूरी दुनिया के लोगों पर पड़ेगा दुनिया भर में इस सूर्य ग्रहन से राजनीतिक रूप से भयंकर उथल-पुथल मच सकती है शेयर बाजार और दुनिया भर की आर्थिक इस्तिती हिल सकती है ये परिवर्तन विश्व भर में यूद और विश्फोर्ट का संकेत दे रहा है बिरो रिपोर्ट न्यूज एटीन चलें यहां रुकेंगे एक छोड़ा सुपरे के लिए खबरे लगाता आजा रहे है आठ अप्रेल 2024 को दुनिया भर में कई जगों पर टोटल सोलर एकलिप्स यानी फूर्ण सूरे ग्रहन दिखाई देगा सूरे ग्रहन एक खगोली घगना है इसकी वैज्ञानिक और धार्मिक मानेता है नासा की वेबसाइट से मिली जानकारी के अनुसार भारती इस समय के अनुसार आज अप्रेल को पढ़ने वाला ग्रहन नौर्थ हमारिका, मैक्सिको, यूएस और कैनदा में दिखाई देगा आपको यूए जानकारी होगी कि पूर सूरे ग्रहन तब दिखाई देता है जब चंद्रमा सूरे और प्रिथवी के बीच आ जाता है इस दौरान प्रिथवी से सूरे दिखाई नहीं देता एकसुपिचास्ती किलोमीटर के इलाके में पूर रूप से अंधेर अचा जाएगा यानी टोटालिटी की स्थिती बन जाएगी पूरे ग्रहन का समय धाई धंटे का हैं लेकिन टोटालिटी का समय चार मिनिक है भारत में दिखाई देगा ग्रहन भारत में सूरे ग्रहन के सिर्फ वैज्यानिक माईने ही नहीं बलकि धार्मिक माईने भी हैं अमारे देश में ग्रहन से पहले लगने वाले सूतक काल को भी लोग मारते हैं हिंदु पंचान के अनुसार साल 2024 में लगने वाला पहला सूरे ग्रहन चैर त्रमात की अमावस्य अपर लग रहा है। कहा जाता है कि सूरे देव प्रत्यक्ष देवता है, इसलिए जब सूरे ग्रहन लगता है तब सूतक काल 12 घंटे पहले ते शुरू हो जाता है। कहा जाता है कि सूतक काल के दौरान मांगलिक कारे नहीं करने चाहिए। केंदरी ये संस्कृत विश्विध्याले पूरी के जोतिशाचारे डॉक्टर गणेश मिष्ट के अनुसार 8 अपरेल को सूरे ग्रहन रात 9 बचकर 12 मिनिट से शुरू हो रहा है और ये देज रात 1 बचकर 25 मिनिट तक रहेगा। शुकी अभारत में नहीं दिखाई देगा इसलिए सूतकाल भी मानने नहीं होगा। ये है नासा की सला। अब जानेंगे कि सूरे ग्रहन कहां कहां दिखाई देगा। नासा की वेबसाइट के मताबिक टोटल सोलर एकलिप्स नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएस, कैनेडा और साउथ स्पैसिफिक ओशें में फोर्ड रूप से दिखाई देगा। ग्रहन को देखने के लिए कुछ सेफटी गाइडलाइन्स फॉलो करने होते हैं। नासा के मताबिक सूरे ग्रहन को नगन आखोस से देखने से सीवियर आई इंजरी हो सकती है। ग्रहन को देखने के लिए एकलिप्स ग्लासिस या सोलर फिल्टर्स जरूरी हैं। अगर आपके पास खास ग्लासिस नहीं है तो आप इंडिरेक्ट व्यूइंग मैथेड अपना सकते हैं। यानि सूरे को सीधे तोर पर ना देखें। पेंट होल प्रोजेक्टर का इस्तिमाल इसके लिए किया जा सकता है। एकलिप्स ग्लास पहने हुए कैमरा लेंज, टेलेस्कोब, बानकुलर्स या किसी ऑप्टिकल दिवाइस का अस्तिमाल ना करें। एक्सपर्ट्स मानते हैं कि ऐसा करने से आखों को गंभील नुकसान पहुच करता है। इसके अलावा, नासा स्क्रीन सेस्टी की भी सलाह देता है। ग्रैंड के दौरान आप संस्क्रीन लगा कर भी बाहर लिकले। हाट या कब पहने, ऐसे कपड़े पहने जिनसे आपकी स्क्रीन डिरेक्ट धूट के कॉन्टेक्ट में ना आए। ओनलाइन कैसे देखें। अब ओनलाइन ध्रहन को देख सकते हैं, नासा इसका ब्रॉडकास्ट करेगा। आप यूट्यूब चानल और नासा की वेबसाइट पर देख सकते। timeandig.com पर भी स्ट्रीमिंग की जाएगी। जानकारी के लिए बता दें कि 8 अपरेल पो टोटल सोलर एकलिप्स के बाद अगला सूरेग हैं 23 अगस्त को लगेता। इस टॉपिक पर आपका क्या क्याना है हमें कमल सेक्शन ना बताएं। इसे पर अपिस्टोरी से लिए बने रहें। जानिये इस रिपोर्ट में। इस दौरान सूरे चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है। चंदर्मा पूरी तरह से सूरे का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी। और चंदर्मा की पूर्ण च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा। सूरे ग्रेन एक खगौल ये घटना है। जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है। ये ग्रेन 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा। इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा। इस सूरे ग्रेन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा। ये पूर्ण सूरे ग्रेन होगा। सूरे ग्रेंड की अवधी पांच खंटे दस मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक जहां सूरी ग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रहन को लिकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वजह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तिती बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा चववन साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और पुछ रासिया है जिन दासियों पर भी इसका असर है तरह से पर जालेंगे कि भारतिय परमपरा के दूसार जो ही यहां पर रात में नो बज्टर बाराग में उसके तकी और ग्यारा विश्का सटाव में तका समय इस तो यह रहे दा रहता लिखी यह पाहा के देशों में अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है Bureau Report News 18 इस दौरान सूर्य चंदरमा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है, चंदरमा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदरमा की पूर्ण छाया पृत्वी पर पड़ेगा, सूर्य ग्रेहन एक खगॉल यह घटना है, जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूरे ग्रेहन दिखेगा ये ग्रेहन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेहन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेहन होगा सूरे ग्रेहन की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुदाबिक चहां सूरी ग्रेहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरी ग्रेहन दिखने वाला है उन में कैनेडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरी ग्रेहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेहन के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेहन की स्तितीब बनती है सूमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दार्षियों पर भी इसका असर है देश्टा से परले समय जाल लेंगी कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नों बश्कर बारा में उसके और वियारा विश्कर 17 में तक का समय इस समय रहेज़त रहका लिखी ये पाहा के देशों पुष्टत थनाल अरह पर प्रपिशे समय तक कोई तबाव नहीं है दकी कुछ दासियां है और सूर्ष्ट्ण है रासिव पर उसकर असर जाता है अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंट के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंट के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंट के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है Bureau Report News 18 सूर्य ग्रहन रात 9 बज कर 12 मिनट से शुरू होगा और देरात 2 बज कर 22 मिनट पर समाप्त होगा जब ये सूर्य ग्रहन लगेगा तब भारत में रात होगी इसलिए सूर्य ग्रहन का सूतक काल भारत में मानने नहीं होगा लेकिन आपको खास साफधानिया बरतनी चाहिए एक तो किसी भी ब्यक्ति को नंगी आक्षे ग्रहन नहीं देखना चाहिए विकॉस उस टाइम जो सूरी की रेज आ रही होती है जो सूरी की किरने आ रही होती है उनके अंदर इतना वेग होता है इतना प्रभाव होता है कि वह आपकी आठ की रोसनी के लिए घातक सिद्ध हो सकते है या शरीर पर उनका नकारात्मिक इंपैक्ट पड़ सकता है इसलिए किसी भी ब्यक्ति को नंगी आक्षे ग्रहन को नहीं देखना चाहिए दूसरा प्रेगनेंड वुमन इस्पेशली जो प्रेगनेंड महलाएं होती है जो गर्वती महलाएं होती है उनको ग्रहन के शमय कुछ काटना नहीं चाहिए तोड़ना नहीं चाहिए शिले हुए वस्त्र को धारण नहीं करना चाहिए, काटना नहीं है, तोड़ना नहीं है, शिले हुए वस्त्र को धारण नहीं करना है, तेज आवाज में भोलना नहीं है, तेज आवाज में टीवी इत्यादी नहीं देखना है, कुछ सिलना इत्यादी नहीं है, इसका अमेरिका, कनाडा, कोलंबिया, वेनिजुएला, आयरलेंड, पुर्थगाल, नौर्वे, परामा, रूस, बाहमास, पस्चिमी युरोप, पैसिफिक, अट्लांटिक और आर्क्टिक में दिखेगा। नकारात्मक होगा, नहीं के वराबर होगा, इसमें घबडाने की कोई और शक्ता नहीं है। करीब 7 मिनट से ज्यादा समय तक सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर नहीं पड़ेगा, यानी 7 मिनट तक सर्व गरास रहेगा और धर्ती पूरी तरह से अंदकार में। वैज्यारिकों की माने तो इस तरह का सूर्य गरहन आज से करीब 54 साल पहले लगा था। इस पूर्ण सूर्य गरहन की शुरुवात दक्षिन प्रशांत महासागर से होगी। इस से पहले इस तरह का सूर्य गरहन 1970 में दिखा था और अगली बार साल 2078 में दिखेगा। इस गरहन का प्रभाव अगले एक महिने तक दुनिया पर पड़ेगा। अलग-अलग राश्यों पर भी इसका प्रभाव दिखाई देगा। ये सूर्य गरहन कर्क, कन्या, वरिष्चिक, कुम्ब और मीन राशी के लिए मध्यम फलदाई रहेगा। वर्शब, मिथुन, तुला और मकर राशी के लिए ये परिणाम उत्तम होंगे। वही मेश, सिंग और धनु राशी वालों को विशेश सापधानी रखनी होगी। अगली राशी के लिए करने राशी जो है, थोड़ा सा अब धानी बरतने की ज़रूरता है, अगर आप विवाहत है या अगर आप बिस्न बिस्निस पार्टनर के साथ कर रहे हैं, तो इस समय पर थोड़ी सी मुश्किल है आप लोगों के लिए आ सकती है, वही पर अगर हम बात करें मकर राशी के लावा, तो मकर राशी वालों के लिए ये समय काफी हद तक मिला जुला रहेगा, ऐसा नहीं कहूंगी कि बहुत बढ़ सकता है, अगर आप भार भी जा रहे तो पिक पॉकेट से बचके रहेगा, और इसके लावा अगर हम बात करें कुम्ब और मीन की, तो कुम्ब राशी के जातकों को बिलकुल ध्यान रखने के वशकता है, अगर आप ट्रावलिंग कर रहे हैं, तो चोड़ चपेट मे आने की संभावना है, इसलिए बहुत साब भाने से ट्रावलिंग करें। चलें यहां रुकेंगे एक छोड़ा सुपरे के लिए खबरे लगाता आजारे हैं। नासा की वेबसाइट से मिली जानकारी के अनुसार, भारती इस समय के अनुसार आठ अपरेल को पढ़ने वाला ग्रहन नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएस और कैनदा में दिखाई देगा। आपको यह जानकारी होगी कि कोण सूरे ग्रहन तब दिखाई देता है जब चंद्रमा सूरे और प्रिथवी के बीच आ जाता है। इस दौरान प्रिथवी से सूरे दिखाई नहीं देगा। एक सूपिचास्ती किलोमीटर के इलाके में पूर रूप से अंधेर अचा जाएगा। यानी टोट्रालिटी की स्थिती बन जाएगी। पूरे ग्रहन का समय धाई घंटे का है लेकिन टोटालिटी का समय चार मिनित है। भारत में दिखाई देगा ग्रहन। भारत में सूरे ग्रहन के सिर्फ वैज्यानिक माईने ही नहीं बलकि धार्मिक माईने भी हैं। अमारे देश में ग्रहन से पहले लगने वाले सूतक काल को भी लोग मारते हैं। हिंदू पंचान के अनुसार साल 2024 में लगने वाला पहला सूरे ग्रहन चैत्रमास की अमावस्या पर लग रहा है। कहा जाता है कि तूरे देव प्रत्यक्ष देवता हैं इसलिए जब सूरे ग्रहन लगता है तब सूतक काल 12 गंटे पहले ते शुरू हो जाता है। कहा जाता है कि सूतक काल के दौरान मांगलिक कारे नहीं करने चाहिए। केंदरी ये संस्कृत विश्विध्याले पूरी के जोतिशाचारे डॉक्टर दनीश मिश्ट के अनसार 8 अपरेल को सूरे ग्रहन रात 9 बचकर 12 मिनिट से शुरू हो रहा है और ये देज रात 1 बचकर 25 मिनिट तक रहेगा चुकि ये भारत में नहीं दिखाई देगा इसलिए सूतकाल भी मानने नहीं होगा अब जानेंगे कि सूरे ग्रहन कहां कहां दिखाई देगा नासा की वेबसाइट के मताबिक टोटल सोलर एकलिप्स नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएस, कैनेदा और साल्थ स्पैसिफिक ओशें में कोड रूप से दिखाई देगा ग्रहन को देखने के लिए कुछ सेफटी गाइडलाइन्स फॉलो करने होते हैं नासा के मताबिक सूरे ग्रहन को लगन आखोस से देखने से सीवेर आई इंजरी हो सकती है ग्रहन को देखने के लिए एकलिप्स ग्लासिस या सोलर फिल्टर्स जरूरी हैं अगर आपके पास खास ग्लासिस नहीं है तो आप इंडिरेक्ट व्यूइंग मैथेड अपना सकते हैं यानि सूरे को स्थीधे तोर पर ना देखें पिन होल प्रोजेक्टर का इस्तिमाल इसके लिए किया जा सकता है एकलिप्स ग्लास पहने हुए कैमरा लेंज, टेलेस्को, बानकुलर्स या किसी ओप्टिकल दिवाइस का इस्तिमाल ना करें एक्सपर्ट्स मानते हैं कि ऐसा करने से आँखों को गंभील नुकसान पहुच करता है इसके अलावा नासा स्क्रीन सेथी की भी सला देता है ग्रेंड के दौरान आप संस्क्रीन लगा कर भी बाहर मिखले हाट या कब पहने, ऐसे कप्रे पहने जिनसे आपकी स्क्रीन डिरेक्ट धूट के कॉन्टेक्स में ना आए ओनलाइन कैसे देखें? अब ओनलाइन घ्रेंड को देख सकते हैं नासा इसका ब्रॉड कास्ट करेगा आप यूट्यूब चानल और नासा की वेबसाइट पर देख सकते हैं सामन्देख.com पर भी इसकी स्ट्रीमिंग की जाए तो जानकारी के लिए बता दें कि 8 अपरेल को टोटल सोलर एकलिप्स के बाद अगला सूरेग है 23 अगस्त को लगे था इस टॉपिक पर आपका क्या कहाना है हमें कमें सेक्शन ना बताए इसी पर दी स्टोरी के लिए बने रहे नीवेडी इंडिया ओडिशनल्स के साथ कल साल का पहला सूरिग्राण है और 54 साल बाद ये पूर्ण सूरिग्राण है भाला की भारत में सूरिग्राण का कोई असर नहीं होगा जो सचारेओ की माने तो कई रासियों पर इस सूरिग्राण का असर हो सकता है वही दूसरी तरफ भारत के जो दूसरे देश है किनकिन देशों में इस सूरिग्राण का असर होगा जानिये इस रिपोर्ट में इस दोरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिति बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूरे का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूरे ग्रेन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूरे ग्रेन दिखेगा ये ग्रेन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेन का मद्ध्य समे रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेन होगा सूरे ग्रेन की अवधी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक जहां सूरे ग्रेन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रेन दिखने वाला है उनमें कैनेडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाईया तयात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेन के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेन की स्थिती बंती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दास्यों पर भी इसका असर है तेस्ता से पर्ले आप समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर जात में नोब इसकर बारागी उसे पर जब के और ग्यारा वज़कर सटाल मिट तक कर समय इस तो यह रहेदा बहरता लिखिए अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंट के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंट के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंट के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूज एटीन इस दोरान सूर्य चंदरमा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदरमा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदरमा की पून च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेंड एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूर्य ग्रेंड दिखेगा ये ग्रेंड 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रेंड का मध्य समे रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूर्य ग्रेंड होगा सूर्य ग्रेंड की अवधी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूर्य ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूर्य ग्रेंड लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूर्य ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूर्य ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाईया तयात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेंड के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूर्य और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूर्य ग्रेंड की स्थिती बंती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूर्य ग्रेंड लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूर्य ग्रेंड चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूर्य ग्रेंड मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूर्य ग्रेंड लगने जा रहा है और कुछ रासियां हैं जिन दास्यों पर भी इसका असर है तरह से पर्लें समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दूसार जो ही यहां पर ग्रात्में नोब बाराइब में शुट अब के और ग्यारा विश्का सटाव में तक कर समय इस तवे रहें रहें का लिखी ये बाहा क अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंट के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंट के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंट के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न् साल दोहजार चोबीस का पहला सूर्य गरहन ये गरहन बहुत खास माना जा रहा है क्योंकि ये एक पूर्ण सूर्य गरहन होगा और करीब पांच घंटे दस मिनट का होगा जिसका संयोग करीब 54 साल बाद बन रहा है भारतिय समय के अनुसार सूर्य गरहन रात 9 बज कर 12 मिनट से शुरू होगा और देर रात 2 बज कर 22 मिनट पर समाप्थ होगा जब ये सूर्य गरहन लगेगा तब भारत में रात होगी इसलिए सूर्य गरहन का सूतक काल भारत में मानने नहीं होगा लेकिन आपको खास साफधानिया बरतनी चाहिए एक तो किसी भी व्यक्ति को नंगी आख से गरहन नहीं देखना चाहिए विकॉज उस टाइम जो सूर्य की रेज आ रही होती जो सूर्य की किरने आ रही होती है उनकी अंदर इतना वेग होता है इतना प्रभाव होता है कि वह आपकी आख की रोसनी के लिए घातक सिद्ध हो सकते है या शरीर पर उनका नकारात्मिक इंपक्ट पड़ सकता है इसलिए किसी भी व्यक्ति को नंगी आख्षे ग्रहन को नहीं देखना चाहिए इसको देहां रखेगा parfait दूसरा pregnant women especiallyश जो घर्वती महिलाएं होती है उनको ग्रहन के समय कुछ काटना नहीं चाहिए तोड़ना नहीं चाहिए शिलेहए वस्त्र को धारण नहीं करना चाहिए काटना नहीं है तोड़ना नहीं है शिलेहए वस्त्र को धारण नहीं करना है तेज आवाज में भोलना नहीं है, तेज आवाज में टीवी इत्यादी नहीं देखना है, कुछ सिलना इत्यादी नहीं है, इसका विशेशूर्ट से ध्यान रखना है, इस समय पर कोशिश करना है कि कोई धार्मिक गंत इत्यादी का अध्यान किया जाए, अपने मन के अंदर साल का ये पहला सूर्य ग्रहन अमेरिका, कनाड़ा, कोलंबिया, विनेजुएला, आयर्लेंड, पुर्थगाल, नौर्वे, परामा, रूस, बाहमास, पस्चिम यूरोप, पैसिफिक, अट्लांटिक और आर्क्टिक में दिखेगा इसलिए इसका प्रभाव भारत में नकारात्मक होगा, नहीं के वराबर होगा, इसमें घबलाने की कोई आउशकता नहीं है इस सूर्य गरहन की खास बात ये है, कि ये करीब 5 घंटे 10 मिनट का होगा, और करीब 7 मिनट से ज्यादा समय तक सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर नहीं पड़ेगा, यानि मिनट तक सर्व गरास रहेगा, और धरती पूरी तरह से अंदकार में, वैज्यारिकों की माने तो इस तरह का सूर्य गरहन आज से करीब 54 साल पहले लगा था, इस पूर्ण सूर्य गरहन की शुरुवात दक्षिन प्रशांत महासागर से होगी, इस से पहले इस तरह का सूर् में दिखेगा, इस गरहन का प्रभाव अगले एक महिने तक दुनिया पर पड़ेगा, अलग-अलग राश्यों पर भी इसका प्रभाव दिखाई देगा, ये सूर्य गरहन कर्क, कन्या, व्रश्चिक, कुम्ब और मीन राशी के लिए मध्यम फलदाई रहेगा, व्रशब, म मिथुन, तुला और मकर राशी के लिए ये परिणाम उत्तम होंगे, वही मेश, सिंग और धनु राशी वालों को विशेश सापधानी रखनी होगी, अब बात कर लेते हैं कौनसी वो राशी रहेंगी जिनके लिए ये सूर्य ग्रहन जो है नकरातनक प्रभाव दे सकता है, क्योंकि मीन राशी रेवती नक्षत्र में लग रहा है, तो मीन राशी के जात्रकों को इस समय पे बहुँँ साथा सापधान रहने की जरूरत है, इसके अलावा रेवती नक्षत्र में जिन जात्रकों ने जनम लिया है, उन लोगों को सापधान रहने की जरूरत है, आप तो इस समय पर थोड़ी सी मुश्किल है आप लोगों के लिए आ सकती है वहीं पर अगर हम बात करें मकर राशी के इसके लावा तो मकर राशी वालों के यह समय कافी हद वही रहेंगा इसा नहीं कहुंगे कि बहुत बुरा रहेंगा मगर यहां पे आपको खास्त और से अपने धन का जो है वह बहुत ध्यान रखने की जूड़ता है अगर आप कहीए भार जा रहे हैं तो घर पे सही तरीके से ताले लगाके जाइएगा नहीं तो चोरी चकारी का डर बढ़ सकता है अगर आप भार भी जा रहे तो पिक पॉकेट से बचके रहेगा और इसके लावा अगर हम बात करें कुम्ब और मीन की तो कुम्ब राशी के जातकों को बिलकुल ध्यान रखने के वशकता है अगर आप ट्रावलिंग कर रहे हैं तो चोट चपेट में आने की समभावना है इसलिए बहुत साफ़ाने से ट्रावलिंग करें सूरिय गरहन का प्रभाव पूरी दुनिया के लोगों पर पड़ेगा दुनिया भर में इस सूरिय गरहन से राजनीतिक रूप से भयंकर उथल-पुथल मच सकती है शेयर बाजार और दुनिया भर की आर्थिक स्थिती हिल सकती है ये परिवर्तन विश्व भर में यूद और विस्फोर्ट का संकेत दी रहा है विरो रिपोर्ट न्यूज एटीन चले यहां रुकेंगे एक छोड़ा सुपरे के लिए खबरे लगाता आजा रहे है आठ अप्रेल दुनिया भर में कई जगों पर टोटल सोलर एकलिप्स यानी पूल सूरिय गरहन दिखाई देगा सूरे गरहन एक खबोल ये घरतना है इसकी वैज्यानिक और धार में कमानेता है नासा की वेबसाइट से मिली जानकारी के अनुसार भार की इस समय के अनुसार आठ अप्रेल को पढ़ने वाला गरहन नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएस और कैनदा में दिखाई देगा आपको ये जानकारी होगी कि कूर सूरे गरहन तब दिखाई देता है जब चंद्रमा सूरे और पृत्वी के बीच आ जाता है इस दौरान पृत्वी से सूरे दिखाई नहीं देगा एक सूपिचास्ती किलोमीटर के इलाके में फूर रूप से अंधेर अचा जाएगा यानी टोट्रालिटी की स्थिती बन जाएगी पूरे ग्रहन का समय धाई घंटे का है लेकिन टोटालिटी का समय चार मिनित है भारत में दिखाई देगा ग्रहन भारत में सूरे ग्रहन के सिर्फ वैज्यानिक माईने ही नहीं बलकि धार्मिक माईने भी है अमारे देश में ग्रहन से पहले लगने वाले सूतक काल को भी लोग मारते हैं हिंदू पंचान के अनुसार साल 2024 में लगने वाला पहला सूरे ग्रहन चैत्रमास की अमावस्या पर लग रहा है कहा जाता है कि सूरे देव प्रत्यक्ष देवता है इसलिए जब सूरे ग्रहन लगता है तब सूतक काल 12 गंटे पहले ते शुरू हो जाता है कहा जाता है कि सूतक काल के दौरान मांगलिक कारे नहीं करने चाहिए केंदरी ये संस्कृत विश्विध्याले पूरी के जोतिशाचारे डौक्टर गनेश मिश्टर के अनसार 8 अपरेल को सूरे ग्रहन रात 9 बचकर 12 मिनट से शुरू हो रहा है और ये देर रात 1 बचकर 25 मिनट तक रहेगा चुकि ये भारत में नहीं दिखाई देगा इसलिए सूतक काल भी मानने नहीं होगा अब जानेंगे कि सूरे ग्रहन कहां कहां दिखाई देगा नासा की वेबसाइट के मताबिक टोटल सोलर एकलिफ्स नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएर्स, कानदा और साल्थ पैसिफिक ओशें में फोर्ड रूप से दिखाई देगा ग्रहन को देखने के लिए कुछ सेफटी गाइडलाइन्स फॉलो करने होते हैं नासा के मताबिक सूरे ग्रहन को नगन आखोस से देखने से सीवियर आई इंजिरी हो सकती है ग्रहन को देखने के लिए एकलिफ्स ग्लासिस या सोलर फिल्टर्स जरूरी हैं अगर आपके पास खास ग्लासिस नहीं है तो आप इंडिरेक्ट व्यूइंग मैथेड अपना सकते हैं यानि सूरे को सीधे तोर पर ना देखें पिन होल प्रोजेक्टर का इस्तिमाल इसके लिए किया जा सकता है एकलिफ्स ग्लास पहने हुए कैमरा लेंस, टेलेस्कोब, बानकुलर्स या किसी ओप्टिकल डिवाइस का इस्तिमाल ना करें एक्सपर्ट्स मानते हैं कि ऐसा करने से आँखों को गंभील नुखसान पहुच करता है इसके अलावा नासा स्क्रीन सेफ्टी की भी सला देता है ग्रहेंड के दौरान आप संस्क्रीन लगा कर भी बाहर लिकलें हाट या कब पहने, ऐसे कप्रे पहने जिनसे आपकी स्क्रीन डिरेक्ट धूट के कॉंटेक्स में ना आए ओनलाइन कैसे देखें, आप ओनलाइन ध्रहेंड को देख सकते हैं नासा इसका ब्रादकास्ट करेगा, आप यूट्यूब चैनल और नासा की वेबसाइट पर देख सकते timeandate.com पर भी स्की स्ट्रीमिंग की जाए तू जानकारी के लिए बता दें कि 8 अपरेल को टोटल सोलर एकलिप्स के बाद अगला सूड़े को हैं 23 अगस्त को लगेगा, इस टॉपिक पर आपका क्या कहाना है हमें कमेंट सेक्शन न बताए इसी पर दी स्टोरी से लिए बने रहें नीर वेडी इंडिया ओडिशनल के साथ कल साल का पहला सूरिग्राण है और 54 साल बाद ये पूर्ण सूरिग्राण है हला कि भारत में इस सूरिग्राण का कोई असर नहीं होगा, जो त्साचारेओं की माने तो कई रासियों पर इस सूरिग्राण का असर हो सकता है वही दूसरी तरफ, भारत के जो दूसरे देश है किनकिन देशों में इस सूरिग्राण का असर होगा, जानिये इस रिपोर्ट में इस दौरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूरे का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूरे ग्रेंड एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूरे ग्रेंड दिखेगा ये ग्रेंड 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेंड का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेंड होगा सूरे ग्रेंड की अवधी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक जहां सूरी ग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है वहीं पर इसका मापक की इसका ना लगता है जिन देशों में सूरी ग्रहन दिखने वाला है उनमें कैनीडा, अमेरिका, माकसीको जैसे देश सामिल है अमेरिका में दो सूरी ग्रहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई यातायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वजह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तिती बनती है सुमवर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दास्यों पर भी इसका असर है देश्ता से पहले एक समय जाल लेंगे अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है Bureau Report News 18 खल साल का पहला सूरे ग्रहन होने जा रहा है आया इस रिपोर्ट के सरके हम आपको दिखाते हैं जाता है 54 साल बाद अधबुद सूरे ग्रेहन दिखेगा ये ग्रेहन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेहन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेंड होगा सूरे ग्रेंड की अवदी पांच खंटे दस मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक चाहा सूरी ग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रहन दिखने वाला है उनमें कैनेडा, अमेरिका, माकसीको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई अतायात और ए consistency जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वजह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तितीब बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दार्षियों पर भी इसका असर है दिस्ता से पर्ले एक समय जाल लेंगी कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नों बश्टर बारागी उसके और वियारा विश्टर 17 में तक का समय है इस समय रहेज़त लहन का लिखी ये पाहा के अमूमन माना जाता है कि सूर्य ग्रेंट के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंट के दौरान सीधे सूर्य को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूर्य ग्रेंट के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट पहला सूर्य ग्रहन ये ग्रहन बहुत खास माना जा रहा है क्योंकि ये एक पूर्ण सूर्य ग्रहन होगा और करीब 5 घंटे 10 मिनट का होगा जिसका संयोग करीब 54 साल बाद बन रहा है। लेकिन आपको खास साफधानिय बरतनी चाहिए। देखना चाहिए। इसको ध्यान रखतेगा। दूसरा प्रेग्नेंड बुमन इस्पेशली जो प्रेग्नेंड महलाएं होती हैं जो गर्वती महलाएं होती हैं। उनको ग्रहन के समय कुछ काटना नहीं चाहिए। तोड़ना नहीं चाहिए। शिले हुए वस्त्र को धारण नहीं करना चाहिए। काटना नहीं है। तोड़ना नहीं है। शिले हुए वस्त्र को धारण नहीं करना है। तेज आवाज में भोलना नहीं है। तेज आवाज में टीवी इत्यादी नहीं देखना है। कुछ सिल्ना इत्यादी नहीं है इसका विशेशूर्ट से ध्यान रखना है इस समय पर कोशिश करना है कि कोई धार्मिक गंत इत्यादी का अध्यान किया जाए अपने मन के अंदर एक पॉजिटिविटी रखा जाए साल का ये पहला सूर्य ग्रहन अमेरिका, कनाडा, कोलंबिया, वेनेजुएला, आयर्लेंड, पुर्थगाल, नौर्वे, परामा, रूस, बहामास, पर्चिमी यूरोप, पैसिफिक, अट्लांटिक और आर्क्टिक में दिखेगा इसलिए इसका प्रभाव भारत में नकारात्मक होगा, नहीं के वराबर होगा, इसमें घबडाने की कोई आउशकता नहीं है सूतक काल का असर भारत में नहीं होगा सूतक का असर जो भी होगा, वह बिदेश सब जगा नहीं होता, जहां ग्रहन लगेगा, जिस कंट्री में, जिस देश में ग्रहन लगेगा, वहीं सूतक प्रभावी होगा इस सूर्य ग्रहन की खास बात ये है कि ये करीब 5 घंटे 10 मिनट का होगा, और करीब 7 मिनट से ज्यादा समय तक सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर नहीं पड़ेगा, यानि 7 मिनट तक सर्व ग्रास रहेगा, और धर्ती पूरी तरह से अंधकार में वैग्यारिकों की माने तो इस तरह का सूर्य ग्रहन आज से करीब 54 साल पहले लगा था, इस पूर्ण सूर्य ग्रहन की शुरुवात दक्षिन प्रशांत महासागर से होगी, इस से पहले इस तरह का सूर्य ग्रहन 1970 में दिखा था, और अगली बार साल 2078 में दिखेगा इस ग्रहन का प्रभाव अगले एक महिने तक दुनिया पर पड़ेगा, अलग-अलग राश्यों पर भी इसका प्रभाव दिखाई देगा ये सूर्य ग्रहन कर्क, कन्या, वर्ष्चिक, कुम्ब और मीन राशी के लिए मध्यम फलदाई रहेगा वर्षब, मिथुन, तुला और मकर राशी के लिए ये परिणाम उत्तम होंगे वही मेश, सिंग और धनु राशी वालों को विशेश साबधानी रखनी होगी अब बात कर लेते हैं कौनसी वो राशी रहेंगी जिनके लिए ये सूर्य ग्रहन जो है नकरातनक प्रभाव दे सकता है क्योंकि मीन राशी रेवती नक्षत्र में लग रहा है तो मीन राशी के जात्तकों को इस समय पर बहुँँ साबधान रहने की जरूरत है इसके अलावा रेवती नक्षत्र में जिन जात्तकों ने जनम लिया है उन लोगों को साबधान रहने की जरूरत है अब सबसे पहले राशी की बात कर लेते हैं जिन लोगों को साबधानी इस दौरान बरतने की जरूरत है वो है वरिशिब राशी आप लोगों को खास तोर से अपने स्वास्त का ध्यान रखने के विशकता है स्वास्त में गड़बड़ी हो सकती है इसके लावा भाई बेहनों से एक कहा सुनी भी हो सकती है तो इस समय पर ध्यान जरूर रखके चलिए अपनी वाणी पर ध्यान रखके चलिए वही पर करक राशी के जातकों को खासतोर से ध्यान रखने के विशकता है, अपनी संतान के स्वासत का ध्यान रखने के विशकता है, और इस चीज को भी ध्यान रखने के चलेगा, कि अगर आप लव रिलेशनशिप में हैं, तो लव रिलेशनशिप इस सब्सक्वाइल हो सकता अगर हम बात करें मकर राशी की इसके लावा तो मकर राशी वालों के लिए यह समय काफी हद तक मिला जुला रहेगा अगर आप आप नहीं कोँगी कि बहुत बुरा रहेगा, मिला जुला रहेगा, मगर यहां पर आपको खास तोर से अपने धन का जो है वो बहुत ध्यान रखने की जूरते है, अगर आप अप भार जा रहे हैं, तो घर पे सही तरीके सा ताले लगा के जाएगा नहीं तो चोरी सूरिय गरहन का प्रफाव पूरी दुनिया के लोगों पर पड़ेगा, दुनिया भर में इस सूरिय गरहन से राजनीतिक रूप से भयंकर उथल पुथल मच सकती है शेयर बाजार और दुनिया भर की आर्थिक इस्तिती हिल सकती है ये परिवर्तन विश्व भर में यूद और विश्फोर्ट का संकेत दी रहा है बिरो रिपोर्ट न्यूस एटीन आठ अप्रेल 2024 को दुनिया भर में कई जगों पर टोटल सोलर एकलिप्स यानी पूर्ण सूरे ग्रहन दिखाई देगा सूरे ग्रहन एक खगोल ये घटना है इसकी वैज्ञानिक और धार्मिक मानेता है नासा की वेबसाइट से मिली जानकारी के अनुसार भार की इस समय के अनुसार आठ अप्रेल को पढ़ने वाला ग्रहन नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएस और कैनदा में दिखाई देगा आपको ये जानकारी होगी कि पूर सूरे ग्रहन तब दिखाई देता है जब चंद्रमा सूरे और प्रिथवी के बीच आ जाता है इस दौरान प्रिथवी से सूरे दिखाई नहीं देता 185 किलोमीटर के इलाके में पूर रूप से अंधेरा चा जाएगा यानी टोटालिटी की स्थिती बन जाएगी पूरे ग्रहन का समय धाई घंटे का है लेकिन टोटालिटी का समय चार मिनट है भारत में दिखाई देगा ग्रहन भारत में सूरे ग्रहन के सिर्फ वैज्यानिक माईने ही नहीं बलकि धार्मिक माईने भी है अमारे देश में ग्हेंड से पहले लगने वाले सूतक काल को भी लोग माते है हिंदू पंचान और अनुसार साल 2021 में लगने वाला पहला सूरे ग्हेंड चैत्रमास के अमावस्या पर लग रहा है कहा जाता है कि सूरे देव प्रत्यक्ष देवता है इसलिए जब सूरे ग्रहन लगता है तब सूतक काल 12 गंटे पहले के शुरू हो जाता है कहा जाता है कि सूतक काल के दौरान मांगलिक कारेल नहीं करने चाहिए केंदरी ये संस्कृत विश्विध्याले पूरी के जोतिशाचारे डौक्टर दनेश मिश्ट के अनसार 8 अपरेल को सूरे ग्रहन रात 9 बचकर 12 मिनिट से शुरू हो रहा है और ये देर रात 1 बचकर 25 मिनिट तक रहेगा चुकि ये भारत में नहीं दिखाई देगा इसलिए सूतक काल भी मानने नहीं होगा अब जानेंगे कि सूरे ग्रहन कहां कहां दिखाई देगा नासा की वेबसाइट के मताबिक टोटल सोलर एकलिप्स नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएर्स, कैनेदा और साल्थ पैसिफिक ओशें में पोड रूप से दिखाई देगा ग्रहन को देखने के लिए कुछ सेफटी गाइडलाइन्स फॉलो करने होते हैं नासा के मताबिक सूरे ग्रहन को नगन आखोस से देखने से सीवेर आई इंजरी हो सकती है ग्रहन को देखने के लिए एकलिप्स ग्लासिस या सोलर फिल्टर्स जरूरी हैं अगर आपके पास खास ग्लासिस नहीं है तो आप इंडिरेक्ट व्यूइंग मैथेड अपना सकते हैं यानि सूरे को सीधे तोर पर ना देखें पिन होल प्रोजेक्टर का इस्तिमाल इसके लिए किया जा सकता है एकलिप्स ग्लास पहने हुए कैमरा लेंज, टेलेस्को, बानकुलर्स या किसी ओप्टिकल दिवाइस का इस्तिमाल ना करें एक्सपर्ट्स मानते हैं कि ऐसा करने से आँखों को गंभील नुकसान पहुच करता है इसके अलावा नासा स्क्रीन सेथी की भी सला देता है ग्रेंड के दौरान आप संस्क्रीन लगा कर भी बाहर निकले हाट या कैप पहने, ऐसे कप्रे पहने जिनसे आपकी स्क्रीन डिरेक्ट धूट के कॉंटेक्स में ना आए ओनलाइन कैसे देखें? अब ओनलाइन ग्रेंड को देख सकते हैं नासा इसका ब्राद कास्ट करेगा आप यूट्यूब चानल और नासा की वेबसाइट पर देख सकते हैं सामनदेख.com पर भी स्की स्ट्रीमिंग की जाई थी जानकारी के लिए बता दें कि 8 अपरेल को टोटल सोलर एकलिप्स के बाद अगला सूरेग है 23 अगस्त को लगे था इस टॉपिक पर आपका क्या कहाना है हमें कमें सेक्शन में बताए इसी पर दिस्तोरी से लिए बने रहें नीर वेडिन इंडिया ओडिशनल के साथ कल साल का पहला सूरिगराण है और 54 साल बाद ये पूर्ण सूरिगराण है भाला की भारत में सूरिगराण का कोई असर नहीं होगा जो तसाचारेओं की माने तो कई रासियों पर इस सूरिगराण का असर हो सकता है वही दूसरी तरफ भारत के जो दूसरे देश है किनकिन देशों में इस सूरिगराण का असर होगा जानिये इस रिपोर्ट में इस दौरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिति बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूरे का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूरे ग्रेन एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूरे ग्रेन दिखेगा ये ग्रेन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेन का मद्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेन होगा सूरे ग्रेन की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरे ग्रेन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है कि आप सुभी जानते है कि आप तारिक हो 54 साल बाद होने जा रहा है तो सूरे ग्रेन होता है जिन देशों में सूरे ग्रहन दिखने वाला है उन में कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल हैं, अमेरिका में तो सूरे ग्रहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है, हवाई यातायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है, अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे, जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं, इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है, तब पूर्ण सूरे ग्रहन की स्तितीब बनती है, मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है, और कुछ राशिया है जिन राशियों पर भी इसका असर है, देश्टा से पहले आप समय जाल लेंगे, कि भारतिय परंपरा के दुशार, जो ही यहां पर रात में नो वज़ पर बाराव में से लगने जाते हैं और ग्रहन के दौराशियों पर इसका असर रहेगा देखने को बिलेंगे, अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए, ग्रहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए, शास्त्रों में सूरे ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है, बिरो रिपोर्ट न्यूज 18, खल साल का पहला सूरे ग्रहन होने जा रहा है, 54 साल बाद पूर सूरे ग्रहन होने वाला है, अलाकि भारत में इसका असर देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन जो तुशाचारियों के मताबिक राशियों पर इसका असर होगा, किन-किन देशों में सूर्य ग्रहन दिखने वाला है, आई इस रिपोर्ट के सरगे हम आपको दिखाते हैं इस दोरान सूर्य चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रहन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूर्य ग्रहन दिखेगा ये ग्रहन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रहन का मद्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूर्य ग्रहन होगा सूरे ग्रेंड की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासनों के मताबिक चहां सूरे ग्रेंड लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तितीब बनती है सूमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेतर नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासियां है जिन दार्शियों पर भी इसका असर है निस्तर से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नों बज़तर बारा में चाहिए और यारा बज़तर सक्ताव में तक कर समय इस सब्सक्राइब रहेगा लिखिए बाहा अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंट के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंट के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंट के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट नि ये गरहन बहुत खास माना जा रहा है क्योंकि ये एक पूर्ण सूर्य गरहन होगा और करीब 5 घंटे 10 मिनट का होगा जिसका संयोग करीब 54 साल बाद बन रहा है भारत्य समय के अनुसार सूर्य ग्रहन रात 9 बज कर 12 मिनट से शुरू होगा और देर रात 2 बज कर 22 मिनट पर समाप्त होगा जब ये सूर्य ग्रहन लगेगा तब भारत में रात होगी इसलिए सूर्य ग्रहन का सूतक काल भारत में मानने नहीं होगा लेकिन आपको खास साप्धानिया बरतनी चाहिए दूसरा प्रेग्नेंट महलाएं होती है उनको ग्रहन के समय कुछ काटना नहीं चाहिए तोड़ना नहीं चाहिए शिले हुए वस्त्र को धारण नहीं करना चाहिए, काटना नहीं है, तोड़ना नहीं है, शिले हुए वस्त्र को धारण नहीं करना है, तेज आवाज में भोलना नहीं है, तेज आवाज में टीवी इत्यादी नहीं देखना है, कुछ सिलना इत्यादी नहीं है, इसका अमेरिका, कनाडा, कोलंबिया, विनेजुएला, आयर्लेंड, पुर्थगाल, नौर्वे, परामा, रूस, बहामास, पस्चिमी यूरोप, पैसिफिक, अट्लांटिक और आर्क्टिक में दिखेगा। इस सूर्य ग्रहन की खास बात ये है, कि ये करीब पांच घंटे, दस मिनट का होगा। और करीब साथ मिनट से ज्यादा समय तक सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर नहीं पड़ेगा, यानी साथ मिनट तक सर्व ग्रास रहेगा, और धर्ती पूरी तरह से अंदकार में। वैग्यारिकों की माने तो इस तरह का सूर्य ग्रहन आज से करीब 54 साल पहले लगा था। इस पूर्ण सूर्य ग्रहन की शुरुवात दक्षिन प्रशांत महासागर से होगी, इस से पहले इस तरह का सूर्य ग्रहन 1970 में दिखा था, और अगली बार साल 2078 में दिखेगा। इस ग्रहन का प्रभाव अगले एक महिने तक दुनिया पर पड़ेगा, अलग-अलग राश्यों पर भी इसका प्रभाव दिखाई देगा। अब बात कर लेते हैं कौनसी वो राशिय रहेंगी जिनके लिए ये सूर्य ग्रहन जो है नकरातनक प्रभाव दे सकता है क्योंकि मीन राशी रेवती नक्षत्र में लग रहा है तो मीन राशी के जातकों को इस समय पर बहुत साथा साथान रहने की जरूरत है इसके अलावा रेवती नक्षत्र में जिन जातकों ने जनम लिया है उन लोगों को साथान रहने की जूरत है अब सबसे पहले राशी की बात कर लेते हैं जिन लोगों को साफधानी इस दौरान बरतने के जोड़ता है वो है विरशिब राशी आप लोगों को खास तोर से अपने स्वास्त का ध्यान रखने के विशकता है और इस चीज को भी ध्यान रखने के चलिएगा कि अगर आप अगली राशी की तो आप लोगों के लिए करन्या राशी जो है थोड़ा साफ धानी बरतने की जरूरता है अगर आप विवाहत है या अगर आप बिसनस बिसनस पार्टनर के साथ कर रहे हैं तो इस समय पर थोड़ी सी मुश्किले आप लोगों के आ सकती है वही पर अगर हम नाटक करें मकर राशी कि इसके अलावा तो मकर राशी वा team लें ये समें काफी हग तक मिला जुला रहे हिगा ऐसा नहीं क्योंगी कि भॉत बुरा रहे गा लिका कारव के बुट-वहाश के रहे का, अगर जुला रहे का, मकर यहां पर आपको खास तोर से अपने तो चोट चपेट में आने की समभावना है, इसलिए बहुत साफ़ानी से ट्रावलिंग करें। चले यहां रुकेंगे एक छोटा सुपरे के लिए खबरे लगाता आचारी है। नासा की वेबसाइट से मिली जानकारी के अनुसार, भार की इस समय के अनुसार आठ अप्रेल को पढ़ने वाला ग्रहन नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएस और कैनादा में दिखाई देगा। आपको यूजानकारी होगी कि कूर सूरे ग्रहन तब दिखाई देता है जब चंद्रमा सूरे और प्रिथवी के बीच आ जाता है। इस दौरान प्रिथवी से सूरे दिखाई नहीं देता। एक सूपिचास्ती किलोमीटर के इलाके में फूर रूप से अंधेर अचा जाएगा। यानी टोटालिटी की स्थिती बन जाएगी। पूरे ग्रहन का समय धाई घंटे का है लेकिन टोटालिटी का समय चार मिनटे है। भारत में दिखाई देगा ग्रहन। भारत में सूरे ग्रहन के सिर्फ विग्यानिक मायने ही नहीं बलकि धार्मिक मायने भी हैं। अमारे देश में ग्रहन से पहले लगने वाले सूतक काल को भी लोग मारते हैं। हिंदु पंचान के अनुसार साल 2024 में लगने वाला पहला सूरे ग्रहन चैत्रमास की अमावस्या पर लग रहा है। तःजाता है कि सूरे देव प्रत्यक्ष देव ता है, इसलिए जब सूरे ग्रहन लगता है तब सूतक काल 12 गंटे पहले से शुरू हो जाता है। तःजाता है कि सूतक काल के दोरान मांग लिक कारे दो नहीं करने चाहते है। केंदरी ये संस्कृत विश्विध्याले पूरी के जोतिशाचारे डॉक्टर गणेश मिष्ट के अनसार 8 अपरेल को सूरे ग्रहन रात 9 बचकर 12 मिनिट से शुरू हो रहा है और ये देज रात 1 बचकर 25 मिनिट तक रहेगा चुकि अभारत में नहीं दिखाई देगा इसलिए सूतकाल भी मानने नहीं होगा अब जानेंगे कि सूरे ग्रहन कहां कहां दिखाई देगा नासा की वेबसाइट के मताबिक टोटल सोलर एकलिप्स नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएस, कैनेडा और साथ पैसिफिक ओशें में फोर्ड रूप से दिखाई देगा ग्रहन को देखने के लिए कुछ सेफटी गाइडलाइन्स फॉलो करने होते हैं नासा के मताबिक सूरे ग्रहन को नगन आखोस से देखने से सीवियर आई इंजरी हो सकती है ग्रहन को देखने के लिए एकलिप्स ग्लासिस या सोलर फिल्टर्स जरूरी हैं अगर आपके पास खास ग्लासिस नहीं है तो आप इंडरेक्ट व्यूइंग मैथेड अपना सकते हैं यानि सूरे को सीधे तोर पर ना देखें पिन होल प्रोजेक्टर का इस्तमाल इसके लिए किया जा सकता है एकलिप्स ग्लास पहने हुए कैमरा लेंस, टेलेस्कोब, बानकुलर्स या किसी ओप्टिकल जवाइस का इस्तमाल ना करें एक्सपर्ट्स मानते हैं कि ऐसा तरने से आँखों को गंभील नुखसान पहुच करता है इसके अलावा, नासा स्क्रीन सेस्टी की भी सला देता है ग्रेंड के दौरान आप संस्क्रीन लगा कर भी बाहर लिकले हैट या कब पहने, ऐसे कपड़े पहने जिनसे आपकी स्किन डिरेक्ट धूट के कॉन्टेक्ट में ना आए ओनलाइन कैसे देखें, अब ओनलाइन ध्रहेंड को देख सकते हैं, नासा इसका ब्रॉडकास्ट करेगा, आप यूट्यूब चानल और नासा की वेबसाइट पर देख सकते हैं जानकारी के लिए बता दें कि 8 अपरेल को टोटल सोलर एकलिप्स के बाद अगला सूरेग है 23 अगस्त को लगे था, इस टॉपिक पर आपका क्या कहाना है हमें कमन सेक्शन में बताए, इसी तरह की स्टोरीज के लिए बने रहें, नियूज एदिन इंडिया ओरिशनल के जो सचारेओं की माने, तो कई रासियों पर इस सूरी गरहन का असर हो सकता है, वही दूसरी तरफ, भारत के जो दूसरे देश हैं किनकिन देशों में इस सूरी गरहन का असर होगा, जानिये इस रिपोर्ट में इस दोरान सूरी चंदरमा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है, चंदरमा पूरी तरह से सूरी का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी, और चंदरमा की पून च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा, सूरी ग्रेन एक खगॉल ये घटना है, जोतिश के से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है, 54 साल बाद अदबुद सूरी ग्रेन दिखेगा, ये ग्रेन 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा, इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा, इस सूरी ग्रेन का मध्य समे रात 11 बचकर 47 मि बचकर 50 मिनट की होगी, हलाकि सबसे बड़ी बात ये है, कि सूरी ग्रेन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा, और इसीलिए इस ग्रेन का सूतक काल नहीं माना जाएगा, भारत में दिन्चर्या रोज की तरह ही होगी, शास्लों के मुताबिक जहा सूरी ग्रेन लगत जिन देशों में सूर्य ग्रहन दिखने वाला है उन में कैनिडा अमेरिका मैक्सिको जैसे जिन देश शामिल है अमेरिका में तो सूर्य ग्रहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाया तयात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी सूर्य और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते ह इसकी वजह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तितीब बनती है सोमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन रासियों पर भी इसका असर है देशता से पहले पर समय जाल लेंगे कि भारतिये परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में लोग बज़ पर बाराव में से लगते और ग्रहन लेंगे लेंगे इसका बेशियस असर रहेगा देखने को बिले अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रहन के बाद गंगा जल से नहने को चाहा जाता है बीरो रिपोर्ट न्यूज 18 कल साल का पहला सूरिग्रहन होने जा रहा है 54 साल बात पूर सूरिग्रहन होने वाला है आला कि भारत में इसका असर देखने को नहीं मिलेगा लेकिन जो तुशाचारियों के मताबिक राशियों पर इसका असर होगा किनकिन देशों में सूर्य ग्रहन दिखने वाला है आई इस रिपोर्ट के सरगे हम आपको दिखाते हैं इस दौरान सूर्य चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रहन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूर्य ग्रहन दिखेगा ये ग्रहन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रहन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूर्य ग्रहन होगा सूरे ग्रेंड की अवधी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेंड का सुतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चाहा सूरे ग्रेंड लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तिती बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया हैं जिन दास्यों पर भी इसका असर है रिष्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर ग्राथ में नौ बज़तर बारा में सुन तब के और ग्यारा बज़तर सताओं में तक कर समय इस समय रहें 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 का अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंट के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंट के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंट के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न् ये गरहन बहत खास माना जा रहा है क्योंकि ये एक पूर्ण सूरिय गरहन होगा और करीब पांच घंटे दस मिनट का होगा जिसका संयोग करीब 54 साल बाद बन रहा है। लेकिन आपको खास साफधानिया बरतनी चाहिए। इसको ध्यान रखेगा। दूसरा प्रेगनेंड बुमन इस्पेशली जो प्रेगनेंड महलाएं होती हैं जो गरहती महलाएं होती हैं। उनको ग्रहन के समय कुछ काटना नहीं चाहिए। तोड़ना नहीं चाहिए। शिले हुए वस्त्र को धारण नहीं करना चाहिए। काटना नहीं है। तोड़ना नहीं है। शिले हुए वस्त्र को धारण नहीं करना है। तेज आवाज में भोलना नहीं है। तेज आवाज में टीवी इत्यादी नहीं देखना है, कुछ सिलना इत्यादी नहीं है, इसका विशेशूर्प से ध्यान दखना है, इस समय पर कोशिश करना है कि कोई धार्मिक गंत इत्यादी का अध्यान किया जाए, अपने मन के अंदर एक पॉजिटिविटी रखा जाए. साल का ये पहला सूर्य ग्रहन, अमेरिका, कनाडा, कोलंबिया, वेनेजुएला, आयर्लेंड, पुर्थगाल, नौर्वे, परामा, रूस, बहामास, पश्चिमी यूरोप, पैसिफिक, अटलांटिक और आर्क्टिक में दिखेगा. इसलिए इसका प्रभाव भारत में नकारात्मक होगा, नहीं के वराबर होगा, इसमें घबलाने की कोई और शक्ता नहीं है. इस सूर्य गरहन की खास बात ये है, कि ये करीब 5 घंटे 10 मिनट का होगा, और करीब 7 मिनट से ज्यादा समय तक सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर नहीं पड़ेगा. यानी 7 मिनट तक सर्व गरास रहेगा और धर्ती पूरी तरह से अंदकार में. वैग्यारिकों की माने तो इस तरह का सूर्य गरहन आज से करीब 54 साल पहले लगा था. इस पूर्ण सूर्य गरहन की शुरुवात दक्षिन प्रशांत महासागर से होगी. इस से पहले इस तरह का सूर्य गरहन 1970 में दिखा था और अगली बार साल 2078 में दिखेगा. इस गरहन का प्रभाव अगले एक महिने तक दुनिया पर पड़ेगा. अलग-अलग राश्यों पर भी इसका प्रभाव दिखाई देगा. ये सूर्य गरहन कर्क, कन्या, व्रश्चिक, कुम्ब और मीन राशी के लिए मध्यम फलदाई रहेगा. विर्शब, मिथुन, तुला और मकर राशी के लिए ये परिणाम उत्तम होंगे. मही मेश, सिंग और धनु राशी वालों को विशेश साब्धानी रखनी होगी. अब बात कर लेते हैं कौनसी वो राशी रहेंगी जिनके लिए ये सूर्य गरहन जो है नकरातनक प्रभाव दे सकता है. क्योंकि मीन राशी रेवती नक्षत्र में लग रहा है तो मीन राशी के जात्तकों को इस समय पर बहुँँ साथा साब्धान रहने की जरूरत है. इसक स्वास्त में गड़बड़ी हो सकती है. इसके अलावा भाई बहनों से कहा सुनी भी हो सकती है. तो इस समय पर ध्यान जरूर रखके चलिए. अपनी वानी पर ध्यान रखके चलिए. वही पर करक राशी के जात्तकों को खासतोर से ध्यान रखने के विशकता है. और इस पार्टनर के साथ कर रहे हैं. तो इस समय पर थोड़ी सी मुश्किले आप लोगों के आ सकती है. वही पर अगर हम बात करें मकर राशी की इसके लावा तो मकर राशी वालों के लिए ये समय काफी हद तक मिला जुला रहेगा. ऐसा नहीं कहूंगी कि बहुत बुरा रहेगा मिला जुला रहेगा. मगर यहां पर आपको खास तोर से अपने धन का जो है वह बहुत ध्यान रखने की जूरत है. अगर आप कही भार जा रहे हैं तो घर पे सही तरीके सा ताले लगा के जाएगा नहीं तो चोरी चकारी का डर बढ़ सकता है. अगर आप भार भी जा रहे से ट्राबलिंग करें. चलें यहां रुकेंगे एक छोड़ा सुपरे के लिए खबरे लगाता आजा रहे हैं. आठ अप्रेल 2024 को दुनिया भर में कई जगों पर टोटल सोलर एकलिप्स यानी पूर्ण सूरे ग्रहन दिखाई देगा. सूरे ग्रहन एक हबोल यह घगना है. इसकी वैज्यानिक और धार्मिक मानेता है. नासा की वेबसाइट से मिली जानकारी के अनुसार, भारती इस समय के अनुसार आठ अप्रेल को पढ़ने वाला ग्रहन नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएस और कैनादा में दिखाई देगा. आपको यह जानकारी होगी कि पूर सूरे ग्रहन तब दिखाई देता है जब चंद्रमा सूरे और प्रिथवी के बीच आ जाता है. इस दौरान प्रिथवी से सूरे दिखाई नहीं देता. एक सूपिचास्ती किलोमीटर के इलाके में पूर रूप से अंधेर अचा जाएगा. यानी टोटालिटी की स्थिती बन जाएगी. पूरे ग्रहन का समय धाई घंटे का है, लेकिन टोटालिटी का समय चार मिनिट है. भारत में दिखाई देगा ग्रहन भारत में सूरे ग्रहन के सिर्फ वैज्यानिक मायने ही नहीं, बलकि धार्मिक मायने भी हैं. अमारे देश में ग्रहन से पहले लगने वाले सूतक काल को भी लोग मानते हैं. हिंदु पंचान के अनुसार, साल दोहजार शौबिस में लगने वाला पहला सूरे ग्रहन चैठ कारेल नहीं करने चाहिए। केंद्री ये संस्कृत विश्विध्याले पूरी के जोतिशाचारे डॉक्टर गनेश मिष्ट्र के अनसार 8 अपरेल को सूरे ग्रहन रात 9 बचकर 12 मिनिट से शुरू हो रहा है और ये देर रात 1 बचकर 25 मिनिट तक रहेगा। चुकि ये भारत मे नाक्सिको, यूएस, कानड़ा और साउथ पैसिफिक ओशियन में फोर्ड रूप से दिखाईते हैं। ग्रहन को देखने के लिए कुछ सेफटी गाइडलाइन्स फॉलो करने होते हैं। नासा के मताबिक सूरे ग्रहन को नगन आखोस से देखने से सीवेर आई इंजरी हो सक ग्रहन को देखने के लिए एकलिप्स ग्लासिस या सोलर फिल्टर्स जरूरी हैं। अगर आपके पास खास ग्लासिस नहीं है तो आप इंडिरेक्ट व्यूइंग मैथेड अपना सकते हैं यानि सूरे को सीधे तोर पर ना देखें। पिन होल प्रोजेक्टर का इस्तमाल इस अलावा नासा स्किन सेश्टी की भी सला देता है। ग्रहन के दौरान आप संस्क्रीन लगाकर भी बाहर लिखलें। हैच या कप पहने, ऐसे कप्रे पहने जिलसे आपकी स्किन डिरेक्ट धूट के कॉंटेक्ट में ना आए। ओनलाइन कैसे देखें अब ओनलाइन घ्रहेंड को देख सकते हैं नासा इस सब ब्रॉडकास्ट करेगा आप यूट्यूब चानल और नासा की वेबसाइट पर देख सकते हैं पर भी स्ट्रीमिंग की जाएगी जानकारी के लिए बता दें कि आठ अप्रेल को टोटल सोलर एकलिप्स के बाद अगला सूरे बहें पर अगस्त को लगेखा इस टॉपिक पर आपका क्या खाया है हमें कमें सेक्शन में बताए इसी पर अपी स्टोरी के लिए बने रहें नीज एडिया ओडिशनल के साथ कल साल का पहला सूरिग्राण है और चोवन साल बाद ये पूर्ण सूरिग्राण है भाला की भारत में इस सूरिग्राण का कोई असर नहीं होगा जो तसाचारे की माने तो कई रासियों पर इस सूरिग्राण का असर हो सकता है वही दूसरी तरब भारत के जो दूसरे देश है किनकिन देशों में इस सूर्य ग्रहन का असर होगा जानिये इस रिपोर्ट में इस दोरान सूर्य चंदरमा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदरमा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदरमा की पूर्ण छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रैन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूर्य ग्रैन दिखेगा ये ग्रैन 8 अप्रैल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रैन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूर्य ग्रैन होगा सूर्य ग्रैन की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूर्य ग्रैन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रैन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूर्य ग्रैन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जैसा कि आप सुभी जानते कि सूर्य ग्रैन को लिकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई यातायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रैन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूर्य और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूर्य ग्रैन की स्तिती बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूर्य ग्रैन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूर्य ग्रैन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूर्य ग्रैन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूर्य ग्रैन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दास्यों पर भी इसका असर है देश्टा से पर्ले एक समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नों वज़ बाराइब शुट और जारा वर्श्टा सटाव में तक कर समय इस समय रहे दाथ लहता लिखिए पाहा के देशों में देखा फिलाल पर कोई सूर्टत का ऐसा कोई ठवाव नहीं है तकि कुछ दासियां है अगर सूरे ग्रेंट है पर उसका असर जायता है जिसे की प्रश्ट आसी है करक्रासी है और कुमरासी है इन ती दासियों पर इसका विश्टेस असर रहेगा देखने को बिल कल साल का पहला सूरिग्रहन होने जा रहा है 54 साल बाद पूर सूरिग्रहन होने वाला है अलाकि भारत में इसका असर देखने को नहीं मिलेगा लेकिन जो तुशाचारियों के मताबिक राशियों पर इसका असर होगा किन-किन देशों में सूरिग्रहन दिखने वाला है आई इस दोरान सूर्य चंदरमा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है। चंदरमा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी। और चंदरमा की पून छाया पृत्वी पर पड़ेगा। सूर्य ग्रेंड एक खगॉल ये घटना है। जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूरे ग्रेहन दिखेगा। ये ग्रेहन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा। इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा। इस सूरे ग्रेहन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा। ये पूर्ण सूरे ग्रेहन होगा। सूरे ग्रेहन की अवधी 5 गंटे 10 मिनट की होग हालाकि सबसे बड़ी बात ये है शोरे ग्रैन का आसर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रैन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक चाहा सूरिग्रहन लगता है वही पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरिग्रहन दिखने वाला है उन में कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरिग्रहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तितीब बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेतर नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दार्षियों पर भी इसका असर है दिश्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नों बश्टर बाराग में उसके और ग्यारा विश्टर सटाल में तक कर समय इस समय रहेदा बहर का लिखिए बाहा के अमूमन माना जाता है कि सूर्य ग्रेंट के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंट के दौरान सीधे सूर्य को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूर्य ग्रेंट के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूस एटीन कर 12 मिनट से शुरू होगा और देर रात दो बज कर 22 मिनट पर समाप्त होगा जब ये सूर्य ग्रहन लगेगा तब भारत में रात होगी इसलिए सूर्य ग्रहन का सूतक्काल भारत में मानने नहीं होगा लेकिन आपको खास साफधानिया बरतनी चाहिए एक तो किसी भी व्यक्ति को नंगी आक्षे ग्रहन नहीं देखना चाहिए प्रेगनेंड भुमन इस्पेशली जो प्रेगनेंड महलाएं होती है जो गर्वती महलाएं होती है उनको ग्रहन के समय कुछ काटना नहीं चाहिए तोडना नहीं चाहिए शिले हुए वस्त्र को धारण नहीं करना चाहिए, काटना नहीं है, तोड़ना नहीं है, शिले हुए वस्त्र को धारण नहीं करना है, तेज आवाज में भोलना नहीं है, तेज आवाज में टीवी इत्यादी नहीं देखना है, कुछ सिलना इत्यादी नहीं है, इसका अमेरिका, कनाडा, कोलंबिया, विनेजुएला, आयर्लेंड, पुर्थगाल, नौर्वे, परामा, रूस, बाहमास, पस्चिमी युरोप, पैसिफिक, अट्लांटिक और आर्क्टिक में दिखेगा। नकारात्मक होगा, नहीं के वराबर होगा, इसमें घबडाने की कोई और शक्ता नहीं है। इस साथ मिनट से ज्यादा समय तक सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर नहीं पड़ेगा, यानी साथ मिनट तक सर्व गरास रहेगा, और धर्तिप पूरी तरह से अंदकार में। वैग्यारिकों की माने तो इस तरह का सूर्य गरहन आज से करीब 54 साल पहले लगा था। इस पूर्ण सूर्य गरहन की शुरुवात दक्षिन प्रशांत महासागर से होगी, इस से पहले इस तरह का सूर्य गरहन 1970 में दिखा था, और अगली बार साल 2078 में दिखेगा। इस गरहन का प्रभाव अगले एक महिने तक दुनिया पर पड़ेगा, अलग-अलग राश्यों पर भी इसका प्रभाव दिखाई देगा। मेन राश्यों राश्यों पर श महते हैं। दुरत है रेवीति नक्षात्र ने जनम लेया उन लोगों को सापधान रहने के जूडता है । वराजी राषी आप explorers की सवास्थत का ध्रै conflict गटता है विश्यास्सती से सुझता है कर देडर दीयान हे अब मारverse में स्वास्ता आप पर कर चूचन का सुनी 6 और इस चीज को भी धियान रखके चलेगा कि अगर आप लव रिलेशन्शिप में है तो लव रिलेशन्शिप इस सब्सक्राइब हो सकता है वही पर अगर हम बात करें मकर राशी की इसके अलावा तो मकर राशी वालों के लिए ये समय काफी हद तक मिला जुला रहेगा ऐसा नहीं कहूंगी कि बहुत बुरा रहेगा मिला जुला रहेगा मकर यहां पर आपको खासतोर से अपने धन का जो है वो बहुत द्यान रखने की जूरत है अगर आप कही भार जा रहे हैं तो घर पे सही तरीके सा ताले लगा के जायेगा नहीं तो चोरी चकाली का डर बढ़ सकता है अगर आप भार भी जा रहे तो पिक पॉकेट से बचके रहेगा और इसके अलावा अगर हम बात करें कुम्ब और मीन की तो कुम्ब राशी के जातकों को बिल्कुल ध्यान रखने के वशकता है अगर आप ट्रावलिंग कर रहे हैं तो चोट चपेट में आने की समभावना है इसलिए बहुत साफ़ानी से ट्रावलिंग करें सूरिय गरहन का प्रफाव पूरी दुनिया के लोगों पर पड़ेगा दुनिया भर में इस सूरिय गरहन से राजनीतिक रूप से भयंकर उथल पुथल मच सकती है शेयर बाजार और दुनिया भर की आर्थिक इस्तिती हिल सकती है ये परिवर्तन विश्व भर में यूद और विश्फोर्ट का संकेत दी रहा है ब्यूरो रिपोर्ट न्यूस एटीन चलें यहां रुकेंगे एक छोड़ा सुपरे के लिए खबरे लगाता आजा रहे हैं आठ अप्रेल 2024 को दुनिया भर में कई जगों पर टोटल सोलर एकलिप्स यानी फूर्ड सूरे ग्रहन दिखाई देगा सूरे ग्रहन एक खगोल ये घगना है इसकी वैज्ञानिक और धार्मिक मानेता है नासा की वेबसाइट से मिली जानकारी के अनुसार भारती इस समय के अनुसार आठ अप्रेल को पढ़ने वाला ग्रहन नौर्थ हमारिका, मैक्सिको, यूएस और कैनदा में दिखाई देगा आपको ये जानकारी होगी कि पूर सूरे ग्रहन तब दिखाई देता है जब चंद्रमा सूरे और प्रिथवी के बीच आ जाता है इस दौरान प्रिथवी से सूरे दिखाई नहीं देता एक सूपिच्यास्ती किलोमीटर के इलाके में फूर रूप से अंधेर अच आ जाये गा यानि टोट्रालिटी की स्थिती बन जाएगी पूरे ग्रहन का समय दाई घंटे का है लेकिन टोटालिटी का समय 4 मिने भारत में दिखाई देगा ग्रहन भारत में सूरे ग्रहन के सिर्फ वैज्यानिक माईने ही नहीं बलकि धार्मिक माईने भी हैं अमारे देश में ग्रहन से पहले लगने वाले सूतक काल को भी लोग मारते हैं हिंदु पंचान के अनुसार साल 2024 में लगने वाला पहला सूरे ग्रहन चैत्रमास की अमावस्तिया पर लग रहा है। कहा जाता है कि सूरे देव प्रत्यक्ष देवता हैं, इसलिए जब सूरे ग्रहन लगता है तब सूतक काल 12 गंटे पहले ते शुरू हो जाता है। कहा जाता है कि सूतक काल के दौरान मांगली कारे नहीं करने चाहिए। केंदरी ये संस्कृत विश्विध्याले पूरी के जोतिशाचारे डौक्टर गनेश मिष्टर के अनसार 8 अपरेल को सूरे ग्रहन रात 9 बचकर 12 मिनट से शुरू हो रहा है और ये देज रात 1 बचकर 25 मिनट तक रहेगा। चुकि ये भारत में नहीं दिखाई देगा इसलिए सूतकाल भी मानने नहीं होगा। ये है नासा की सला। अब जानेंगे कि सूरे ग्रहन कहां कहां दिखाई देगा। नासा की वेबसाइट के मताबिक टोटल सोलर एकलिप्स नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएर्स, कैनेडा और साउथ पैसिफिक ओशियन में कोड रूप से दिखाई देगा। ग्रहन को देखने के लिए कुछ सेटी गाइडलाइन्स फॉलो करने होते हैं। नासा के मताबिक सूरे ग्रहन को नगन आखोस से देखने से सीवेर आई इंजरी हो सकती है। ग्रहन को देखने के लिए एकलिप्स ग्लासिस या सोलर फिल्टर्स जरूरी हैं। अगर आपके पास खास ग्लासिस नहीं हैं तो आप इंडरेक्ट व्यूइंग मैथेड अपना सकते हैं। यानि सूरे को सीधे तोर पर ना देखें। पिंट होल प्रोजेक्टर का इस्तमाल इसके लिए किया जा सकता है। एक्लिप्स ग्लास पहने हुए camera lens, telescope, binoculars या किसी optical device का इस्तमाल ना करें। एक्सपर्ट्स मानते हैं कि ऐसा करने से आँखों को गंभील नुखसान पहुच कता है। इसके अलावा NASA skin safety की भी सला देता है। ग्रेंड के दौरान आप sunscreen लगा कर भी बाहर निखले। hat या cap पहने, ऐसे कपड़े पहने जिनसे आपकी skin direct धूट के contact में ना आए। Online कैसे देखें। अब online ध्रहन को देख सकते हैं, NASA इस सब broadcast करेगा आप YouTube चैनल और NASA की website पर देख सकते। timeandake.com पर भी स्ट्रीमिंग की जाएगी। जानकारी के लिए बता दें कि आठ अपरेल पो टोटल सोलर एकलिप्स के बाद अगला सूड़ेगों है, 23 अगस्त को लगे था। इस टॉपिक पर आपका क्या क्याना है हमें comment section न बताएं। इसी परती story से लिए बने रहे नूर वेडी इंडिया ओडिशनल्स के साथ। कल साल का पहला सूरिग्राण है और 54 साल बाद ये पूर्ण सूरिग्राण है, भाला की भारत में इस सूरिग्राण का कोई असर नहीं होगा, जो सचारेओं की माने तो कई राशियों पर इस सूरी गरहन का असर हो सकता है वही दूसरी तरफ भारत के जो दूसरे देश है किनकिन देशों में इस सूरी गरहन का असर होगा जानिये इस रिपोर्ट में इस दोरान सूरी चंदरमा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदरमा पूरी तरह से सूरी का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदरमा की पून च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूरी ग्रेन एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूरी ग्रेन दिखेगा ये ग्रेन 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरी ग्रेन का मद्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरी ग्रेन होगा सूरी ग्रेन की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरी ग्रेन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरी ग्रेन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जनी से सातरी ये परंपरा से अलगो और सास्ते व्य पर इसका प्रभाव भी दान रखें जिन देशों में सूर्य ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनिड़ा, अमेरिका, माकसीको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई यातायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेंड के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वजह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रेंड की स्तितीब बनती है सुमवर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेंड लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रेंड चेतर नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेहन लगने जा रहा है और कुछ राशिया है जिन राशियों पर भी इसका असर है देश्तर से पहले एक समय जाल लेंगे अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट निउस 18 कल साल का पहला सूरिग्रहण होने जा रहा है 54 साल बाद पूर सूरिग्रहण होने वाला है आला कि भारत में इसका असर देखने को नहीं मिलेगा लेकिन जो तुशाचारियों के मताबिक राशियों पर इसका असर होगा किन-किन देशों में सूर्य ग्रहन दिखने वाला है, आई इस रिपोर्ट के सरके हम आपको दिखाते हैं इस दोरान सूर्य चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रहन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूर्य ग्रहन दिखेगा ये ग्रहन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रहन का मद्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूर्य ग्रहन होगा सूरे ग्रेंड की अवधी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेंड का सुतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरे ग्रेंड लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनेडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तितीब बनती है सूमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेतर नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दार्शियों पर भी इसका असर है रिस्ता से पर्ले एक समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात्मेनों विस्तर बाराग में उसके और ग्यारा विस्तर सक्ताव में तक कर समय इस समय रहेगा देहर कालिकिए यह बाहा क अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंट के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंट के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंट के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपॉर्ट न ये गरहन बहुत खास माना जा रहा है, क्योंकि ये एक पूर्ण सूरिय गरहन होगा और करीब 5 घंटे 10 मिनट का होगा, जिसका संयोग करीब 54 साल बाद बन रहा है। भारतिय समय के अनुसार सूरिय गरहन रात 9 बज कर 12 मिनट से शुरू होगा और देर रात 2 बज कर 22 मिनट पर समाप्त होगा, जब ये सूरिय गरहन लगेगा तब भारत में रात होगी, इसलिए सूरिय गरहन का सूतक काल भारत में मानने नहीं होगा, लेकिन आपको खास पानिया बरत दी चाहिए, एक तो किसी भी ब्यक्ति को नंगी आक्षे गरहन नहीं देखना चाहिए, विकॉस उस टाइम जो सूरिय की रेज आ रही होती है, जो सूरिय की किरने आ रही होती है, उनकी अंदर इतना वेग होता है, इतना प्रभाव होता है, कि वह आपकी आठ की रोसनी के लिए घातक सिद्ध हो सकते हैं, या शरीर पर उनका नकार आत्मिक इंपैक्ट पड़ सकता है, इसलिए किसी भी ब्यक्ति को नंगी आक्षे गरहन को नहीं देखना चाहिए, इसको देखना रखेगा, दूसरा प्रेगनेंड विमन इस्पेशली जो प्रेगनें महलाएं होती हैं, उनको ग्रहन के समय कुछ काटना नहीं चाहिए, तोडना नहीं चाहिए, शिले हुए वस्त्र को धारण नहीं करना है, तेज आवाज में भोलना नहीं है, तेज आवाज में टीवी इत्यादी नहीं देखना है, कुछ सिलना इत्यादी नहीं है, इसका वि पुशिश करना है कि कोई धार्मिक गंत इत्यादी का अध्यान किया जाए अपने मन के अंदर एक पॉस्टिविटी रखा जाए साल का ये पहला सूर्य ग्रहन अमेरिका, कनाडा, कोलंबिया, वेनिजुएला, आयर्लेंड, पुर्थगाल, नौर्वे, परामा, रूस, बाहमास, पस्चिमी यूरोप, पैसिफिक, अट्लांटिक और आर्क्टिक में दिखेगा इसलिए इसका प्रभाव भारत में नकारात्मक होगा, नहीं के बराबर होगा, इसमें घबलाने की कोई आउशकता नहीं है इस सूर्य गरहन की खास बात ये है कि ये करीब 5 घंटे 10 मिनट का होगा, और करीब 7 मिनट से ज्यादा समय तक सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर नहीं पड़ेगा यानी 7 मिनट तक सर्व गरास रहेगा और धर्ती पूरी तरह से अंदकार में वैज्यानिकों की माने तो इस तरह का सूर्य गरहन आज से करीब 54 साल पहले लगा था इस पूर्ण सूर्य गरहन की शुरुवात दक्षिन प्रशांत महासागर से होगी इस से पहले इस तरह का सूर्य गरहन 1970 में दिखा था और अगली बार साल 2078 में दिखेगा इस गरहन का प्रभाव अगले एक महिने तक दुनिया पर पड़ेगा अलग-अलग राश्यों पर भी इसका प्रभाव दिखाई देगा ये सूर्य गरहन कर्क, कन्या, वरिष्चिक, कुम्ब और मीन राशी के लिए मध्यम फलदाई रहेगा विर्षब, मिथुन, तुला और मकर राशी के लिए ये परिणाम उत्तम होंगे वही मेश, सिंग और धनु राशी वालों को विशेश साब्धानी रखनी होगी अब बात कर लेते हैं कौनसी वो राशी रहेंगी जिनके लिए ये सूर्य गरहन जो है नकरातनक प्रभाव दे सकता है क्योंकि मीन राशी रेवती नक्षत्र में लग रहा है तो मीन राशी के जात्रकों को इस समय पर बहुँँ साथान रहने की जरूरत है इसके अलावा रेवती नक्षत्र में जिन जात्रकों ने जनम लिया है उन लोगों को साबधान रहने की जोड़ता है अब सबसे पहले राशी की बात कर लेते हैं जिन लोगों को साबधानी इस दोरान बरतने की जोड़ता है वो है विरशिब राशी आप लोगों को खास तोर से अपने स्वास्त का ध्यान रखने के विशकता है स्वास्त में गड़बड़ी हो सकती है इसके अलावा भाई बेहनों से कहा सुनी भी हो सकती है तो इस समय पर ध्यान जरूर रखके चलिए अपनी वाणी पर ध्यान रखके चलिए वही पर करक राशी के जातकों को खासतोर से ध्यान रखने के विशकता है अपनी संतान के स्वासत का ध्यान रखने के विशकता है और इस चीज को भी ध्यान रखने के चलिएगा कि अगर आप लव रिलेशनशिप में हैं तो लव रिलेशनशिप इस सब्सक्वाइल हो सकता है वही पर अगर हम बात करें अगली राशी की तो आप लोगों के लिए करन्य राशी जो है थोड़ा साफ़ धानी बरतने की ज़़ूरत है अगर आप विवाहत है या अगर आप बिस्नस बिसनस पार्टनर के साथ कर रहे हैं तो इस समय पर थोड़ी सी मुश्किल है आप लोगो अगर आप कही भार जा रहे हैं, तो घर पे सही तरीके से ताले लगा के जाएगा, नहीं तो चोरी चकारी का डर बढ़ सकता है, अगर आप भार भी जा रहे तो पिक पॉकेट से बचके रहेगा, और इसके अलागा अगर हम बात करें कुम्ब और मीन की, तो कुम्ब राशी के जातकों को बिल्कुल ध्यान रखने के वशकता है, अगर आप ट्रावलिंग कर रहे हैं, तो चोर्च पेट में आने की संभावना है, इसलिए बहुत साफ़धाने से ट्रावलिंग करें सूर्य गरहन का प्रफाव पूरी दुनिया के लोगों पर पड़ेगा, दुनिया भर में इस सूर्य गरहन से राजनीतिक रूप से भयंकर उथल-पुथल मच सकती है, शेर बाजार और दुनिया भर की आर्थिक इस्तिती हिल सकती है, ये परिवर्तन विश्व भर में और विस्पोर्ट का संकेत दी रहा है बुरो रिपोर्ट न्यूस 18 चले यहां रुखेंगे एक छोड़ा सुपरे के लिए खबरे लगाता आ जारे हैं आज अप्रेल 2024 को दुनिया भर में कई जगों पर टोटल सोलर एकलिप्स यानी फूर्ण सूरे ग्रहन दिखाई देगा सूरे ग्रहन एक हगोल यह घगना है इसकी वैज्ञानिक और धार में कमानेता है नासा की वेबसाइट से मिली जानकारी के अनुसार भार की इस समय के अनुसार आज अप्रेल को पढ़ने वाला ग्रहन नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएस और कैनदा में दिखाई देगा आपको यह जानकारी होगी कि पूर सूरे ग्रहन तब दिखाई देता है जब चंद्रमा सूरे और प्रिथवी के बीच आ जाता है इस दौरान प्रिथवी से सूरे दिखाई नहीं देता 185 किलोमीटर के इलाके में फूर रूप से अंधेर अचा जाएगा यानी तोट्रालिटी की स्थिती बन जाएगी पूरे ग्रहन का समय धाई घंटे का है लेकिन तोटालिटी का समय चार मिनेट है भारत में दिखाई देगा ग्रहन भारत में सूरे ग्रहन के सिर्फ वैज्यानिक माईने ही नहीं बलकि धार्मिक माईने भी हैं अमारे देश में ग्रहन से पहले लगने वाले सूतक काल को भी लोग मारते हैं हिंदु पंचान के अनुसार साल 2024 में लगने वाला पहला सूरे ग्रहन चैत्रमास की अमावस्या पर लग रहा है। कहा जाता है कि सूरे देव प्रत्यक्ष देवता है, इसलिए जब सूरे ग्रहन लगता है तब सूतक काल 12 गंटे पहले पे शुरू हो जाता है। कहा जाता है कि सूतक काल के दौरान मांगलिक कारे नहीं करने चाहिए। केंदरीय संस्कृत विश्विध्याले पूरी के जोतिशाचारे डॉक्टर गणिश मिश्टर के अनसार 8 अपरेल को सूरे ग्रहन रात 9 बचकर 12 मिनट से शुरू हो रहा है और ये देज रात 1 बचकर 25 मिनट तक रहेगा। चुकि ये भारत में नहीं दिखाई देगा इसलिए सूतक काल भी मानने नहीं होगा। अब जानेंगे कि सूरे ग्रहन कहां कहां दिखाई देगा। नासा की वेबसाइट के मताबिक Total Solar Eclipse North America, Mexico, US, Canada और South Pacific Ocean में फोर्ड रूप से दिखाई देगा। ग्रहन को देखने के लिए कुछ safety guidelines follow करने होते हैं। नासा के मताबिक सूरे ग्रहन को नगन आखोस से देखने से severe eye injury हो सकती है। ग्रहन को देखने के लिए eclipse glasses या solar filters जरूरी हैं। अगर आपके पास खास glasses नहीं हैं तो आप indirect viewing method अपना सकते हैं यानि सूरे को सीधे तोर पर ना देखे। पेंड होल प्रोजेक्टर का इस्तमाल इसके लिए किया जा सकता है। एक्लिप्स glass पहने हुए camera lens, telescope, binoculars या किसी optical device का अस्तमाल ना करे। एक्सपर्ट्स मानते हैं कि ऐसा परने से आखों को गंभीन रुखसान पहुच करता है। इसके अलावा NASA skin safety की भी सला देता है। ग्रहन के दौरान आप तन स्क्रीन लगा कर भी बाहर निकले। हाट या कैप पहने। ऐसे कप्रे पहने जिनसे आपकी skin direct धूर के contact में ना आए। Online कैसे देखें। अब online ध्रहन को देख सकते हैं, NASA इस सब broadcast करेगा। आप YouTube चैनल और NASA की website पर देख सकते। timeandake.com पर भी स्ट्रीमिंग की जाएगी। जानकारी के लिए बता दें कि आठ अपरेल पो टोटल सोलर एकलिप्स के बाद अगला सूरे को हैं 23 अगस्त को लगे था। इस टॉपिक पर आपका क्या कहाना है हमें comment section में बताए। इसी परती story से लिए बने रहे नूर जेदी इंडिया ओडिशनल के साथ। कल साल का पहला सूरिग्राण है और 54 साल बाद ये पूर्ण सूरिग्राण है भाला की भारत में इस सूरिग्राण का कोई असर नहीं होगा जो साल की माने तो कई रासियों पर इस सूरिग्राण का असर हो सकता है। इस दोरान सूरिग्राण पृत्वी के बीच ऐसी स्तिती बन रही है। चंदर्मा पूरी तरह से सूरे का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूरे ग्रेंड एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूरे ग्रेंड दिखेगा ये ग्रेंड 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेंड का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेंड होगा सूरे ग्रेंड की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक चहां सूरी ग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वजह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तितीब बनती है सूमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन रासियों पर भी इसका असर है रिष्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर डात्मेनों विसकर बाराग में उसके और ग्यारा विसकर सक्ताव में तक कर समय इस समय रहेगा रहेगा लिखिए बाहा के देशो पर ड हैं ब्रासियों पर असर जाता है कि सूरे ग्रह्यन के दौरां सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेहन के में सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंट के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है videoc press कल साल का पहला सूरिग्रहन होने जा रहा है 54 साल बाद पूर सूरिग्रहन होने वाला है आला कि भारत में इसका असर देखने को नहीं मिलेगा लेकिन जो तुशाचारेओं के मताबिक राशियों पर इसका असर होगा किन-किन देशों में सूर्य ग्रहन दिखने वाला है आई इस रिपोर्ट के सरके हम आपको दिखाते हैं इस दौरान सूर्य चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रहन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूर्य ग्रहन दिखेगा ये ग्रहन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रहन का मद्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूर्य ग्रहन होगा सूरे ग्रैंट की अवदी 5.10 मिनिट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रैंट का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रैंट का सुतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक जहा सूरी ग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रहन दिखने वाला है उंमें कैनेडा, अमेरिका, मैकस्पो जैसे देश शामिल है अमेरिका में सूरे ग्रहन को लेकर अलर्ड भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर छेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वजह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तिती बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दाशियों पर भी इसका असर है तरह से परले समय जाल लेंगे कि भारतिय परमपरा के दूसार जो ही यहां पर रात में नो बज़तर बारा में उसके और ज्यारा विश्टर 17 मिट तका समय इस समय रहेगा तरह का लिए बाहा के देशों में देगा फि अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यू ये गरहन बहुत खास माना जा रहा है क्योंकि ये एक पूर्ण सूरिय गरहन होगा और करीब 5 घंटे 10 मिनट का होगा जिसका संयोग करीब 54 साल बाद बन रहा है। भारतिय समय के अनुसार सूरिय गरहन रात 9 बज कर 12 मिनट से शुरू होगा और देर रात 2 बज कर 22 मिनट पर समाप्थ होगा। जब ये सूरिय गरहन लगेगा तब भारत में रात होगी। इसलिए सूरिय गरहन का सूतक काल भारत में मानने नहीं होगा। लेकिन आपको खास स अधानिया बरतनी चाहिए एक तो किसी भी द्यक्ति को नंगी आक्षे ग्रहन नहीं देखना चाहिए विकॉस उस टाइम जो सूरी की रेज आ रही होती है उनकी अंदर इतना वेग होता है इतना प्रभाव होता है कि वह आपकी आख की रोसनी के लिए घातक सिद्ध हो सकते हैं या शरीर पर उनका नकार आत्मिक इंपैक्ट पड़ सकता है इसलिए किसी भी द्यक्ति को नंगी आक्षे ग्रहन को नहीं देखना चाहिए इसको देखना रखेगा दूसरा pregnant women especially जो pregnant महलाएं होती हैं जो गर्वती महलाएं होती हैं उनको गरहन के शमय कुछ काटना नहीं चाहिए तोडना नहीं चाहिए स्लेहोई वस्त्र को धारन नहीं करना चाहिए का तोडना नहीं है ठेज आवाज में भोळना नहीं है तेज आवाज में टीवी इत्यादी नहीं देखना है, कुछ सिलना इत्यादी नहीं है, इसका विशेशूर्ट से ध्याम रखना है, इस समय पर कोशिश करना है कि कोई धार्मिक गंत इत्यादी का अध्यान किया जाए, अपने मन के अंदर एक पॉजिटिविटी रखा जाए और आर्क्टिक में दिखेगा, इसलिए इसका प्रभाव भारत में नकारात्मक होगा, नहीं के वराबर होगा, इसमें घबलाने की कोई आवशक्ता नहीं है, जै विश्ववादी सूतक काल का असर भारत में नहीं होगा, जहां गरहन लगेगा, जिस कंट्री में, जिस देश में गरहन लगेगा, वहीं सूतक प्रभावी दो इस सूर्य ग्रहन की खास बात ये है कि ये करीब 5 घंटे 10 मिनट का होगा और करीब 7 मिनट से ज्यादा समय तक सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर नहीं पड़ेगा यानि 7 मिनट तक सर्व ग्रास रहेगा और धर्ती पूरी तरह से अंदकार में वैज्यारिकों की माने तो इस तरह का सूर्य ग्रहन आज से करीब 54 साल पहले लगा था इस पूर्ण सूर्य ग्रहन की शुरुवात दक्षिन प्रशांत महासागर से होगी इस से पहले इस तरह का सूर्य ग्रहन 1970 में दिखा था और अगली बार साल 2078 में दिखेगा इस ग्रहन का प्रभाव अगले एक महिने तक दुनिया पर पड़ेगा अलग-अलग राश्यों पर भी इसका प्रभाव दिखाई देगा ये सूर्य ग्रहन कर्क, कन्या, व्रश्चिक, कुम्ब और मीन राशी के लिए मध्यम फलदाई रहेगा विर्शब, मिथुन, तुला और मकर राशी के लिए ये परिणाम उत्तम होंगे वही मेश, सिंग और धनु राशी वालों को विशेश साब्धानी रखनी होगी अब बात कर लेते हैं कौनसी वो राशी रहेंगी जिनके लिए ये सूर्य ग्रहन जो है नकरातनक प्रभाव दे सकता है क्योंकि मीन राशी रेवती नक्षत्र में लग रहा है तो मीन राशी के जातकों को इस समय पर बहुँँ साथान रहने की जरूरत है इसके अलावा रेवती नक्षत्र में जिन जातकों ने जनम लिया है उन लोगों को साबधान रहने की जोड़ता है अब सबसे पहले राशी की बात कर लेते हैं जिन लोगों को साबधानी इस दोरान बरतने की जोड़ता है वो है विरशिब राशी आप लोगों को खास तोर से अपने स्वास्त का ध्यान रखने के विशकता है स्वास्त में गड़बड़ी हो सकती है इसके अलावा भाई बेहनों से एक कहा सुनी भी हो सकती है तो इस समय पर ध्यान जरूर रखके चलिए अपनी वानी पर ध्यान रखके चलिए वही पर करक राशी के जातकों को खासतोर से ध्यान रखने के विशकता है, अपनी संतान के स्वासत का ध्यान रखने के विशकता है, और इस चीज को भी ध्यान रखने के चलिएगा, कि अगर आप लव रिलेशनशिप में हैं, तो लव रिलेशनशिप इस सब पर स्कॉय हो सकत अगर हम बात करें मकर राशी के लावा तो मकर राशी वालों के लिए यह समय काफी हद तक मिला जुला रहेंगा इसा नहीं कहूंगी कि बहुत बुरा रहे हैं मिला जुला रहे का मगर यहां पर आपको खास तोर से अपने धन का जो है वो बहुत ध्यान रखने की जूरते है अगर आप कही भार जा रहे हैं तो घर पे सही तरीके से ताले लगा के जाएगा नहीं तो चोरी चकारी का डर बढ़ सकता है अगर आप भार भी जारे तो पिक सूरिय गरहन का प्रफाव पूरी दुनिया के लोगों पर पड़ेगा दुनिया भर में इस सूरिय गरहन से राजनितिक रूप से भयंकर उथल पुथल मच सकती है शेयर बाजार और दुनिया भर की आर्थिक स्थिति हिल सकती है ये परिवर्तन विश्व भर में यूद और और विस्पोर्ट का संकेत दी रहा है बूरो रिपोर्ट न्यूस 18 चले यहां रुखेंगे एक छोड़ा सुपरेखे लिए खबरे लगाता आ जारे हैं आज अप्रेल 2024 को दुनिया भर में कई जगों पर टोटल सोलर एकलिप्स यानी फूर्ण सूरे ग्रहन दिखाई देगा सूरे ग्रहन एक हगोल ये घगना है इसकी वैज्ञानिक और धार्मिक मानेता है नासा की वेबसाइट से मिली जानकारी के अनुसार भारती इस समय के अनुसार आज अप्रेल को पढ़ने वाला ग्रहन नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएस और कैनदा में दिखाई देगा आपको ये जानकारी होगी कि पूर सूरे ग्रहन तब दिखाई देता है जब चंद्रमा सूरे और प्रिथवी के बीच आ जाता है इस दौरान प्रिथवी से सूरे दिखाई नहीं देता 185 किलोमीटर के इलाके में पूर रूप से अंधेर अचा जाएगा यानी टोटालिटी की स्थिती बन जाएगी पूरे ग्रहन का समय धाई घंटे का है लेकिन टोटालिटी का समय चार मिन लगे भारत में दिखाई देगा ग्रहन भारत में सूरे ग्रहन के सिर्फ वैज्यानिक माईने ही नहीं बलकि धार्मिक माईने भी हैं अमारे देश में ग्रहन से पहले लगने वाले सूतक काल को भी लोग मारते हैं हिंदू पंचान के अनुसार साल 2024 में लगने वाला पहला सूरे ग्रहन चैरत्रमाथ की अमावस्य अपर लग रहा है। कहा जाता है कि सूरे देव प्रत्यक्ष देवता है, इसलिए जब सूरे ग्रहन लगता है तब सूतक काल 12 घंटे पहले ते शुरू हो जाता है। कहा जाता है कि सूतक काल के दौरान मांगली कारे नहीं करने चाहिए। केंदरी ये संस्कृत विश्विध्याले पूरी के जोतिशाचारे डॉक्टर गणेश मिश्ट के अनसार 8 अपरेल को सूरे ग्रहन रात 9 बचकर 12 मिनिट से शुरू हो रहा है और ये देज रात 1 बचकर 25 मिनिट तक रहेगा। शुकी अभारत में नहीं दिखाई देगा, इसलिए सूतकाल भी मानने नहीं होगा। ये है नासा की सला। अब जानेंगे कि सूरे ग्रहन कहां कहां दिखाई देगा। नासा की वेबसाइट के मताबिक टोटल सोलर एकलिप्स नौर्थ अमारिका, मैक्सिको, यूएस, कैनेडा और साउथ स्पैसिफिक ओशें में फोर्ड रूप से दिखाई देगा। ग्रहन को देखने के लिए कुछ सेफटी गाइडलाइन्स फॉलो करने होते हैं। नासा के मताबिक सूरे ग्रहन को नगन आखोस से देखने से सीवियर आई इंजूरी हो सकती है। ग्रहन को देखने के लिए एकलिप्स ग्लासिस या सोलर फिल्टर्स जरूरी हैं। अगर आपके पास खास ग्लासिस नहीं है तो आप इंडिरेक्ट व्यूइंग मेथेड अपना सकते हैं। यानि सूरे को सीधे तोर पर ना देखें। पिंट होल प्रोजेक्टर का इस्तिमाल इसके लिए किया जा सकता है। एक्लिप्स ग्लास पहने हुए कैमरा लेंज, टेलेस्कोब, बानकुलर्स या किसी ऑप्टिकल दिवाइस का इस्तमाल ना करें। एक्सपर्ट्स मानते हैं कि ऐसा करने से आखों को गंभील नुकसान पहुच करता है। इसके अलावा नासा स्क्रीन सेस्टी की भी सला देता है। ग्रैंड के दौरान आप संस्क्रीन लगा कर भी बाहर लिकले। हाट या कब पहने, ऐसे कपड़े पहने जिनसे आपकी स्क्रीन डिरेक्ट धूट के कॉन्टेक्ट में ना आए। ऑनलाइन कैसे देखे। इसे करें तोरी के लिए बने रहें नियुवेडियन इंडिया ओरिशनल्स के साथ। कल साल का पहला सूरिग्रहन है और चोवन साल बाद ये पूर्ण सूरिग्रहन है। हालां कि भारत में इस सूरिग्रहन का कोई असर नहीं होगा। जो सचारे की माने तो कई रासियों पर इस सूरिग्रहन का असर हो सकता है। वही दूसरी तरब भारत के जो दूसरे देश है किनकिन देशों में इस सूरिग्रहन का असर होगा। जानिये इस रिपोर्ट में। इस दौरान सूरिग्रहन पृत्वी के बीच ऐसी स्थिति बन रही है। जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूरे ग्रेहन दिखेगा ये ग्रेहन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेहन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेंड होगा सूरे ग्रेंड की अवधी पांच खंटे दस मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक चहां सूरी ग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरी ग्रहन दिखने वाला है उन में कैनेडा, अमेरिका, माक्सीको जैसे देश सामिल है अमेरिका में तो सूरी ग्रहन को लेकर Alert भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वजह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तितीब बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेतर नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और पुछ रासियां हैं जिन दास्यों पर भी इसका असर है तिस तर से पर एक समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नों विसकर बाराग में उसके और वियारा विसकर सटाव में तक का समय इस वह रहेंगता लिखिये बाहा के देशों में अगर पर पुछ तक का ऐसा कोई तरवाव नहीं है लेकि कुछ दासियां है अगर सूरे ग्रहन है पर उसका असर जायता है जिसे की प्रश्चित आसी है करकरासी है और कुमरासी है इन ते दासियों पर इसका वेशियस असर रहेगा देखने को बिले अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूज 18 कल साल का पहला सूरिग्रहन होने जा रहा है 54 साल बात पूर सूरिग्रहन होने वाला है आला कि भारत में इसका असर देखने को नहीं मिलेगा लेकिन जो तुशाचारियों के मताबिक राशियों पर इसका असर होगा किन-किन देशों में सूर्य ग्रहन दिखने वाला है आई इस रिपोर्ट के सरके हम आपको दिखाते हैं इस दौरान सूर्य चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रहन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूर्य ग्रहन दिखेगा ये ग्रहन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रहन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूर्य ग्रहन होगा सूरे ग्रेंड की अवधी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेंड का सुतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरे ग्रेंड लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनेडा, अमेरिका, माकसीको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लेकर alert भी जारी किया गया है हवाई यातायात और ओ एइर्पोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तिती बनती है सूमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन रासियों पर भी इसका असर है रिष्टा से पर्ले एक समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर ग्राफ में नो विसकर बारा में उसके तके और ग्यारा विसकर सचाल में तक का समय है